studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों, यूपीएससी मेंस एग्जामिनेशन के जीएस पेपर 3 में सिक्योरिटी इश्यूज एक बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिससे हर साल लगभग 50 मार्क्स के सवाल पूछे जाते हैं। सिक्योरिटी इश्यूज के सिलेबस पर नजर डालें तो वो ब्रॉडली 5 हेड्स में डिवाइडेड है। पहला है linkages between development and spread of extremism. दूसरा है role of external state and non state actors in creating challenges to internal security. तीसरा है challenges to internal security through communication networks, role of media and social networking sites in internal security challenges, basics of cyber security, money laundering and its prevention. चौथा है security challenges and their management in border areas, linkages of organised crimes with terrorism. और पांचवा है various security forces and agencies and their mandate. Internal security challenge जैसे terrorism, Naxalism, extremism, cyber security, organised crime और मनी लॉन्ड्रिंग इत्यादि की समझ इस पेपर के लिए बेहद आवश्यक है। इसके अलावा बॉर्डर मैनेजमेंट और देश की सिक्योरिटी फोर्सेस की अंडरस्टैंडिंग भी काफ़ी क्रूशल है। इस लेक्चर सीरीज के माध्यम से हम इन सभी टॉपिक्स का इन डेप्थ स्टडी करेंगे। दोस्तों, देश की सिक्योरिटी यानी सुरक्षा के ब्रॉडली दो डायमेंशंस होते हैं। पहला है internal security यानी देश की सुरक्षा को देश के बॉर्डर्स के अंदर मैनेज करना। दूसरा है एक्सटर्नल सिक्योरिटी यानी देश की सुरक्षा को किसी विदेशी ताकत या फिर दूसरे देश के एग्रेशन के खिलाफ इंश्योर करना। लेकिन सिक्योरिटी या सुरक्षा आखिर होती क्या है? सुरक्षा का सीधा और सरल मतलब है देश में इंटरनल या एक्सटर्नल फैक्टर्स के सामने लॉ एंड ऑर्डर को बनाए रखना, शांति इंश्योर करना और देश की सोवरेनिटी या संप्रभुता को बरकरार रखना, जो हमारे संविधान का इंटीग्रल एस्पेक्ट भी है। सिक्योरिटी किसी भी देश की ग्रोथ और डेवलपमेंट और उसमें रह रहे सिटीजन्स के ओवरऑल प्रॉस्पेरिटी के लिए बेहद आवश्यक है, क्योंकि बिना सिक्योर एटमॉस्फेयर के देश में अराजकता फैलाई जा सकती है, जिसके चलते किसी भी प्रकार का इकोनॉमिक, सोशल या फिर कल्चरल ग्रोथ नामुमकिन हो जाता है। इतिहास इस बात का गवाह है कि जो भी राष्ट्र अपनी internal security और इंटरनल स्टेबिलिटी को इंश्योर करने में सफल रहे हैं, उन राज्यों में इकोनॉमिक डेवलपमेंट और कल्चरल ग्रोथ दोनों ही चरम पर रहे हैं, फिर वो चाहे मौर्य एम्पायर हो, मुगल्स हो या फिर चोला। लेकिन जो राज्य कमजोर पड़ गए उनका पतन हुआ और उनके लोगों को भी दिक्कतें झेलनी पड़ी। आज के दौर में हम अफगानिस्तान, सीरिया या फिर यमन की तरफ देखते हुए इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक अराजक माहौल में देश और उसके लोगों को क्या-क्या झेलना पड़ता है। खैर, internal security को इंश्योर करने का जिम्मा हमारे देश में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का है और एक्सटर्नल सिक्योरिटी को इंश्योर करने का काम मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का।
लेकिन ये डिफरेंशिएशन केवल थ्योरेटिकल है। इन रियलिटी एक्सटर्नल और internal security आपस में इंटरलिंक्ड है। उदाहरण के तौर पर हम पाकिस्तान और इंडिया के रिश्तों को देख सकते हैं। वैसे तो जम्मू एंड कश्मीर की मिलिटेंसी एक internal security इशू भी है, लेकिन उसमें पाकिस्तान का हाथ एक मेजर फैक्टर है जो ये दर्शाता है कि इंटरनल और एक्सटर्नल सिक्योरिटी कोरिलेटेड होते हैं। वहीं दूसरी ओर नक्सलिज्म जैसे internal security इशू में भी कई बार इंटरनेशनल फंडिंग की बात होती रहती है, जो हमारे आर्गुमेंट को और बल देता है। दोस्तों, एक सवाल मन में यह भी उठता है कि डिफेंस और सिक्योरिटी में क्या अंतर है। ये दोनों शब्द वैसे तो सिमिलर ही हैं, लेकिन एक हिसाब से डिफेंस को हम सिक्योरिटी के सबसेट की तरह देख सकते हैं, जहां एक तरफ डिफेंस का संबंध लार्जली एक एक्सटर्नल थ्रेट के अगेंस्ट देश की आर्म्ड फोर्सेस की कैपेबिलिटीज को बढ़ाना है, वहीं दूसरी ओर सिक्योरिटी एक मल्टी डायमेंशनल कॉन्सेप्ट है जो ये इंश्योर करता है कि आर्म्ड कैपेबिलिटीज के साथ साथ उन कारणों पर भी काम किया जाए जो internal security जैसे threats को जन्म देते हैं। उदाहरण के तौर पर हम पॉवर्टी, इलिटरेसी और डेवलपमेंट जैसे इश्यूज की बात कर सकते हैं जो कई प्रकार के internal security threats को जन्म देते हैं। इसके अलावा समाज में बढ़ रहे सामाजिक टकराव जो देश में कम्युनलिज्म और एथनिक कॉन्फ्लिक्ट को जन्म देते हैं, ऐसे मुद्दों का संबंध भी नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी का भाग होता है। यही वजह है कि लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म को काउंटर करने के लिए सरकार न केवल सीआरपीएफ की कैपेबिलिटीज पर काम करती है, बल्कि road connectivity, special central assistance और स्किल डेवलपमेंट पर भी जोर देती है। साथ में इस बात पर भी गौर करना जरूरी है कि देश की सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए प्रिपेयर्डनेस में ऑलमोस्ट हर गवर्नमेंटल इंस्टीट्यूशन का कुछ ना कुछ रोल होता है। उदाहरण के रूप में हम डिप्लोमेसी की बात कर सकते हैं जो इंश्योर करती है कि दूसरे देशों के साथ हमारे रिश्ते शांतिपूर्ण रहें। इंटरनेशनल एजेंसीज जैसे यूएन और एफएटीएफ में कोऑपरेशन से ग्लोबल सिक्योरिटी थ्रेट को कम कर सकें और यूएनएससी जैसे इंस्टीट्यूशंस की मदद से कलेक्टिव सिक्योरिटी को इंश्योर किया जा सके। जैसे जैसे हम इन सभी विषयों को डिटेल में पढ़ेंगे, वैसे वैसे हमें डिफेंस और सिक्योरिटी के बीच का अंतर और भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब नजर डालते हैं सिक्योरिटी से संबंधित कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स पर, जिनका जिक्र आने वाले वीडियोस में बार-बार होगा। दोस्तों, जब हम इंडिया के Security challenges की बात करते हैं तो उसमें सबसे पहला शब्द जो हमारे दिमाग में आता है वो है टेररिज्म या फिर आतंकवाद। दोस्तों, टेररिज्म एक कॉम्प्लेक्स और कंटेस्टेड इशू है और हम आपको बता दें कि टेररिज्म से दुनिया भर में हुए वाइड स्प्रेड डिस्ट्रक्शन के बावजूद इंटरनेशनल कम्युनिटी आज तक इस शब्द की परिभाषा या डेफिनेशन पर एकमत नहीं हो पाई है।
इंडिया ने 1996 में यूएनजीए में comprehensive convention on international terrorism या फिर सीसीआईटी के तहत टेररिज्म पर एक अंतर्राष्ट्रीय सहमति या कंसेंसस बनाने का कदम लिया था, लेकिन ये कन्वेंशन आज तक यूएन के सारे मेंबर्स ने एक्सेप्ट नहीं किया है और यही वजह है कि इसकी डेफिनेशन पर अभी तक कोई भी इंटरनेशनल सहमति नहीं बन पाई है। टेररिज्म के खिलाफ लड़ाई में ये एक बड़ा ऑब्स्टिकल भी है। खैर, अपनी समझ के लिए हम कह सकते हैं कि टेररिज्म वो कोई भी एक्ट है जिसका मकसद लोगों में दहशत फैलाकर देश को डीस्टेबलाइज करना हो। इसके अलावा आतंकवाद को हम जनरली धार्मिक आतंकवाद या रिलीजियस टेररिज्म से भी एसोसिएट करते हैं, लेकिन रिलीजियस टेररिज्म केवल एक तरह का टेररिज्म है। रिलीजियस टेररिज्म के अलावा ideological terrorism, ethnic terrorism, state terrorism, cyber terrorism इत्यादि भी टेररिज्म के ही प्रकार हैं। इन सभी टाइपिफिकेशंस को हम टेररिज्म के लेक्चर में डिटेल में समझेंगे। टेररिज्म के बाद हमारे लिए ये जानना ज़रूरी है कि ये दो और सिमिलर साउंडिंग वर्ड्स मिलिटेंसी और इंसर्जेंसी से किस प्रकार से अलग हैं। जी हाँ दोस्तों, वैसे तो न्यूज़पेपर्स में ये तीनों शब्द इंटरचेंजेबली यूज होते जाते हैं, लेकिन टेक्निकली इन तीनों में कुछ अंतर भी है। सबसे बड़ा अंतर यह है कि टेररिस्ट का टारगेट जनरली सिविलियंस होते हैं, जिन पर अटैक करके वो स्टेट पर दबाव बनाते हैं, पर generally militants mostly state, police या आर्म्ड फोर्सेस पर अटैक करते हैं। इसीलिए सिविलियंस के सिलेक्टिव टारगेटिंग या सिविलियंस पर बॉम्बिंग्स को हम एक्ट ऑफ टेरर कहेंगे, लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस पर अटैक को हम मिलिटेंट अटैक्स का भी दर्जा देंगे। वहीं इंसर्जेंसी कुछ लोगों द्वारा लंबे समय से चलने वाले ऑर्गेनाइज्ड आर्म स्ट्रगल है, जिसकी वजह आइडियोलॉजिकल, पॉलिटिकल, एथनिक और लिंग्विस्टिक डिफरेंसेस इत्यादि हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल नागा सेपरेटिज्म। इसके अलावा कुछ एक्सपर्ट्स कहते हैं कि मिलिटेंसी बिना एक्सटर्नल सपोर्ट के भी एग्जिस्ट कर सकती है, लेकिन एक इंसर्जेंसी बिना एक्सटर्नल सपोर्ट के थ्राइव नहीं कर सकती। और तो और टेरर अटैक्स और मिलिटेंट अटैक्स स्पोरेडिक या कभी-कभी होते हैं आफ्टर लॉन्ग प्लानिंग, लेकिन इंसर्जेंसी एक कंटिन्यूअस स्ट्रगल है। एक बात जो ध्यान देने वाली है वो ये कि इंसर्जेंट्स का मॉडस ऑपरेंडी टेररिज्म और मिलिटेंट अटैक्स दोनों हो सकते हैं, और आज के समय में इन रियलिटी टेररिज्म, इंसर्जेंसी और मिलिटेंसी के बीच एक ऑर्गेनिक नेक्सस और लिंकेज देखने को मिलता है, और इनके बीच अंतर मोस्टली किताबी ही है। खैर, अब चलते हैं अगले कॉन्सेप्ट एक्सट्रीमिज्म की ओर। दोस्तों, एक्सट्रीमिज्म को उग्रवाद या चरमपंथ भी कहते हैं। ये एक तरह की विचारधारा है जो समाज की मान्यताओं से हटकर रेडिकल विचारों को प्रमोट करता है। एक्सट्रीमिज्म खुद में internal security थ्रेट क्रिएट नहीं करता, क्योंकि हर तरह के एक्सट्रीमिस्ट विचार देश की सुरक्षा से संबंधित नहीं होते और सभी एक्सट्रीमिस्ट विचार इलीगल भी नहीं होते। यहाँ तक कि आर्टिकल 19 के तहत हर तरह के विचारों को रखने की आज़ादी संविधान खुद देता है, लेकिन with certain terms and condition. केवल ऐसे विचार जो संविधान में दिए गए टर्म्स एंड कंडीशंस जैसे public order, security of state और unity and integrity of country को थ्रेटन करें, वही विचार देश की सुरक्षा नीति के लिहाज से इंपॉर्टेंट है।
इसके अलावा एक्सट्रीमिस्ट आइडियाज तब और खतरनाक हो जाते हैं जब उन्हें एक ऑर्गेनाइज तरीके से समाज में फैलाया जाए। एक दो इंडिविजुअल्स अगर एक्सट्रीमिस्ट आइडियाज को सपोर्ट करते भी हैं तो उससे समाज या देश को कोई बड़ा खतरा नहीं होता, लेकिन जब कोई बड़ा ऑर्गेनाइजेशन ऐसे विचारों को फैलाने लगे तो सिक्योरिटी थ्रेट बढ़ जाता है। इसीलिए नक्सलिज्म, रिलीजियस रेडिकलाइजेशन या फिर कम्युनलिज्म वो एक्सट्रीमिस्ट आइडियाज हैं जो सिक्योरिटी थ्रेट की तरह देखे जाते हैं, क्योंकि ये सभी पीस, स्टेबिलिटी और देश की सिक्योरिटी को थ्रेटन करते हैं और इनका स्केल काफ़ी बड़ा है। ऐसे एक्सट्रीमिज्म को हम वायलेंट एक्सट्रीमिज्म भी कहते हैं। इसके अलावा हम ये भी कह सकते हैं कि एक्सट्रीमिज्म, टेररिज्म, इंसर्जेंसी, मिलिटेंसी इत्यादि को आइडियोलॉजिकल बैकिंग प्रोवाइड करता है, इन एलिमेंट्स के लिए मोटिवेशन की तरह एक्ट करता है और ऐसे ग्रुप्स को रिक्रूटमेंट में मदद करता है। यानी एक्सट्रीमिज्म इंटरनल सिक्योरिटी चैलेंज का बैकबोन है। अब चलते हैं अगले कॉन्सेप्ट रेडिकलाइजेशन की तरफ। दोस्तों, रेडिकलाइजेशन एक सोशल और साइकोलॉजिकल प्रोसेस है जिसके द्वारा समाज के लोगों में एक्सट्रीमिस्ट पॉलिटिकल और रिलीजियस आइडियाज के प्रति कमिटमेंट को बढ़ाया जाता है। किसी भी प्रकार का रेडिकलाइजेशन एक वेल थॉट आउट स्ट्रेटजी के तहत होता है। समाज के वो तबके जो किसी भी प्रकार के अभाव में जीते हैं या फिर किसी भी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन फेस करते हैं, वो जनरली रेडिकलाइजेशन के प्रति ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं। इसके अलावा वो इलाके जहां डेवलपमेंट की कमी होती है वहां भी रेडिकलाइजेशन ज़्यादा तेज़ी से फैल सकता है as compare to well developed areas. Radicalisation internal security threat इसीलिए क्रिएट करता है क्योंकि इसके चलते समाज में कॉन्फ्लिक्ट और वायलेंस बढ़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं और रेडिकलाइज लोग आसानी से उन गुटों का भाग बन जाते हैं जो वायलेंस को प्रमोट करते हैं। रेडिकलाइजेशन के कई तरीके होते हैं। उदाहरण के तौर पर हम आईएसआईएस की बात कर सकते हैं जो इंटरनेट के माध्यम से दुनिया भर में रेडिकलाइजेशन फैलाने की कोशिश करता है। इसके अलावा ओवरग्राउंड वर्कर्स के माध्यम से सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस के रूप में ऑपरेट करने वाले फ्रंट ऑर्गेनाइजेशंस एक्सेट्रा भी रेडिकलाइजेशन फैलाते हैं। कई दफ़ा तो मेन स्ट्रीम ऑर्गेनाइजेशंस जैसे कि मीडिया के द्वारा भी समाज में रेडिकलाइजेशन फैलाया जाता है। इसमें रवांडा के रेडियो रवांडा का उदाहरण महत्वपूर्ण है, जिसने रवांडा में हुटू और टुत्सीज के बीच कॉन्फ्लिक्ट को इस कदर बढ़ाया कि 1994 में वहां टुत्सी माइनॉरिटीज का मैसिव जेनोसाइड हुआ। रेडिकलाइजेशन के मकसद कई प्रकार के हो सकते हैं, जैसे कि वोट बैंक पॉलिटिक्स से लेकर कुछ खास किस्म की आइडियोलॉजीज को प्रमोट करना और एक विशेष प्रकार के समाज की परिकल्पना को सिद्ध करना इत्यादि। खैर, अब बात करते हैं इंडिया के इंटरनल सिक्योरिटी सिचुएशन की। दोस्तों, हमारा प्यारा भारत विविधताओं या डाइवर्सिटीज का देश है, ये तो हम सभी जानते हैं। भारत की diversity religious, linguistic, racial, cultural और जियोग्राफिकल लगभग सभी पैमानों में देखने को मिलती है। हर ग्रुप के लोगों के अपने एस्पिरेशंस और एक्सपेक्टेशंस हैं। हर ग्रुप का अपना कल्चर और इतिहास है।
हर ग्रुप समाज की परिकल्पना अपने अपने हिसाब से करता है। ऐसे में इस विशाल देश को गवर्न करना खुद में ही कठिन काम है और यहीं से जन्म होता है देश के अंदर चल रहे internal security प्रॉब्लम्स का। इसके अलावा कई और फैक्टर्स हैं जो देश के internal security प्रॉब्लम्स को जन्म देते हैं। तो चलिए एक बार उन फैक्टर्स को ब्रीफली समझ लेते हैं जो देश के internal security challenges को जन्म देते हैं। अनफ्रेंडली एंड हॉस्टाइल नेबर्स जैसे चाइना और पाकिस्तान इंसर्जेंट्स को सेफ हेवन प्रोवाइड कर या फिर आईएसआई जैसे external state institutions terror groups को फंडिंग और डायरेक्ट सपोर्ट प्रोवाइड कर हमारे देश में इंस्टेबिलिटी क्रिएट करते हैं। अनएम्प्लॉयमेंट और अंडर एम्प्लॉयमेंट के चलते बेरोजगार लोग जल्दी रेडिकलाइज होते हैं और वायलेंट आइडियोलॉजीज की तरफ आकर्षित हो जाते हैं। नक्सल प्रभावित इलाके इसके सबसे बड़े उदाहरण हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर्स जैसे इनइक्विटेबल ग्रोथ के चलते समाज के लोगों के बीच दरार का जन्म होता है और कॉन्फ्लिक्ट बढ़ता है। नब्बे के दशक में बिहार में हुए कास्ट वायलेंस हो या फिर नॉर्थ में पनप रही इंसर्जेंसी, इनइक्विटेबल ग्रोथ इन इश्यूज का one of the most important कारण है। इसके अलावा security failure to curtail organised crime भी internal security चैलेंज का कारण है। पार्टिसन पॉलिटिक्स या वोट बैंक पॉलिटिक्स के लिए समाज में communal divide, caste tensions, ethnic या लिंग्विस्टिक टेंशंस को बढ़ावा देना भी internal security चैलेंज को बढ़ा देता है। इसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर और नागालैंड में चल रहे सेसेशनिस्ट या सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स और सेंट्रल और ईस्ट इंडिया में चल रहे नक्सलिज्म के अपने ऐतिहासिक कारण हैं, जो देश की सुरक्षा के लिए सबसे बड़ा खतरा है। ज्योग्राफिकल फैक्टर्स भी internal security चैलेंज को बढ़ा देते हैं। वो एरियाज जहां के लोग बाकी के देश से आइसोलेटेड हों या फिर डिफिकल्ट टेरेन्स में रहते हों, वहां एक्सट्रीमिज्म के बढ़ने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। और दोस्तों ऐसा दो कारणों की वजह से होता है। पहला तो ये कि ऐसे इलाकों में डेवलपमेंट नहीं हो पाता आसानी से, और दूसरा ये कि ऐसी जगहों में एक्सट्रीमिज्म को रोकना स्टेट के लिए भी एक टफ टास्क हो जाता है। यही वजह है कि नक्सलिज्म देश के उन एरियाज में ज़्यादा प्रभावी है जहां जंगल ज़्यादा है। क्रॉस बॉर्डर इश्यूज भी ऐसे ही इलाकों में होते हैं जहां बॉर्डर पोरस है। जंगल, पहाड़ों और नदियों से घिरे हुए इलाकों को मैनेज कर पाना बेहद कठिन है और इसका फायदा असामाजिक तत्व उठाते हैं। गवर्नेंस डेफिसिट भी internal security चैलेंज प्रोड्यूस करता है। देश का poor criminal justice, deep rooted corruption और नेताओं, क्रिमिनल्स और पुलिस का unholy nexus internal security threat को बढ़ा देता है। इसके अलावा इंटरनेट रिवॉल्यूशन के दौर में डिसरप्टिव टेक्नोलॉजीज जैसे AI, BCT, crypto currencies, drones etcetera के इमरजेंस ने भी internal security threats को बढ़ावा दिया है। रैपिड डिजिटाइजेशन के चलते आज cyber security one of the most important internal security issue बनकर उभरा है। दोस्तों, इन सभी वजहों के चलते हमारे देश के सबसे बड़े internal security threats कुछ इस प्रकार हैं। नक्सलिज्म और left wing extremism in India, terrorism and nexus with organised crime जैसे कि drug trafficking, money laundering, human trafficking इत्यादि, cyber crime and cyber security, religious wars and caste crimes, coastal and border security, insurgency in North East, militancy and cross border terrorism in Jammu and Kashmir.
इंडिया की internal security सिचुएशन के बारे में parliamentary standing committee on home affairs की फोर्टी थर्ड रिपोर्ट का कहना है कि हमारे देश के 535 डिस्ट्रिक्ट्स में से 210 डिस्ट्रिक्ट्स आज सीरियस internal security प्रॉब्लम और पब्लिक डिसऑर्डर फेस कर रहे हैं और ऑलमोस्ट 40 परसेंट एरियाज में किसी न किसी प्रकार का डिसऑर्डर है। यही वजह है कि यूपीएससी एग्जाम में internal security के बारे में जानकारी होना आवश्यक है। दोस्तों, डेवलपमेंट और एक्सट्रीमिज्म आपस में एक दूसरे के साथ बहुत ही कॉम्प्लेक्स रूप से जुड़े हुए हैं। इकोनॉमिक्स के कॉन्टेक्स्ट में तो डेवलपमेंट एक बेहद कॉम्प्लेक्स आइडिया है, लेकिन सिक्योरिटी के लिहाज से इसका सीधा और सरल मतलब है देश के लोगों के पास वो रिसोर्सेज होना जिनकी मदद से वो अपना स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंश्योर कर सकें, with adequate food, clothing, housing, quality education, health और एक डिग्निफाइड लाइफ। जब कोई सोशल ग्रुप या इंडिविजुअल इनमें से किसी से भी या सभी से परपेचुअली डिप्राइव्ड होता है तो उसमें निराशा का भाव जन्म लेगा, ये ऑब्वियस है। डेप्रिवेशन जब अपने चरम पर पहुंच जाए और डेप्रिवेशन से जन्मी निराशा को जब कुछ ग्रुप्स, ऑर्गेनाइजेशंस या फिर इंडिविजुअल्स पॉलिटिकली चैनलाइज करने की कोशिश करें, तब वायलेंट अपहेवल्स और एक्सट्रीमिज्म पनप सकता है, जो एक internal security थ्रेट है। हालांकि ऐसा हमेशा नहीं होता और कई दफ़ा नॉन वायलेंट रूप से ऐसी समस्याओं का समाधान निकाला जा सकता है, specially in a democratic country. खैर, डेवलपमेंट और एक्सट्रीमिज्म का इतिहास सबसे बड़ा उदाहरण है। कॉलोनियल रूल के दौर में जब हमारे देश ने बड़े-बड़े फेमिन या अकाल देखे, भुखमरी देखी और कॉलोनियल रूलर्स द्वारा उत्पीड़न देखा, तब कई ऐसे वायलेंट मूवमेंट्स भी हुए जिन्होंने अंग्रेजी हुकूमत की नींद हराम कर दी। आज़ादी के बाद हमारे देश के हालात कई पैमानों में सुधरे। कॉलोनियल स्टेट को एक डेमोक्रेटिक स्टेट ने रिप्लेस कर वेलफेयरिज्म को ऑफिशियल स्टेट पॉलिसी का हिस्सा बनाया और लोगों के पास पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल और सिविल राइट्स आए। लेकिन सदियों की प्रताड़ना के बाद देश में जिस तरह की कंडीशंस अंग्रेजों ने क्रिएट की, उसे एक दिन में बदल पाना नामुमकिन था। इसके अलावा देश में जाति व्यवस्था की समस्याएं भी खत्म नहीं हुई थीं, जिसके चलते समाज में डिफरेंट सोशल ग्रुप्स के बीच टकराव और दरार बरकरार थी। पार्टीशन के चलते जन्मे धार्मिक तनाव ने भी समाज को तोड़ कर रख दिया। इस लैक ऑफ डेवलपमेंट और गवर्नेंस फेलियर के चलते इंडिया के कई हिस्सों में कई प्रकार के एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स और मूवमेंट्स का उदय हुआ। खैर, ये बात सच है कि अंडर डेवलपमेंट वायलेंट एक्सट्रीमिज्म और इंसर्जेंसी जैसी सिचुएशंस के लिए एक ब्रीडिंग ग्राउंड को जन्म देता है, लेकिन हर अंडर डेवलप्ड रीजन में इंसर्जेंसी और एक्सट्रीमिज्म जन्म नहीं लेता, ये भी एक सत्य है। ऐसे में सवाल ये उठता है कि क्या एक्सट्रीमिज्म के जन्म के लिए अंडर डेवलपमेंट एक सफिशिएंट कंडीशन है या फिर इसके पीछे और भी कुछ है। दोस्तों, इस सवाल का जवाब इतना सरल नहीं है। कई सोशियोलॉजिस्ट, पॉलिटिकल साइंटिस्ट और साइकोलॉजिस्ट ने इस सवाल के जवाब को ढूंढने की कोशिशें की हैं, जिन पर नजर डालने पर हमें इस मुद्दे की डीपर पिक्चर दिखती है। ऐसे कई और फैक्टर्स हैं जो अंडर डेवलपमेंट के साथ आवश्यक हैं किसी internal security थ्रेट को जन्म देने के लिए। आइए देखते हैं इन फैक्टर्स को।
बियॉन्ड लैक ऑफ डेवलपमेंट, दोस्तों सबसे पहला फैक्टर है परसेप्शन का। किसी एक ग्रुप या रीजन में डेवलपमेंट का ना होना और इस लैक ऑफ डेवलपमेंट के बारे में लोगों का परसेप्शन दोनों अलग-अलग बातें हैं। जनरली जब तक लोगों को अंडर डेवलपमेंट या डिस्क्रिमिनेशन की समझ नहीं होती तब तक वो अंडर डेवलपमेंट को अपनी डेस्टिनी मानकर उसमें एडजस्ट करते हैं। केवल तब जब उन्हें इसका अभाव या परसेप्शन होता है वो ऐसी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के तरीके खोजते हैं। डेमोक्रेटिक देशों में मोस्टली लोग पीसफुल तरीकों से अपनी डिमांड्स को गवर्नमेंट के सामने रख अपनी समस्याओं और डिमांड्स को गवर्नमेंट के सामने रखते हैं। पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट करके भी वो ये काम करते हैं। अगर उनकी समस्याओं का निवारण या फिर उनकी डिमांड्स मीट हो जाते हैं या फिर उन्हें ये फील होता है कि उनकी डिमांड्स मीट हो गई हैं तो चीज़ें पीसफुल रहती हैं। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो एक्सट्रीमिस्ट टेंडेंसीज के खतरे बढ़ने लगते हैं। यानी कि लैक ऑफ डेवलपमेंट के अलावा perception of lack of development और उसके बाद failure of state to meet demands of deprived groups, ये सब फैक्टर्स मिलजुल कर वायलेंट एक्सट्रीमिज्म को जन्म देते हैं। हम आपको बता दें कि लोगों की डिमांड्स लेजिटिमेट है या नहीं, ये हमारे डिस्कशन का विषय नहीं है। इसलिए ये पॉसिबल है कि कई बार कुछ कम्युनिटीज या ग्रुप्स स्टेट के सामने ऐसी डिमांड्स भी रख देती हैं जो इलेजिटिमेट होती हैं और स्टेट के लिए वो मीट कर पाना नामुमकिन होता है। सेपरेट नेशन स्टेट जैसी डिमांड्स ऐसी ही इलेजिटिमेट डिमांड की कैटेगरीज में आते हैं। अगर कोई ग्रुप इस तरह की डिमांड्स एक सोवन स्टेट के सामने रखता है तो उस केस में एक्सट्रीमिज्म का खतरा सबसे ज्यादा रहता है। लेकिन कई फैक्टर्स के चलते कई बार लेजिटिमेट डिमांड्स भी इग्नोर कर दी जाती हैं, जिनके चलते भी कॉन्फ्लिक्ट और एक्सट्रीमिज्म राइज होता है। और ऐसी लेजिटिमेट डिमांड्स मीट ना होने के पीछे state apathy, corrupt politico bureaucratic and mafia nexus, overall governance failure इत्यादि होते हैं। इसके अलावा ये भी ध्यान देने की बात है कि परसेप्शन और रियलिटी में कई बार जमीन और आसमान का अंतर हो सकता है। कई दफा कुछ लोग रियलिटी को डिस्टॉर्ट कर जनता के सामने एक ऐसा परसेप्शन डेवलप करते हैं जो उन्हें डिप्राइव्ड फील करवाता है। ऐसा मोस्टली कुछ सेल्फ इंटरेस्टेड इंडिविजुअल्स अपने बेनिफिट्स के लिए करते हैं। वोट बैंक पॉलिटिक्स के लिए समाज में कम्युनल पोलराइजेशन को बढ़ावा देना हो या कुछ स्टेट्स में माइग्रेंट्स के खिलाफ वायलेंस को फ्यूल करना, ये सब इसी परसेप्शन बिल्डिंग का खेल है। नाजी जर्मनी में ज्यूज के खिलाफ ऐसा ही प्रोपेगेंडा चलाकर उनका जेनोसाइड किया गया था। नाजीवादियों ने पूरे समाज में एक परसेप्शन बनाया और प्रोपेगेंडा फैलाया कि जर्मनी में चल रहे इकोनॉमिक क्राइसिस के जिम्मेदार एक्चुअली में ज्यूज हैं, जिन्होंने अपने इकोनॉमिक माइट का इस्तेमाल कर जर्मन्स के खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन किया है। ऐसी बातों से पूरे जर्मन समाज में एक्सट्रीमिज्म काफी तेजी से फैला और नतीजा आपको पता ही है। इंडिया के केस में ऐसी situations mostly communal riots, racial attacks against people of north east, mob lynchings इत्यादि में देखी जा सकती हैं। लैक ऑफ क्वालिटी एजुकेशन जो डेवलपमेंट का एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, ऐसी प्रॉब्लम्स की इंटेंसिटी को और बढ़ा देता है। और यही वजह है कि ऐसे internal security प्रॉब्लम्स के स्टॉर्म सेंटर्स मोस्टली घेटोज या स्लम्स में होते हैं, जहां एजुकेशन लेवल काफी कम होता है।
दोस्तों, लैक ऑफ डेवलपमेंट के परसेप्शन के अलावा रिलेटिव डेप्रिवेशन भी एक्सट्रीमिज्म कॉज करता है। जब दो या दो से ज़्यादा ग्रुप्स एक दूसरे की कंडीशंस को कंपेयर करते हुए पाते हैं कि एक ग्रुप दूसरे के मुकाबले ज़्यादा रिच, एजुकेटेड या पावरफुल है, तो इसे रिलेटिव डेप्रिवेशन कहते हैं। यानी कि सिर्फ डेवलपमेंट की कमी नहीं, बल्कि दूसरे ग्रुप के कंपैरिजन में किसी ग्रुप का लेवल ऑफ डेवलपमेंट क्या है, ये भी एक्सट्रीमिज्म को जन्म देता है। इस रिलेटिव डेप्रिवेशन से समाज के कई ग्रुप्स में कॉन्फ्लिक्ट होता है और internal security challenges बढ़ते हैं। जब हम नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंसी के बारे में पढ़ेंगे तब हम मणिपुर में इंटर ट्राइबल कॉन्फ्लिक्ट के बारे में जानेंगे। फॉर एग्जाम्पल, नागाज और कुकीज के बीच होने वाला इंटर ट्राइबल कॉन्फ्लिक्ट एक मेजर internal security इशू है, जिसका एक कारण रिलेटिव डेप्रिवेशन और इंटर ग्रुप राइवलरी है। खैर, डेवलपमेंट के साथ साथ समाज से कुछ ग्रुप्स का एलियनेशन या अलगाव भी एक्सट्रीमिज्म को फ्यूल करता है, चाहे नॉर्थ ईस्ट हो या सेंट्रल और ईस्ट इंडिया। यहाँ कई ऐसे ट्राइबल ग्रुप्स हैं जो देश के बाकी सोशल ग्रुप से डेवलपमेंट के पैरामीटर्स में लेस डेवलप्ड तो हैं ही, पर साथ में वो एक दूसरे से प्रॉपरली कनेक्टेड भी नहीं है। एक डाइवर्स देश में वेरियस सोशल ग्रुप्स के बीच इंटरैक्शन ही यूनिटी इन डाइवर्सिटी क्रिएट करता है और सोसाइटी को स्टेबिलिटी देता है। लेकिन सोशल ग्रुप्स के बीच दूरी और लैक ऑफ कनेक्ट कुछ ग्रुप्स को एलिनेट कर देती है और ऐसे में उन ग्रुप्स में एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स के राइज होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। अर्बन सेंटर्स में होने वाले रेडिकलाइजेशन के शिकार भी सबसे ज़्यादा वो ग्रुप्स होते हैं जो समाज से अलग थलग घेटोज में रहते हैं। कई social groups intra group unity और डोमिनेंट कम्युनिटीज द्वारा डिस्क्रिमिनेशन फेस करने की वजह से गेटोज में रहना प्रेफर करते हैं, जो उन्हें सेंस ऑफ सिक्योरिटी देता है। लेकिन लैक ऑफ डाइवर्सिटी के चलते ऐसे गेटोज में रेडिकल एलिमेंट्स ज़्यादा हावी हो जाते हैं। जब ये सब लैक ऑफ एजुकेशन और बैकवर्डनेस के साथ मिक्स होता है तो serious law and order problem को जन्म देता है। इसीलिए शहरों में वायलेंस और कम्युनल राइट्स के शिकार ऐसे गेटोज ज़्यादा होते हैं। ऐसे में ये स्टेट के लिए ज़रूरी है कि वो रिलीजन, रीजन, लैंग्वेज एक्सेट्रा के पैरामीटर्स पर बनते सोशल ग्रुप्स में सद्भावना और डायलॉग को प्रमोट करे, ताकि एलिनेशन कम हो और समाज में रेडिकलाइजेशन कम हो। दोस्तों, इंटरेस्टिंग बात यह है कि लैक ऑफ डेवलपमेंट के अलावा इंडिया में गवर्नमेंट द्वारा लिए गए कई डेवलपमेंटल एफर्ट्स भी एक्सट्रीमिज्म का कारण बनते हैं। जी हाँ, हमारे देश में कई सालों तक डेवलपमेंट टॉप डाउन रूप से ऑपरेट करता आया है, यानी कुछ पॉलिटिकल लीडर्स और ब्यूरोक्रेट्स मिलकर ये डिसाइड करते हैं कि लोगों के लिए क्या अच्छा है और क्या नहीं। इस हिसाब से पॉलिसी मेकिंग में लोगों की आवाज़ दब कर रह जाती है। इस टॉप डाउन डेवलपमेंट मेथड का एक और नुकसान ये है कि development one shoe fits all approach की तरह काम करता है, जबकि हर रीजन और एरिया की अपनी समस्याएं हैं और बिना लोगों के पार्टिसिपेशन के उनकी जीवन की असल समस्याओं को समझ पाना मुश्किल है। इसके अलावा कई बार कुछ रीजन्स जो रिसोर्स रिच हैं, वहाँ के लोगों में ये परसेप्शन पैदा होता है कि देश के बाकी लोगों के फायदे के लिए उनके रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट किया जा रहा है और इसीलिए उनमें एक इनजस्टिस का भाव भी पैदा होता है।
ऊपर से थोपे गए डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स जैसे roads, railways, industries, mining etcetera के लिए लैंड की ज़रूरत पड़ती है। फॉरेस्ट का डिस्ट्रक्शन होता है और जहां कई ट्राइबल सदियों से रहते आए हैं और कई बार बड़े-बड़े पहाड़ तोड़ दिए जाते हैं जो पूरी इकोलॉजी को खराब कर देता है। ऐसी सिचुएशंस में लोगों के डिस्प्लेसमेंट का खतरा बना रहता है और अगर रिहेबिलिटेशन और कॉम्पनसेशन सही तरीके से ना हो तो internal security challenges बढ़ जाते हैं। उड़ीसा के नियामगिरी हिल्स में बॉक्साइट माइंस को लेकर चले लंबे प्रोटेस्ट का केस इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल है। खैर, टॉप डाउन डेवलपमेंट प्रॉब्लम को कम करने के लिए प्लानिंग कमीशन को 2015 में खत्म कर देना एक सही स्टेप रहा, लेकिन डिसेंट्रलाइज प्लानिंग पर अभी भी हमें बहुत कुछ अचीव करना है। तो ये तो बात हुई कि कैसे लैक ऑफ डेवलपमेंट और improper and ill thought out development extremism को जन्म देता है। अब देखते हैं एक्सट्रीमिज्म और लैक ऑफ डेवलपमेंट के बीच के टू वे रिलेशनशिप को, जिसके चलते एक सेल्फ परपेचुएटिंग विशियस साइकिल का जन्म होता है। दोस्तों, कोई भी इन्वेस्टमेंट या बिजनेस डर के माहौल में और अनस्टेबल सिक्योरिटी सिचुएशन में ऑपरेट नहीं कर सकता। सिक्योरिटी डेवलपमेंट और इन्वेस्टमेंट के लिए एसेंशियल है, इसीलिए परसिस्टेंट इंसर्जेंसी का एटमॉस्फेयर एक्सट्रीमिज्म से सफर कर रहे एरियाज के डेवलपमेंटल स्टैग्नेशन का सबसे बड़ा कारण है। कई दफा ये होता है कि एक्सट्रीमिज्म का rise lack of development, backwardness और ऑपरेशन के चलते होता है, लेकिन धीरे-धीरे एक्सट्रीमिज्म खुद में एक ऑर्गेनाइज सिस्टम बन जाता है जिसकी खुद की अपनी पॉलिटिक्स होती है। अपने फायदे के लिए एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स जानबूझकर डेवलपमेंट के लिए बाधा क्रिएट करते हैं और जिन रीजन्स में एक्सट्रीमिज्म एक बार आ जाता है वो काफी समय तक बैकवर्ड ही रह जाते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स जानते हैं कि डेवलपमेंट, एम्प्लॉयमेंट और एजुकेशन से लोग एक्सट्रीमिज्म को गिव अप करके प्रोडक्टिव चीजों में लग जाएंगे और ये एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स की पॉलिटिक्स को खत्म कर देगा। यही वजह है कि नक्सल प्रभावित इलाकों में कई दफा Naxals schools, governmental projects, roads और ब्रिजेस को डिस्ट्रॉय कर देते हैं और लैक ऑफ डेवलपमेंट का ब्लेम लगातार सरकार पर लगाकर अपनी राजनीति को बल देते हैं। इसके अलावा रिसोर्स बेस्ड इंडस्ट्रीज जैसे पेट्रोलियम या टी गार्डन से एक्सटॉर्शंस और उनके एग्जीक्यूटिव्स का अबडक्शन, ये सब इंसर्जेंट्स का मॉडस ऑपरेंडी होता है। ऐसे अटैक्स एक नेगेटिव इन्वेस्टमेंट का माहौल क्रिएट करते हैं और कोई भी इन्वेस्टर ऐसे माहौल में इन्वेस्ट करने से डरता है। हम आपको बता दें कि इंसर्जेंसी प्रभावित कई इलाके रिसोर्स रिच एरियाज भी हैं जिनका यूटिलाइजेशन नेशनल इकोनॉमी के लिए क्रूशियल है, लेकिन इंसर्जेंसी रिसोर्सेज के एक्सट्रैक्शन और उनके यूटिलाइजेशन के लिए एक बड़ा चैलेंज बन जाता है, thus impeding national economic growth. ऐसे में सबसे ज्यादा जो सफर करता है वो है इंसर्जेंसी अफेक्टेड एरियाज की नॉर्मल जनता। या तो इंसर्जेंट्स के डर से उन्हें फोर्सफुली इंसर्जेंसी में रिक्रूट करवाया जाता है, सिंपथाइजर बनवाया जाता है, या फिर लैक ऑफ एजुकेशन के चलते वो खुद भी एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी के शिकार हो जाते हैं।
जो ज्वाइन नहीं करते उनके पास भी डेवलपमेंट के ऑप्शंस बेहद कम होते हैं और आजीवन गरीबी में उन्हें अपना जीवन बिताना पड़ता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि एक्सट्रीमिज्म और इंसर्जेंसी अंडर डेवलप्ड एरियाज को और ज़्यादा अंडर डेवलपमेंट की तरफ पुश करता है। खैर, अब आखिरी में हम डेवलपमेंट से रिलेटेड उन इंपॉर्टेंट और माइक्रो इश्यूज की बात करते हैं जो इंडियन एक्सट्रीमिज्म से डायरेक्टली कनेक्टेड हैं। दोस्तों, इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में एक्सट्रीमिज्म से रिलेटेड डेवलपमेंटल इश्यूज में सबसे पहला है फॉरेस्ट पॉलिसी। ब्रिटिश टाइम से ही फॉरेस्ट पॉलिसी को लेकर वाद विवाद होता रहा है। ब्रिटिश राज में अंग्रेजों की फॉरेस्ट पॉलिसी के खिलाफ कई वायलेंट अपराइजिंग्स देखे गए। इंडिपेंडेंट इंडिया की फॉरेस्ट पॉलिसी में बदलाव आए, लेकिन बदलाव स्लो रहे। फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 के तहत कई फॉरेस्ट रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर कर दिए गए हैं, जहां ह्यूमन एक्टिविटीज पर रिस्ट्रिक्शंस थे। स्कॉलर्स का कहना है कि इसका नुकसान फॉरेस्ट ड्वेलर्स और ट्राइबल्स को हुआ, जिन्हें डिस्प्लेसमेंट फेस करना पड़ा। कई एरियाज में ट्राइबल्स को अपने ट्रेडिशनल लैंड ओनरशिप राइट से भी हाथ धोना पड़ा। इन सब ने एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजीज को ब्रीडिंग ग्राउंड प्रोवाइड किया। इसका सबसे ज्यादा फायदा नक्सल आइडियोलॉजी को हुआ और यही वजह है कि फॉरेस्टेड एरियाज में नक्सल प्रॉब्लम आज सबसे ज्यादा है। इसी समस्या को सॉल्व करते हुए इंडियन गवर्नमेंट ने फॉरेस्ट राइट्स एक्ट 2006 को इनैक्ट कर ट्राइबल राइट्स को रिकॉग्नाइज करने का हिस्टोरिक कदम उठाया। इसके अलावा नॉन फॉरेस्टेड एरियाज में लैंड ओनरशिप राइट्स को लेकर चल रहे विवाद के चलते भी एक्सट्रीमिज्म को ताकत मिली। आप जानते हैं कि अंग्रेजों की लैंड सेटलमेंट पॉलिसी जैसे परमानेंट सेटलमेंट बेहद एक्सप्लॉइटेटिव थी। हाई लैंड रेवेन्यू और जमींदार्स के ऑपरेशन का शिकार बने गरीब किसान भुखमरी और गरीबी की चपेट में चले गए। 75% से ज़्यादा लैंड पर जमींदारों के दबदबे के चलते एक्चुअल कल्टीवेटर्स या तो लैंड लेबरर्स बन के रह गए या फिर टेनेंट्स, जिनसे काफ़ी ज़्यादा लगान वसूला जाता था। इसीलिए इंडिपेंडेंट इंडिया में लैंड रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस किए गए ताकि ये सर्किल ऑफ एक्सप्लॉयटेशन खत्म हो और ज़मींदारों का ज़मीन पर दबदबा कम हो। लेकिन लैंड रिफॉर्म कई सारे कारणों के चलते सक्सेसफुल नहीं हो पाया। पंजाब, केरला और वेस्ट बंगाल में लैंड रिफॉर्म्स कुछ हद तक सफल रहा, लेकिन देश के बाकी इलाकों में अमीर जमींदारों ने करप्शन और पॉलिटिक्स के साथ अपने नेक्सस का इस्तेमाल कर इंश्योर किया कि उनकी ज़मीन गरीब किसानों में ना बांटी जाए। इसलिए आज भी हमारे देश में लगभग 86% किसान स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स हैं और 40% रूरल हाउस होल्ड के पास तो कोई लैंड ही नहीं है। हम आपको बता दें कि देश के सबसे बड़े internal security थ्रेट नक्सलिज्म का जन्म जब 1967 में नक्सलबाड़ी में हुआ तो उसका कॉन्टेक्स्ट लैंड को लेकर चल रहे गरीब किसानों और अमीर किसानों के बीच का कॉन्फ्लिक्ट ही था। लेकिन ये कॉन्फ्लिक्ट सिर्फ नक्सलबाड़ी में नहीं था, बल्कि देश के कई इलाकों में था और इसीलिए नक्सलबाड़ी में शुरू हुआ वायलेंस धीरे धीरे देश के बाकी इलाकों में भी फैला।
खैर, लैंड से ही रिलेटेड एक और मुद्दा एक्सट्रीमिज्म और डेवलपमेंट के बीच के लिंक को दर्शाता है। ये मुद्दा है डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स को लेकर होने वाले लैंड एक्विजिशन, डिस्प्लेसमेंट और उससे जन्म लेने वाला कॉन्फ्लिक्ट। जैसा हमने पहले देखा, डेवलपमेंट वैसे तो एक पॉजिटिव शब्द है, लेकिन कई दफा जिस कॉस्ट पर डेवलपमेंट होता है उसको लेकर विवाद होते हैं। लैंड एक्विजिशन और लोगों का डिस्प्लेसमेंट वैसे ही एक कॉस्ट है। ऊपर से कई दफा करप्ट ब्यूरोक्रेट्स, नेता और बिजनेसमैन मिलकर ऐसा खेल रचते हैं कि ना तो गरीब का रिहेबिलिटेशन होता है और ना ही उस तक कॉम्पनसेशन पहुंचता है। बिना जमीन और बिना पैसे के गरीब किसान पॉवर्टी और डिप्रिवेशन में चला जाता है और निराशा फैल जाती है। देश में कई बार ऐसे मुद्दों को लेकर नॉन वायलेंट सोशल मूवमेंट्स भी हुए हैं और गवर्नमेंट ने उसका समाधान भी किया है। लेकिन कई बार इस निराशा का फायदा उठाते हुए समाज के उपद्रवी तत्वों को एक्सट्रीमिज्म और वायलेंस की शह मिल जाती है। अगर आप देश के नक्सल प्रभावित या फिर नॉर्थ ईस्ट के इंसर्जेंसी प्रभावित इलाकों को देखेंगे तो पाएंगे कि इन रीजन्स में मिनरल्स की भरमार है। मिनरल्स एक्सट्रैक्शन को लेकर लोगों का डिस्प्लेसमेंट देश में सबसे कंट्रोवर्शियल इशू है और यही वजह है कि इन एरियाज में कॉन्फ्लिक्ट सबसे ज्यादा है। डैम्स को लेकर होने वाले डिस्प्लेसमेंट भी क्रूशियल मुद्दे हैं। खैर, किसी भी प्रकार के इनजस्टिस के खिलाफ आवाज उठाने के अगर रास्ते हों तो एक्सट्रीमिज्म फैलने के चांसेस कम हो जाते हैं। यही वजह है कि हमारे देश में एक इंडिपेंडेंट जुडिशरी है जो लोगों की समस्याओं का समाधान करती है। लेकिन हमारे इस विशालकाय देश में जुडिशियल सिस्टम भी कई प्रॉब्लम्स फेस कर रहा है। Lack of personnel, infrastructure, complicated laws और lack of people's access to judiciary इत्यादि मिलजुल कर जुडिशियल प्रोसेस को इतना धीमा कर देते हैं कि लोगों में फ्रस्ट्रेशन कम होने की बजाय और बढ़ जाती है। दोस्तों, लगभग 130 करोड़ के हमारे देश में आज भी इंडस्ट्रीज उतने नहीं हैं जो पूरी पॉपुलेशन को एब्जॉर्ब कर उन्हें लाइवलीहुड प्रोवाइड कर पाएं। एग्रीकल्चर पर ज़रूरत से ज़्यादा डिपेंडेंसी के चलते उस पर काफ़ी प्रेशर है। सर्विसेज सेक्टर का एम्प्लॉयमेंट इलास्टिसिटी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से कम है। ऐसे में अनएम्प्लॉयमेंट हमारे देश की बड़ी समस्या है जो एक्सट्रीमिज्म को फ्यूल करती है। PLFS 2020 एंड 21 के हिसाब से हम 4.2% अनएम्प्लॉयमेंट रेट झेल रहे हैं, यानी 2 करोड़ से ज्यादा जॉब ढूंढने वाले लोग अनएम्प्लॉयड हैं। ऊपर से एग्रीकल्चर में डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम डीप रूटेड है, जहां छोटे से खेत में पूरी फैमिली काम करती है। इस अनएम्प्लॉयमेंट के चलते यूथ में इनसिक्योरिटी, एंगर और डिससेटिस्फैक्शन पनपता है, जिसे एक्सट्रीमिस्ट अपने पॉलिटिकल बेनिफिट्स के लिए यूज करते हैं, फिर वो चाहे कम्युनल राइट्स में हो, टेररिज्म में हो या फिर इंसर्जेंसी में। इंडिया के ऑलमोस्ट हर internal security थ्रेट में अनएम्प्लॉयमेंट रोल प्ले करता है। नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंसी के कॉन्टेक्स्ट में नॉर्थ ईस्ट का बाकी के स्टेट से आइसोलेशन भी एक्सट्रीमिज्म का एक बड़ा कारण है। इंडिया के पार्टीशन के बाद केवल एक नैरो सिलीगुड़ी कॉरिडोर के रास्ते ही इंडिया नॉर्थ ईस्ट से कनेक्टेड है, जो नॉर्थ ईस्ट रीजन के डेवलपमेंट को बुरी तरह प्रभावित करता है। ये आइसोलेशन और लैक ऑफ डेवलपमेंट जब इस रीजन के यूनिक सोशल और कल्चरल कैरेक्टरिस्टिक के साथ मिल गया, तब नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंसी को एक सूटेबल ब्रीडिंग ग्राउंड मिला। इसके अलावा lack of health care, lack of education and awareness Lack of access to electricity, internet connectivity and communication, ये सब भी एक्सट्रीमिज्म को फैलाने में मदद करते हैं। देश के रिमोट एरियाज में irregular administration, absence of governance, poor implementation of schemes और मिस हैंडलिंग ऑफ गवर्नमेंट रिसोर्सेज, ये सब देश के लोगों में देश की गवर्नमेंट के प्रति फ्रस्ट्रेशन को बढ़ाते हैं और उग्रवादी विचारधारा की जड़ें मजबूत होने लगती हैं। तो दोस्तों, ये था हमारा लेक्चर डेवलपमेंट और एक्सट्रीमिज्म के लिंकेज के ऊपर। हम आपको बता दें कि डेवलपमेंट और स्प्रेड ऑफ एक्सट्रीमिज्म का हमारे देश में सबसे बड़ा और सीधा उदाहरण लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म या नक्सलिज्म है, जिसकी चर्चा एल डब्ल्यू ई यानी लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के वीडियो में डिटेल में होगी। इसके अलावा डेवलपमेंट बाकी के एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी से भी किसी न किसी प्रकार से लिंक्ड है, इसीलिए ये ध्यान में रखना आवश्यक है कि जब जब internal security पर चर्चा हो तब तब डेवलपमेंट पर चर्चा होना अति आवश्यक है। और बात करेंगे role of external state and non state actors in creating challenges to internal security. हम जानते हैं कि इंडिया इंडिपेंडेंस के दौर से ही कई तरीके के internal security threats झेल रहा है। इन सिक्योरिटी threats को अगर सॉल्व करना है तो इन threats के कॉजेस के साथ-साथ इनके सोर्सेस को समझना भी ज़रूरी है। सोर्सेस को हम ब्रॉडली दो कैटेगरीज में क्लासिफाई कर सकते हैं, state and non state actors. आज के वीडियो में हम देखेंगे कि वो कौन से मेजर स्टेट और नॉन स्टेट एक्टर्स हैं जो इंडिया के internal security threats को जन्म देते हैं और ये threats किस प्रकार के हैं। दोस्तों, एक्सटर्नल स्टेट एक्टर्स वो एंटिटीज हैं जिन्हें किसी दूसरे सोवन स्टेट या गवर्नमेंट का फॉर्मल बैकिंग हो। एग्जाम्पल के तौर पे पाकिस्तान का इंटेलिजेंस विंग, आईएसआई, आर्मी और bureaucracy etcetera. Non state actors वो ग्रुप हैं जो स्टेट से इंडिपेंडेंटली ऑपरेट करते हैं और उनके पास कोई फॉर्मल पावर नहीं होती। इसमें हम टेररिस्ट ग्रुप जैसे अलकायदा या फिर नक्सल ग्रुप्स जैसे बैंड सीपीआई माओइस्ट की बात कर सकते हैं। इसके अलावा NGOs, civil society organisations, multinational companies etcetera भी नॉन स्टेट एक्टर्स का भाग हैं। चलिए सबसे पहले हम स्टेट एक्टर्स द्वारा पोज्ड internal security threats की बात करते हैं। खैर, एक्सटर्नल स्टेट एक्टर्स द्वारा पोर्टेड सिक्योरिटी थ्रेट किसी भी देश के लिए सबसे बड़ा चैलेंज होते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि एक स्टेट इकोनॉमिकली और मिलिटरीली नॉन स्टेट एक्टर से कहीं ज़्यादा पावरफुल होते हैं। स्टेट के पास वहाँ के रिसोर्सेज पर मोनोपोली होती है जिन्हें वो अपने पॉलिसीज के लिए मनचाहे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। मॉडर्न वर्ल्ड में स्टेट के पास इंटरनेशनल और पॉलिटिकल लेजिटिमेसी भी होती है। इसके चलते उसके खिलाफ एक्शन लेना कठिन हो जाता है। उदाहरण के तौर पर हम पाकिस्तान की बात कर सकते हैं, जिसने दशकों से इंडियन सॉइल में टेररिज्म को सपोर्ट किया है, लेकिन उसके खिलाफ कई तरह के प्रूफ्स होने के बावजूद हमारे ऑप्शंस लिमिटेड हो जाते हैं। किसी भी प्रकार का एक्शन वॉर का थ्रेट भी पैदा करता है। ऊपर से जब दोनों देश न्यूक्लियर पावर्ड हैं तब इंटरनेशनल पीस भी खतरे में पड़ जाता है। इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में कई तरीके के अलायंसेस के चलते भी काउंटर एक्शंस के ऑप्शंस लिमिटेड रहते हैं।
खैर, एक्सटर्नल स्टेट एक्टर्स द्वारा पोस्ट internal security threats की बात करें तो वो कई प्रकार के हैं। सबसे पहला सिक्योरिटी थ्रेट है लिमिटेड या प्रॉक्सी वॉरफेयर। प्रॉक्सी वॉर का मतलब है किसी देश द्वारा दूसरे देश पर कंटिन्यूड अटैक, लेकिन मिलिट्री की मदद से नहीं बल्कि नॉन स्टेट एक्टर्स जैसे इंसर्जेंट्स और टेररिस्ट की मदद से। प्रॉक्सी वॉर का सबसे बड़ा उदाहरण पाकिस्तान है, जिसने टेररिज्म को स्टेट पॉलिसी के टूल की तरह इस्तेमाल कर इंडिया को कमजोर करने की कोशिश करी है। 1947 से लेकर आज तक पाकिस्तान इंडिया से चार फुल फ्लेज्ड वॉर्स हार चुका है और वहां के पॉलिसी मेकर्स ये जानते हैं कि कन्वेंशनल वॉरफेयर में वो इंडिया के सामने टिक नहीं सकते। इकोनॉमिक, मिलिट्री और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हर मामले में इंडिया पाकिस्तान से कहीं ज्यादा आगे है। यही वजह है कि कन्वेंशनल वॉरफेयर को गिव अप करके पाकिस्तान प्रॉक्सी वॉर्स का सहारा लेता आया है। इस प्रॉक्सी वॉर का epicentre mainly Jammu and Kashmir रहा है, जहां से सेपरेटिस्ट, टेररिस्ट और इंसर्जेंट्स को fundings, arms, training, protection etcetera देकर पाकिस्तान ने इंडिया के लिए internal security थ्रेट क्रिएट किया है। इसके अलावा चाइना ने भी हिस्टोरिकली कई तरह के एंटी इंडिया इंसर्जेंट्स को सपोर्ट किया है। इनमें नागा, मिजो, मीटी और यूएलएफए जैसे इंसर्जेंट ग्रुप्स का नाम क्रूशल है, जिन्हें चाइना में सेफ हेवन प्रोवाइड करना और उनके नेटवर्क्स को शह देना major form of external state support है। इंडिया के माओइस्ट इंसर्जेंसी को भी चाइना से फिलोसॉफिकल, मोरल और फाइनेंशियल सपोर्ट मिलता रहा है। बांग्लादेश से इमर्ज होने वाले थ्रेट में इलीगल इमिग्रेशन एक बड़ा मुद्दा है, जिसने नॉर्थ ईस्ट में कई तरीकों के सोशल कॉन्फ्लिक्ट्स को जन्म दिया है। यहाँ पर बांग्लादेश स्टेट का कोई खास डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट नहीं है, लेकिन इन प्रॉब्लम्स के खिलाफ स्टेट इनएक्टिविटी ने भी इन threats को जन्म दिया है, जो इंडिया के लिए एक बड़ा चैलेंज है। म्यांमार से इमर्ज होने वाला रोहिंग्या इमिग्रेशन भी ऐसा ही एक मेजर सिक्योरिटी थ्रेट बन सकता है, जिस पर सिक्योरिटी एजेंसीज की नज़र बनी हुई है। दोस्तों, एक्सटर्नल स्टेट से इमर्ज होने वाला अगला सिक्योरिटी थ्रेट है स्पोरेडिक टेरर अटैक्स का। इंडिया में जम्मू एंड कश्मीर के बियॉन्ड बाकी एरियाज में पाकिस्तान का proxy war sporadic terror attacks के थ्रू होता है। 2008 के मुंबई अटैक्स के बारे में तो आप जानते ही हैं, जिसमें आईएसआई और पाकिस्तान बेस्ड टेरर आउटफिट्स का हाथ था। इसके अलावा एलईटी द्वारा 2010 में हुए Pune bombings one of the many bomb blast का एग्जाम्पल है, जिसमें पाकिस्तान के आईएसआई का हाथ रहा है। स्पोरेडिक टेरर अटैक्स के अलावा एक्सटर्नल स्टेट एक्टर्स द्वारा पोस्ट सिक्योरिटी threats में ऑर्गेनाइज क्राइम को शह देने का थ्रेट भी आता है। हम जानते हैं कि इंडिया की लोकेशन दुनिया के दो सबसे बड़े ओपियम प्रोड्यूसिंग एरियाज के बीच में है। एक है अफगानिस्तान, ईरान और पाकिस्तान में located opium producing area Golden Crescent, और दूसरा है साउथ ईस्ट एशिया में म्यांमार, थाईलैंड और लाओस के ट्राइजंक्शन में लोकेटेड गोल्डन ट्रायंगल। पंजाब के ड्रग मेनेस के बारे में तो आपने सुना ही होगा। इंडिया के इंटरनेशनल बॉर्डर्स के अक्रॉस चल रही ड्रग ट्रैफिकिंग का मेन सोर्स पाकिस्तान है और बॉर्डर्स के अक्रॉस बिना स्टेट सपोर्ट के इतने बड़े लेवल का ड्रग मेनेस एग्जिस्ट नहीं कर सकता। इसके अलावा अफगानिस्तान में तालिबान के पावर में आने के बाद वेस्टर्न बॉर्डर्स में ड्रग मेनेस बढ़ने की आशंकाएं भी बढ़ गई हैं, क्योंकि तालिबान के लिए हमेशा से ओपियम प्रोडक्शन और ओपियम ट्रेड एक मेजर सोर्स ऑफ इनकम रहा है। इसी प्रकार का ड्रग ट्रैफिकिंग और ओपियम ट्रेड हमें म्यांमार बॉर्डर के अक्रॉस भी देखने को मिलता है।
लेकिन नॉर्थ ईस्ट में गोल्डन ट्रायंगल से इमर्ज होने वाले ड्रग मेनेस के लिए किसी एक्सटर्नल स्टेट के डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट से ज़्यादा वहाँ के नॉन स्टेट एक्टर्स जैसे इंसर्जेंट ग्रुप्स और क्रिमिनल ग्रुप्स ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल हैं। नॉर्थ ईस्ट के अपने ज्योग्राफिकल चैलेंजेस भी हैं, जिसके कारण भी वहाँ बॉर्डर मैनेजमेंट खुद में एक कॉम्प्लेक्स टास्क है, जिसके चलते यहाँ ड्रग मेनेस काफ़ी रैम्पेंट है। ड्रग मेनेस के अलावा human trafficking, arms trafficking, Bangladesh border के अक्रॉस कैटल ट्रैफिकिंग एक्सेट्रा भी एक्सटर्नल स्टेट्स द्वारा पोस्ट threats में आते हैं। पर पाकिस्तान के अलावा बाकी के एक्सटर्नल नेबरिंग स्टेट्स को हम इन प्रॉब्लम्स के लिए डायरेक्टली ब्लेम नहीं कर सकते, क्योंकि वो टेरर को स्टेट पॉलिसी की तरह इस्तेमाल नहीं करते। वहां से इमर्ज होने वाले threats लार्जली उन स्टेट्स के गवर्नेंस प्रॉब्लम्स, नेग्लिजेंस और पुअर बायलेटरल कोऑपरेशन के चलते होते हैं। दोस्तों, अगला थ्रेट है रेडिकलाइजेशन का। वैसे तो रेडिकलाइजेशन का problem mainly non state actor से इमर्ज होता है, लेकिन पाकिस्तान की छत्र छाया में पल रहे कई नॉन स्टेट एक्टर्स ये काम करते हैं और इसीलिए रेडिकलाइजेशन एक एक्सटर्नल स्टेट द्वारा पोस्ट थ्रेट की कैटेगरी में भी रखा जा सकता है। पंजाब में खालिस्तानी एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी को फ्यूल करना हो या फिर जम्मू एंड कश्मीर और बाकी के देश में इस्लामिक फंडामेंटलिज्म और रेडिकलिज्म को, इन सब में किसी न किसी प्रकार से ISI supported non state actors का हाथ देखा गया है। इसके अलावा कई रेडिकल ग्रुप्स बांग्लादेश में भी ऑपरेट करते हैं, जिनके खिलाफ स्टेट इनएक्शन के चलते इंडिया लगातार नॉर्थ ईस्ट और वेस्ट बंगाल में रेडिकलाइजेशन के threats फेस करता है। एक्सटर्नल स्टेट से इमर्ज होने वाला अगला मेजर थ्रेट है साइबर वॉरफेयर का। दोस्तों, पिछले एक दशक में इंडिया ने कई तरीकों के साइबर वॉरफेयर के केस झेले हैं। इन साइबर वॉरफेयर में स्टेट और नॉन स्टेट एक्टर्स दोनों का हाथ रहा है। State supported cyber attacks non state actors द्वारा किए गए अटैक से कहीं ज्यादा लीथल और डेंजरस होते हैं, simply because of access to high end technology. Cyber warfare में एडवांस्ड परसिस्टेंट थ्रेट यानी एपीटी एक ऐसा ही डेंजरस साइबर थ्रेट है जो मोस्टली स्टेट या फिर स्टेट स्पॉन्सर्ड ग्रुप्स ही लॉन्च कर सकते हैं। एपीटी को डिटेक्ट कर पाना विक्टिम के लिए काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग भी होता है। उदाहरण की बात करें तो सिक्योरिटी रिसर्चर टिमो स्टेफेंस ने बताया है कि आज चाइनीज स्टेट का एपीटी लैंडस्केप काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है और वेल एस्टैब्लिश्ड भी, जिसकी मदद से Chinese government cyber espionage commit करती है। पीएलए यूनिट 61398 या फिर एपीटी 1, पीएलए यूनिट 61486 या फिर एपीटी 2, ये Chinese state supported cyber espionage units के नाम हैं जिनको टिमो स्टेफेंस ने दुनिया के सामने रखा है। एस्पियोनाज के अलावा सेबोटाज, प्रोपेगेंडा, मैनिपुलेशन और इकोनॉमिक वॉरफेयर भी स्टेट लेड साइबर वॉरफेयर का हिस्सा है। 2016 यूएस इलेक्शंस में रशियन इंटरवेंशन साइबर मैनिपुलेशन का उदाहरण है, जहां पब्लिक ओपिनियन को मैनिपुलेट कर इलेक्शंस को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की गई थी। दोस्तों, अब बात करते हैं नॉन स्टेट एक्टर्स द्वारा पोस्ट internal security थ्रेट की। Internal security challenge from non state actors.
नॉन स्टेट एक्टर्स द्वारा पोज्ड सबसे मेजर थ्रेट इंसर्जेंसी है, यानी persistent and organised violent struggle against Indian state. India में इंसर्जेंसी के मेजर प्रॉब्लम्स जम्मू एंड कश्मीर और नॉर्थ ईस्ट में है। नॉर्थ ईस्ट की बात करें तो एथनिक आइडेंटिटीज को लेकर असर्शन और कॉन्फ्लिक्ट के चलते वहां कई ऐसे नॉन स्टेट एक्टर्स हैं जो इंसर्जेंसी को लीड करते हैं। ULFA, National Democratic Front of Bodoland, NDFB, National Socialist Council of Nagaland, NSCN, KLO etcetera नाम के इंसर्जेंट ग्रुप्स इस रीजन में ऑपरेटिव हैं। इनमें से कुछ ग्रुप्स सेपरेट नेशन की डिमांड करते हैं तो कुछ ग्रेटर अटोनॉमी को लेकर स्ट्रगल। कुछ ग्रुप्स का मोटिव इंडियन स्टेट के खिलाफ स्ट्रगल है तो कुछ इंट्रा ट्राइबल सुप्रीमेसी और कॉन्फ्लिक्ट को लेकर स्ट्रगल करते हैं। नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंसी को जब हम डिटेल में देखेंगे तो इन ग्रुप्स के इतिहास और इनके बीच के डिफरेंसेस की चर्चा करेंगे। खैर, जम्मू एंड कश्मीर में चल रही इंसर्जेंसी की बात करें तो वहां भी कई तरह के नॉन स्टेट फैक्शंस एक्टिव हैं। यहाँ की यूनिक बात यह है कि unlike North East, Jammu and Kashmir की इंसर्जेंसी में रिलीजियस रेडिकलाइजेशन एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। इसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर में एक्सटर्नल स्टेट यानी पाकिस्तान का सपोर्ट भी काफ़ी विजिबल है। हालांकि नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंसी में चाइनीज सपोर्ट की बातें होती रही हैं, लेकिन ये सपोर्ट कंसिस्टेंट नहीं है और सपोर्ट की इंटेंसिटी में भी अंतर है। खैर, जम्मू एंड कश्मीर में एक्टिव नॉन स्टेट एक्टर्स में LET, हिजबुल मुजाहिदीन इत्यादि का नाम शुमार है, जो पाकिस्तान की मदद से यहाँ इंसर्जेंसी को अंजाम देते रहे हैं। नाइनटीन नाइंटीज़ में कश्मीरी पंडित के खिलाफ हुई एट्रोसिटीज़ भी इसी इंसर्जेंसी का नतीजा थे। North East and Jammu and Kashmir insurgency दोनों केसेस में इंसर्जेंट्स द्वारा यूज होने वाले मेथड्स में militancy, terrorism, bombings, propaganda against state ये सब शामिल हैं। इसके अलावा 80 के दशक में पंजाब में चली खालिस्तानी इंसर्जेंसी भी एक मेजर internal security थ्रेट था, जिसमें जरनैल सिंह भिंडरांवाले नाम के मिलिटेंट के अंडर खालिस्तानी इंसर्जेंसी अपने चरम पर पहुंच गई थी। स्टेट एफर्ट्स के बाद खालिस्तानी मूवमेंट काफ़ी हद तक कमज़ोर कर दिया गया, लेकिन आज भी छोटे मोटे खालिस्तानी नेटवर्क्स के एग्जिस्टेंस में होने की आशंकाएं जताई जाती हैं। इनमें से कई नेटवर्क्स इंटरनेशनल लेवल पर ऑपरेट करते हैं, ऐसा इंटेलिजेंस एजेंसीज का दावा है। नॉन स्टेट एक्टर्स द्वारा पोज्ड अगला थ्रेट है टेररिज्म या आतंकवाद। दोस्तों, टेररिज्म इंसर्जेंसी अफेक्टेड एरिया में एक बड़ा प्रॉब्लम तो है ही, लेकिन देश के बाकी एरियाज में भी ये एक बड़ा थ्रेट है। जहां एक और इंसर्जेंसी अफेक्टेड एरियाज में terrorism one of the tools of insurgency है, वहीं बाकी पीसफुल इलाकों में ये स्पोरेडिक अटैक के रूप में देखा जाता है। इंटरनेशनल टेरर ऑर्गेनाइजेशंस जैसे अलकायदा, ISIS, LET, Hizbul Mujahideen, Jaish e Mohammed इत्यादि से इस तरह के threats बने रहते हैं। मिडिल ईस्ट में आईएसआईएस के राइज के बाद हमने न्यूज़ में कई दफ़ा देखा कि इंडिया के कई स्टेट्स में आईएसआईएस के ऑपरेटिव्स गिरफ्तार हुए हैं। ये रेडिकलाइजेशन के थ्रेट की ओर इशारा करता है।
इसके अलावा 2008 टेरर अटैक से लेकर जगह जगह हुए बॉम्ब ब्लास्ट में आतंकवादी संगठनों का डायरेक्ट हाथ रहा है और कई दफा इन्हें पाकिस्तान का सपोर्ट भी रहा है। दोस्तों, नॉन स्टेट एक्टर्स द्वारा पोज्ड अगला थ्रेट है कम्युनल स्ट्राइफ, रेडिकलाइजेशन और एसोसिएटेड चैलेंजेस। हमारा संविधान आर्टिकल 19 के तहत लोगों को ऑर्गेनाइजेशंस और ग्रुप फॉर्म करने का फंडामेंटल राइट देता है और फ्रीडम ऑफ स्पीच की आज़ादी भी। इसके चलते कई तरह के सिविल सोसाइटी ग्रुप्स और एनजीओज हमारे देश में एक्टिव हैं, लेकिन इनमें से कई ग्रुप्स टेरर ऑर्गेनाइजेशंस और एनिमी स्टेट के मुखबिर या फिर फ्रंट ऑर्गेनाइजेशन के रूप में ऑपरेट करते हैं और देश के लोगों को रेडिकलाइज करने का काम करते हैं। रेडिकलाइजेशन के चलते समाज में लोगों के बीच कॉन्फ्लिक्ट बढ़ता है और वायलेंस और राइट्स का खतरा भी बढ़ जाता है। कई ग्रुप्स एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजीज और फंडामेंटलिस्ट आइडियोलॉजीज को सपोर्ट कर लोगों में नफरत फैलाते हैं। पिछले कुछ सालों में हमने ये सारे काम सोशल मीडिया के थ्रू होते हुए भी देखा है। मॉब लिंचिंग की खबरें तो हम सब ने सुनी हैं। इसके अलावा कम्युनल राइट्स जैसे मुजफ्फरनगर, दिल्ली राइट्स इत्यादि भी इस तरह के रेडिकलाइजेशन का नतीजा माने जाते हैं। दोस्तों, नॉन स्टेट एक्टर्स देश को इकोनॉमिक थ्रेट भी पहुंचाते हैं। इकोनॉमिक threats में सबसे बड़ा चैलेंज है पैरेलल इकोनॉमी का, जो ब्लैक मनी और मनी लॉन्ड्रिंग इत्यादि के चलते पैदा होता है। Trans national organised crime groups जैसे डी कंपनी देश में अवैध धंधों को चलाते रहे हैं और करप्ट ऑफिशियल्स की मदद से देश में एक पैरेलल ब्लैक मार्केट को जन्म देते रहे हैं। इकोनॉमिस्ट बताते हैं कि ब्लैक मनी के सर्कुलेशन से देश की मॉनेटरी पॉलिसी कमजोर पड़ती है और इसीलिए नेशनल इकोनॉमी के लिए ये एक बड़ा खतरा है। इसके अलावा फेक करेंसी नेटवर्क्स भी देश को इकोनॉमिकली रुइन करते हैं। इस तरह के ग्रुप्स समाज में सोशल और मोरल हजार्ड को भी जन्म देते हैं, जिसमें ड्रग मेनेस और ह्यूमन ट्रैफिकिंग एक्सेट्रा शामिल हैं। आर्म्स ट्रैफिकिंग जैसे धंधों के चलते देश में क्रिमिनल एक्टिविटीज बढ़ जाती हैं और लोकल माफियाज का जन्म होता है। कई दफा ये पाया गया है कि ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल नेटवर्क्स और टेररिस्ट नेटवर्क्स एक ही होते हैं और ये दोनों तरह के ग्रुप्स एक दूसरे के साथ इंटरलिंक्ड होते हैं। एक तरह से ये दोनों ग्रुप्स के बीच में सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है। टेरर ग्रुप्स इन ग्रुप्स को सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम नेटवर्क्स टेररिज्म को फंड करते हैं। कई बार तो ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल्स खुद इतने बड़े हो जाते हैं कि वो भी टेरर ग्रुप्स के तरीकों को अपनाकर देश में internal security threats क्रिएट कर देते हैं। डी कंपनी का उदाहरण यहाँ एकदम फिट बैठता है, जिसने 1993 मुंबई ब्लास्ट को अंजाम दिया था। नॉन स्टेट एक्टर्स द्वारा पोस्ट अगला थ्रेट है नक्सलिज्म का। फॉर्मर पीएम मनमोहन सिंह ने लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म को इंडिया का सबसे बड़ा internal security थ्रेट बताया था। सीपीआई माओइस्ट नाम के banned Naxal non state group के बैनर तले इंडिया में नक्सलवाद ऑपरेट हो रहा है। इस एक्सट्रीमिज्म ने इंडिया के बैकवर्ड एरियाज में अपनी पकड़ बनाई हुई है और वहां के लोगों को परपेचुअल बैकवर्डनेस और डेप्रिवेशन की ओर ढकेल दिया है। साइबर सिक्योरिटी थ्रेट में भी नॉन स्टेट एक्टर्स का हाथ है। हालांकि state led cyber attack threats ज्यादा लीथल और स्ट्रांग होते हैं, लेकिन नॉन स्टेट एक्टर्स द्वारा लेड साइबर सिक्योरिटी थ्रेट भी कुछ कम खतरनाक नहीं है। नॉन स्टेट एक्टर्स द्वारा पोस्ट साइबर threats के मकसद कई प्रकार के हैं।
कुछ ग्रुप्स साइबर क्राइम्स को प्योरली मॉनेटरी गेन्स के लिए अंजाम देते हैं, तो कुछ ग्रुप्स इन्हें देश को डीस्टेबलाइज करने के लिए करते हैं। Phishing, espionage, data theft, ransomware attacks, skimming, hacking इत्यादि नॉन स्टेट एक्टर्स द्वारा पोस्ट साइबर सिक्योरिटी threats हैं। इन्हें भी हम आने वाले लेक्चर्स में डिटेल में समझेंगे। तो दोस्तों, ये था लेक्चर जिसमें हमने ब्रीफली देखा कि इंडिया में एक्सटर्नल स्टेट और नॉन स्टेट एक्टर्स किस तरह के internal security threats क्रिएट करते हैं। ध्यान में रखने वाली बात यह है कि ऊपर डिस्कस किए गए threats आइसोलेशन में ऑपरेट नहीं करते हैं। स्टेट और नॉन स्टेट एक्टर्स भी आपस में इंटरलिंक्ड हैं और उनके द्वारा पोस्ड threats भी। ऐसा इसलिए क्योंकि बिना फंडिंग के कोई टेरर ग्रुप ऑपरेट नहीं कर सकता और बिना स्टेट सपोर्ट के कोई भी टेरर ग्रुप लॉन्ग टर्म में सर्वाइव नहीं कर सकता। कई दफ़ा ये होता है कि जो ग्रुप्स टेररिज्म करते हैं वो ऑर्गेनाइज क्राइम में भी इन्वॉल्व होते हैं। The definitional problem. दोस्तों, कॉमन सेंस परसेप्शन में टेररिज्म या आतंकवाद की एक वेग या अस्पष्ट छवि एग्जिस्ट करती है। मीडिया नैरेटिव्स ने कई तरीकों के वायलेंट एक्टिविटीज को टेररिज्म का नाम दिया है। बॉम्ब ब्लास्ट हो या सिविलियंस का मैसेकर, मिलिट्री यूनिट्स पर अटैक्स हो या फिर किसी बड़े नेता का असैसिनेशन, इन सब एक्टिविटीज को जनरली टेरर एक्टिविटीज में गिना गया है। लेकिन यूपीएससी aspirant होने के नाते हमारे लिए ये जानना बेहद ज़रूरी है कि क्या टेररिज्म शब्द का कोई प्रिसाइज और एक्यूरेट डेफिनेशन एग्जिस्ट करती है, और यदि हाँ तो वो क्या है। हम आपको बता दें कि एज ए सोसाइटी जब हम किसी शब्द को डिफाइन करते हैं तो उसमें कंसेंसस का मेजर रोल होता है। इस कंसेंसस से इमर्ज होते हैं लीगल डॉक्यूमेंट और लॉज जो टेररिज्म जैसे सिक्योरिटी प्रॉब्लम्स को डिफाइन करके उनके खिलाफ पॉसिबल एक्शंस को आउटलाइन करते हैं। लेकिन सच ये है कि आज तक इंटरनेशनल कम्युनिटी टेररिज्म की एक यूनिवर्सल डेफिनेशन बना पाने में असमर्थ रही है। 1970s और 80s में यूनाइटेड नेशंस ने इस टर्म को डिफाइन करने के लिए कई सीरियस अटेम्प्ट्स लिए, लेकिन मेंबर स्टेट्स के बीच डिफरेंसेस के चलते ये संभव नहीं हो पाया। इंडिया के एफर्ट्स के बाद comprehensive convention on international terrorism को इंटरनेशनल लेवल पर पुश किया गया, जिसने टेररिज्म की एक यूनिवर्सल डेफिनेशन स्टैब्लिश करने की कोशिश की, पर यह भी अभी तक इन्फोर्स नहीं हुई है। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि आज तक टेररिज्म के यूनिवर्सल डेफिनेशन पर कोई एग्रीमेंट नहीं हुआ है। लेकिन सवाल यह भी है कि टेररिज्म को डिफाइन करने में कॉन्फ्लिक्ट और समस्या क्या है। दोस्तों, ये कॉन्फ्लिक्ट इसीलिए इमर्ज होता है क्योंकि वायलेंस का इस्तेमाल कब लेजिटिमेट है और कब नहीं, इस पर कई तरीके के डिस्प्यूट्स हैं। इसके अलावा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के चलते कॉन्फ्लिक्ट में इन्वॉल्व एंटिटीज एक दूसरे पर टेररिज्म का आरोप लगाते हैं। उदाहरण के तौर पर पैलेस्टीनियंस इसराइल और यूएसए पर टेररिज्म का आरोप लगाते हैं, तो वहीं इजरायली गवर्नमेंट पैलेस्टीनियन ग्रुप्स को आतंकवाद बोलती है। कुर्दिश फाइटर्स टर्की को टेररिस्ट स्टेट बोलते हैं, तो वहीं टर्की जैसे स्टेट्स उन लोगों को टेररिस्ट बोलते हैं जो उनके खिलाफ लड़ रहे होते हैं।
हर ग्रुप अपने एक्ट को जस्टिफाई और लेजिटिमेट बताने की कोशिश करता है। कई बार ऐसा भी होता है कि एक इंसान का फ्रीडम फाइटर दूसरे इंसान के लिए टेररिस्ट हो जाता है। इसके अलावा मॉडर्न पॉलिटिक्स में नेशन स्टेट्स जिस तरह की ताकत और डोमिनेंस एंजॉय करते हैं, उस कॉन्टेक्स्ट में टेररिज्म की डेफिनेशन क्या होगी उस पर सबसे ज़्यादा से नॉन स्टेट्स का ही होता है। इसलिए कई स्कॉलर्स टेररिज्म पर डोमिनेंट व्यूज़ को स्टेट सेंट्रिक और बायस्ड मानते हैं। स्कॉलर्स दावा करते हैं कि नॉन स्टेट एक्टर्स के अलावा कई ऐसे स्टेट्स भी हैं जो टेरर एक्ट्स में इन्वॉल्व होते हैं और अपने सिविलियंस पर अत्याचार करते हैं, लेकिन इस तरह के टेररिज्म को लेकर अकाउंटेबिलिटी काफ़ी कम है। इस तरह के टेररिज्म का सबसे बड़ा एग्जाम्पल नाजी जर्मनी था। इसके अलावा पाकिस्तान द्वारा सपोर्टेड टेररिज्म के बारे में हम जानते ही हैं, जिसके खिलाफ एक्शंस को लेकर जियोपॉलिटिकल कॉम्प्लेक्सिटीज बीच में आ जाती हैं। नेशनल लॉज में भी गवर्नमेंट्स द्वारा परफॉर्म्ड अत्याचारों को जनरली टेररिज्म की डेफिनेशन से एक्सक्लूड किया जाता है। इन सब कॉम्प्लेक्सिटीज के चलते ही टेररिज्म की डेफिनेशन डिस्प्यूटेड रही है, एटलीस्ट इंटरनेशनल लेवल पर। पर इसके बावजूद इस फिनोमिनन के कुछ एस्पेक्ट्स पर कस्टमरी या पार्शियल एग्रीमेंट देखा जा सकता है। पर क्या हैं ये एस्पेक्ट्स? दोस्तों, इनमें सबसे पहला तो ये है कि जब कोई एंटिटी या individual terror, intimidation, violence, harm, threat इत्यादि को रैंडमली और इंडिस्क्रिमिनेट तरीके से यूज करता है तो उसे हम जनरली टेररिज्म की कैटेगरी में रखते हैं। इसके अलावा एक टेरर एक्ट का कोई ना कोई पॉलिटिकल मोटिवेशन भी होता है। टेररिस्ट लगातार ये कोशिश करते हैं कि टेरर एक्ट को पब्लिसाइज किया जाए। इसके अलावा वायलेंस टेररिज्म का फंडामेंटल मेथड और टूल है। Terrorism law enforcement agencies, combatants और सिविलियंस में डिस्क्रिमिनेट नहीं करता और सब पर अटैक करता है, और यही बात इसे लेजिटिमेट फॉर्म ऑफ वायलेंस से अलग बनाती है। ध्यान दीजिएगा कि वॉर में भी वायलेंस होता है, लेकिन उस वॉर में पार्टिसिपेट करने वाले लोग कॉम्बिटेंट्स होते हैं, यानी आर्म्ड लोग। उन्हें भी ये हिदायत होती है कि सिविलियंस और नॉन आर्म्ड लोगों पर अटैक करना वॉर क्राइम है और ये एथिकली रॉन्ग है। लेकिन टेररिस्ट का फंडामेंटल टारगेट ऐसे ही नॉन कॉम्बिटेंट्स होते हैं। खैर, टेररिज्म की एक अंडरलाइंग फिलॉसफी भी होती है जिसके aims political, religious, cultural, ethnic इत्यादि हो सकते हैं। इसके अलावा इसके फंडामेंटल इंटेंशन लोगों में और गवर्नमेंट में फियर क्रिएट करना होता है ताकि उन्हें कोएस कर टेररिस्ट अपनी डिमांड को मीट करवा सकें। क्लोजेस्ट डेफिनेशन के लिए हम यूएन जनरल असेंबली के रेजोल्यूशन 49/60 को भी कोट कर सकते हैं। इसके हिसाब से terrorism is those criminal act that are intended to provoke terror in the public or a group of persons for political purposes that are in any circumstances unjustifiable, whatever the considerations of a political, philosophical, ideological, racial, ethnic, religious or any other nature that may be invoked to justify them. दोस्तों, अब चलते हैं टाइप्स ऑफ टेररिज्म की ओर।
टाइप्स ऑफ टेररिज्म। टेररिज्म को क्लासिफाई करने के कई तरीके हैं। इनमें सबसे पहला क्लासिफिकेशन इस बेसिस पर होता है कि टेररिज्म किसने कमिट किया है। इस तरह से टेररिज्म के ब्रॉडली तीन टाइप्स हैं, state terrorism, state sponsored terrorism और non state terrorism. State terrorism वो होता है जिसे एक स्टेट या उसकी गवर्नमेंट डायरेक्टली कमिट करती है। जब कोई गवर्नमेंट खुद के लोगों पर इनडिस्क्रिमिनेट तरीके से वायलेंस करती है तो उसे स्टेट टेररिज्म कहते हैं। ऐसे केसेस में state supported massacres, genocides etcetera आते हैं। इसके एग्जाम्पल में एलेज्ड सऊदी गवर्नमेंट एजेंट्स द्वारा सऊदी जर्नलिस्ट जमाल खशोगी की हत्या या फिर रशियन इंटेलिजेंस एजेंट्स द्वारा एक्स रशियन स्पाई और उसकी बेटी की जहर देकर हत्या इत्यादि आते हैं। नाजीज द्वारा ज्यूज का जेनोसाइड हो या फिर कंबोडिया में खमेर रूज द्वारा किया गया जेनोसाइड, ये भी स्टेट टेररिज्म के एग्जाम्पल्स हैं। अगला टाइप है स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म। इस तरह के टेररिज्म में गवर्नमेंट नॉन स्टेट एक्टर्स को इनडायरेक्टली सपोर्ट करती है जो वायलेंट एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होते हैं। स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म में हम पाकिस्तान का उदाहरण ले सकते हैं, जो एलईटी और हिजबुल मुजाहिदीन जैसे ऑर्गेनाइजेशंस को कश्मीर और इंडिया के बाकी हिस्सों में आतंकवाद फैलाने के लिए सपोर्ट प्रोवाइड करता है। पाकिस्तान ऐसे ग्रुप्स को सेफ हाउसेज, फंड्स, रिक्रूटमेंट और आर्म्स फैसिलिटीज प्रोवाइड कराने का काम करता रहा है। आज के दौर में स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म का प्राइम मोटिव जियोपॉलिटिकल लेवरेज है, रादर देन आइडियोलॉजिकल, रिलीजियस या ethnic motive. Non state terrorism की बात करें तो ये largely non state armed actors या ग्रुप्स द्वारा कमिट किया जाता है। नॉन स्टेट एक्टर्स गवर्नमेंट से पूरी तरह या पार्शियली इंडिपेंडेंट रूप से ऑपरेट करते हैं। ऐसे ग्रुप्स अपने गोल्स को अचीव करने के लिए वायलेंस, थ्रेट और इंटिमिडेशन का तरीका अपनाते हैं। इनके मोटिव्स कई तरीकों के होते हैं जो ideological, religious, ethnic, political, social, economic इत्यादि हो सकते हैं। इसीलिए इस तरह के टेररिज्म में काफ़ी डाइवर्सिटी देखी जाती है। Narcotics cartels, popular liberation movement, religious and ideological organisations, self defence militia, paramilitary groups इत्यादि ऐसे टेररिज्म का हिस्सा होते हैं। इसके अलावा कुछ नॉन स्टेट एक्टर्स या तो गवर्नमेंट्स को अपोज करते हैं या फिर गवर्नमेंट का साथ देते हैं। नाजी जर्मनी में एसएस नाम का non state organisation terror acts में इन्वॉल्व था और ये प्रो गवर्नमेंट मिलिशिया ग्रुप था। ऐसे ही रवांडा जेनोसाइड में कई ऐसे नॉन स्टेट ऑर्गेनाइजेशंस थे जो प्रो स्टेट थे और उन्होंने वहाँ के माइनॉरिटीज़ पर अत्याचार किए। नॉन स्टेट एक्टर्स के टेरर फैलाने के तरीके भी काफ़ी डाइवर्स होते हैं। टारगेटेड किलिंग से लेकर बॉम्ब ब्लास्ट, साइबर वॉरफेयर से लेकर किडनैपिंग और एक्सटॉर्शंस तक। दोस्तों, टेररिज्म को हम टाइप ऑफ स्ट्रैटेजी और गोल्स के बेसिस पर भी क्लासिफाई कर सकते हैं। इसमें सबसे पहला टाइप है साइबर टेररिज्म का। जब terrorist computer networks, internet, social media इत्यादि का इस्तेमाल टेरर फैलाने के लिए करते हैं या फिर क्रिटिकल नेटवर्क्स को हैक कर वो गवर्नमेंट या लोगों को इंटिमिडेट या कोर्स करते हैं तो उसे साइबर टेररिज्म का दर्जा दिया जाता है। ये एक इमर्जिंग और अनकन्वेंशनल मेथड ऑफ टेररिज्म है। अगला है एथनो नेशनलिस्ट टेररिज्म। इस तरह के टेररिज्म का फोकस या तो एक सेपरेट नेशन स्टेट को क्रिएट करना होता है या फिर एथनिक ग्रुप्स के लिए better social and political goals को अचीव करना।
श्रीलंका में तमिल इंसर्जेंसी हो या फिर नागालैंड में नागा इंसर्जेंसी, ये एथनो नेशनलिस्ट टेररिज्म के अंडर क्लासीफाई किए जाते हैं। अगला है न्यूक्लियर टेररिज्म। दोस्तों, न्यूक्लियर टेररिज्म का मतलब है टेररिस्ट द्वारा न्यूक्लियर मटेरियल का अलग अलग तरीकों से इस्तेमाल, जो लोगों में पैनिक क्रिएट कर सकता है। इसमें न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर अटैक, न्यूक्लियर वेपन्स को बनाना या परचेज करना और उनका गलत इस्तेमाल करना शामिल है। किसी न्यूक्लियर फैसिलिटी में एक टेरर अटैक न्यूक्लियर मटेरियल को रिलीज कर सकता है, जिसके कंसिक्वेंसेस बेहद खतरनाक हो सकते हैं। 1986 में हुए चेरनोबिल डिजास्टर से जिस तरीके की त्रासदी यूएसएसआर में देखी गई थी, न्यूक्लियर टेररिज्म उससे कहीं ज़्यादा खतरनाक त्रासदी को जन्म दे सकता है। ऐसे में न्यूक्लियर वेपन्स सिक्योर और रिस्पॉन्सिबल हाथों में रहें, ये बेहद ज़रूरी है। पाकिस्तान जैसे इररिस्पॉन्सिबल देश के पास भी आज न्यूक्लियर वेपन्स हैं और वहाँ जिस तरह की पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी एग्जिस्ट करती है और जिस तरह से टेररिज्म प्रोलिफरेट करता है, उससे पूरी दुनिया कंसर्न दिखाई देती है। अगला है आइडियोलॉजी ओरिएंटेड टेररिज्म, जो राइट विंग और लेफ्ट विंग दोनों रूप में देखा जा सकता है। कम्युनिस्ट या फिर मार्क्सिस्ट, लेनिनिस्ट या माओइस्ट वायलेंट ग्रुप्स को लेफ्ट विंग टेररिस्ट का दर्जा दिया जा सकता है। इंडिया का नक्सलिज्म ऐसा ही एक टेररिज्म है। इसके अलावा राइट विंग टेररिज्म में नाजिज्म, फासिज्म इत्यादि जैसे आइडियाज़ को फॉलो करने वाले कंजर्वेटिव या फंडामेंटलिस्ट ग्रुप्स आते हैं। राइट विंग टेररिस्ट का एम करंट गवर्नमेंट या ऑर्डर को बदलकर एक फासिस्ट स्टेट को स्टैब्लिश करना होता है और उनके मेन टारगेट्स माइनॉरिटीज होते हैं। वहीं लेफ्ट विंग टेररिस्ट का टारगेट वायलेंट मेथड्स को यूज कर एक क्लासलेस सोसाइटी को स्टैब्लिश करना होता है, जहां क्लास डिवाइड एग्जिस्ट ना करे। नार्को टेररिज्म भी एक टाइप का टेररिज्म है। इसमें नारकोटिक्स ट्रैफिकर्स टेररिज्म का इस्तेमाल गवर्नमेंट पॉलिसीज को इन्फ्लुएंस करने या गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को डराने के लिए करते हैं, ताकि उनका ऑर्गेनाइज्ड क्राइम फ्लरिश करता रहे। Transnational organised crime networks narcotics के अलावा arms, human, cattle, luxury goods, animal, banned goods की ट्रैफिकिंग जैसे एक्टिविटीज में इन्वॉल्व रहते हैं और ये ग्रुप्स टेररिज्म को अपने इकोनॉमिक बेनिफिट्स के लिए यूज करते हैं। बायो टेररिज्म वो टेररिज्म है जिसमें लोगों को टेरराइज करने के लिए बायोलॉजिकल वेपन्स का इस्तेमाल किया जाता है। Anthrax, botulism, small pox etcetera जैसे बायोलॉजिकल एजेंट्स इस तरह के टेररिज्म में इस्तेमाल किए जाते हैं। इसके अलावा कई तरीके के डेंजरस केमिकल्स जैसे क्लोरीन गैस का इस्तेमाल भी सिविलियंस को इंडिस्क्रिमिनेट तरीके से मौत के घाट पहुंचा सकता है और टेरर फैला सकता है। दोस्तों, इस तरह के क्लासिफिकेशन की लिस्ट एग्जॉस्टिव नहीं हो सकती और उनमें कैटेगरीज और सब कैटेगरीज बनाए जा सकते हैं, लेकिन ये टाइप्स मेजर और मोस्ट इंपॉर्टेंट है जिन पर ध्यान देना जरूरी है। चलिए अब देखते हैं इंडिया के मेजर टेरर एक्टिविटीज के इतिहास को।
दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं जम्मू एंड कश्मीर की। जम्मू एंड कश्मीर में इंसर्जेंसी और टेररिज्म के रूट्स 1947 से ट्रेस किए जा सकते हैं, जब इंडिया के इंडिपेंडेंस के वक्त पाकिस्तान ने जम्मू एंड कश्मीर को कैप्चर करने के लिए इंडिया पर अटैक किया था। तब से ही वहां सेपरेटिज्म का एक माहौल बना हुआ है, जो विथ टाइम पाकिस्तान के सपोर्ट के चलते स्ट्रेंथन भी हुआ। इनमें से कुछ ग्रुप्स मिलिटेंसी में इन्वॉल्व हुए और इन्होंने टेररिज्म को एक टूल की तरह इंडिया के खिलाफ यूज किया। नाइन्टीज़ के दशक में जब यहाँ अलकायदा और बाकी के टेरर ग्रुप्स ने एंट्री ली तो यहाँ इस्लामिक फंडामेंटलिज्म का उदय हुआ और इसने जम्मू एंड कश्मीर इंसर्जेंसी में एक नए डायमेंशन को ऐड कर दिया। एक्सट्रीमिज्म और टेररिज्म का माहौल पंजाब में भी देखा गया। आज़ादी के कुछ दशकों बाद एक सेपरेट सिख आइडेंटिटी को लेकर चल रहे असर्शन के चलते पाकिस्तान में भी सेपरेटिज्म का एक माहौल बना। जरनैल सिंह भिंडरांवाले की लीडरशिप के अंडर 70 और 80 के दशक में पंजाब अपने वर्स्ट फेज से गुजरा। खालिस्तानी एलिमेंट्स द्वारा यहाँ टेररिज्म को एक टूल की तरह यूज किया गया, जो बाद में स्ट्रिक्ट स्टेट एक्शन के चलते कम हुआ। ओवरऑल इंडिया में टेररिज्म की बात करें तो उसका एवोल्यूशन कुछ इस प्रकार से हुआ। बांग्लादेश लिबरेशन वॉर के बाद पाकिस्तान को ये रियलाइज हो गया था कि वो कन्वेंशनल वॉरफेयर में इंडिया से जीत नहीं सकता। अब तक उसने इंडिया से तीन वॉर्स में मात खाई थी, इसलिए पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट ने सब कन्वेंशनल या प्रॉक्सी वॉर का इस्तेमाल किया, जिसका मोटो बना bleeding India with a thousand cuts. और इस फिलॉसफी के तहत एक प्लान और ऑर्गेनाइज तरीके से पाकिस्तान ने इंडिया के अलग अलग हिस्सों में टेररिज्म को अपना हथियार बनाया। 1980 और 1990 के बीच आज के टेररिज्म के सीड्स एक्चुअली में खालिस्तान मूवमेंट के रूप में बोए गए। कुछ स्कॉलर्स कहते हैं कि खालिस्तान मूवमेंट में पाकिस्तानी सपोर्ट का एक कारण था पंजाब को जम्मू एंड कश्मीर और बाकी के इंडिया के बीच एक बफर स्टेट के रूप में स्टैब्लिश करना। हालांकि पाकिस्तान का ये मंसूबा सफल नहीं हुआ। पाकिस्तान में खालिस्तानी मूवमेंट के सप्रेशन के बाद पाकिस्तान ने डायरेक्टली कश्मीर को टारगेट करना शुरू किया और उसने लेट नाइनटीन एटीज़ में कश्मीर में एंटी इंडिया सेंटिमेंट्स को फ्यूल किया। यही वजह है कि जम्मू एंड कश्मीर इंसर्जेंसी ने अपना वर्स्ट फेज इसी दौर में देखा और यही वो दौर था जब वहां से कश्मीरी पंडित्स का एक्सोडस हुआ। पाकिस्तान बेस्ड टेरर ग्रुप्स द्वारा सपोर्टेड ये टेररिज्म आज भी जिंदा है। दोस्तों, इसके अलावा इंडिया में एक fundamentalist Islamic organisation Students Islamic Movement of India या एस I am आई का फॉर्मेशन भी हुआ। इसका मकसद इंडिया के मुस्लिम यूथ को रेडिकलाइज करना था। धीरे धीरे ये ऑर्गेनाइजेशन और रेडिकल हुआ और फाइनली इसे यूएपीए के तहत बैन कर दिया गया। 1992 में अयोध्या इंसिडेंट के बाद पूरे देश में रिएक्शनरी एक्टिविटीज का ग्रोथ हुआ, जिसने आईएसआई को एक ल्यूक्रेटिव अपॉर्चुनिटी दी। इसका इस्तेमाल आईएसआई ने इंडिया में कम्युनलिज्म, रेडिकलाइजेशन और टेररिज्म को स्प्रेड करने के लिए किया।
21वीं सदी में इंडियन मुजाहिदीन का क्रिएशन हुआ, जिसका मेन पर्पस टेररिज्म के साथ साथ प्रोपेगेंडा था। इस प्रोपेगेंडा के तहत दुनिया में ये बताया जाने लगा कि इंडिया में टेररिज्म पाकिस्तान से एक्सपोर्ट नहीं होता, बल्कि वो लोकली जन्म ले रहा है। इस प्रोपेगेंडा ने दुनिया को ये दिखाने की कोशिश की कि इंडियन स्टेट द्वारा इंडियन मुस्लिम्स पर किए जा रहे बुरे बर्ताव के चलते ये टेररिज्म जन्म ले रहा है, जो एक बेसलेस आरोप था। इंटरनेशनल लेवल पर इंडिया द्वारा पाकिस्तान पर किए जा रहे कंटिन्यूअस अटैक्स को कमजोर करने के लिए ये साजिश रची गई। इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट इंडिया में चल रहे टेररिज्म और नक्सलिज्म का भी अपना इतिहास है, जिसकी चर्चा डिटेल में हम आने वाले वीडियोस में करेंगे। खैर, इंडियन गवर्नमेंट के कई एफर्ट्स के चलते टेरर एक्टिविटीज में आज काफी सुधार आया है। यही वजह है कि ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2020 में जहां इंडिया 8वीं रैंक पर था, वहीं 2022 के इंडेक्स में इंडिया 12वें स्थान में चला गया है। जहां एक तरफ इंडिया ने टेररिज्म से 2001 में लगभग 600 डेथ पर ईयर रिकॉर्ड करी थी, वहीं 2019 में ये 200 डेथ पर ईयर तक कम हो गया है। लेकिन इन सब के बावजूद पठानकोट, पुलवामा, उरी एक्सेट्रा जैसे अटैक्स कंसर्निंग रहे हैं। रीजंस फॉर टेररिज्म। दोस्तों, सबसे पहले कारण पर हमने डिटेल में वीडियो बनाया है, जिसे आप लेक्चर नंबर 2 यानी linkages between development and spread of extremism में देख सकते हैं। वहाँ lack of development, poverty, alienation, discrimination, competition for scarce resources, governance failure इत्यादि किस तरह से टेररिज्म और एक्सट्रीमिज्म को कॉज करते हैं, इस पर डिटेल में चर्चा करी हुई है। उस वीडियो में हमने देखा कि क्यों टेररिज्म के हॉटस्पॉट्स मोस्टली वो एरियाज हैं जहां डेवलपमेंटल इंडिकेटर्स कमजोर हैं। खैर, अगला मेजर कारण है ideological differences and conflict over ideology. दोस्तों, डाइवर्सिटी से भरपूर हमारे देश में लोगों के बीच language, race, culture, history, religion, way of life, level of development इत्यादि के बेसिस में डिफरेंसेस हैं। इसलिए देश में लोगों की विचारधाराओं में भी काफ़ी अंतर है। विचारधाराओं में अंतर अगर पॉजिटिवली यूज हो तो वो समाज में ग्रोथ, डेवलपमेंट और इनोवेशन को इनकरेज करता है और इसीलिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 19 सबको freedom of speech and expression का अधिकार देता है। लेकिन बढ़ते एक्सट्रीमिज्म, रेडिकलाइजेशन, पॉलिटिकल एस्पिरेशंस और इंटॉलरेंस के चलते कई बार ये आइडियोलॉजिकल डिस्प्यूट्स इतने कट्टर हो जाते हैं कि कॉन्फ्लिक्ट्स जन्म लेते हैं और जब ये स्थिति चरम पर पहुंचती है तो टेररिज्म का भी रूप ले सकती है। आइडियोलॉजिकल टेररिज्म जैसे लेफ्ट विंग और राइट विंग टेररिज्म का ये सबसे बड़ा कारण है। इसके अलावा रिलीजियस, एथनो नेशनलिस्ट और बाकी के टेररिज्म में भी आइडियोलॉजी इंपॉर्टेंट है। अगला बड़ा कारण है पॉलिटिक्स और पॉलिटिकल एस्पिरेशंस। दोस्तों, इंडिविजुअल्स और ग्रुप्स के अपने अपने पॉलिटिकल एस्पिरेशंस होते हैं और यही कारण है कि देश में सबको चुनाव लड़ने और पॉलिटिकल प्रोसेस में पार्टिसिपेट करने का अधिकार है। लेकिन कई बार कुछ इंडिविजुअल्स या ग्रुप्स के पॉलिटिकल एस्पिरेशंस फुलफिल नहीं होते ड्यू टू वेरियस रीजंस। तब वो डिविएंट तरीकों से इन्हें पूरा करने के लिए वायलेंट मेथड्स और टेररिज्म का इस्तेमाल करते हैं as a form of revenge और असर्शन।
जनरली इंसर्जेंसी और सेपरेटिज्म से लिंक्ड टेररिज्म के पीछे ऐसे ही political aspirations major role play करते हैं। एक कारण जियोपॉलिटिक्स से भी लिंक्ड है। स्कॉलर्स का दावा है कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में चल रही राइवलरीज में स्ट्रेटेजिक एज पाने के लिए भी टेररिज्म का सहारा लिया जाता है। स्टेट के लिए टेररिज्म का इस्तेमाल कॉस्ट इफेक्टिव है, क्योंकि इसमें डायरेक्टली किसी स्टेट को दोषी ठहरा पाना कठिन है और इसीलिए बिना डायरेक्ट वॉर के कई स्टेट्स इस मेथड को यूज करते हैं, जैसे कि पाकिस्तान। आप जानते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर तीन देशों के ट्राई जंक्शन पर लोकेटेड भारत का वो यूनियन टेरिटरी है जिसकी जियो स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस किसी से छिपी हुई नहीं है। हिमालय से घिरा हुआ जम्मू एंड कश्मीर इंडिया को नेचुरल डिफेंस भी प्रोवाइड कराता है, जिस पर पाकिस्तान अपना कंट्रोल बनाकर इंडिया के सामने एक स्ट्रेटेजिक एज पाना चाहता है। ये एक बड़ा कारण है कि वो लगातार यहाँ टेररिज्म को सपोर्ट करता है। इसके अलावा इंटरनेशनल सिचुएशंस भी टेररिज्म को फ्यूल कर सकती हैं। इसका सबसे बड़ा उदाहरण है कश्मीर में नाइन्टीज़ के दशक में मिलिटेंसी का राइज। दोस्तों, नब्बे का दशक ग्लोबल जियोपॉलिटिक्स में कई तरह के बवंडरों का दौर था। यूएसएसआर डिक्लाइन हो रहा था और 1989 में वो अफगानिस्तान छोड़कर चला गया, लेकिन अफगानिस्तान में तब तक कई रिबल फोर्सेस अफगान मुजाहिदीन के अंडर ग्रो कर चुके थे। इसी दौर में अलकायदा का भी राइज हुआ। सोवियत विड्रॉल के बाद अफगानिस्तान में ये फोर्सेस और भी ताकतवर हुई, जिनके पाकिस्तानी इंटेलिजेंस यानी आईएसआई के साथ लिंक्स थे। इसलिए जब ये फोर्सेस ताकतवर हुई तो इसका असर जम्मू एंड कश्मीर में भी देखने को मिला, जहां टेरर ग्रुप्स ने अपनी पकड़ और मजबूत की, जो पाकिस्तान और इंटरनेशनल टेरर ग्रुप्स के सपोर्ट से और ज़्यादा मजबूत हो गया। इसके अलावा हिस्टोरिकल रीजंस भी इंपॉर्टेंट हैं टेररिज्म के बर्थ और स्प्रेड में। दोस्तों, इतिहास में कई बार मूवमेंट्स ऐतिहासिक होते हैं, ये तो हम सब जानते हैं। इंडिया का पार्टीशन और आज़ादी ऐसा ही एक ऐतिहासिक मूवमेंट था। हम जानते हैं कि कैसे आज़ादी के दौरान बड़ी मशक्कत से देश के दिग्गज नेताओं ने 500 से भी ज़्यादा प्रिंसली स्टेट्स को यूनाइट किया और यूनाइटेड इंडिया का नया नक्शा तैयार किया। मोस्टली प्रिंसली स्टेट्स तो बिना किसी कॉम्प्लेक्सिटी के पीसफुल तरीके से इंडिया में एसीड कर गए, लेकिन कुछ स्टेट्स जैसे जम्मू एंड कश्मीर में कुछ प्रॉब्लम्स आई। पाकिस्तान ने इन कॉम्प्लेक्सिटीज़ का फ़ायदा उठाते हुए जम्मू एंड कश्मीर में अटैक किया, लेकिन फाइनली जम्मू एंड कश्मीर ने भी इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन साइन कर खुद को इंडिया में जोड़ लिया। लेकिन पाकिस्तान आज तक इस बात को लेकर इंडिया के साथ कॉन्फ्लिक्ट में रहता है और वहाँ के सेपरेटिस्ट एलिमेंट्स को फ्यूल करता है। इस तरह से आप अफगान मुजाहिदीन के जन्म को 1979 में हुए अफगानिस्तान पर सोवियत इन्वेजन से जोड़ सकते हैं। नक्सलिज्म से लेकर नागा इंसर्जेंसी तक हर प्रकार के सिक्योरिटी थ्रेट का अपना इतिहास है, जिसकी चर्चा हम इन टॉपिक्स के स्पेसिफिक वीडियोस में करेंगे। खैर, हिस्ट्री के अलावा ज्योग्राफी भी एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो टेररिज्म को सस्टेन और परपेचुएट करती है। जब आप इंडिया में टेरर हॉटस्पॉट्स पर नजर डालेंगे तो पाएंगे कि इन एरियाज की ज्योग्राफिकल लोकेशंस भी काफ़ी यूनिक है।
फॉरेस्टेड एरियाज, रग्ड टेरेन और माउंटेनियस रीजन्स में टेररिस्ट और इंसर्जेंट्स ज़्यादा फ्लरिश करते हैं। ऐसा दो वजहों से होता है। पहला ये कि ऐसे एरियाज में सिक्योरिटी एजेंसीज के लिए ऑपरेट करना बेहद कठिन होता है और दूसरा ये कि ऐसे रीजन्स में डेवलपमेंट और गवर्नेंस challenges की इंटेंसिटी प्लेन एरियाज के मुकाबले ज़्यादा होती है, जो एक्सट्रीमिज्म को शह देता है। इसके अलावा पोरस इंटरनेशनल बॉर्डर्स भी टेररिज्म को पनाह देता है। टफ ज्योग्राफी, रिवरीन लैंडस्केप्स और lack of fencing across borders के चलते इलीगल इमिग्रेशन, ट्रैफिकिंग, इन्फिल्ट्रेशन इत्यादि ईजिली हो जाते हैं, जिसके चलते टेररिज्म और एसोसिएटेड क्राइम्स को कंट्रोल करना कठिन हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, यूएलएफए और एनएससीएन जैसे ग्रुप्स चाइना और म्यांमार के पोरस इंटरनेशनल बॉर्डर के अक्रॉस सेफ हेवन से ऑपरेट करते हैं और सिक्योरिटी एजेंसीज के लिए चुनौती पेश करते हैं। इसके अलावा कई बार देखा गया है कि रिसोर्स रिच एरियाज में भी एक्सट्रीमिज्म और टेररिज्म मेजर सिक्योरिटी इशू है। जनरली रिसोर्स रिच एरियाज में टेररिज्म और एक्सट्रीमिज्म का लिंक डेवलपमेंट से रिलेटेड होता है। क्रूशियल रिसोर्सेज के लिए कई दफ़ा फॉरेस्ट और एग्रीकल्चर लैंड को एक्वायर कर माइंस में तब्दील कर दिया जाता है, लेकिन रैम्पेंट करप्शन और ऑब्नॉक्शियस नेक्सस के चलते कई बार लोगों को प्रॉपर कॉम्पनसेशन भी नहीं मिल पाता, जिसका फायदा एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स उठाते हैं। नक्सल प्रभावित इलाकों की कहानी भी यही है, जो लार्जली इंडिया के रिसोर्स रिच रीजन्स जैसे कि दंडकारण्य, छोटा नागपुर प्लेटू इत्यादि में ऑपरेट करता है। इसके अलावा रिसोर्स रिच रीजन्स में लगने वाले इंडस्ट्रीज और प्रोजेक्ट्स के ओनर्स को डरा धमका कर एक्सट्रीमिस्ट अपनी फंडिंग को भी सिक्योर करते हैं, जो उनके सर्वाइवल में मददगार साबित होती है। दोस्तों, टेक्नोलॉजिकल फैक्टर्स भी टेररिज्म को फ्यूल करते हैं। जैसे जैसे समाज में टेक्नोलॉजिकल ग्रोथ होती है, वैसे वैसे टेररिस्ट भी इनमें से कुछ टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल कर अपने मंसूबों को नए तरीकों से अंजाम देते हैं। इंटरनेट रिवॉल्यूशन के दौर में साइबर टेररिज्म का उदय देखा गया है। इसके अलावा इमर्जिंग एंड डिसरप्टिव टेक्नोलॉजीज जैसे AI, crypto currency, drones, big data इत्यादि ने समाज के सामने नए challenges और अपॉर्चुनिटीज को पेश किया है, लेकिन उनका गलत इस्तेमाल समाज के लिए बड़ा खतरा है और इसीलिए टेररिस्ट ग्रुप्स ने इन टेक्नोलॉजीज को एक्सप्लॉइट करने के रास्ते खोज लिए हैं। आईएसआईएस द्वारा रिक्रूटमेंट के लिए सोशल मीडिया का रैम्पेंट यूज हो या फिर नक्सल ग्रुप्स द्वारा ड्रोन्स का इस्तेमाल, ये सब धीरे-धीरे नए Security challenges पेश कर रहे हैं। इस तरह से टेक्नोलॉजिकल चेंजेस ने टेररिज्म के स्कोप, मीन्स और वेज को रैपिडली एक्सपैंड किया है। अब बात अगले बड़े कारण की। दोस्तों, टेररिज्म के एक्सपेंशन और सस्टेंस के लिए सिक्योरिटी और गवर्नमेंट पॉलिसीज में कई तरह की कमियां भी जिम्मेदार हैं। आप जानते हैं कि देश में फेडरल पॉलिटी के चलते लॉ एंड ऑर्डर की प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट गवर्नमेंट्स की है। ऐसे में स्टेट गवर्नमेंट के बीच लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन पर ध्यान देना आवश्यक है। इसके अलावा अलग-अलग तरीके के क्राइम्स और प्रॉब्लम से डील करने के लिए अलग-अलग एजेंसीज हैं, लेकिन टेररिज्म एक ऐसा मल्टी फैसेटेड क्राइम है जिसे काउंटर करने के लिए इंटर एजेंसी कोऑर्डिनेशन भी जरूरी है। पर ओवरलैपिंग ज्यूरिसडिक्शन और मल्टीप्लिसिटी ऑफ एजेंसीज के चलते ये एक बड़ा चैलेंज बन जाता है।
ऊपर से ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स इन्वेस्टिगेशन को स्लो बना देते हैं। साथ में सिक्योरिटी एजेंसीज जैसे कि पुलिस में lack of modernisation in terms of weapons, operating procedures इत्यादि भी टेररिज्म के अगेंस्ट प्रिपेयर्डनेस को कमजोर करते हैं। दशकों से रिक्वायर्ड पुलिस रिफॉर्म्स के लिए लैक ऑफ पॉलिटिकल विल ने भी इस प्रॉब्लम को एग्रीवेट किया है। खैर, हमारी साइबर सिक्योरिटी कैपेबिलिटी भी अभी फॉर्मेटिव स्टेज में है, जिसके चलते साइबर टेररिज्म का खतरा लगातार बना रहता है। ऊपर से टेररिज्म को एक हॉलिस्टिक एंगल से अप्रोच करने के लिए रिक्वायर्ड एक हॉलिस्टिक एंटी टेररिज्म पॉलिसी भी अभी तक मिसिंग है। तो दोस्तों, ये थे कुछ मेजर फैक्टर्स जो टेररिज्म को जन्म देते हैं और उसे सस्टेन करते हैं। चलिए अब देखते हैं इंडिया में टेररिज्म के चेंजिंग नेचर को। चेंजिंग नेचर ऑफ टेररिज्म। दोस्तों, टेररिज्म के चेंजिंग नेचर में सबसे पहला पॉइंट ये है कि कैसे ओवर द टाइम टेररिज्म आज एक इंडस्ट्री की तरह उभर रहा है। जी हाँ, आपको जानकर हैरानी होगी कि जिस तरह से इकोनॉमी में डिफरेंट इंडस्ट्रीज के बीच कंपटीशन का माहौल रहता है, वैसे ही आज वेरियस टेररिस्ट ग्रुप्स के बीच भी कंपटीशन देखने को मिलता है। हर टेररिस्ट ग्रुप खुद की आइडेंटिटी को स्टैब्लिश करने के लिए टेरर फैलाने की होड़ में दिखाई पड़ता है। यही वजह है कि नब्बे के दशक में जहां गिने चुने कुछ ही टेरर आउटफिट्स एग्जिस्टेंस में थे, वहीं आज इन ग्रुप्स का नंबर सैकड़ों की तादाद में जा चुका है। साउथ एशिया टेररिज्म पोर्टल की माने तो साउथ एशिया में अकेले 180 से ज़्यादा टेरर ग्रुप्स ऑपरेशन में हैं। कश्मीर में अकेले अलकायदा से लेकर जेईएम, हिजबुल मुजाहिदीन, इंडियन मुजाहिदीन और एलईटी जैसे कई ग्रुप्स की खबरें आपने सुनी होंगी। लेकिन इन इनफेमस ग्रुप्स के अलावा कई छोटे बड़े टेरर ग्रुप्स भी अलग-अलग फॉर्म में ऑपरेट करते पाए जाते हैं। इसके अलावा टेररिज्म का एक इंडस्ट्री की तरह इमर्ज होना इस बात को भी दिखाता है कि कैसे धीरे-धीरे टेररिज्म में एक डिवीजन ऑफ वर्क देखने को मिल रहा है। जैसे एक कार को प्रोड्यूस करने में मल्टीपल छोटे बड़े इंडस्ट्रीज इन्वॉल्व होते हैं, वैसे ही टेरर एक्टिविटीज भी केवल एक ग्रुप द्वारा अंजाम नहीं दिए जाते हैं। उदाहरण के तौर पर देखें तो ट्रांसनेशनल ऑर्गेनाइज्ड नेटवर्क्स जैसे डी कंपनी, एलईटी जैसे ग्रुप्स को आर्म्स, फाइनेंसेस इत्यादि प्रोवाइड करवाते हैं। दूसरी ओर जमात और दवा जैसे फ्रेंड ऑर्गेनाइजेशंस सोशल वर्क के नाम पर रेडिकलाइजेशन फैलाकर टेरर ग्रुप्स के लिए रिक्रूटमेंट का काम करते हैं और यही रिक्रूटेड लोग फाइनली टेरर एक्ट्स को अंजाम देते हैं। छोटे मोटे हवाला ऑपरेटर्स से लेकर साइबर हैकर्स और ओवरग्राउंड वर्कर्स तक सब अपने अपने स्पेशलाइज्ड डोमेन में ऑपरेट करते हैं और टेररिज्म एक ऑर्गेनाइज्ड बिजनेस के रूप में पनप रहा होता है। चेंजिंग नेचर में अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है टेररिस्ट द्वारा यूज किए जाने वाले मेथड्स और मॉडस ऑपरेंडी में बदलाव। जहां पहले फाइनेंसिंग सिक्योर करने के लिए terrorist mostly money laundering, drug cartels, human trafficking, हवाला इत्यादि का सहारा लेते थे, आज उनके सोर्सेज ऑफ फंडिंग और उनका नेटवर्क और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो गया है।
यही वजह है कि डिजिटाइजेशन और इंटरनेट रिवॉल्यूशन के दौर में साइबर स्पेस के रास्ते होने वाली फंडिंग पर लगातार इंटेलिजेंस एजेंसीज की नज़र बनी हुई है। क्रिप्टो करेंसी के राइज ने भी सिक्योरिटी एजेंसीज के कान खड़े कर दिए हैं और उन्हें लगातार इस बात का डर रहता है कि कहीं क्रिप्टो करेंसी टेरर फाइनेंसिंग का बड़ा जरिया ना बन जाए। फंडिंग के अलावा टेररिज्म के लिए यूज होने वाले हथियार और डिवाइसेस का स्कोप भी बदला है। जैसे कि हमने पहले देखा कि न्यू टेक्नोलॉजी के दौर में टेररिस्ट के पास आज पहले से ज़्यादा लीथल वेपन्स आ गए हैं। कुछ रिपोर्ट्स ने दावा किया है कि 2019 में नक्सल्स ने ड्रोन्स का इस्तेमाल कर सीआरपीएफ ऑपरेशन पर नज़र रखने की कोशिश की थी। इसी तरह आज बॉर्डर पर से ड्रग्स और आर्म्स ट्रैफिकिंग का काम भी ड्रोन्स के जरिए हो रहा है, जिसकी खबरें भी लगातार न्यूज़ में आती रहती हैं। सोशल मीडिया का इस्तेमाल भी रेडिकलाइजेशन और रिक्रूटमेंट के लिए रैपिडली किया जाने लगा है। इसके अलावा जहां एक और ट्रेडिशनल मेथड्स ऑफ टेररिज्म में bomb blast, militant attacks, hijacking इत्यादि शामिल थे, वहीं आज नए प्रकार के अटैक्स भी देखने को मिल रहे हैं। इनमें सबसे important forms of terror attacks हैं सुसाइड अटैक्स और लोन वुल्फ अटैक्स में राइज। स्कॉलर्स का मानना है कि ओल्ड फॉर्म्स ऑफ अटैक के कंपैरिजन में सुसाइड अटैक्स इसलिए ज़्यादा डेंजरस हैं क्योंकि ये सोसाइटी में इंक्रीज्ड और डीप रूटेड रेडिकलाइजेशन की ओर इशारा करते हैं। 2019 में पुलवामा में हुए टेरर अटैक में ऐसे ही सुसाइड अटैकर्स का हाथ था, जिसमें 40 सीआरपीएफ जवान शहीद हो गए थे। इसके अलावा यूरोप में राइजिंग लोन वुल्फ अटैक्स की खबरें भी आपने सुनी ही होंगी। हालांकि इंडिया में लोन वुल्फ अटैक्स के केसेस काफ़ी रेयर हैं, लेकिन इंटरनेशनल ट्रेंड को देखते हुए सिक्योरिटी एजेंसीज को इस बात का डर अवश्य है कि आने वाले समय में ऐसे अटैक्स कहीं इंडिया को भी ना इफेक्ट करें। इसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में भी आज एक नया ट्रेंड देखने को मिल रहा है, जिसके बारे में चर्चा करना आवश्यक है। ये नया ट्रेंड है targeted killings of officers and minorities in Kashmir. वैसे कुछ स्कॉलर्स ये भी कहते हैं कि targeted killings as a form of terrorism कहीं ना कहीं ये दिखाता है कि टेररिस्ट की बड़े स्केल के टेरर अटैक्स करने की कैपेबिलिटीज अब कम हो गई हैं और इसीलिए वो टारगेटेड किलिंग्स का इस्तेमाल करके लोगों में डर फैलाना चाहता है। लेकिन इसके बावजूद ये एक कंसर्निंग मुद्दा है क्योंकि ऐसे अटैक्स समाज में चिलिंग इफेक्ट क्रिएट करते हैं, स्पेशली अमंग्स द माइनॉरिटीज। दोस्तों, इन सब के अलावा इंटरनेशनल लेवल पर भी एक मेजर चेंज हुआ है जो टेरर इंडस्ट्री का चेहरा बदल सकता है। ये बदलाव है अफगानिस्तान में तालिबान का फिर से पावर में आना। हम सब जानते हैं कि तालिबान का हमेशा से टेरर आउटफिट्स के साथ एक एबनॉक्शियस नेक्सस रहा है। इसके अलावा ड्रग ट्रैफिकिंग उनका मेजर सोर्स ऑफ रेवेन्यू भी रहा है। ऐसे में जब तालिबान ने अफगानिस्तान में अपनी सरकार बना ली है तो आने वाले समय में टेरर threats बढ़ जाएंगे। ये डर भी वाजिब है। नब्बे के दशक में जब सोवियत अफगानिस्तान छोड़कर गया था तब यही हुआ था और ऐसे किसी भी खतरे के लिए हमें प्रिपेयर्ड रहना होगा।
सबसे पहले हम देखते हैं गवर्नमेंट द्वारा लिए गए लेजिस्लेटिव मेजर्स को। दोस्तों, इंडिया ने कई ऐसे लॉज इनैक्ट किए हैं जिनकी मदद से टेररिज्म को काउंटर किया जा सकता है। इसमें सबसे पहला है national security act of 1980। National security act एक स्ट्रिंगेंट लॉ है जो प्रिवेंटिव डिटेंशन के साथ डील करता है। ये एक्ट स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट को एम्पावर करता है कि वो ऐसे लोगों को डिटेन कर सकें जो फ्यूचर में ऐसे एक्ट कमिट कर सकते हैं जो नेशनल सिक्योरिटी, पब्लिक ऑर्डर या फिर एसेंशियल सप्लाईज के मेंटेनेंस के लिए खतरा हो। इसके तहत एक इंसान मैक्सिमम 12 महीने के लिए कन्फाइन किया जा सकता है और अगर गवर्नमेंट को कोई फ्रेश एविडेंसेस मिलते हैं तो उस कन्फाइनमेंट को एक्सटेंड भी किया जा सकता है। अगला इंपॉर्टेंट लॉ है अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट 1967, जिसे 2004, 2008, 2012 और रिसेंटली 2019 में अमेंड किया गया है। ये एक्ट टेररिस्ट और अनलॉफुल एक्टिविटीज को काउंटर करने के लिए स्पेशल प्रोसीजर्स प्रोवाइड करता है। इसके सेक्शन 15 में एक टेररिस्ट एक्ट को डिफाइन किया गया है जिसके लिए पनिशमेंट 5 साल से लेकर डेथ पेनल्टी तक हो सकती है। यह एक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट को एब्सोल्यूट पावर्स देता है जिसके तहत वो ऑफिशियल गैजेट में अनलॉफुल एक्टिविटीज को स्पेसिफाई कर सकती है। यूएपीए अमेंडमेंट एक्ट 2019 के तहत अब गवर्नमेंट इंडिविजुअल्स को भी टेररिस्ट डिक्लेयर कर सकती है। पहले केवल ऑर्गेनाइजेशंस को ही इस एक्ट के तहत टेररिस्ट डिक्लेयर किया जाता था। इसके अलावा नए अमेंडमेंट के अंडर एनआईए के डायरेक्टर जनरल के पास ये पावर है कि वो एक्यूज्ड की प्रॉपर्टी को सीज कर सकें और अब एनआईए के इंस्पेक्टर रैंक के ऑफिसर्स भी इन्वेस्टिगेशंस कर सकते हैं apart from DSP and ACP. अगला क्रूशियल लॉ है एनआईए एक्ट 2008, जिसे 2019 में अमेंड किया गया था। दोस्तों, एनआईए एक्ट का क्रिएशन 26/11 के मुंबई टेरर अटैक्स के बाद हुआ था। ये एक स्पेशलाइज्ड इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी एनआईए को कई पावर्स देता है। एनआईए का विजन इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को मीट करते हुए एक प्रोफेशनल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी बनना है। इस एक्ट के तहत टेरर केसेस का इन्वेस्टिगेशन डीएसपी या एसीपी रैंक के ऑफिसर्स कर सकते हैं और 2019 के बाद अब इंस्पेक्टर रैंक के ऑफिसर्स के पास भी इन्वेस्टिगेटिव पावर्स हैं। इसके अलावा यह एक्ट टेरर केसेस के लिए स्पेशल कोर्ट्स भी क्रिएट करता है। एनआईए अमेंडमेंट एक्ट 2019 के तहत इसमें कुछ बदलाव लाए गए। सबसे पहला बदलाव ये था कि यह एक्ट एनआईए को ऐसे टेरर अटैक्स को प्रोब करने के लिए एम्पावर करता है जो विदेश में इंडियंस या इंडियन इंटरेस्ट को टारगेट करते हैं। इसके अलावा इस एक्ट के स्कोप को एक्सपैंड कर उसमें human trafficking, circulation of fake currency, manufacture and sales of prohibited arms, cyber terrorism और एक्सप्लोजिव सब्सटेंसेस एक्ट 1908 के तहत होने वाले ऑफेंसेस को भी ऐड किया गया है।
लेजिस्लेटिव एफर्ट्स के बाद अब देखते हैं इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क को, यानी अब हम उन इंस्टीट्यूशंस की बात करेंगे जो टेरर एक्टिविटीज से इंडिया को बचाने के लिए बनाए गए हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात एनएटी ग्रिड की। ये इंडिया की सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस एजेंसीज के लिए वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, जिसकी मदद से वो टेरर केसेस से रिलेटेड डेटाबेस को ईजिली एक्सेस कर सकते हैं। इमिग्रेशन एंट्री और एग्जिट से लेकर सस्पेक्ट के बैंकिंग और टेलीफोनिक डिटेल्स इत्यादि को एक्सेस करने के लिए ये एक सिक्योर्ड प्लेटफॉर्म है। इसके अलावा नैट ग्रिड ने एनसीआरबी के साथ एक एमओयू साइन किया है, जिसके तहत नैट ग्रिड एफआईआर्स और टेरर अटैक्स के लिए यूज होने वाले स्टोलन व्हीकल्स की डिटेल एक्सेस कर सकता है। ये एमओयू नैट ग्रिड को 14,000 पुलिस स्टेशंस के साथ link platform crime and criminal tracking network and system या सीसीटीएनएस के डेटाबेस के साथ भी कनेक्ट करेगा। इसके अलावा इंटेलिजेंस कोऑर्डिनेशन के लिए मल्टी एजेंसी सेंटर या एमएसी की स्थापना भी की गई है, ताकि वेरियस सिक्योरिटी एजेंसीज के बीच इंटेलिजेंस कोऑर्डिनेशन आसान हो सके। साइबर टेररिज्म को काउंटर करने के लिए नेशनल साइबर कोऑर्डिनेशन सेंटर या एनसीसीसी की स्थापना भी की गई है, जो इंडिया की एपेक्स साइबर सिक्योरिटी और ई सर्वेलेंस एजेंसी है। ये एजेंसी सीआरटीआईएन के साथ भी कोऑर्डिनेट करती है, जो इंडिया में हो रहे साइबर अटैक्स के लिए नोडल एजेंसी है। ईडी और डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस जैसे एजेंसीज टेरर फाइनेंस और फंडिंग की रोकथाम के लिए काम करते हैं। दोस्तों, टेरर फाइनेंस का एस्पेक्ट भी बेहद क्रूशियल है, जिसके लिए भी गवर्नमेंट ने कई स्टेप्स लिए हैं। यूएपीए 1967 के तहत प्रोडक्शन ऑफ स्मगलिंग और circulation of high quality counterfeit Indian currency एक टेररिस्ट एक्ट डिक्लेयर्ड है। इसके अलावा एक टेरर फंडिंग और फेक करेंसी या टीएफएफसी सेल एनआईए के अंडर कॉन्स्टिट्यूट किया गया है, जो टेरर फंडिंग और फेक करेंसी केसेस को इन्वेस्टिगेट करता है। इसके अलावा फेक इंडियन करेंसी नोट्स या एफआईसीएन नेटवर्क को काउंटर करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने एफआईसीएन कोऑर्डिनेशन ग्रुप या एफसीओआरडी एस्टैब्लिश किया है, जो एफआईसीएन रिलेटेड इंटेलिजेंस और इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी एजेंसीज के साथ शेयर करते हैं। इंडिया ने बांग्लादेश के साथ एफआईसीएन रिलेटेड एमओयू भी साइन किया है, ताकि फेक करेंसी को बायलेटरल लेवल पर भी काउंटर किया जा सके। इसके अलावा prevention of money laundering act या पीएमएलए के तहत मनी लॉन्ड्रिंग और हवाला नेटवर्क्स पर भी चेक रखा जाता है। अब बात करते हैं इंटरनेशनल एफर्ट्स की और इंडिया के इन इंटरनेशनल एफर्ट्स के साथ इन्वॉल्वमेंट की। International initiatives. दोस्तों, टेररिज्म से अफेक्टेड देशों में India one of the top most positions में रहा है, इसीलिए इंडिया ने इंटरनेशनल लेवल पर टेररिज्म के अगेंस्ट एफर्ट्स को हमेशा प्रायोरिटाइज किया है। सीसीआईटी या फिर comprehensive convention on international terrorism के तहत टेररिज्म की यूनिफॉर्म डेफिनेशन के लिए इंडिया ने 1996 में इसे इंट्रोड्यूस किया था, ताकि इंटरनेशनल टेररिस्ट को एक्स्ट्राडिट कर उन्हें प्रोसिक्यूट किया जा सके। लेकिन जैसा कि हम जानते हैं कि ये कन्वेंशन अभी तक एनफोर्स नहीं हो पाया है। खैर, इंटरनेशनल लेवल पर जीसीटीएफ या फिर ग्लोबल काउंटर टेररिज्म फोरम एक मल्टीलेटरल प्लेटफॉर्म है जो टेररिज्म को काउंटर करने के लिए बनाया गया है। इंडिया जीसीटीएफ का फाउंडिंग मेंबर रहा है। जीसीटीएफ के तहत टेररिस्ट ट्रैवल इनिशिएटिव भी लॉन्च किया गया था, जो नेशनल और लोकल गवर्नमेंट्स, लॉ एनफोर्समेंट और बॉर्डर स्क्रीनिंग प्रैक्टिशनर्स और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस को एक साथ लाता है ताकि वो effective counter terrorism watch listing और स्क्रीनिंग टूल्स को इंप्लीमेंट कर सकें। इसके अलावा इंडिया ने यूएन के ग्लोबल काउंटर टेररिज्म स्ट्रेटजी के क्रिएशन में भी एक्टिव रोल प्ले किया था, जो 2006 में अडॉप्ट किया गया था। यह strategy state capability against terrorism, conditions that cause terrorism, human rights और रूल ऑफ लॉ पर फोकस करती है। यूएन की एक्टिविटीज अगेंस्ट टेररिज्म को कोऑर्डिनेट करने के लिए counter terrorism implementation task force या सीटीआईटीएफ का भी क्रिएशन किया गया है। सीटीआईटीएफ में 30 से ज़्यादा यूएन बॉडीज और इंटरपोल पार्टिसिपेट करते हैं। इसके अलावा यूएनएससी की रेजोल्यूशन जैसे रेजोल्यूशन 1373, रेजोल्यूशन 1540 और रेजोल्यूशन 1267 का भी इंडिया ने सपोर्ट किया है। रेजोल्यूशन 1373 एक काउंटर टेररिज्म कमेटी स्टैब्लिश करता है। Resolution 1540 weapons of mass destruction को टेररिस्ट के हाथों में जाने से बचाता है और रेजोल्यूशन 1267 उन इंडिविजुअल्स और ग्रुप्स पर सैंक्शंस लगाता है जो टेरर स्प्रेड करने की दोषी हैं। इसके अलावा रेजोल्यूशन 2396 टेररिस्ट को इंटरनेशनल ट्रैवल से रोकता है। रीजनल लेवल पर एससीओ या फिर शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के अंडर भी एक एंटी टेररिज्म स्ट्रक्चर है जिसका नाम है आरएटीएस या फिर रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर। इसका मकसद एससीओ के मेंबर्स के बीच टेररिज्म रिलेटेड मुद्दों में कोऑर्डिनेशन को इंप्रूव करना है। अगला क्रूशियल इंटरनेशनल एफर्ट है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स या एफएटीएफ। ये जी सेवन का एक बॉडी है जो टेरर फाइनेंसिंग को टैकल करने के लिए उन स्टेट्स पर नजर रखता है जो टेररिज्म को सपोर्ट करते हैं। यही वजह है कि एफएटीएफ ने कई बार पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखा है। यूरोपियन यूनियन ने भी EU judicial cooperation unit, Eurojust और ईयू पुलिस फोर्स का यूरोपोल को स्टैब्लिश किया है जो टेररिज्म को रोकने का काम करती है। Global internet forum to counter terrorism या जीआईएफसीटी एक इंडस्ट्री लेड इनिशिएटिव है जो यूएन की काउंटर टेररिज्म एग्जीक्यूटिव डायरेक्टरेट या यूएनसीटीईडी के साथ पार्टनरशिप में काम करती है ताकि टेररिस्ट के इंटरनेट और साइबर कैपेबिलिटीज को काउंटर किया जा सके। दोस्तों, अब बात करते हैं कि सिक्योरिटी स्ट्रक्चर को और पुख्ता करने के लिए सरकार आगे और क्या कर सकती है। वे फॉरवर्ड, टेररिज्म के अगेंस्ट करंट सिक्योरिटी आर्किटेक्चर को इंप्रूव करने के लिए कई तरह के स्टेप्स लिए जा सकते हैं। इनमें सबसे पहला है एक कॉम्प्रिहेंसिव और डेडिकेटेड एंटी टेरर लॉ की नेसेसिटी, जो टेररिज्म के वेरियस एस्पेक्ट्स के साथ होलसम तरीके से डील करें। इस लॉ के तहत फास्ट ट्रैक कोर्ट्स सेटअप किए जा सकते हैं ताकि टेररिज्म के अगेंस्ट इन्वेस्टिगेशन और जुडिशियल प्रोसेस फास्टन हो सके और डिटरेंस इंप्रूव हो।
पुलिस रिफॉर्म्स और पुलिस मॉडर्नाइजेशन की भी अर्जेंट नीड है। Police first line of security provide करती है किसी भी टेरर थ्रेट के दौरान, लेकिन एज ओल्ड मेथड्स, वेपन्स और प्रोसीजर्स के चलते पुलिस की कैपेबिलिटीज आर्म्ड फोर्सेस से काफी कम है। यही वजह है कि पुलिस में रिफॉर्म्स बेहद आवश्यक है। इसके अलावा टेरर फाइनेंसिंग पर स्पेशल ध्यान देने की आवश्यकता है। इसलिए सेकेंड एआरसी ने prevention of money laundering act को अमेंड कर उसके स्कोप को इंक्रीज करने की बात की है। पीएमएलए के अंडर एक्सेप्शनल केसेस में इन्वेस्टिगेटिव अथॉरिटीज के पास एडवांस सर्च एंड सीजर की पावर दी जा सकती है। इमर्जिंग सोर्सेज ऑफ फंडिंग जैसे क्रिप्टो करेंसी और साइबर फ्रॉड्स को लेकर कैपेबिलिटीज को इंप्रूव करना भी नीड ऑफ the our बन चुका है। इसके अलावा डिफरेंट एजेंसीज के बीच इंस्टीट्यूशनल कोऑर्डिनेशन को स्मूथन करना भी आवश्यक है ताकि ब्यूरोक्रेटिक डिलेस को कम किया जा सके। इस काम के लिए 26/11 के बाद national counter terrorism centre establish करने का सजेशन एक्सपर्ट्स द्वारा दिया गया था, जिसे अभी तक इंप्लीमेंट नहीं किया गया है। एनसीटीसी जैसी एक बॉडी का एस्टैब्लिशमेंट कोऑर्डिनेशन को बूस्ट कर सकता है। कुछ एक्सपर्ट्स ने यह भी सजेस्ट किया है कि फ्यू आईएनडी जो इंडिया की फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट है, उसका स्कोप रियल एस्टेट ट्रांजैक्शंस में भी एक्सपैंड करना चाहिए, क्योंकि रियल एस्टेट भी एक बड़ा एरिया है जहां ऐसे इलीगल काम होते हैं। Radicalisation, fake news, media negligence और इररिस्पांसिबल कवरेज से जन्मे threats को रोकने के लिए मीडिया में सेल्फ रेगुलेशन की भी आवश्यकता है। 26/11 मुंबई टेरर अटैक्स के दौरान इररिस्पांसिबल मीडिया रिपोर्टिंग के चलते सिक्योरिटी एजेंसीज को काफी परेशानियां झेलनी पड़ी थी और ऐसी रिपोर्टिंग से मीडिया को बचना चाहिए और इसका बेस्ट तरीका एक रिस्पॉन्सिबल और well formulated self regulation infrastructure माना जाता है। खैर, साइबर स्पेस के बढ़ते इंपॉर्टेंस के दौर में एक डेडिकेटेड साइबर ट्रेनिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की भी आवश्यकता बढ़ गई है। इसके अलावा साइबर रेजिलियंस को लेकर हमें और भी ज्यादा डिलीजेंस के साथ काम करना होगा। केरला के साइबरडोम प्रोजेक्ट से सीख लेते हुए एक ओवर आर्किंग इंफ्रास्ट्रक्चर हम नेशनल लेवल पर भी क्रिएट कर सकते हैं। साइबरडोम प्रोजेक्ट का focus cyber resilience, cyber training of law enforcement, involvement of IT experts, awareness generation इत्यादि पर होता है। इसके अलावा cyber space related legal infrastructure को भी रैपिडली अपडेट करने की जरूरत है। लेकिन हमारे पास भी रैपिडली चेंजिंग टेक्नोलॉजी के हिसाब से लीगल रूल्स को अपडेट करने की कैपेबिलिटी कम है, इसलिए इस मुद्दे पर भी ध्यान देना होगा। साइबर कैपेबिलिटीज को एनहांस करने के लिए cross platform recruitment of specialist की जरूरत है, जिसमें social media, big data analysis, terrorist finance और टेक्निकल इंटेलिजेंस में एक्सपर्ट लोगों को रिक्रूट किया जाना चाहिए। इसके अलावा कुछ यूनिक बेस्ट प्रैक्टिसेस को भी हम अडॉप्ट कर सकते हैं। इसमें सबसे इंटरेस्टिंग है मलायान डॉक्ट्रिन को स्ट्रेंथन करना। दोस्तों, मलायान डॉक्ट्रिन कहती है कि एक टेरर थ्रेट के साथ डील करने के लिए सबसे पहले टेरर अफेक्टेड एरिया और वहां लोकेटेड फ्रंट ऑर्गेनाइजेशंस और ओवरग्राउंड वर्कर्स को आइडेंटिफाई कर एक टेररिज्म मैप क्रिएट किया जाना चाहिए। ये काम जनरली इंटेलिजेंस एजेंसीज द्वारा किया जाता है। इसके बाद ये एरिया रिस्पॉन्सिबल सिक्योरिटी एजेंसी को देना चाहिए ताकि वो काउंटर टेररिज्म मेजर ले सकें। काउंटर टेरर मेजर्स के बाद इस एरिया को पॉलिटिशियंस के हाथों में देकर वहां पार्टिसिपेटिव डेमोक्रेसी को पुश करना चाहिए ताकि देश के डेमोक्रेटिक प्रोसेस पर लोगों का भरोसा बढ़े और वो वायलेंस को गिव अप कर दें। पर इसके साथ किसी फ्यूचर थ्रेट को पनपने से रोकने के लिए इंटेलिजेंस एजेंसीज को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए कि वो चौकन्ने रहें। इसके अलावा एक गुड गवर्नेंस डॉक्ट्रिन भी कई बार यूज की जाती है। इसके अकॉर्डिंग जिन एरियाज में रेडिकलाइजेशन का थ्रेट होता है उन एरियाज में इंटेलिजेंस ऑफिसर्स को काम दिया जाता है कि वो वहाँ कॉमन लोगों की तरह रहें और समझें कि लोगों के इश्यूज और ग्रीवेंसेस क्या हैं। इन ऑफिसर्स की रिपोर्ट के बेसिस पर गवर्नमेंट अगर लोगों की ग्रीवेंसेस को एड्रेस करने की कोशिश करेगी तो रेडिकलाइजेशन का थ्रेट कम हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये डॉक्ट्रिन मेनली उन एरियाज में काम करती है जहां रेडिकलाइजेशन और टेररिज्म का मेन कारण डेवलपमेंट या बैड गवर्नेंस होता है। खैर, अर्ली प्रिवेंशन और डी रेडिकलाइजेशन को लेकर एक कॉम्प्रिहेंसिव स्कीम की भी आवश्यकता है। इसमें गवर्नमेंट के साथ साथ नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस के कोऑपरेशन की भी जरूरत है। Influential religious leaders, local leaders, student groups etcetera की मदद से भी डी रेडिकलाइजेशन क्रूशियल होता है। इंटरनेशनल लेवल पर भी कोलैबोरेशन को एनहांस करने की जरूरत है ताकि इंटरनेशनल टेररिज्म के इम्पैक्ट्स को कम किया जा सके। इसके लिए बायलेटरल, मल्टीलेटरल और इंटरनेशनल फोरम्स में डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट्स को एनहांस करना पड़ेगा। इंटरनेशनल लेवल पर टेररिज्म की एक कॉम्प्रिहेंसिव और वाइडली एक्सेप्टेड डेफिनेशन को भी इनैक्ट करना पड़ेगा और इसीलिए सीसीआईटी जैसे प्रोटोकॉल पर एक्सेप्टेंस अचीव करना बेहद आवश्यक है। पाकिस्तान जैसे स्टेट्स जो टेररिज्म को स्टेट पॉलिसी बना चुके हैं, उन्हें इंटरनेशनल लेवल पर एक्सपोज कर उन पर सैंक्शंस लगवाना भी हमारा डिप्लोमेटिक इंडेवर होना चाहिए। तो दोस्तों, ये थे कुछ मेजर सजेशंस जिन्हें इंप्लीमेंट कर हम अपने सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर को और ज़्यादा बूस्ट कर सकते हैं। लेकिन ये एक नेवर एंडिंग लिस्ट है जिसमें आप अपने सजेशंस भी ऐड कर सकते हैं। दोस्तों, internal security पर अब हम चर्चा करेंगे लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म की, जो फॉर्मर पीएम मनमोहन सिंह के हिसाब से इंडिया का सबसे बड़ा सिक्योरिटी इशू है। लेफ्ट विंग टेररिज्म को हम दो वीडियोस में कवर करेंगे। इस वीडियो में हम लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म या एलडब्ल्यूई के बेसिक्स पर चर्चा करते हुए उसके इतिहास, एवोल्यूशन और मॉडस ऑपरेंडी को समझेंगे। इसके अलावा एलडब्ल्यूई के चेंजिंग नेचर को समझते हुए हम ये भी देखेंगे कि आखिर सरकार ने इसे काउंटर करने के लिए क्या-क्या कदम उठाए हैं, उनमें क्या कमी है और हमें आगे और क्या स्टेप्स लेने चाहिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं एक बेसिक इंट्रोडक्शन से। Basics of left wing extremism.
लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म एक ऐसा internal security थ्रेट है जिसका मेन ऑर्गेनाइजिंग प्रिंसिपल एक वेल फॉर्मुलेटेड आइडियोलॉजी है। लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म को इंडिया में माओइज्म और नक्सलिज्म भी कहा जाता है। ये एक्सट्रीमिज्म ट्वेंटी सेंचुरी के फिलोसफर कार्ल मार्क्स, यूएसएसआर के फाउंडिंग फादर व्लादिमीर लेनिन और कम्युनिस्ट चाइना के संस्थापक माओ ज़ेडोंग के आइडियाज से प्रभावित है। नक्सलिज्म इंडिया के डेवलपमेंट लिंक्ड एक्सट्रीमिज्म का सबसे बड़ा प्रतीक भी माना जाता है, क्योंकि जिस आइडियोलॉजी से नक्सलिज्म प्रभावित है उसका मेन फोकस इकोनॉमिक डेवलपमेंट और उससे रिलेटेड इश्यूज होते हैं। क्योंकि हमने डेवलपमेंट इंड्यूस्ड एक्सट्रीमिज्म पर एक सेपरेट वीडियो बनाई है, इसलिए इन वीडियोस में हम लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के कारणों पर चर्चा नहीं करेंगे। एलडब्ल्यूई के मेजर कारण वही हैं जो linkages between development and spread of extremism वाले लेक्चर में डिस्कस किए गए हैं। खैर, नक्सलिज्म एक ऐसे एक्सट्रीमिस्ट थॉट पर बेस्ड है जो लोगों को उनके दुखों से उभारने के लिए करंट स्टेट के वायलेंट ओवरथ्रो और एक कम्युनिस्ट सोसाइटी की स्थापना की बात करता है। ये एक्सट्रीमिज्म लैक ऑफ डेवलपमेंट से जन्म भी लेता है और उस पर ही फीड भी करता है। इस आइडियोलॉजी को डिटेल में समझने के लिए हमें कार्ल मार्क्स को ब्रीफली समझना होगा। दोस्तों, कार्ल मार्क्स के विचारों के हिसाब से हमारी सोसाइटी में गरीबी, भुखमरी, एक्सप्लॉयटेशन, डिस्क्रिमिनेशन इत्यादि का सबसे बड़ा कारण इकोनॉमिक स्ट्रक्चर पर कुछ पावरफुल लोगों का कंट्रोल है। इन पावरफुल ग्रुप्स और लोगों को मार्क्स बुर्जुआ या पूंजीपति कहते हैं। मार्क्स के हिसाब से कुछ पूंजीपति इकोनॉमी पर अपने कंट्रोल के चलते समाज के बाकी के इंस्टीट्यूशंस जैसे पॉलिटिक्स, स्टेट, गवर्नमेंट इत्यादि पर भी अपना डोमिनेंस इंश्योर करते हैं। और पूंजीपतियों का ये डोमिनेंस असल में गरीब और वर्किंग क्लास, जिन्हें वो प्रोलेटेरिएट कहते हैं, उनके एक्सप्लॉयटेशन पर डिपेंडेंट है। उनका कहना था कि एक कैपिटलिस्ट सोसाइटी में पूंजीपति एक वर्कर से मैक्सिमम काम करवाता है, लेकिन उसे कम से कम पैसा देता है ताकि पूंजीपति मैक्सिमम प्रॉफिट बना सके। मार्क्स के हिसाब से इस पूरी समस्या का सॉल्यूशन एक सोशलिस्ट और फिर एक कम्युनिस्ट सोसाइटी की स्थापना है, और ये कम्युनिस्ट सोसाइटी रिवॉल्यूशन या क्रांति से ही स्थापित की जा सकती है। मार्क्सवादी विचारों का सबसे पहला एक्सपेरिमेंट 1917 में रूसी क्रांति में देखा गया, जब व्लादिमीर लेनिन के नेतृत्व में एक कम्युनिस्ट स्टेट यूएसएसआर की स्थापना हुई। इसके बाद 1949 में चाइना में माओ ज़ेडोंग ने भी एक क्रांति को लीड किया और वहां भी एक कम्युनिस्ट राज्य की स्थापना हुई। हम आपको बता दें कि भले ही नक्सलिज्म का फंडामेंटल इन्फ्लुएंस कार्ल मार्क्स के विचारों से जुड़ा हुआ है, लेकिन इंडिया में जो नक्सलवाद है उसका सबसे बड़ा इंस्पिरेशन माओ ज़ेडोंग को ही माना जाता है। ऐसा इसीलिए क्योंकि माओ ज़ेडोंग ने मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी को मॉडिफाई किया, जहां एक तरफ कार्ल मार्क्स का कहना था कि जब कैपिटलिज्म अपने पीक पर पहुंच जाएगा तब रिवॉल्यूशन इनएविटेबल या अनअवॉइडेबल हो जाएगा और केवल एक एडवांस्ड कैपिटलिस्ट समाज में ही कम्युनिस्ट रिवॉल्यूशन की नींव रखी जा सकती है।
लेकिन माओ ज़ेडोंग ने इसे मॉडिफाई किया और दावा किया कि कम्युनिस्ट रिवॉल्यूशन चाइना जैसे एक पीजेंट या एग्रेरियन सोसाइटी में भी पॉसिबल है, जहां एक तरफ मार्क्स का विश्वास वर्कर लेड रिवॉल्यूशन में था, वहीं माओ का रिवॉल्यूशन गांव के किसानों के नेतृत्व में होना था। यही वजह है कि इंडिया जैसे एग्रेरियन देश में जहां कैपिटलिज्म और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट प्रिमिटिव स्टेज में था, वहां के कम्युनिस्ट रेडिकल्स को माओ के आइडियाज पसंद आए। इसके अलावा कार्ल मार्क्स और माओ में डिफरेंस को आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि कि मार्क्स के लेखों में क्रांति और रिवॉल्यूशन का मेंशन तो मिलता है, लेकिन वो किस तरह से होगा और उसका डिटेल्ड प्रोसेस क्या होगा, इस पर ज़्यादा चर्चा नहीं मिलती। कम्युनिस्ट क्रांति कैसी होगी, इसकी डिटेल्स लेनिन और माओ के आइडियाज में मिलती है, जिसमें स्टेट पावर को कैप्चर करने का मॉडस ऑपरेंडी क्या होगा, इस पर बात की गई है। माओ ने इस पूरे प्रोसेस को प्रोट्रेक्टेड पीपल्स वॉर कहा था, जिसमें लोगों द्वारा मिलिट्री लाइंस के फॉर्मेशन और आर्म्ड स्ट्रगल द्वारा स्टेट पावर को कैप्चर करने की बात थी। और इंडिया में पनप रहा नक्सलवाद लार्जली इन्हीं स्ट्रेटजीज को फॉलो करता है और इसीलिए उसे नक्सलवाद या माओवाद कहा जाता है, जबकि मार्क्सवादी आइडियाज को फॉलो करने वाले लोग वायलेंट और नॉन वायलेंट डेमोक्रेटिक मेथड्स दोनों के सपोर्टर्स हो सकते हैं। खैर, अब चलते हैं आगे और समझते हैं कि इंडिया में नक्सलिज्म के खतरे की इंटेंसिटी क्या है। इसके लिए हमें कुछ डेटा और फैक्ट्स का सहारा लेना पड़ेगा। सम फैक्ट्स। दोस्तों, कई रिपोर्ट्स बताती हैं कि पिछले कुछ सालों में गवर्नमेंट एफर्ट के चलते नक्सल अटैक्स में काफी कमी आई है। लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म इंसिडेंट से रिलेटेड गवर्नमेंट डेटा बताता है कि 2015 से 2020 के बीच हुए नक्सल अटैक्स 2009 से 2014 के बीच हुए नक्सल अटैक से लगभग 45% कम रहे। इसके अलावा रिसेंटली पार्लियामेंट को दिए अपने जवाब में minister of state of home affairs ने बताया कि 2010 में नक्सल वायलेंस का ज्योग्राफिकल स्प्रेड जहां 10 स्टेट्स और 96 डिस्ट्रिक्ट्स था, वो अब घटकर 46 डिस्ट्रिक्ट्स हो गया है। नंबर ऑफ डेथ्स की बात करें तो नक्सल इंसिडेंट से हुई डेथ्स 2005 से 2018 के बीच 8000 से ज्यादा रही, जिनमें लगभग 6300 सिविलियंस और 1900 सिक्योरिटी पर्सनल शामिल थे। इसके अलावा रेड कॉरिडोर नाम से फेमस इंडिया के ईस्टर्न बेल्ट में लोकेटेड स्टेट्स जैसे तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, ईस्टर्न महाराष्ट्र इत्यादि Naxalism affected high intensity zone में आते हैं, लेकिन इनका लिमिटेड स्प्रेड बाकी के बॉर्डरिंग स्टेट्स में भी है। महाराष्ट्र का गढ़चिरौली, छत्तीसगढ़ में बस्तर और दंतेवाड़ा जैसे एरियाज वो नाम है जहां नक्सलवाद की पकड़ सबसे ज्यादा मजबूत मानी जाती है। लेकिन नक्सलिज्म की रिड्यूसिंग इंटेंसिटी के बावजूद हम ये नहीं कह सकते हैं कि इसका खतरा पूरी तरह से टल गया है, क्योंकि पिछले कुछ सालों में कई डेडली अटैक्स को नक्सलियों ने अंजाम दिया है। दोस्तों, अब सवाल ये पैदा होता है कि इंडिया में नक्सलिज्म की शुरुआत आखिर हुई कैसे, क्या है इसका इतिहास और किस तरह से ये इंडिया में फैला। चलिए देखते हैं नक्सलिज्म के इतिहास और उसके एवोल्यूशन को। History and evolution of Naxalism in India.
हम आपको बता दें कि भारत में कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी का ओरिजिन यूएसएसआर के फॉर्मेशन के वक्त से ही देखा जा सकता है, जब इंडिया में एम एन रॉय ने कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की स्थापना की थी। कम्युनिस्ट आज़ादी की लड़ाई के दौर में भी एक्टिव रहे, लेकिन कम्युनिज्म और सोशलिज्म पर विश्वास करने वाले नेताओं में सभी वायलेंट रिवॉल्यूशन के आइडिया पर विश्वास नहीं करते थे और यही वजह है कि कुछ नेता गांधीवादी आंदोलन के साथ भी जुड़े रहे। आज़ादी के बाद कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया ने इलेक्टोरल पॉलिटिक्स का रास्ता चुना और इसीलिए इस दौर में मार्क्सिस्ट रिवॉल्यूशनरी पॉलिटिक्स बहुत लिमिटेड थी। लेकिन 60 के दशक में चीजें बदलने लगी और यही वो दौर था जहां से भारत के सबसे बड़े internal security थ्रेट यानी नक्सलिज्म की शुरुआत हुई। 1964 में सीपीआई में इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट के चलते ये पार्टी दो भागों में बंट गई, जिनमें एक थी सीपीआई मार्क्सिस्ट और दूसरी सीपीआई नाम से जानी गई। पर ये दोनों पार्टीज डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स के ही सपोर्ट में थी, जो पार्टी के कुछ रेडिकल नेताओं को एक्सेप्टेबल नहीं था। पर इन रेडिकल नेताओं का एक्चुअल राइज 1967 में एक छोटी सी घटना से होता है, जब प्रेजेंट डे नक्सलिज्म का जन्म हुआ। दोस्तों, इंडिया में लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म या नक्सल इंसर्जेंसी की एक्चुअल शुरुआत 1967 में वेस्ट बंगाल के दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट के गांव नक्सलबाड़ी से होता है, जिसके नाम पर ही इंडिया के लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म का नाम नक्सलिज्म पड़ा। 1967 से 1974 को नक्सलिज्म का फर्स्ट फेज माना जाता है। नक्सलिज्म के शुरुआती दौर का अपराइजिंग चारू मजूमदार, कानू सान्याल और जंगल संथल जैसे नेताओं द्वारा लीड किया गया था, जो Communist Party of India Marxist के विदिन रेडिकल नेता थे। लेकिन जैसा कि हमने बताया कि सीपीएम पार्लियामेंट्री मेथड पर विश्वास रखती थी, इसलिए नक्सलबाड़ी अपराइजिंग के दो साल बाद यानी 1969 में चारू मजूमदार ने Communist Party of India Marxist Leninist का क्रिएशन किया, जिसने रिवॉल्यूशनरी और वायलेंस पॉलिटिक्स को सपोर्ट किया। ये इनिशियल अपराइजिंग एक तरह के पीजेंट रिवॉल्ट के फॉर्म में शुरू हुई थी, जो धीरे-धीरे देश के बाकी इलाकों में फैलने लगी। पर 1970s में गवर्नमेंट ने ऑपरेशन स्टीपल चेस के तहत नक्सलाइट्स पर हैवी क्रैकडाउन्स किए और मूवमेंट की गति कम पड़ने लगी। इस क्रैकडाउन में सैकड़ों नक्सलाइट्स मारे गए और हजारों अरेस्ट कर लिए गए। फिर 1974 में चारू मजूमदार की मौत हो गई और यहां से नक्सलिज्म के सेकेंड फेज का दौर शुरू होता है। चारू मजूमदार की मृत्यु के बाद 1974 से 2004 के दौर में नक्सलाइट मूवमेंट कहीं ना कहीं इंटरनल डिस्प्यूट्स और स्क्वेबल्स का शिकार हुआ। इसका नतीजा ये हुआ कि नक्सल वायलेंस कोई एक ग्रुप लीड नहीं कर रहा था, बल्कि कई छोटे बड़े गुटों ने इसकी कमान अपने हाथों में ली। उदाहरण के तौर पर People's War Group in Andhra, Bengal में माओइस्ट कम्युनिस्ट सेंटर एमसीसी और सीपीआई एमएल एसएनएस एक्सेट्रा। चूंकि नक्सल्स केवल सरकार के अगेंस्ट वेपन्स नहीं उठाते थे, बल्कि उनका टारगेट लोकल जमींदार और पावरफुल लोग भी थे। इसलिए इस दौर में हमें बिहार जैसे स्टेट्स में एंटी नक्सल्स मिलिशियाज भी देखने को मिलते हैं, जिसके चलते लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन काफी खराब हुई। खैर, स्क्वेबल्स के दौर में नक्सलिज्म ने धीरे-धीरे अपने पैर देश के कई स्टेट्स में पसारे।
और वेस्ट बंगाल के दार्जिलिंग से शुरू हुआ ये internal security थ्रेट इंडिया के लेस डेवलप्ड स्टेट्स जैसे बिहार, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ तक फैल गया। इंटरेस्टिंग बात यह है कि नक्सल प्रभावित इलाका ट्राइबल डोमिनेटेड, मिनरल रिच और फॉरेस्टेड लैंड है, जिसे रेड कॉरिडोर की परिभाषा भी दी गई है। और यही वजह है कि डेवलपमेंट लिंक्ड एक्सट्रीमिज्म में नक्सलिज्म का नाम सबसे ऊपर आता है। खैर 2004 में नक्सलिज्म के नेचर में एक और बड़ा बदलाव आया। इंडिया में नक्सलिज्म को लीड कर रहे दो सबसे बड़े groups, Maoist communist centre MCC और Andhra based people's war group का मर्जर हुआ और इससे जन्म लिया communist party of India Maoist ने, जो इंडिया के नक्सलिज्म का मेन सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन बना। बाद में गवर्नमेंट सीपीआई माओइस्ट को यूएपीए के तहत बैन कर दिया गया। इस यूनिटी के चलते इंडिया में नक्सलवाद ने अपने थर्ड फेज में रिसर्जेंस देखा और इंडिया में नक्सल वायलेंस में बढ़ोतरी हुई। वायलेंस 10 से ज्यादा स्टेट्स और लगभग 76 डिस्ट्रिक्ट्स में फैल गया। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के डेटा के हिसाब से नक्सलवाद 2017 में लगभग 10,000 आर्म्ड फाइटर्स और 40,000 से ज्यादा के काडर स्ट्रेंथ के साथ ऑपरेट कर रहा था। इस दौर में नक्सलियों ने इंडिया में अपने इतिहास के कुछ सबसे खतरनाक वायलेंट अटैक्स को अंजाम दिया। इनमें 2010 का दंतेवाड़ा अटैक, जिसमें 76 सीआरपीएफ जवान शहीद हो गए, और 2013 का दरभा या फिर सुकमा वायलेंस शामिल है, जिसमें इंडियन नेशनल कांग्रेस के कुछ बड़े नेताओं के कॉन्वॉय को अटैक किया गया था। खैर, ये तो बात हुई इतिहास और नक्सलिज्म के एवोल्यूशन की, पर नक्सलिज्म इंडिया में एक्चुअली किस तरह से ऑपरेट करता है और उसका मॉडस ऑपरेंडी क्या है, ये जानना हमारे लिए बेहद ज़रूरी है, ताकि एज एस्पायरिंग एडमिनिस्ट्रेटर्स हम इस समस्या को सॉल्व करने के सॉल्यूशन ढूंढ सकें। तो चलिए समझते हैं नक्सलवादियों के मेथड्स और मॉडस ऑपरेंडी को। मॉडस ऑपरेंडी ऑफ नक्सलिज्म। दोस्तों, एलडब्ल्यूई या फिर नक्सल ऑर्गेनाइजेशंस गवर्नमेंट को ओवरथ्रो करने के लिए आर्म्ड वायलेंस का इस्तेमाल करते हैं और इस वायलेंस का target government machinery, security forces, politicians इत्यादि से लेकर इनोसेंट सिविलियंस भी होते हैं। टेरर अटैक से लेकर individual murders, abductions, extortions etcetera का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा कई केसेस में ये हाई प्रोफाइल मर्डर्स और किडनैपिंग्स भी करते हैं, ताकि इनके स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस में रह रहे लोगों में डर का माहौल क्रिएट हो। कई केसेस में नक्सली लोकल ट्राइबल पॉपुलेशन का सपोर्ट भी गेन करने में कामयाब हो जाते हैं, क्योंकि इन एरियाज में ये खुद पैरेलल गवर्नमेंट चलाने की कोशिश करते हैं। पैरेलल गवर्नमेंट चलाने का मतलब हुआ कि इन एरियाज में इलेक्टेड गवर्नमेंट का इन्फ्लुएंस कम होता है और नक्सलियों का इन्फ्लुएंस ज़्यादा, और इसका फायदा उठाकर ये खुद को बेसिक अम्यूनिटीज़ के सर्विस डिलीवरीज की तरह प्रोजेक्ट करते हैं। लेकिन इन एरियाज में नक्सल्स उन गरीब ट्राइबल्स को भी नहीं बख्शते जिन पर वो गवर्नमेंट इन्फॉर्मर्स होने का आरोप लगाते हैं। इसके अलावा लोकल लेवल पर लोगों को डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स और इलेक्शन से दूर रखने के लिए नक्सल्स लोकल लीडर्स पर भी अटैक करते हैं।
लोगों को रेडिकलाइज करने के लिए और अपने सपोर्ट को मेंटेन करने के लिए गवर्नमेंट के खिलाफ कंटिन्यूअस प्रोपेगेंडा का भी सहारा लेते हैं। इसे इंश्योर करने के लिए नक्सलवादी गवर्नमेंट के किसी भी प्रकार के डेवलपमेंट एफर्ट्स को सक्सीड होने से रोकते हैं, ताकि वो गवर्नमेंट को जनता के सामने नेगेटिवली पोर्ट्रे कर अपनी हेजेमनी को मेंटेन कर सकें। इसीलिए रोड प्रोजेक्ट से लेकर इंडस्ट्रीज और बाकी के इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट्स पर अटैक्स भी नक्सल्स का मॉडस ऑपरेंडी है। किसी भी प्रकार के आर्म स्ट्रगल को सस्टेन करने के लिए पैसों की आवश्यकता भी होती है, इसलिए नक्सलवादी फंडिंग सिक्योर करने के लिए वही मेथड्स यूज करते हैं जो बाकी के टेरर ग्रुप्स करते हैं। मनी लॉन्ड्रिंग से लेकर ट्रांसनेशनल ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल गैंग्स के नेटवर्क का इस्तेमाल ये अपनी फंडिंग सिक्योर करने के लिए करते हैं। कई दफा ये खुद directly drug trafficking, opium farming, bank robberies और इंडस्ट्रियलिस्ट से एक्सटॉर्शन जैसे काम भी करते हैं। आर्म स्ट्रगल के लिए लगने वाले आर्म्स का सप्लाई भी ये आर्म्स ट्रैफिकर्स के थ्रू करते हैं। कई जगहों में जहां इनकी पैरेलल गवर्नमेंट्स होती हैं, वहां तो ये लोगों से टैक्सेस भी वसूलते हैं। वो एरियाज जहां ये अपनी पैरेलल गवर्नमेंट्स क्रिएट करने में सफल रहते हैं, उन्हें ये लिबरेटेड जोन्स या फिर एरियाज बोलते हैं। इसके अलावा एक जोन को गुरिल्ला जोन भी कहा जाता है, जहां गवर्नमेंट और नक्सल्स के बीच लगातार स्ट्रगल चलता है और दोनों साइड्स लगभग इक्वली डोमिनेंट होते हैं। और जिन एरियाज में गवर्नमेंट का कंट्रोल स्ट्रॉन्गर होता है, उन्हें बेस एरियाज कहा जाता है। खैर, नक्सल आइडियोलॉजी के स्टेट के अगेंस्ट वायलेंस करने का मेन तरीका गुरिल्ला वॉरफेयर होता है। इसके तहत नक्सलवादी स्टेट एजेंसीज के खिलाफ सरप्राइज अटैक्स पर जंगल में छुप जाते हैं। ऐसा वो इसलिए करते हैं क्योंकि उन्हें मालूम होता है कि स्टेट के सिक्योरिटी फोर्सेस के सामने वो कमजोर हैं और एक कन्वेंशनल वॉरफेयर में वो स्टेट एजेंसी से जीत नहीं सकते। इसके अलावा अपने स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस के बाहर अपना दबदबा कायम करने और सपोर्ट मेंटेन करने के लिए नक्सल्स भी फ्रंट ऑर्गेनाइजेशंस का सहारा लेते हैं। फ्रंट ऑर्गेनाइजेशंस का मकसद कई प्रकार का होता है। ये organisations funding, ideological support, propaganda और लोगों को रेडिकलाइज कर उन्हें नक्सल काडर्स में रिक्रूट करने का काम करते हैं। कुछ फ्रंट ऑर्गेनाइजेशंस को इंटेलेक्चुअल्स भी लीड करते हैं, जो बेसिकली आइडियोलॉजिकल सिंपैथी इंश्योर करते हैं। इसके अलावा इनमें से कई ऑर्गेनाइजेशंस अरेस्टेड नक्सल लीडर्स को लीगल लायबिलिटी से बचाने में भी हेल्प करती हैं। और इन ग्रुप्स में कई लॉयर्स भी होते हैं। मैगजीन्स और पैम्पलेट्स द्वारा आइडियोलॉजी को स्प्रेड करना आइडियोलॉजिकल सपोर्ट और रेडिकलाइजेशन का एक मेथड माना गया है। कॉर्पोरेट एक्सप्लॉयटेशन से लेकर ह्यूमन राइट वायलेशंस और ट्राइबल डिस्प्लेसमेंट जैसे सेंसिटिव टॉपिक्स का गलत इस्तेमाल कर ये ग्रुप्स यंग लोगों में एक्सट्रीमिज्म फैलाते हैं और नक्सलवाद के प्रति सपोर्ट इकट्ठा करते हैं। यही वजह है कि कई यंग लोग भी इस प्रोपेगेंडा का शिकार बन जाते हैं और बिना नक्सलवादियों की आइडियोलॉजी को पूरी तरह से समझे हुए उनके सिंपथाइजर्स बन जाते हैं।
Changing nature of Naxalism and emerging challenges. दोस्तों, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट्स ने इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स के बेसिस पर यह रिकॉग्नाइज किया है कि बदलते सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस और टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफॉर्मेशंस के इस दौर में लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म में कई तरह के बदलाव देखने को मिल रहे हैं। नक्सलिज्म जैसे internal security थ्रेट को जड़ से खत्म करने के लिए इन बदलावों को समझना बेहद ज़रूरी हो जाता है। बदलते समय के साथ खुद के एग्जिस्टेंस और सर्वाइवल को इंश्योर करने के लिए नक्सलवाद में जो सबसे पहला चेंज हुआ है वो है नक्सलियों द्वारा नए एरियाज में पांव पसारने की कोशिश और साथ ही साथ कोर एरियाज में खुद को और मजबूत बनाने की जद्दोजहद। जी हाँ, बैंड ऑर्गेनाइजेशन सीपीआई माओइस्ट ने इसके लिए कोर एरियाज में ऑर्गेनाइजेशनल रिस्ट्रक्चरिंग का सहारा लेना शुरू किया है, ऐसा इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स बताती हैं। इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि पिछले एक दशक में नक्सल मूवमेंट के खिलाफ सिक्योरिटी एफर्ट्स काफ़ी स्ट्रांग रहे हैं, जिसके चलते नक्सल वायलेंस कम हुआ है, जैसे कि स्टैट्स और डेटा के साथ हमने पिछले वीडियो में देखा था। रिपोर्ट्स बताती हैं कि बस्तर जैसे इलाकों में भी नक्सलियों को सिक्योरिटी एजेंसीज के हाथों काफ़ी नुकसान हुआ है। इस वजह से ही उन्होंने खुद के लिए नए एरियाज की तलाश शुरू की है और कोर एरियाज पर फोकस बढ़ा दिया है। नक्सल कंसोलिडेशन के पोटेंशियल जोन्स की बात करें तो ये एरियाज दो ट्राई जंक्शंस पर लोकेटेड हैं। पहला है tri junctions of Maharashtra, Madhya Pradesh and Chhattisgarh, जिसे एमएमसी जोन कहा जाता है, और दूसरा है केरला, कर्नाटका और तमिलनाडु या केकेटी जोन। इस डुअल स्ट्रेटजी का सबसे बड़ा लॉजिक है सिक्योरिटी फोर्सेस का ध्यान कोर एरिया से खींचकर नए एरियाज की तरफ शिफ्ट करना और मौके का फायदा उठाकर कोर एरियाज जैसे बस्तर और गढ़चिरौली में हुए नुकसान की भरपाई करना। इसे स्कॉलर्स एक डाइवर्जनरी टैक्टिक मानते हैं। इसके अलावा ट्राई जंक्शंस पर नक्सल एक्टिविटीज को बढ़ाने की कोशिश इसलिए भी हो रही है क्योंकि ऐसे एरियाज में इंटर स्टेट पुलिस कोऑर्डिनेशन कठिन हो जाता है, जिसका फायदा नक्सलियों को होता है। दोस्तों, नक्सलिज्म के नए ट्रेंड्स में अगला ट्रेंड है उनके द्वारा अर्बन सेंटर्स में अपनी पकड़ बढ़ाने की कोशिशें करना और वर्किंग क्लास मूवमेंट्स को टैप करना। इसी वजह से मीडिया में अर्बन नक्सलिज्म और अर्बन नक्सल्स जैसे टर्म्स का यूजेज बढ़ गया है। हालांकि इस नए ट्रेंड के क्लेम्स पर काफी कंट्रोवर्सीज और पॉलिटिसाइजेशन होता रहा है। इसे क्रिटिसाइज करने वाले सेक्शन दावा करते हैं कि नक्सलिज्म के अर्बन स्प्रेड को लेकर जो बातें होती हैं वो केवल और केवल पॉलिटिकल माइलेज को लेकर होती हैं। हम आपको ये भी बता दें कि ये कंट्रोवर्सीज और ज़्यादा स्ट्रेंथन हुई जब रिसेंटली यूनियन होम मिनिस्ट्री के लेफ्ट विंग डिवीजन ने एक आरटीआई के रिस्पांस में ये कहा था कि अर्बन नक्सल टर्म का इस्तेमाल ऑफिशियल यूजेज में नहीं है। लेकिन पिछले कुछ सालों में ऐसे कई इवेंट्स हुए हैं जिनके चलते इस मुद्दे पर चर्चा जरूरी है। दोस्तों, urban Naxal term clearly defined नहीं है, लेकिन मीडिया द्वारा इसका इस्तेमाल उन अर्बन इंटेलेक्चुअल्स और सिविल सोसाइटी मेंबर्स के लिए होता है जिन पर नक्सल सिंपथाइजर्स होने का आरोप लगा हुआ है।
2018 में हुए भीमा कोरेगांव वायलेंस और उससे रिलेटेड अरेस्ट के बाद ये मुद्दा मीडिया में खूब चर्चा में रहा। खैर, अर्बन नक्सल टर्म कितना सही है कितना नहीं, इस डिबेट के बियॉन्ड ये बात तो सच है कि हर आइडियोलॉजी ड्रिवन वायलेंट मूवमेंट अपनी आइडियोलॉजी को स्प्रेड और उसके लिए सपोर्ट गेन करने के लिए फ्रंट ऑर्गेनाइजेशंस का इस्तेमाल करता है। नक्सलिज्म के केस में ऐसे फ्रंट ऑर्गेनाइजेशंस का एग्जिस्टेंस नक्सल अफेक्टेड एरियाज के अलावा अर्बन सेंटर्स में भी है और ये भी इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स का दावा है। ये फ्रंट ऑर्गेनाइजेशंस प्रोपेगेंडा फैलाने से लेकर रिक्रूटमेंट और फंडिंग जोड़ने का काम सीपीआई माओइस्ट के लिए करते हैं। इसके अलावा इन सिंपथाइजर्स पर यह आरोप भी लगते हैं कि वो एंटी डेवलपमेंट एजेंडा को लेकर स्टेट डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के खिलाफ प्रोटेस्ट और प्रोपेगेंडा करते हैं और गवर्नमेंट के डेवलपमेंटल एफर्ट्स में बाधा क्रिएट कर लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के फलने और फूलने के लिए ग्राउंड क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। अगला नया और शायद सबसे डेंजरस ट्रेंड है नक्सलियों द्वारा न्यू एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। दोस्तों, जिस तरह से आईएसआईएस जैसे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस ने नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रेडिकलाइजेशन को फ्यूल, खुद को स्ट्रेंथन और अपने रीच को बढ़ाने का काम किया है, वैसे ही अब सिक्योरिटी एजेंसीज को डर है कि आने वाले टाइम में नक्सलवादियों द्वारा भी इन टेक्नोलॉजीज का मिसयूज बढ़ गया है। इकोनॉमिक टाइम्स की 2013 की एक रिपोर्ट में दावा किया गया था कि सिक्योरिटी फोर्सेज ने छत्तीसगढ़ में नक्सलियों से कई हाईटेक आर्म्स, एम्यूनिशंस और गैजेट्स रिकवर किए थे। इसने सिक्योरिटी एजेंसीज के सामने एक बड़ा चैलेंज प्रस्तुत किया था, जहां उनको डर था कि शायद माओइस्ट अब मोबाइल वॉरफेयर स्ट्रेटजी का इस्तेमाल सिक्योरिटी एजेंसीज के अगेंस्ट कर सकते हैं। GPS enabled advance direction finder, China made binoculars और क्लेमोर लैंडमाइंस जैसे एडवांस डिवाइसेस भी इनके पास से बरामद हो चुके हैं। इसके अलावा सोफिस्टिकेटेड वीएचएफ यानी वेरी हाई फ्रीक्वेंसी सेट्स और स्कैनर्स विद स्क्रैम्बलर फैसिलिटी के इस्तेमाल की खबरें भी न्यूज़पेपर रिपोर्ट्स में आती रहती हैं। 2019 में तो द मिंट ने रिपोर्ट किया था कि सुकमा में माओइस्ट ड्रोन्स का इस्तेमाल करते पाए गए थे। इनका इस्तेमाल माओइस्ट ने सीआरपीएफ कैंप्स पर नजर रखने के इंटेंशन से किया था। द मिंट के हिसाब से ये ड्रोन्स शायद मुंबई बेस्ड किसी वेंडर द्वारा अनआइडेंटिफाइड लोगों को बेचे गए थे, जो शायद नक्सल कार्डर्स का हिस्सा हो सकते हैं। ऐसे में सिक्योरिटी एजेंसीज का ईयर ओल्ड कंसर्न कि नक्सल्स न्यूटेक वेपन्स का मिसयूज कर सकते हैं, वो कहीं ना कहीं सच होता दिख रहा है। इसीलिए सिक्योरिटी एजेंसीज को इन नए सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से खुद को बेटर प्रिपेयर्ड करने की आवश्यकता है। इमर्जिंग ट्रेंड्स में अगला इंपॉर्टेंट मुद्दा है नक्सल ग्रुप्स में विमेन कार्डर्स का बढ़ता नंबर। हम आपको बता दें कि ट्रेडिशनली नक्सलवाद को लीड और सस्टेन करने में मेल मेंबर्स की संख्या ही ज्यादा होती थी, लेकिन पिछले कुछ दशकों में इसमें काफ़ी बदलाव आया है और एल डब्ल्यू ई अफेक्टेड एरियाज में लगभग 40% कार्डर में विमेन मेंबर्स हैं। इसके चलते नक्सल ग्रुप्स में कई विमेन लेड ग्रुप्स का क्रिएशन भी होने लगा है, जिन्हें बल दस्ता जैसा नाम दिया जाता है। इसका एक कारण ये माना जा रहा है कि डेवलपमेंट रिलेटेड इश्यूज जैसे डिस्प्लेसमेंट इत्यादि का सबसे बड़ा शिकार विमेन होती हैं। इसके अलावा एल डब्ल्यू ई एरियाज में विमेन के अगेंस्ट राइजिंग सेक्सुअल हैरेसमेंट के केसेस के चलते भी नक्सल कार्डर्स में विमेन के नंबर्स के बढ़ने की आशंकाएं हैं। दोस्तों, ये था एक डिस्कशन जिसमें हमने नक्सलिज्म या एल डब्ल्यू ई के चेंजिंग नेचर के बारे में बात की। अब चलते हैं आगे और देखते हैं कि एल डब्ल्यू ई को काउंटर करने के लिए हमारी सरकार ने क्या एफर्ट्स लिए हैं। Government measures to counter left wing extremism. दोस्तों, जब हम नक्सलिज्म के अगेंस्ट लिए गए गवर्नमेंट स्टेप्स की बात करते हैं तो उन्हें ब्रॉडली दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है। पहला है सिक्योरिटी रिलेटेड स्टेप्स और दूसरा है लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म को जन्म देने वाले डेवलपमेंटल इश्यूज को सॉल्व करने की खातिर लिए गए स्टेप्स। ये सारे स्टेप्स ब्रॉडली नेशनल पॉलिसी और एक्शन ऑफ प्लान 2015 के अधीन आते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सिक्योरिटी रिलेटेड स्टेप्स की। सिक्योरिटी रिलेटेड स्टेप्स में हमारे देश की सिक्योरिटी एजेंसीज का रोल सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है। नक्सलिज्म को काउंटर करने के लिए इंडिया में सिक्योरिटी एजेंसीज दो लेवल पर ऑपरेट करती हैं। पहला है स्टेट लेवल पर, क्योंकि internal law and order problem state list का हिस्सा है और इसीलिए स्टेट पुलिस और स्टेट्स द्वारा क्रिएटेड स्पेशल पार्लियामेंट्री यूनिट्स के मैंडेट में नक्सलिज्म रिलेटेड सिक्योरिटी एफर्ट्स भी शामिल हैं। इसके अलावा यूनियन के लेवल पर जो एजेंसी नक्सलिज्म को काउंटर करने का काम करती हैं वो है सीआरपीएफ, जो इंडिया की पैरामिलिट्री फोर्सेस का हिस्सा है। मोस्टली सीआरपीएफ के हेड्स इंडियन पुलिस सर्विसेज से अपॉइंट होते हैं और बाकी के पर्सनल्स का रिक्रूटमेंट यूपीएससी द्वारा कंडक्ट कराए जाने वाले सीएपीएफ एग्जामिनेशंस के तहत होता है। इसके अलावा कुछ स्टेट्स और सीआरपीएफ ने स्पेसिफिकली नक्सलिज्म रिलेटेड इंसिडेंट्स को कम करने के लिए स्पेशल फोर्सेस भी क्रिएट किए हैं। उदाहरण के तौर पर हम सीआरपीएफ की फेमस कोबरा बटालियन या फिर commando battalion for resolute action की बात कर सकते हैं। ऐसी एक स्पेशल फोर्स आंध्र प्रदेश में ऑपरेट करती है जिसका नाम ग्रे हाउंड्स है, जो एंटी माओइस्ट ऑपरेशंस में स्पेशलाइज करती है। छत्तीसगढ़ में ब्लैक पैंथर कॉम्बैट फोर्स भी इसका ही एक उदाहरण है। छत्तीसगढ़ में बस्तरिया बटालियन नाम की एक फोर्स भी रेस की गई है, जिसमें लगभग 500 ट्राइबल यूथ्स को भी शामिल किया गया है, जो एंटी नक्सल ऑपरेशंस को बेटर तरीके से इन्फोर्स करने में पुलिस फोर्सेस की मदद कर सकते हैं। इसके अलावा सेंटर स्टेट और इंटर स्टेट लेवल पर नक्सलिज्म को लेकर लिए जा रहे एफर्ट्स को कोऑर्डिनेट करने के लिए एक यूनिफाइड कमांड की स्थापना की गई है, ताकि पुलिस रिस्पॉन्सेज और इंटेलिजेंस शेयरिंग ईजिली और टाइम बाउंड तरीके से हो सके। साथ ही साथ नक्सल्स की फंडिंग को चोक करने और आईबी, एनआईए, ईडी, डीआरआई और स्टेट पुलिस में रिक्वायर्ड कोऑर्डिनेशन को इंश्योर करने के लिए मल्टी डिसिप्लिनरी ग्रुप्स का फॉर्मेशन भी किया गया है।
यूनियन गवर्नमेंट ने सिक्योरिटी रिलेटेड एक्सपेंडिचर या फिर एसआरई स्कीम के तहत स्टेट पुलिस फोर्सेस के मॉडर्नाइजेशन की ओर भी बड़ा कदम उठाया है। इसके तहत यूनियन गवर्नमेंट 11 नक्सल प्रभावित स्टेट्स के पुलिस मॉडर्नाइजेशन इफेक्ट को फाइनेंशियली सपोर्ट करती है। नक्सल अफेक्टेड इलाकों में लोकेटेड पुलिस स्टेशंस को फोर्टिफाई और मजबूत बनाने के मकसद से गवर्नमेंट ने फोर्टिफाइड पुलिस स्टेशंस या एफपीएस नामक स्कीम भी निकाली है। इसके तहत लगभग 400 फोर्टिफाइड पुलिस स्टेशंस बनाए गए हैं, जिनमें 399 एफपीज और 10 एलडब्ल्यूई अफेक्टेड एरियाज में हैं। यूनियन गवर्नमेंट ने समाधान स्कीम या फिर डॉक्ट्रिन को भी लॉन्च किया है, जो एलडब्ल्यूई को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए एक वन स्टॉप सॉल्यूशन की तरह है। समाधान डॉक्ट्रिन गवर्नमेंट की शॉर्ट टर्म पॉलिसी से लेकर लॉन्ग टर्म पॉलिसी सभी को इनकम्पास करती है। इसका फुल फॉर्म है S for smart leadership, A for aggressive strategy, M for motivation and training, A for actionable intelligence, D for dashboard based KPIs यानी कि की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स और केआरएस यानी key result areas, H for harnessing technologies, A for action plan for each theatre और N for no access to financing. दोस्तों, अब बात डेवलपमेंट रिलेटेड एफर्ट्स की जो एलडब्ल्यूई के रूट कॉजेस को खत्म करने के लिए लाए गए हैं। इनमें सबसे पहला एफर्ट है स्पेशल सेंटर असिस्टेंस या एससीए, जिसके तहत union government LWE affected states की मदद करती है ताकि वो एलडब्ल्यूई अफेक्टेड रीजन्स में पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर और गवर्नमेंट सर्विसेज में क्रिटिकल गैप्स को फिल कर सकें। रोड रिक्वायरमेंट प्लान के तहत एलडब्ल्यूई डिस्ट्रिक्ट्स में रोड इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी जोर दिया जा रहा है। इसके अलावा एलडब्ल्यूई मोबाइल टावर प्रोजेक्ट के तहत एलडब्ल्यूई अफेक्टेड एरियाज में 2300 से भी ज्यादा मोबाइल टावर्स इरेक्ट किए गए हैं, जो इन रीजन्स की कनेक्टिविटी को बूस्ट करते हैं। अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम के साथ डील करने के लिए स्किल डेवलपमेंट पर भी ध्यान दिया जा रहा है। इसके तहत लगभग 47 आईटीआईज या फिर 1 आईटीआई पर डिस्ट्रिक्ट और 68 स्किल डेवलपमेंट सेंटर्स या फिर 2 एसडीसीज पर डिस्ट्रिक्ट के क्रिएशन पर फोकस है। 27 एलडब्ल्यूई डिस्ट्रिक्ट में स्किल डेवलपमेंट के लिए रोशनी नामक स्कीम भी लाई गई है। एजुकेशन रिलेटेड गैप्स को फिल करने के लिए नए केंद्रीय विद्यालय और जवाहर नवोदय विद्यालय खोले जाने पर भी जोर है और साथ ही साथ एकलव्य मॉडल स्कूल्स को एलडब्ल्यूई अफेक्टेड एरियाज में एग्रेसिवली पुश करने का प्लान है। फाइनेंशियल इंक्लूजन की खातिर एलडब्ल्यूई अफेक्टेड एरियाज में सारे सिटीजन्स को 5 किलोमीटर के अंदर बैंकिंग फैसिलिटीज अवेल कराने की कोशिश है। फॉरेस्टेड एरियाज में हो रहे ट्राइबल एलियनेशन को रोकने और ट्राइबल राइट्स को इन्फोर्स करने के लिए सरकार ने 2006 में एक बड़ा कदम उठाया था। ये कदम था scheduled tribes and other traditional forest dwellers recognition of forest rights act 2006 या फिर फॉरेस्ट राइट्स एक्ट 2006। ये एक्ट इंडिपेंडेंस इंडिया के इतिहास में one of the most important legislation माना जाता है, जिसने ट्राइबल एलियनेशन की दशकों पुरानी समस्या का समाधान करने की कोशिश की है। इस एक्ट के तहत ग्राम सभास को भी एम्पावर किया गया है ताकि डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन इंश्योर किया जा सके और टॉप डाउन डेवलपमेंटल अप्रोच की प्रॉब्लम को सॉल्व कर लोकल लेवल पर लोगों को डेमोक्रेटिक प्रोसेस और डिसीजन मेकिंग में जोड़ा जा सके। इसके अलावा पुअर सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस को फेस कर रहे डिस्ट्रिक्ट्स की कंडीशंस को इंप्रूव करने के लिए 2018 में लॉन्च किए गए एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स प्रोग्राम के तहत मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को ये टास्क दिया गया है कि वो 35 सबसे ज़्यादा अफेक्टेड एलडब्ल्यूई डिस्ट्रिक्ट्स को मॉनिटर करे ताकि उनमें एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स प्रोग्राम को सही तरीके से इंप्लीमेंट किया जा सके। पुलिस, पैरामिलिट्री फोर्स और लोकल ट्राइबल्स के बीच कोऑर्डिनेशन, ट्रस्ट और बॉन्डमी को बढ़ाने के लिए भी गवर्नमेंट ने एफर्ट्स लिए हैं। ये काम सिविक एक्शन प्रोग्राम के तहत लार्जली सीआरपीएफ करती है। Tribal youth exchange, motor driving training, sports tournament, awareness generation for job से लेकर क्रॉप डिस्ट्रीब्यूशन, यूटेंसिल डिस्ट्रीब्यूशन इत्यादि जैसे काम इस स्कीम के तहत किए जाते हैं। यूथ के डी रेडिकलाइजेशन के लिए भी एफर्ट्स लिए गए हैं, जिसमें सबसे क्रूशियल है मीडिया प्लान। इसके तहत भी यूथ एक्सचेंज एक्टिविटीज ऑर्गेनाइज करवाई जाती हैं। इसके अलावा पैम्पलेट्स, फिल्म्स और रेडियोस के थ्रू नक्सल प्रोपेगेंडा को काउंटर करने की कोशिश भी होती है। यूनियन गवर्नमेंट द्वारा स्टेट को ये हिदायत भी दी गई है कि वो the Panchayats extension to the schedule areas act 1996 या फिर पैसा एक्ट को प्रायोरिटी बेसिस पर फिफ्थ शेड्यूल एरियाज में इफेक्टिव बनाए। हम आपको बता दें कि कॉन्स्टिट्यूशन के फिफ्थ शेड्यूल में आने वाले ट्राइबल एरियाज में पंचायती राज सिस्टम को इफेक्टिवली इंप्लीमेंट करने के लिए पेसा एक्ट लाया गया, लेकिन कई स्टेट्स में ये आज भी इफेक्टिवली इंप्लीमेंट नहीं किया गया है। इसके चलते डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन का प्रोसेस अभी भी अधूरा है, जो लोकल ट्राइबल्स में इनजस्टिस जैसी भावनाओं को जन्म देता है, जिसके चलते उनमें रेडिकलाइजेशन का खतरा बढ़ जाता है। इन स्टेप्स के अलावा कुछ स्टेट्स द्वारा लिए गए एंटी नक्सल एफर्ट्स ने ख्याति भी प्राप्त की है, जिन्हें आप एग्जाम में बेस्ट प्रैक्टिसेस के रूप में मेंशन कर सकते हैं। इनमें सबसे पहला बेस्ट प्रैक्टिस है स्पेशलाइज्ड बटालियंस का क्रिएशन, जैसे ग्रे हाउंड्स, ब्लैक पैंथर और बस्तरिया बटालियन, जिनकी चर्चा हम कर चुके हैं। इन फोर्सेस ने स्पेशल ऑपरेशंस के तहत नक्सलवादियों की कमर तोड़ने का काम किया है। कोबरा द्वारा किया गया 2009 का ऑपरेशन ग्रीन हंट इनमें सबसे मेजर ऑफेंसिव माना जाता है। इसके अलावा दंतेवाड़ा में लोन वराटू यानी रिटर्न होम नामक एफर्ट के तहत नक्सल्स को सरेंडर करने के लिए भी इंस्पायर किया जा रहा है, ताकि वो वायलेंस छोड़कर मेन स्ट्रीम सोसाइटी के साथ जुड़ जाएं। दंतेवाड़ा में ही आईएएस ओपी चौधरी द्वारा लिए गए एफर्ट्स भी काफी सराहनीय हैं, जिनके लिए उन्हें 2011-12 में पीएम्स अवार्ड ऑफ एक्सेलेंस भी दिया गया था। उनके कई एफर्ट्स में सबसे इंटरेस्टिंग एफर्ट में पोटा कैबिन्स, दंतेवाड़ा एजुकेशन सिटी और तमन्ना स्कीम्स आते हैं। इनके तहत उन्होंने दंतेवाड़ा में ट्राइबल एजुकेशन को पुश किया डिस्पाइट नक्सल threats, ताकि लोकल्स देश के डेवलपमेंट और खुद की ग्रोथ पर काम कर सके। बिहार का संदेश मॉडल भी काफी इंस्पायरिंग है। बिहार में संदेश ब्लॉक ने नक्सलाइट्स का ग्रेजुअल एलिमिनेशन देखा है। इसमें सबसे क्रूशियल फैक्टर था वहां पर रेगुलर पंचायत इलेक्शंस का होना, जिसे बिहार गवर्नमेंट ने इंश्योर किया था। इसने नक्सल्स और लोकल लीडरशिप के बीच दूरी को बढ़ा दिया और सोशल प्रेशर के चलते कई नक्सलाइट्स ने आर्म्स त्याग कर फार्मिंग और बाकी की एक्टिविटीज को ज्वाइन कर लिया। इसके अलावा बिहार के ही जहानाबाद में असद्वार प्रोजेक्ट भी एक अच्छा एग्जाम्पल है। इस प्रोजेक्ट के तहत जब पांच नक्सलाइट अफेक्टेड पंचायत्स ने सीरीज ऑफ डेवलपमेंट एक्टिविटीज को देखा जो गवर्नमेंट द्वारा वॉर फुटिंग पर करवाए गए, तब वहां नक्सलिज्म का इंपैक्ट कम होने लगा। इन एफर्ट्स में construction of cement lanes, link roads, drains, buildings for schools, anganwadis और इंडिविजुअल टॉयलेट्स जैसी एक्टिविटीज शामिल थी। ये केस स्टडी नक्सलिज्म को जड़ से उखाड़ने में डेवलपमेंटल इफेक्ट्स के क्रूशियल रोल को दिखाती है। दोस्तों, इन एफर्ट्स के बावजूद हमारे देश से नक्सलिज्म अभी भी पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है। ये दिखाता है कि हमारे एफर्ट्स में अभी भी कई लूप होल्स या गैप्स हैं जिन पर काम करने की जरूरत है। तो चलिए देखते हैं कि गवर्नमेंट एफर्ट्स में क्या कमी है और उन्हें कैसे सुधारा जा सकता है। Limitations of government efforts and required reforms. जब हम लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म को काउंटर करने की स्ट्रैटेजीज में प्रॉब्लम्स और उनके सॉल्यूशन की बात करते हैं तो इसे हम कई कैटेगरीज के लेवल पर एनालाइज कर सकते हैं। सबसे पहला लेवल है L W E counter strategy at policy level. Policy level पर challenges में lack of unified political will, lack of holistic approach to deal with L W E, inter state and centre state coordination in policy making and implementation and overall structural problems related to good governance जैसे मुद्दे सामने आते हैं। आज इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए पॉलिसी मेकर्स के लिए ये ज़रूरी है कि वो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म जैसी प्रॉब्लम को हॉलिस्टिकली समझते हुए इसके लिए मल्टी प्रॉन्ग्ड एफर्ट्स और ऑल इनकम्पासिंग पॉलिसीज को क्रिएट और उन्हें इंप्लीमेंट करें। हॉलिस्टिक एफर्ट से मतलब है कि एल डब्ल्यू ई को न केवल एक सिक्योरिटी इशू की तरह बल्कि डेवलपमेंटल प्रॉब्लम की तरह भी देखना, यानी कि जब तक स्टेट का फोकस सिक्योरिटी और डेवलपमेंटल एफर्ट्स दोनों पर इक्वली नहीं होगा तब तक इस समस्या को जड़ से उखाड़ फेंकना मुश्किल होगा। इसके लिए स्टेट के लिए यह आवश्यक है कि वो F R A 2006, पैसा 1996, गुड गवर्नेंस इत्यादि को सीरियसली लेते हुए इन्हें प्रॉपरली इंप्लीमेंट करें। इसके अलावा इंटर स्टेट और सेंटर स्टेट कोऑर्डिनेशन को इंश्योर करने के लिए इंटर स्टेट काउंसिल्स और मल्टी डिसिप्लिनरी ग्रुप्स का सही तरीके से इस्तेमाल होना भी आवश्यक है। पेरोकियल पॉलिटिकल इंटरेस्ट को छोड़कर सारे स्टेक होल्डर्स का साथ आना भी बेहद आवश्यक बन जाता है।
पॉलिटिकल लेवल पर एक unified and strong political will across ideological spectrums भी ज़रूरी है ताकि एक यूनिफाइड पॉलिसी अगेंस्ट एलडब्ल्यूई को इम्प्लीमेंट किया जा सके। पॉलिसी के बियॉन्ड अब हम सिक्योरिटी लेवल स्ट्रैटेजीज के लिमिटेशंस और उनमें रिक्वायर्ड सुधार को देखते हैं। सिक्योरिटी रिलेटेड एफर्ट्स में जो गैप्स फुलफिल करने की ज़रूरत है वो है modernisation of police forces including their weapons and strategies, sensitization of police forces towards locals, uniform de-radicalization efforts, inclusion of locals and building local capabilities on the lines of Bastariya Battalion, integration of technology to tackle emerging challenges like use of drones by Naxals, creation of separate NIA vertical for LWE, creation of dedicated peace battalions to ensure safety of developmental projects. किसी भी internal security threat including Naxalism की बैकबोन यानी फंडिंग और उसके नेक्सस और नेटवर्क को डिस्ट्रॉय करने के लिए डेडिकेटेड और कोऑर्डिनेटेड एफर्ट इत्यादि की ज़रूरत है। डेवलपमेंटल एफर्ट्स में रिक्वायर्ड रिफॉर्म्स की बात की जाए तो हमें जिन एरियाज में काम करने की ज़रूरत है वो है speedy resolution of development induced displacement and rehabilitation issues, mineral exploration areas में ट्राइबल्स के लिए रॉयल्टी फिक्स करना, लैंड रिकॉर्ड्स का अपडेशन और डिजिटाइजेशन ताकि लैंड एक्विजिशन के बाद स्पीडी और एश्योर्ड कॉम्पनसेशन इंश्योर किया जा सके, रिड्यूस्ड करप्शन इन एडमिनिस्ट्रेशन ताकि गुड गवर्नेंस इंश्योर की जा सके और करप्ट एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा लोकल्स का एक्सप्लॉयटेशन कम हो सके, एफआरए 2006 और पेसा जैसे एक्ट्स का प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन ताकि डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन और ट्राइबल राइट्स को इफेक्टिवली इंप्लीमेंट किया जा सके। फिफ्थ शेड्यूल एरियाज में ट्राइबल राइट्स के प्रति no compromise policy, infrastructural development, ensuring gainful employment, quality education इत्यादि जैसे एफर्ट्स की आवश्यकता है। कुल मिलाकर नक्सलिज्म, उसे क्रिएट करने वाले फैक्टर्स और उसे जिंदा रखने वाले फैक्टर्स, इन सब के खिलाफ स्टेट को एक कंसर्टेड और मल्टी प्रॉन्ग्ड अप्रोच लेने की जरूरत है ताकि नक्सलिज्म के विशियस साइकिल और नेवर एंडिंग चेन को तोड़ा जा सके और इस internal security थ्रेट को जड़ से खत्म किया जा सके। दोस्तों, अब हम चर्चा करेंगे अगले important topic north east insurgency की। नॉर्थ ईस्ट में चल रहे इंसर्जेंसी के इतिहास, उसके इवोल्यूशन, उसके कारणों पर चर्चा करते हुए गवर्नमेंट द्वारा उठाए गए कदमों की बात करेंगे। जब हम नॉर्थ ईस्ट इंडिया की बात करते हैं तो ये भारत का वो हिस्सा है जिसमें इंडिया के आठ ईस्टर्न मोस्ट स्टेट्स आते हैं, यानी सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा। इंडिया का ये रीजन मेनलैंड इंडिया से एक 21 kilometre wide narrow Siliguri corridor से जुड़ा हुआ है, जिसे चिकन नेक कॉरिडोर भी कहते हैं। नॉर्थ ईस्ट रीजन चार फॉरेन कंट्रीज के साथ बॉर्डर शेयर करता है। नॉर्थ में चाइना और भूटान है, ईस्ट में म्यांमार है और साउथ और वेस्ट में बांग्लादेश है।
ये रीजन इंडिया का 7.6 परसेंट लैंड एरिया कवर करता है with 3.6 percent of its population. इस पूरे एरिया में 475 से भी ज़्यादा डिस्टिंक्ट एथनिक ग्रुप्स रहते हैं, जो 400 से भी ज़्यादा लैंग्वेजेस या डायलेक्ट्स बोलते हैं। लेकिन इस रीजन में इंसर्जेंसी की शुरुआत आखिर हुई कैसे? चलिए देखते हैं इंसर्जेंसी के इतिहास को। चूंकि नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंसी में मल्टीपल इंसर्जेंट्स इन्वॉल्व हैं और हर स्टेट की इंसर्जेंसी का अपना यूनिक इतिहास है, इसीलिए इस इतिहास को हम स्टेट वाइज कवर करने की कोशिश करेंगे। History of north east insurgency. सबसे पहले बात करते हैं नागालैंड की, जो इंसर्जेंसी झेलने वाले नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में सबसे पहला स्टेट भी माना जाता है। दोस्तों, आज़ादी के वक्त नागालैंड एक बड़े स्टेट यानी असम का हिस्सा हुआ करता था। ये स्टेट नागा एथनिक ग्रुप्स द्वारा डोमिनेटेड है, जो कोई एक सिंगल ट्राइब नहीं बल्कि कई छोटे छोटे ट्राइबल ग्रुप से मिलकर बना हुआ एक बड़ा ग्रुप है। ये ट्राइब्स असम बर्मा बॉर्डर के पास लोकेटेड नागा हिल्स के ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स माने जाते हैं। 1946 में ही नागा नेशनल काउंसिल या फिर एनएनसी नामक एक ऑर्गेनाइजेशन का फॉर्मेशन नागाज द्वारा किया जा चुका था, जिसके लीडर अंगामी जापू फिजो थे। इस ग्रुप ने फोर्टीन ऑफ अगस्त 1947 यानी आज़ादी से एक दिन पहले नागालैंड को एक इंडिपेंडेंट देश डिक्लेयर कर दिया था। इस इंडिपेंडेंस को इंश्योर करने के लिए ही 1950 में फिजो की लीडरशिप के अंडर एनएनसी ने इंडियन स्टेट के खिलाफ इंसर्जेंसी की शुरुआत की। एनएनसी का गोल एक सोवर्ण नागा स्टेट की स्थापना करना था, जिसके लिए उसने 1951 में एक रेफरेंडम कंडक्ट किया, जिसमें दावा किया गया कि 99% लोगों ने इंडिपेंडेंट नागा स्टेट को सपोर्ट किया है। हालांकि इस बात में कितनी सच्चाई है और रेफरेंडम कितना फेयर तरीके से कंडक्ट किया गया, उसको लेकर वाद विवाद चलते रहते हैं। खैर, 1952 में फिजो ने अंडरग्राउंड नागा फेडरल गवर्नमेंट या एनएफजी और नागा फेडरल आर्मी या एनएफए का फॉर्मेशन किया और इसे काउंटर करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आर्मी को भेजा। इंसर्जेंसी को काउंटर करने के लिए 1958 में the armed forces special powers act या एएफएसपीए को इनैक्ट कर आर्मी को स्पेशल पावर्स दी गई। खैर, moderate faction Naga people's convention के साथ एक 16 पॉइंट एग्रीमेंट के तहत जुलाई 1963 में नागालैंड को असम से अलग कर उसे एक सेपरेट स्टेट बना दिया गया। इसके बाद अप्रैल 1964 में एक पीस मिशन के तहत एनएनसी के साथ पीस टॉक्स की शुरुआत हुई, लेकिन ये पीस टॉक्स 1967 में सस्पेंड कर दिए गए। लेकिन 1975 में एक बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ जब शिलोंग एकॉर्ड के तहत एनएनसी और एनएफजी के एक सेक्शन ने आर्म्स गिव अप कर दिए। लेकिन मुविया की लीडरशिप के अंडर 140 मेंबर्स के एक ग्रुप ने शिलोंग एकॉर्ड को रिजेक्ट कर दिया और 1980 में इस रिबल एनएनसी लीडर ने national socialist council of Nagaland या फिर एनएससीएन का फॉर्मेशन किया, जो अब नागा इंसर्जेंसी को लीड करने वाला था। पर 1988 में एनएससीएन में भी इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट के चलते दो फैक्शंस बन गए, जिनमें से एक का नाम एनएससीएन इसाक मुविया हुआ और दूसरे का एनएससीएन खापलांग या एनएससीएन के। ईयर्स ऑफ सिक्योरिटी और पॉलिटिकल एफर्ट्स के बाद एनएससीएन आईएम ने 1997 में सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ एक सीज फायर एग्रीमेंट साइन कर लिया, लेकिन एनएससीएन के आज भी एक्टिव है और म्यांमार से ऑपरेट करता है। करंट स्टेटस की बात करें तो एनएससीएन आईएम के साथ 2015 में लॉन्ग लास्टिंग पीस के लिए एक फ्रेमवर्क एग्रीमेंट साइन किया गया और 2017 में नागा नेशनल पॉलिटिकल ग्रुप्स के साथ भी एक सेटलमेंट वर्कआउट किया गया, लेकिन ये पीस टॉक्स पीस एग्रीमेंट में कन्वर्ट नहीं हुए और 2019 से ये डिस्कशंस स्टेलमेट की तरफ बढ़ गए हैं। दोस्तों अब चलते हैं मिजोरम की ओर। नागालैंड जैसी ही सिचुएशन मिजोरम में भी डेवलप हुई। स्टेटहुड के पहले मिजोरम भी असम राज्य का हिस्सा था, लेकिन 1959 में हुए एक फेमिन को लेकर असम गवर्नमेंट द्वारा लिए गए एफर्ट से वहां कुछ नेता और जनता नाखुश थी। इसके अलावा 1961 में जब असम ने असमीज को राज्य के ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा दे दिया तो वहां मिजो नेशनल फ्रंट का फॉर्मेशन हुआ, जिसकी लीडरशिप लालडेंगा के हाथों में थी। एमएनएफ ने इलेक्शंस में तो पार्टिसिपेट किया ही, लेकिन उसने अपना खुद का एक मिलिट्री विंग भी क्रिएट किया, जिसे आर्म्स, एम्यूनिशन और मिलिट्री सपोर्ट ईस्ट पाकिस्तान और चाइना की तरफ से मिला। मार्च 1996 में एमएनएफ ने इंडिया से खुद को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया और एक मिलिट्री अपस्प्रिंग की शुरुआत हुई। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इमीडिएटली काउंटर इंसर्जेंसी मेजर्स लिए और कुछ ही वीक्स में इंसर्जेंसी को क्रश कर दिया गया। 1973 तक मिजोरम के कम एक्सट्रीमिस्ट नेताओं ने इंडिपेंडेंस की डिमांड पर जोर देना कम कर दिया था और उसके रिस्पॉन्स में इंडियन यूनियन ने मिजोरम को असम से अलग करके एक यूनियन टेरिटरी का दर्जा दे दिया। 1970s में मिजो इंसर्जेंसी ने एक बार फिर अपने पांव पसारे, लेकिन आर्म्ड फोर्सेस ने इसे फिर से कंट्रोल कर लिया। फाइनली 1986 में एक सेटलमेंट के तहत एमएनएफ ने सरेंडर करने का फैसला लिया और उसके एक साल बाद मिजोरम को स्टेटहुड दे दिया गया। लेकिन मिजो एकॉर्ड से मिजोरम के हमार रीजन के कुछ लीडर्स नाखुश थे, जो मिजो एकॉर्ड के तहत एडमिनिस्ट्रेटिव ऑटोनॉमी की उम्मीद कर रहे थे। इसलिए हमार ट्राइबल नेताओं ने हमार पीपल्स कन्वेंशन या एचपीसी का गठन किया और ऑटोनॉमी के लिए उन्होंने इंसर्जेंसी को 1994 तक जारी रखा। लेकिन 1994 में मिजोरम गवर्नमेंट ने सिल्लुंग हिल्स डेवलपमेंट काउंसिल की स्थापना कर हमार इंसर्जेंट्स को पैसिफाई कर दिया और एचपीसी ने भी मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स को ज्वाइन कर लिया। लेकिन मिजोरम पुलिस और पॉलिटिशियंस का कहना है कि हमार ग्रुप के लोगों ने अपने बेस्ट वेपन्स कभी सरेंडर ही नहीं किए और एचपीसी के एक offshoot group the Hmar People's Convention Democrats या एचपीसीडी ने पुरानी डिमांड्स को फिर से पुश करना शुरू कर दिया है। एचपीसीडी की डिमांड्स एक सेपरेट ट्राइबल ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट या फिर हमार राम नाम के एक सेपरेट स्टेट की स्थापना है, परंतु यह आउटफिट लार्जली मणिपुर से ऑपरेट करता है और इसकी मिजोरम में प्रेजेंस बेहद कम है।
अब चलते हैं त्रिपुरा की ओर। दोस्तों, त्रिपुरा की इंसर्जेंसी के रूट्स ईस्ट पाकिस्तान से हुए माइग्रेशंस में हैं, जिसकी शुरुआत पार्टीशन से हुई। माइग्रेशन ने त्रिपुरा में डेमोग्राफिक इन्वर्जन को लेकर डिसकॉन्टेंट फ्यूल किया। कुछ रिपोर्ट्स बताती हैं कि इस माइग्रेशन ने tribals to non tribal population के 70-30 रेशियो को 30-70 बना दिया है। कहते हैं कि इसी कारणवश त्रिपुरा की इंसर्जेंसी का जन्म हुआ। खैर, त्रिपुरा की इंसर्जेंसी को हम 1971 में त्रिपुरा उपजाति जुबा समिति या फिर टीयूजेएस और 1981 में त्रिपुरा नेशनल वॉलंटियर्स या टीएनवी के फॉर्मेशन से ट्रेस करते हैं। इसके अलावा national liberation front of Tripura या एनएलएफटी का फॉर्मेशन 1989 में हुआ, जिसके armed wings, national holy army और ऑल त्रिपुरा टाइगर फोर्स ने इंसर्जेंसी को फ्यूल किया। इन आउटफिट्स के मेन एजेंडा में त्रिपुरा को सेपरेट नेशन बनाना, इलीगल इमिग्रेंट्स को डिपोर्ट करना और त्रिपुरा लैंड रिफॉर्म एक्ट 1960 के तहत ट्राइबल्स की लैंड्स को रिस्टोर करने जैसे मुद्दे शामिल हैं। 1990 से 1995 के बीच त्रिपुरा में इंसर्जेंसी स्मॉल स्केल में चलती रही, लेकिन 1996 से 2004 के बीच इसका रैपिड राइज हुआ और उसके बाद फिर से कमजोर हो गया। त्रिपुरा इंसर्जेंसी को कंट्रोल करने में त्रिपुरा स्टेट के मेजर्स का इंपॉर्टेंट रोल रहा और इसीलिए इसे Tripura model to control insurgency भी कहा जाता है। त्रिपुरा मॉडल एक मल्टी डायमेंशनल अप्रोच थी जिसमें counter insurgency operations, psychological operations and confidence building measures, accelerated development thrust, management of the media, civic action programmes of the security forces, political processes जैसे एफर्ट शामिल थे। अब बात मेघालय की। दोस्तों, मेघालय स्टेट भी असम का हिस्सा हुआ करता था। इसका असम से सेपरेशन वहां के मेजर ट्राइब्स के यूनिक नीड्स और डिमांड्स को सॉल्व करने के लिए हुआ था। ये मेजर ट्राइब्स हैं गारो, जयंतिया और खासी। लेकिन यहाँ सुरक्षा बलों की कथित मनमानी, inter tribal conflicts, youth unemployment, non tribal businesses के साथ कंपीट करने में असमर्थता और बांग्लादेश से अवैध माइग्रेशन के कारण आदिवासियों में असंतोष बढ़ गया। इससे राज्य में कई विरोधी समूहों का उदय हुआ। राज्य में सक्रिय कुछ विरोधी समूह में सबसे इंपॉर्टेंट है गारो नेशनल लिबरेशन आर्मी या जीएनएलए और हनीफ ट्रिप नेशनल लिबरेशन काउंसिल या एचएनएलसी। जीएनएलए राज्य में बड़े पैमाने पर एक घरेलू विरोधी बल है। ये जबरन वसूली और तस्करी की गतिविधियों से चलता है। इसका गठन 2009 में मेघालय के पश्चिमी क्षेत्रों में एक सोवरन गारोलैंड की स्थापना के लिए हुआ था। इसके यूएलएफए और एनडीबीएफ जैसे उग्रवादी संगठनों से भी संबंध है। वहीं दूसरी ओर एचएनएलसी मेघालय में सक्रिय एक उग्रवादी संगठन है। ये खासी और जयंतिया ट्राइब्स का प्रतिनिधि होने का दावा करता है और इसका उद्देश्य मेघालय को गारो और गैर आदिवासी बाहरी लोगों के कथित वर्चस्व से मुक्त कराना है। वैसे मेघालय में इंसर्जेंसी की समस्या अब पहले से कहीं बेहतर है।
लेकिन ये खत्म बिल्कुल नहीं हुई है और इसीलिए मेघालय हाई कोर्ट ने कई बार इस मुद्दे को लेकर गवर्नमेंट को सतर्क रहने की बात कही है। खैर, नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंसी के इतिहास में अब बात अरुणाचल प्रदेश की। दोस्तों, Arunachal Pradesh north east India में लगभग 83,000 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में फैला हुआ है। अरुणाचल प्रदेश में सेपरेटिस्ट इंसर्जेंसी का मूवमेंट अरुणाचल ड्रैगन फोर्स या एडीएफ से जुड़ा हुआ है, जिसे 2001 में ईस्ट इंडिया लिबरेशन फ्रंट या ईएलएफ के नाम दिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस द्वारा न्यूट्रलाइज किए जाने से पहले ये संगठन अरुणाचल प्रदेश के लोहित डिस्ट्रिक्ट में एक्टिव था। हम आपको बता दें कि सेपरेटिस्ट इंसर्जेंसी अरुणाचल की internal security प्रॉब्लम का केवल एक एस्पेक्ट है। इसके अलावा यहाँ कई और तरह के वायलेंट कॉन्फ्लिक्ट चलते रहे हैं। म्यांमार के साथ इसकी ज्योग्राफिकल प्रॉक्सिमिटी या क्लोजनेस और नागालैंड के ट्राइब्स के साथ यहाँ के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स के लोगों की एथनिक सिमिलैरिटीज यहाँ की इंसर्जेंसी के साथ जुड़े हुए हैं। यही कारण है कि असम बेस्ड और नागालैंड बेस्ड इंसर्जेंट्स ने अरुणाचल प्रदेश का इस्तेमाल अपनी एक्टिविटीज के लिए किया है। परंपरागत रूप से नागालैंड की तिराप और चांगलांग के डिस्ट्रिक्ट के साथ निकटता के चलते इन्हें नागालैंड के इंसर्जेंट ग्रुप्स ने इस्तेमाल किया है। एनएससीएन के और एनएससीएन आईएम दोनों ने इस रीजन में अपना वर्चस्व बढ़ाने का काम किया है। इसके अलावा असम बेस्ड इंसर्जेंट्स और टेरर ग्रुप्स जैसे यूएलएफए या United Liberation Front of Assam ने अरुणाचल प्रदेश को ट्रांजिट रूट की तरह इस्तेमाल किया है। वैसे तो यूएलएफए के लिए अरुणाचल 1980 से ही इंपॉर्टेंट रहा है, लेकिन 2003 में भूटान द्वारा जब यूएलएफए को खदेड़ दिया गया तब से यूएलएफए के लिए अरुणाचल और भी ज्यादा क्रूशियल बन गया है। ऐसा इसलिए है क्योंकि यूएलएफए असम में अपने ऑपरेशंस के लिए म्यांमार बेस्ड अपने 28 बटालियन पर हाईली डिपेंडेंट है और वह अरुणाचल का इस्तेमाल म्यांमार और असम के बीच मूवमेंट के लिए करता है। असम, अरुणाचल और म्यांमार रूट में ऑपरेट करने वाले यूएलएफए काडर्स ने कई ट्रांजिट मैप सेटअप किए हैं जो लार्जली लोहित डिस्ट्रिक्ट में मानाभूम रिजर्व फॉरेस्ट में फैले हुए हैं। अरुणाचल में इंसर्जेंसी का सीवियर इंपैक्ट रहा। इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स बताती हैं कि तिराप का हर गवर्नमेंट एम्प्लॉय और बिजनेसमैन अपनी इनकम का 25% हिस्सा रिपब्लिक ऑफ नागालिम के लिए कंट्रीब्यूट करने के लिए फोर्स किया जाता है। तिराप और चांगलांग में तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांचेस को भी शट डाउन कर दिया गया था जब एनएससीएन के ने वहां एक्सटॉर्शन नोट्स भेजे थे। 2001 में ऑयल इंडिया के चांगलांग प्लांट को अपने ऑपरेशंस रोकने पड़े थे जब एनएससीएन आईएम ने लगभग 60 लाख रुपए एक्सटॉर्शंस के रूप में डिमांड किए। ये सब दिखाता है कि किस तरह से इंसर्जेंसी इस रीजन के डेवलपमेंट और ग्रोथ को हैम्पर करती रही। दोस्तों, अब बात असम की। दोस्तों, असम में बांग्लादेश से आए इलीगल माइग्रेंट्स के खिलाफ शुरू हुए आंदोलन के दौर में 1979 में वहां के सबसे बड़े उग्रवादी संगठन यूएलएफए का जन्म हुआ। 1979 से 1985 के बीच चले असम एजिटेशन का सबसे इमीडिएट कारण 1978 में हुए इलेक्शंस में कथित मैल प्रैक्टिसेस भी बनी।
ऑल असम स्टूडेंट्स यूनियन या एएसयू ने एक एजिटेशन को लीड किया और ये डिमांड किया कि 1951 नेशनल रजिस्टर फॉर सिटीजन्स या एनआरसी को बनाया जाए, ताकि असम में रहने वाले ओरिजिनल लोगों और इलीगल माइग्रेंट्स के बीच डिफरेंशिएट किया जा सके। खैर, इस मूवमेंट के कॉन्टेक्स्ट में जन्मे एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप यूएलएफए का मेन मकसद असम को वायलेंट स्ट्रगल के थ्रू एक इंडिपेंडेंट देश बनाना है। ये ग्रुप असम मूवमेंट के दौर में लगभग शांत ही रहा, लेकिन इसने असम मूवमेंट के प्रति अपना सपोर्ट दिखाया। इसके अलावा कुछ और ग्रुप्स ने वहां Bodo Liberation Tigers, National Democratic Front of Bodoland या NDFB, United People's Democratic Solidarity UPDS, Dima Halim Daogah या DHD, Muslim United Liberation Tigers of Assam या MULTA और Muslim United Liberation Front of Assam या MLUFA जैसे संगठन भी बनाए हैं। इनमें से कई ग्रुप्स असम के इंटर ग्रुप कॉन्फ्लिक्ट्स के चलते बने हैं। उदाहरण के तौर पर हम बोडो आउटफिट्स की बात कर सकते हैं, जो असम मूवमेंट का हिस्सा तो थे, लेकिन वो बाद में असमीज ग्रुप्स पर डोमिनेशन का इल्जाम लगाने लगे और उन्होंने खुद को असमीज ग्रुप से अलग कर लिया। आज असम में कल्चरल इम्पोजिशन और इकोनॉमिक और पॉलिटिकल कंपटीशन के चलते कई इंसर्जेंट ग्रुप्स एक्टिव हैं, जिसके चलते वहां एथनिक ग्रुप्स के बीच कई तरह के वायलेंट कॉन्फ्लिक्ट्स देखे जा सकते हैं। इसके अलावा यूएलएफए और बोडो आउटफिट्स द्वारा सेटअप किए गए वायलेंस ने वहां कई कॉपीकैट इंसर्जेंट्स को भी जन्म दिया है और इसीलिए असम की इंसर्जेंसी बेहद कॉम्प्लेक्स हो जाती है। इलीगल माइग्रेशंस के अलावा असमीज एक्सट्रीमिस्ट नेताओं ने लोगों में इंडियन स्टेट के खिलाफ ये भावनाएं भी फीड करने की कोशिश की है कि इंडियन गवर्नमेंट असम के ऑयल रिसोर्स और टी प्लांटेशन को एक्सप्लॉइट कर रही है और बदले में उन्हें कुछ भी नहीं मिल रहा। मणिपुर की बात करें तो किंगडम ऑफ मणिपुर का इंडिया में मर्जर फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर 1949 को हुआ था। 1972 में ये एक राज्य बना दिया गया। दोस्तों, मणिपुर में इंसर्जेंसी की शुरुआत 1964 में यूनाइटेड नेशनल लिबरेशन फ्रंट या यूएनएलएफ के क्रिएशन से ट्रेस की जाती है। यूएनएलएफ का एग्जिस्टेंस उसके दावे पर बेस था, जिसके तहत वो क्लेम करता था कि मणिपुर को इंडिया में फोर्सफुली मर्ज किया गया है। तब से लेकर वहां कई और इंसर्जेंट ग्रुप्स का जन्म हुआ, जिनमें 1977 में बना People's Revolutionary Party of Kangleipak या प्री पाक और 1980 में बने कांगलीपाक कम्युनिस्ट पार्टी या केसीपी जैसे ऑर्गेनाइजेशंस शामिल हैं। ये सारे इंसर्जेंट ग्रुप्स मणिपुर के सेपरेशन की डिमांड करते रहे हैं। इसके अलावा मणिपुर नागालैंड में चल रही इंसर्जेंसी का भी शिकार हुआ है, क्योंकि मणिपुर का एक सिग्निफिकेंट हिस्सा एनएससीएन-आईएम क्लेम करता रहा और उसे नागालिम का हिस्सा बताता है। इसके अलावा मणिपुर के कुकी ट्राइबल्स ने अर्ली 1990s में खुद की इंसर्जेंसी को शुरू किया, जो एनएससीएन-आईएम के खिलाफ था। ये नागास और कुकीज के बीच अर्ली 1990s में हुए क्लैशेस का नतीजा था। कई और ट्राइब्स जैसे पाइते, वाइफे और हमार्स ने भी खुद के आर्म्ड ग्रुप्स फॉर्म किए हैं। इसी तरह मणिपुर में पीपल्स यूनाइटेड लिबरेशन फ्रंट या पीयूएलएफ जैसे इस्लामिस्ट इंसर्जेंट्स का भी एग्जिस्टेंस है, जो पंगाल्स नाम के मणिपुरी मुस्लिम ग्रुप्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने का दावा करता है। आज नॉर्थ ईस्ट में मणिपुर इंसर्जेंसी से affected one of the worst state है, जहां लगभग 12 इंसर्जेंट आउटफिट्स एग्जिस्ट करते हैं। स्टेट होम मिनिस्ट्री की एक रिपोर्ट के मुताबिक 2005 में यहाँ वेरियस इंसर्जेंट ग्रुप्स के 12,650 काडर्स 8,830 वेपन्स के साथ एक्टिव थे। यूएनएलएफ, पीएलए, केवाईकेएल, प्रीपाक और केसीपी मणिपुर में सिक्योरिटी फोर्सेस पर हुए कुछ सीरियस अटैक्स में भी इन्वॉल्व रहे हैं। इसके अलावा ऑर्गेनाइजेशनली भी मणिपुर के ग्रुप्स बाकी के नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंट से कहीं ज़्यादा पावरफुल हैं, जिसकी वजह से यहाँ के ग्रुप्स में सरेंडर और स्प्लिंटरिंग नहीं देखी गई है। एफिशिएंट इंटेलिजेंस नेटवर्क और सुपीरियर वेपन्स के साथ मणिपुर इंसर्जेंट्स ने अपने लिए कई लिबरेटेड जोन्स भी क्रिएट किए हैं, जहां वो अपनी ही सरकार चलाते हैं। 1980 में मणिपुर एक डिस्टर्ब्ड एरिया डिक्लेयर कर दिया गया था और वहां armed forces special power act या एएफएसपीए का इम्पोजिशन भी हुआ था। इस एक्ट के इम्पोजिशन के बाद से वहां कई प्रकार की सिविलियन अपराइजिंग भी देखी गई, जैसे कि इनफेमस मदर्स न्यूड प्रोटेस्ट और इरोम शर्मिला का protest. Factors responsible for insurgency in north east. दोस्तों, नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंसी को जन्म देने वाले फैक्टर्स में सबसे पहला फैक्टर है वहां के लोगों में आइसोलेशन, डेप्रिवेशन और एक्सप्लॉयटेशन की भावना का जन्म लेना। मेनलैंड इंडिया से केवल एक नैरो सिलीगुड़ी कॉरिडोर के थ्रू कनेक्टिविटी के चलते जियोग्राफिकल आइसोलेशन तो ऐसी भावनाओं को जन्म देता ही है, पर साथ में नॉर्थ ईस्ट स्टेट का पार्लियामेंट में रिप्रेजेंटेशन का बेहद कम होना भी वहां के लोगों की समस्याओं को बढ़ावा देता है। हम आपको बता दें कि लोकसभा में 545 सीट्स में से केवल 25 सीट्स नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के पास हैं। एक पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में नंबर्स का रोल बेहद महत्वपूर्ण होता है और पार्लियामेंट में नंबर्स का कम होना नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की समस्याओं को कहीं ना कहीं दबा देता है, जिसके चलते वहां के एस्पिरेशनल लीडर्स और जनता में डिस्क्रिमिनेशन का एक भाव उत्पन्न होता है। इस तरह के माहौल में रेडिकल और एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स का प्रभाव बढ़ने लगता है और इंसर्जेंसी जैसी समस्या का जन्म होता है। आइसोलेशन के चलते लैक ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी इंसर्जेंसी को बढ़ावा देता है। दोस्तों, नॉर्थ ईस्ट रीजन में लैक ऑफ इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज और अनएम्प्लॉयमेंट के चलते वहां का यूथ इंसर्जेंट्स और एक्सट्रीमिस्ट के प्रोपेगेंडा का शिकार हो जाता है।
और इंसर्जेंसी में पार्टिसिपेट करने लगता है। इंसर्जेंट्स द्वारा ऑफर्ड पैसे भी उनके लिए कई बार ओनली सोर्स ऑफ मनी बन जाते हैं, जिसके चलते वो इंसर्जेंसी के साथ जुड़ते हैं। इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट रीजन कल्चरली काफ़ी डाइवर्स और यूनिक है, लेकिन यहाँ पिछले सत्तर साल में कई तरह के डेमोग्राफिक चेंजेस देखे गए हैं, जिसने इंसर्जेंसी को जन्म भी दिया है और उसे फ्यूल भी किया है। पार्टीशन के बाद से लगातार ईस्ट पाकिस्तान से असम और बाकी के इलाकों में इलीगल इमिग्रेशन लोकल्स द्वारा कंपटीशन और थ्रेट की तरह देखा जाने लगा। लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ रेफ्यूजीज और इलीगल इमिग्रेंट्स को मैनेज कर पाना भी मुश्किल हो रहा था। ऊपर से लोकल्स में ये फियर भी था कि इमिग्रेंट्स उनके कल्चरल फैब्रिक को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। इन सभी वजहों से एक्सट्रीमिस्ट पॉलिटिक्स नॉर्थ ईस्ट में हावी हुई, जिसने इंसर्जेंसी को जन्म दिया और आग को भड़काया। नॉर्थ ईस्ट रीजन इंटरनली भी काफ़ी डाइवर्स है, जहां एक स्टेट में ही कई बड़े और कई छोटे डिस्टिंक्ट ट्राइबल ग्रुप्स साथ में देखे जा सकते हैं। इस रीजन में देश के 200 से ज़्यादा अधिक ट्राइबल ग्रुप्स रहते हैं। इस मल्टी एथनिक नेचर ने नॉर्थ ईस्ट में इंटर एथनिक कॉन्फ्लिक्ट को जन्म दिया, जिसके चलते नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंसी का स्वरूप बेहद कॉम्प्लेक्स हो गया। इस तरह की इंसर्जेंसी का एक उदाहरण हमें मणिपुर में चल रहे कुकी नागा कॉन्फ्लिक्ट में भी देख सकते हैं। अगला फैक्टर है इस रीजन की यूनिक ज्योग्राफी। दोस्तों, north eastern India rugged topography, mountainous और फॉरेस्टेड इलाकों से भरा हुआ है। इसके चलते यहाँ के इंसर्जेंट्स को गुरिल्ला टेक्निक यूज करने में आसानी होती है। इसके माध्यम से वो सिक्योरिटी एजेंसीज के माइट के सामने भी काफ़ी समय तक सर्वाइव कर पाते हैं। इसके अलावा ये इंसर्जेंट्स पोरस बॉर्डर्स का भी बड़ा फायदा उठाते हैं, जिसकी मदद से वो ईजिली इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस कर म्यांमार, चाइना, भूटान और बांग्लादेश के बॉर्डर एरियाज में एंटर कर खुद को इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस से सेव करने की कोशिश करते हैं। म्यांमार के अक्रॉस चल रही फ्री मूवमेंट रजीम का गलत इस्तेमाल भी कई बार इंसर्जेंट्स द्वारा होता है। एफएमआर के बारे में आगे हम डिटेल में बात करेंगे। इंसर्जेंसी को सस्टेन करने के लिए आर्म्स, एम्यूनिशन और फंडिंग की आवश्यकता भी होती है। ये सब यहाँ के इंसर्जेंट्स को बॉर्डर पार active drug traffickers, arms traffickers इत्यादि से मिल जाता है। दुनिया के one of the biggest opium producing zone यानी गोल्डन ट्रायंगल से प्रॉक्सिमिटी के चलते भी यहाँ के इंसर्जेंट्स का one of the most important source of income drug trafficking है। इसके अलावा नेबरहुड में हॉस्टाइल स्टेट्स जैसे चाइना की प्रेजेंस ने भी यहाँ के इंसर्जेंट्स को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली सपोर्ट किया है। 1950s और 1960s में ईस्ट पाकिस्तान द्वारा भी यहाँ के इंसर्जेंट्स को एक्टिव सपोर्ट दिया गया था। ये सपोर्ट आर्म्स ट्रांसफर और ट्रेनिंग के माध्यम से नागा आर्मी को दिया गया।
चाइना द्वारा किया गया सपोर्ट 1967 से 1975 के बीच अपने चरम पर था, जब चाइनीज फॉरेन पॉलिसी ने पूरी दुनिया में कम्युनिस्ट क्रांति को फैलाने की बात कही थी। इसके अलावा मणिपुर के इंसर्जेंट ग्रुप्स के म्यांमार बेस्ड आर्म्ड ग्रुप्स जैसे अराकन आर्मी और यूनाइटेड वा स्टेट आर्मी के साथ अनहोली नेक्सस और लिंकेजेस हैं, जो उन्हें चाइनीज वेपनरी प्रोक्योर करने में मदद करते हैं। इसके अलावा इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स बताती हैं कि ईस्ट पाकिस्तान जब बांग्लादेश बना तब से पाकिस्तान ने नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंसी को सपोर्ट करने के लिए नेपाल का इस्तेमाल भी किया है, जिसके रास्ते वो आईएसआई एजेंट्स को नॉर्थ ईस्ट इंडिया में स्मगल करता रहा है। हालांकि नेपाल ने इसे कम करने के लिए इंडिया के साथ एक्टिवली कोलैबोरेट किया है। बांग्लादेश वैसे तो एक फ्रेंडली स्टेट है, लेकिन वहां पनप रहे एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स और उनके आईएसआई के साथ लिंकेजेस भी कई दफा नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंट्स द्वारा इस्तेमाल किए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ के पोरस बॉर्डर्स और वहां से जन्म लेने वाले इलीगल इमिग्रेशन भी इंसर्जेंसी का बड़ा कारण है। हालांकि 2015 में साइन हुआ India Bangladesh land boundary accord एक पॉजिटिव स्टेप था, जिसके बाद से इलीगल इमिग्रेशन में कमी आने की संभावना है। दोस्तों, perceived excesses by Indian army under armed force special power act या एएफएसपीए भी यहाँ पर एक बड़ा मुद्दा है, जो इंसर्जेंसी के प्रति यहाँ के कुछ लोगों में सिंपैथी पैदा करता है। एएफएसपीए का एग्जिस्टेंस काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशंस के लिए तो बेहद आवश्यक है ही, लेकिन इसके एलेज्ड मिसयूज के चलते कई बार ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट ने इस लॉ को ऑपरेसिव और ड्रैकोनियन बताया है और इसका फायदा यहाँ के इंसर्जेंट्स लोगों को रेडिकलाइज करने के लिए भी उठाते रहे हैं। दोस्तों, अब हम आगे बढ़ते हुए नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंसी से रिलेटेड कुछ उन मेजर इश्यूज के बारे में चर्चा करते हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। मेजर इश्यूज ऑफ डिबेट। सबसे पहला मेजर मुद्दा है armed forces special forces power act यानी एएफएसपीए। एएफएसपीए को लेकर वाद विवाद नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंसी के कॉन्टेक्स्ट में काफी इंपॉर्टेंट है। कई ह्यूमन राइट ग्रुप्स और लोकल प्रोटेस्ट में भी एएफएसपीए का मुद्दा उठता रहा है। तो ऐसा क्या है एएफएसपीए में जो इसे कंट्रोवर्सीज के साथ जोड़ देता है? चलिए देखते हैं। दोस्तों, कुछ लोगों का मानना है कि एएफएसपीए के तहत दी गई पावर्स काफी ज्यादा एक्सेसिव हैं, जो एक डेमोक्रेटिक कंट्री के सिद्धांतों के साथ फिट नहीं बैठती। इसलिए इसने कहीं ना कहीं नॉर्थ ईस्ट के कई स्टेट्स के लोगों में एक नेगेटिव फीलिंग को जन्म दिया है और वहां के इंसर्जेंसी के पीछे के लोकल सपोर्ट को कमजोर करने की बजाय और मजबूत बनाया है। कुछ ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट दावा भी करते हैं कि एएफएसपीए के तहत आर्म्ड फोर्सेस को दी गई इम्यूनिटीज का मिसयूज फेक एनकाउंटर्स के लिए होता है, जिसके खिलाफ कोई भी ग्रीवेंस रिड्रेसल मैकेनिज्म इफेक्टिव नहीं हो पाता और ये लोगों में इनजस्टिस की भावना को बढ़ावा देता है।
2012 में सुप्रीम कोर्ट ने फाइल्ड एक रिट पिटीशन में एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स के विक्टिम्स के फैमिली मेंबर्स ने यह आरोप लगाया था कि मई 1979 से मई 2012 के बीच 1500 से भी ज़्यादा फेक एनकाउंटर्स नागालैंड में हुए थे। इसका कॉग्निजेंस लेते हुए सुप्रीम कोर्ट ने इनमें से छह केसेस की स्क्रूटनी के लिए कमीशन सेटअप करी थी। कमीशन की एक रिपोर्ट ने पाया कि ये छह के छह केसेस फेक एनकाउंटर्स के केसेस थे। इसके अलावा एएफएसपीए को लेकर एक बड़ा इशू स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच इन फाइटिंग भी है, जहां यह दावा किया जाता है कि एएफएसपीए को इम्पोज करते वक्त स्टेट गवर्नमेंट की सलाहों को नजरअंदाज किया जाता है। 1972 में त्रिपुरा का केस यहाँ इंपॉर्टेंट है, इसको लेकर काफी कंट्रोवर्सीज रिपोर्ट हुई थी। इन सभी वजहों के चलते 2000 में मणिपुर से एएफएसपीए को हटाने के लिए सोशल एक्टिविस्ट इरोम शर्मिला ने 16 इयर्स तक हंगर स्ट्राइक करी। इसके अलावा जस्टिस जीवन रेड्डी कमेटी 2004 में एएफएसपीए को रिपील करने का रिकमेंडेशन भी दिया था और इससे एक अनडिजायरेबल लॉ और सिंबल ऑफ ऑपरेशन बताया था। हालांकि सेकंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स कमीशन ने इस लॉ की नेसेसिटी को हाईलाइट करते हुए इसे इंडोर्स और सपोर्ट किया था। अगला मेजर इशू है इनर लाइन परमिट। दोस्तों, इनर लाइन परमिट एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो एक इंडियन सिटीजन को उस स्टेट में स्टे करने की परमिशन देता है जो सिस्टम के अंडर प्रोटेक्टेड है। आज की तारीख में ये सिस्टम देश के चार स्टेट्स में लागू है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम और मणिपुर। इन स्टेट्स में कोई भी इंडियन सिटीजन जो इन स्टेट से बिलोंग नहीं करता वो बिना आईएलपी परमिट के एंटर नहीं कर सकता और यहाँ केवल उस टाइम पीरियड के लिए रुक सकता है जो आईएलपी में मेंशन्ड है। आईएलपी का यह सिस्टम एक्चुअली में कॉलोनियल एरा के एक law the Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 से ट्रेस किया जाता है, जिसके तहत डेजिग्नेटेड एरियाज में आउटसाइडर्स की एंट्री को रेस्ट्रिक्ट किया जाता था। इस सिस्टम के पीछे का लॉजिक ये दिया जाता है कि आईएलपी सिस्टम लोकल इंटरेस्ट और लोकल कल्चर को आउटसाइड इन्फ्लुएंस से सेफगार्ड करता है। अगला मेजर इशू है फ्री मूवमेंट रजीम का। दोस्तों, फ्री मूवमेंट रजीम एक यूनिक ट्रैवल अरेंजमेंट है जो इंडिया और म्यांमार के बीच एग्जिस्ट करता है। एफएमआर यहाँ के लोकल ट्राइब्स को बिना किसी वीजा के बॉर्डर के उस पार 16 किलोमीटर तक ट्रैवल करने के लिए परमिट करता है। एफएमआर का लॉजिक ये है कि इंडिया म्यांमार बॉर्डर पर कई ऐसी ट्राइब्स रहती हैं जिनके बॉर्डर के अक्रॉस एज ओल्ड कनेक्शंस हैं, जिन्हें प्रिजर्व करना बेहद जरूरी है। लेकिन कई एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि ये free movement regime militants, insurgents और ट्रैफिकर्स द्वारा मिसयूज की जाती है। दावा है कि एफएमआर का इस्तेमाल कर स्मगलिंग से लेकर क्राइम कमिट कर सेफ हेवन्स में छिपने जैसे काम होते हैं, जिसके चलते यहाँ की इंसर्जेंसी सर्वाइव करती है। इसके अलावा ब्रू रेफ्यूजी क्राइसिस का मुद्दा भी बेहद जरूरी है।
Recently centre, Mizoram government, Tripura government और ब्रू कम्युनिटी के लीडर्स के बीच एक फोर पार्टी एग्रीमेंट के तहत इस तेईस साल पुरानी रेफ्यूजी क्राइसिस को खत्म करने का डिसीजन हुआ है। ब्रू कम्युनिटी को रियांग भी बोलते हैं, जो मिजोरम, त्रिपुरा और असम के कुछ हिस्सों में रहते हैं। ये मिजोरम के मिजोस से एथनिकली अलग हैं। आज के टाइम में मिजोरम के चार डिस्ट्रिक्ट्स में लगभग चालीस हजार ब्रू और त्रिपुरा के रेफ्यूजी कैंप्स में लगभग तीस हजार ब्रू रहते हैं, जो वहां 1997 के एथनिक क्लैशेस के बाद आए थे। ब्रू और मिजोस के बीच सबसे पहला कॉन्फ्लिक्ट 1995 में हुआ था, जब Mizo organisations the Young Mizo Association और मिजो स्टूडेंट एसोसिएशन ने ब्रूस को मिजोरम से बाहर निकालने की डिमांड की थी, क्योंकि उनके हिसाब से वो इंडिजिनसली मिजोरम से बिलोंग नहीं करते हैं। ब्रू ट्राइबल ग्रुप्स ने इसके रिटेलिएशन में armed organisation Bru National Liberation Front और political body Bru National Union को क्रिएट किया। इन्होंने डिमांड किया कि उन्हें मिजोरम के अंडर सिक्स्थ शेड्यूल के तहत और ज़्यादा ऑटोनॉमी मिले और एक Bru autonomous district council ADC का क्रिएशन हो। इस कॉन्टेक्स्ट में 1997 में मिजोरम में एक सीरियस एथनिक क्लैश देखा गया, जिसके बाद लगभग तीस हजार ब्रू मिजोरम से त्रिपुरा चले गए। 2020 में साइन हुए फोर पार्टी एग्रीमेंट के तहत ये डिसीजन लिया गया कि ब्रू ट्राइब के वो लोग जो त्रिपुरा में रह रहे हैं वो मिजोरम और त्रिपुरा दोनों में से एक स्टेट में रहने की डिसीजन ले सकते हैं, लेकिन जो लोग 2018 के एग्रीमेंट के तहत मिजोरम चले गए हैं वो मिजोरम में ही रहेंगे। ब्रूस के रिसेटलमेंट का ये मुद्दा अभी भी चल रहा है, जिस पर सरकारें काम कर रही हैं। दोस्तों, अगला इंपॉर्टेंट मुद्दा है एनआरसी या फिर नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स का। ये मुद्दा इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इलीगल इमिग्रेशन के प्रति नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में सेंटिमेंट्स काफ़ी स्ट्रांग रहे हैं, जिनका रिश्ता वहां के इंसर्जेंसी से भी रहा है, जिसकी चर्चा हमने इस वीडियो की शुरुआत में की। पर सवाल ये उठता है कि आखिर क्या है ये नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स यानी एनआरसी। दोस्तों, नेशनल रजिस्टर्स ऑफ सिटीजन 1951 एक रजिस्टर है जो सेंसस 1951 के साथ प्रिपेयर किया गया था, जिसमें हर गांव में रहने वाले लोगों का रिकॉर्ड है। ये एनआरसी 1951 के बाद केवल एक बार बनाया गया था और इसे केवल असम में अपडेट किया गया और अब इसे देश भर में अपडेट करने की चर्चा भी न्यूज़ में होती रहती है। एनआरसी को अपडेट करने के मुद्दे को असम में 1971 में इंपॉर्टेंस मिली, जब वहां बांग्लादेश लिबरेशन वॉर के दौर में लार्ज स्केल माइग्रेशन देखा गया। इसके चलते असम में 1979 से लेकर 1985 के बीच एक छह साल लंबा एजिटेशन देखा गया। ऑल असम स्टूडेंट्स यूनियन या एएएसयू ने यह मूवमेंट लीड किया था, जिसने एनआरसी को अपडेट कर असम से उन इलीगल इमिग्रेंट्स को डिपोर्ट करने की मांग की जो वहां 1951 के बाद इलीगली आए थे। ये मूवमेंट 1985 में असम एकॉर्ड के साइन होने के बाद खत्म हुआ। इस एकॉर्ड के तहत मार्च 25, 1971 को एक कट ऑफ डेट डिक्लेयर की गई, जिसके बाद आए इलीगल इमिग्रेंट्स को डिपोर्ट किया जाना था। इसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 5 और 6 में अमेंडमेंट्स भी किए गए।
लेकिन ये केवल असम में लागू होना था। तब से लेकर आज तक एएसयू ने एनआरसी को अपडेट करने की मांग कई बार की है। इसके लिए दिसंबर 2014 में सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन भी फाइल की गई, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने एनआरसी को टाइम बाउंड मैनर में अपडेट करने का ऑर्डर भी दिया। एनआरसी ऑफ 1951 और इलेक्टोरल रोल ऑफ 1971 up to midnight of 24 March 1971 मिलकर लेगेसी डेटा फॉर्म करते हैं, जिनमें मेंशन लोगों और उनके डिसिडेंट्स को ही इंडियन सिटीजन्स माना जाता है। हालांकि केवल असम में ही एनआरसी अपडेशन हुआ है, लेकिन बाकी के नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स जैसे नागालैंड में ऐसी डिमांड्स उठती रही हैं। उदाहरण के तौर पर नागालैंड स्टेट ने एक सिमिलर एक्सरसाइज को अंजाम देने की कोशिश की थी, जब वहां 2019 में register of indigenous inhabitants of Nagaland prepare करने की बात हुई थी। इसके अलावा रिसेंटली मणिपुर असेंबली में भी एक रेजोल्यूशन के तहत एनआरसी को इंप्लीमेंट करने की बात कही है। तो दोस्तों, ये था हमारा डिस्कशन नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंसी पर। अब हम देखते हैं कि पूरे मुद्दे को सॉल्व करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या एफर्ट्स लिए हैं। Government efforts to counter north east insurgency. सबसे पहले बात कुछ यूनिक एडमिनिस्ट्रेटिव अरेंजमेंट्स की। सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप्स में ministry of development of north east region या डीओएनईआर की स्थापना शामिल है, जिसके तहत नॉर्थ ईस्ट के डेवलपमेंट और वहां के मुद्दों को लेकर रिक्वायर्ड ओवरऑल कोऑर्डिनेशन पर ध्यान दिया जा रहा है। इस मिनिस्ट्री ने नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में चल रहे प्रोजेक्ट्स और स्कीम्स के प्लानिंग, एग्जीक्यूशन और मॉनिटरिंग पर ध्यान दिया है, ताकि इस पूरे रीजन का overall socio economic development fast pace तरीके से किया जा सके। नॉर्थ ईस्ट का डेवलपमेंट वहां के लोगों में रेडिकलाइजेशन और एलियनेशन की फीलिंग को कम करेगा, जो इंसर्जेंसी को कंट्रोल करने में कारगर साबित होगा। अब बात कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस की। दोस्तों, आर्टिकल 244 के तहत देश के कुछ रीजन्स के लिए यूनिक एडमिनिस्ट्रेटिव अरेंजमेंट्स और ऑटोनॉमी का प्रावधान है। देश के वो एरियाज जहां शेड्यूल्ड ट्राइब्स की पॉपुलेशन ज्यादा है, वहां फिफ्थ शेड्यूल और सिक्स्थ शेड्यूल के प्रावधान लागू होते हैं। आर्टिकल 244(2 के तहत सिक्स्थ शेड्यूल के प्रावधान नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम में लागू किए जाते हैं, जिनके तहत ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट्स काउंसिल का फॉर्मेशन होता है। इसके तहत इस रीजन में कई ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स बनाए गए हैं, जिनमें मुख्यतः हैं करबी एंगलोंग, खासी हिल डिस्ट्रिक्ट, चकमा डिस्ट्रिक्ट इत्यादि। इसके अलावा आर्टिकल 371 ए के तहत नागालैंड को स्पेशल स्टेटस भी प्रोवाइड किया गया है। इसके तहत इंडियन पार्लियामेंट द्वारा बनाया गया कोई भी कानून नागालैंड में अप्लाई नहीं हो सकता अगर वो नागा लोगों के सोशल और रिलीजियस प्रैक्टिसेस को अफेक्ट करता है। इसके अलावा उनके customary laws and procedure, administrative of civil and criminal justice और ट्रांसफर और ओनरशिप ऑफ लैंड से रिलेटेड कानून भी पार्लियामेंट द्वारा नहीं बनाए जा सकते। इसके अलावा आर्टिकल 371 बी के तहत स्टेट ऑफ असम, आर्टिकल 371 सी के तहत स्टेट ऑफ मणिपुर, आर्टिकल 371 एफ के तहत स्टेट ऑफ सिक्किम, आर्टिकल 371 एच के तहत state of Arunachal Pradesh, article 371 G के तहत स्टेट ऑफ मिजोरम को भी कई तरह के स्पेशल स्टेटस दिए गए हैं, जो नागालैंड जितने एक्सटेंसिव नहीं हैं लेकिन क्रूशल हैं। इनर लाइन परमिट या आईएलपी भी एक इंपॉर्टेंट प्रोविजन है जो इस रीजन के ट्राइबल्स में आउटसाइड इंटरवेंशन को लेकर पनप रहे सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी को बढ़ने से रोकता है और उन्हें अपने कल्चर और सोशल फैब्रिक को प्रिजर्व और प्रोटेक्ट करने का स्पेशल अधिकार देता है। इसके अलावा यूनियन गवर्नमेंट ने समय-समय पर पीस टॉक्स के तहत कई यूनिक डिसीजंस भी लिए हैं ताकि इस रीजन में बढ़ते रेडिकलाइजेशन और इंसर्जेंसी को रोका जा सके। इन डिसीजन में एनआरसी को इम्प्लीमेंट करने के लिए असम एकॉर्ड को साइन करना, नागास के साथ पीस मेंटेन करने के लिए नागा एकॉर्ड और सीज फायर एग्रीमेंट साइन करना, बोडोस के लिए 2003 में बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल या बीटीसी का क्रिएशन जैसे कई और एफर्ट शामिल हैं। बॉर्डर एरियाज में रिक्वायर्ड डेवलपमेंट और सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए बॉर्डर एरिया डेवलपमेंट प्रोजेक्ट और हिली रीजन्स में डेवलपमेंट के लिए हिल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम्स जैसे एफर्ट्स भी सराहनीय हैं। इसके अलावा इंटरनेशनल लेवल पर भी गवर्नमेंट ने कई एफर्ट्स लिए हैं ताकि नॉर्थ ईस्ट में डेवलपमेंट को इम्प्रूव कर वहाँ की सिक्योरिटी सिचुएशन को बेहतर बनाया जा सके। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है इंडिया की एक्ट ईस्ट पॉलिसी, जिसके तहत India south east Asian countries के साथ इकोनॉमिक, स्ट्रैटेजिक और कल्चरल रिलेशंस को इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहा है। इस पॉलिसी की स्पिरिट को फॉलो करते हुए इंडिया ने म्यांमार के साथ कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट को अंजाम दिया है, जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के जियोग्राफिकल लिमिटेशंस को दूर करता है और चिकन नेक पर बढ़ते कंजेशन को कम करते हुए बे ऑफ बंगाल के रास्ते मेनलैंड इंडिया को नॉर्थ ईस्ट से कनेक्ट करता है। इसके अलावा म्यांमार और थाईलैंड के साथ आईएमटी ट्राइलेटरल हाईवे भी इस रीजन की कनेक्टिविटी को बेहतर करेगा। इंडिया बांग्लादेश के साथ भी डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट बढ़ा रहा है ताकि इंडिया और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के बीच कनेक्टिविटी बेहतर हो सके। त्रिपुरा में इंटीग्रेटेड बॉर्डर चेक पोस्ट का क्रिएशन भी एक ऐसा ही स्टेप है जो क्रॉस बॉर्डर ट्रेड को प्रमोट कर लोगों के लाइवलीहुड को सिक्योर करता है। त्रिपुरा की राजधानी अगरतला से अखौरा के बीच रेल लिंक भी बनाया जा रहा है। इसके अलावा नेबरिंग स्टेट्स के साथ कई सिक्योरिटी कोऑपरेशन भी इंसर्जेंसी को काउंटर करने में मददगार साबित हो रहे हैं। उदाहरण के तौर पर हम म्यांमार गवर्नमेंट द्वारा 22 आर्म्ड मिलिशियाज की गिरफ्तारी की बात कर सकते हैं। इंडिया और म्यांमार की आर्मीज ने मिलकर दो राउंड ऑफ ऑपरेशंस भी लीड किए हैं अंडर ऑपरेशन सनराइज, ताकि बॉर्डर एरियाज में पनप रहे इंसर्जेंट्स के कैंप्स को डिस्ट्रॉय किया जा सके। बॉर्डर मैनेजमेंट के लिए इंडियन गवर्नमेंट द्वारा डेडिकेटेड फोर्सेस जैसे इंडो बांग्लादेश बॉर्डर पर बीएसएफ, इंडो म्यांमार बॉर्डर पर Assam rifles, Sino India border पर Indo Tibetan border police force या आईटीबीपी और भूटान बॉर्डर्स पर एसएसबी को तैनात किया गया है। इसके अलावा एएफएसपीए के तहत इंसर्जेंसी को खत्म करने के लिए आर्म्ड फोर्सेस को दी गई स्पेशल पावर्स पर चर्चा हम कर ही चुके हैं।
जहां रिक्वायर्ड होता है वहां आर्मी, सीएपीएफ और स्टेट पुलिस फोर्सेस मिलकर काउंटर इंसर्जेंसी एफर्ट्स लेते हैं और स्टेट्स की सिक्योरिटी इंश्योर करते हैं। दोस्तों, इन सब स्टेप्स के बाद नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंसी की सिचुएशन में काफ़ी ज़्यादा सुधार आया है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के डेटा के हिसाब से नॉर्थ ईस्ट में इंसर्जेंसी रिलेटेड इंसिडेंट्स जहां 2014 में 824 थे, वो 2020 में घटकर 162 ही थे। इसके अलावा 2014 से लेकर आज तक नॉर्थ ईस्ट में इंसर्जेंसी रिलेटेड डेथ्स में 99% की कमी आई है। हम आपको लेकर चलते हैं जम्मू एंड कश्मीर की ओर और समझेंगे वहां से इमर्ज होने वाले internal security थ्रेट के इतिहास और नेचर को। हम जानते हैं कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में इंडिया कई internal security इश्यूज से गुजर रहा है, जैसे terrorism, money laundering, drug trafficking, illegal arms and counterfeit currency supply इत्यादि। हालांकि इन सभी में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस हासिल किया है इंसर्जेंसी या आर्म्ड स्ट्रगल ने। पोस्ट इंडिपेंडेंस में जहां अधिकतर स्टेट्स ने स्टेबल एनवायरनमेंट के चलते इकोनॉमिक डेवलपमेंट हासिल किया, वहीं जम्मू एंड कश्मीर मिलिटेंसी के चलते उस हिसाब से ग्रो नहीं कर पाया जिस हिसाब से उसे ग्रो करना चाहिए था। हम आपको ये भी बता दें कि आज Jammu and Kashmir militancy China और पाकिस्तान के मेडलिंग के कारण एक बेहद कॉम्प्लेक्स रूप ले चुका है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि आखिर जम्मू एंड कश्मीर मिलिटेंसी कैसे ओरिजिनेट और इवॉल्व हुआ। साथ में हम ये भी जानेंगे कि कैसे अलग-अलग स्टेट और नॉन स्टेट एक्टर्स ने इस इशू को बढ़ावा दिया है। Origins of Jammu and Kashmir militancy. दोस्तों, जम्मू एंड कश्मीर मिलिटेंसी के ओरिजिन और इवोल्यूशन को जानने से पहले चलिए पहले हम जम्मू एंड कश्मीर के बैकग्राउंड हिस्ट्री को ब्रीफ में जान लेते हैं। जम्मू एंड कश्मीर की हिस्ट्री शुरू होती है 1846 में। 1846 से 1952 तक जम्मू एंड कश्मीर एक प्रिंसली स्टेट हुआ करता था। अल्टीमेटली जम्मू एंड कश्मीर ब्रिटिशर्स के आधिपत्य के अंदर आता था। इस दौरान जम्मू एंड कश्मीर को डोगरा राजपूत डायनेस्टी ने रूल किया। महाराजा गुलाब सिंह को डोगरा डायनेस्टी और जम्मू एंड कश्मीर का फाउंडर माना जाता है। इंसिडेंटली गुलाब सिंह महाराजा रंजीत सिंह के अंडर नोबल हुआ करते थे। उनकी कैपेबिलिटीज को देखते हुए महाराजा रंजीत सिंह ने उन्हें जम्मू एंड कश्मीर का रूलर डिक्लेयर किया। महाराजा रंजीत सिंह की डेथ के बाद ब्रिटिशर्स ने सिख राज्यों पे कब्जा करने की कोशिश की। उन्होंने फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर द्वारा सिख राज्यों पर कब्जा हासिल किया। इस वॉर में गुलाब सिंह ने ब्रिटिशर्स का साथ दिया था, इसीलिए ट्रीटी ऑफ अमृतसर के तहत ब्रिटिशर्स ने गुलाब सिंह को जम्मू एंड कश्मीर का रूलर डिक्लेयर किया और बदले में 75 लाख कॉम्पनसेशन लिया। तो इस प्रकार Jammu and Kashmir state treaty of Amritsar के तहत 1846 में स्टैब्लिश हुआ। दोस्तों, करीब 100 साल हिंदू डोगरा रूलर्स ने इस मुस्लिम मेजोरिटी स्टेट पर रूल किया। भारत के इंडिपेंडेंस के दौरान जम्मू एंड कश्मीर पांच हिस्सों में डिवाइडेड था। पहला है प्रोविंस ऑफ जम्मू जो हिंदू डोमिनेटेड था। दूसरा है कश्मीर वैली जो मुस्लिम डोमिनेटेड था। तीसरा है लद्दाख जो बुद्धिस्ट मेजोरिटी था। फाइनली है गिलगिट और बाल्टिस्तान जो स्पार्सली पॉपुलेटेड एरिया था। अफगानिस्तान से प्रॉक्सिमिटी के कारण इनका स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस भी काफी ज्यादा था। 1946 में इंडिया के पार्टीशन के दौरान ब्रिटिश गवर्नमेंट ने प्रिंसली स्टेट्स पर अपनी पैरामाउंटसी अबैंडन की। प्रिंसली स्टेट्स को तीन ऑप्शन दिए गए।
इंडिया या पाकिस्तान ज्वाइन करें या फिर इंडिपेंडेंट रहें। जम्मू एंड कश्मीर के रूलर और वहाँ की पॉपुलेशन के बीच और जम्मू एंड कश्मीर का एक्सेशन कहाँ होगा, इस पर काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट्स थे और कौन कहाँ जाना चाहता है इसको लेकर भी काफ़ी विवाद रहे। कुछ हिस्टोरियंस के अनुसार महाराजा हरि सिंह ने पीजेंट्स पर कुछ टैक्सेस इंपोज करना शुरू करा था। इस टैक्स के खिलाफ लोकल रिवॉल्ट हुआ, पर एडमिनिस्ट्रेशन ने उसे सप्रेस किया। इसके बाद पुंछ में, जो वेस्ट पंजाब के रावलपिंडी डिवीजन को बॉर्डर करता है, वहां अपराइजिंग शुरू हो गई। उन्होंने ऑलमोस्ट पूरा डिस्ट्रिक्ट कंट्रोल कर लिया और अक्टूबर थर्ड 1947 को रावलपिंडी में प्रोविजनल गवर्नमेंट स्टैब्लिश करी गई। अक्टूबर 21 को एक अहम घटना घटी। नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस के पाश्तून ट्राइब्स पाकिस्तान के सपोर्ट से जम्मू एंड कश्मीर को एनेक्स करने के लिए घुसे। उन्होंने मुजफ्फराबाद और बारामूला को कैप्चर किया, जो श्रीनगर से सिर्फ 32 किलोमीटर की दूरी पर था। अक्टूबर 24 को महाराजा ने उस वक्त के होम मिनिस्टर सरदार वल्लभ भाई पटेल से मिलिट्री असिस्टेंस मांगी। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने रिस्पॉन्ड करते हुए कहा कि इंडिया उनकी मदद नहीं कर सकता जब तक वो इंडिया में एक्सीड नहीं हो जाते। इसलिए 26 ऑफ अक्टूबर को महाराजा हरि सिंह ने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन कर दिया और जम्मू एंड कश्मीर को ऑफिशियली इंडिया में एक्सीड कर दिया। इंडियन यूनियन को डिफेंस, एक्सटर्नल अफेयर्स और कम्युनिकेशन हैंडओवर किया गया। इंडिया ने इमीडिएटली ट्रूप्स श्रीनगर भेजे और इंडिया पाकिस्तान में जंग छिड़ गई और इंडियन फोर्सेस ने पाकिस्तानी सपोर्टेड फोर्सेस को बैकफुट पर ला दिया। फर्स्ट ऑफ जनवरी 1948 को Indian prime minister Jawaharlal Nehru ने जम्मू एंड कश्मीर इशू को यूनाइटेड नेशंस में रेस किया। अप्रैल 1948 में यूनाइटेड नेशन ने रेजोल्यूशन 47 पास किया। इस रेजोल्यूशन द्वारा पाकिस्तानी ट्रूप्स को जम्मू एंड कश्मीर से विड्रॉ करने के लिए कहा गया। सब्सिक्वेंटली इंडिया को मिनिमम ट्रूप्स रखने का आदेश दिया गया और विड्रॉल के बाद प्लेबिसाइट होल्ड करने के लिए कहा गया। आपको बता दें कि प्लेबिसाइट उस प्रक्रिया को कहा जाता है जहां वोट्स के जरिए लोगों का किसी इंपॉर्टेंट चीज पर ओपिनियन लिया जाता है, लेकिन पाकिस्तान के नॉन विड्रॉल के कारण प्लेबिसाइट कभी हुआ ही नहीं। फाइनली 1949 में कराची एग्रीमेंट द्वारा सीज फायर लाइन एस्टैब्लिश हुई और दोनों साइड्स ने अपना पोजिशनिंग एग्जिस्टिंग पोजीशन पर मेंटेन किया, जो रफली modern day line of control से मैच करता है। पॉलिटिक्स पोस्ट 1947। दोस्तों, मार्च 1948 में नेशनल कॉन्फ्रेंस के शेख अब्दुल्ला को जम्मू एंड कश्मीर का इंटरिम पीएम घोषित किया गया था। 1951 के फर्स्ट लेजिस्लेटिव इलेक्शन में Sheikh Abdullah unopposed chief minister बने। उन्होंने कई प्रोग्रेसिव रिफॉर्म्स को इनिशिएट किया, जैसे लैंड रिफॉर्म्स, जिसने ऑर्डिनरी लोगों को बेनिफिट किया। शेख अब्दुल्ला जम्मू एंड कश्मीर के पाकिस्तान एक्सेशन के खिलाफ थे। वो चाहते थे कि फॉर्मल रेफरेंडम कंडक्ट किया जाए और लोगों के ओपिनियन के अनुसार डिसीजन लिया जाए। हालांकि पाकिस्तान के नॉन विड्रॉल के कारण प्लेबिसाइट कभी हुआ ही नहीं। खैर, उन पर जम्मू एंड कश्मीर के फॉर्मल इंडियन एक्सेशन को डिले करने के आरोप लगे और इसी कारण इंडियन अथॉरिटीज ने स्टेट गवर्नमेंट को 1953 में डिसमिस किया और शेख अब्दुल्ला को अरेस्ट किया गया।
उनके अरेस्ट के बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस के कई लीडर्स ने स्टेट को लीड करने की कोशिश की, पर वो पॉपुलर सपोर्ट नहीं हासिल कर पाए। इस पॉलिटिकल वैक्यूम को कांग्रेस ने फिल किया। उन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस को सपोर्ट कर डायरेक्ट कंट्रोल हासिल किया और स्टेट में प्रो इंडियन सेंटिमेंट डेवलप करने की कोशिश की। लेकिन कई एलिगेशंस जैसे मैन्युफैक्चर्ड रिग्ड इलेक्शंस ने लोगों में ट्रस्ट डेफिसिट क्रिएट किया। ठीक दो डिकेड बाद फाइनली शेख अब्दुल्ला और कांग्रेस के इंदिरा गांधी के बीच एग्रीमेंट साइन हुआ और शेख अब्दुल्ला को जम्मू एंड कश्मीर का सीएम डिक्लेयर किया गया। उन्होंने 1977 के इलेक्शन में मेजोरिटी हासिल कर नेशनल कॉन्फ्रेंस को रिवाइव किया। 1982 में उनकी डेथ के बाद उनके बेटे फारूक अब्दुल्ला जम्मू एंड कश्मीर के सीएम बने। फारूक अब्दुल्ला गवर्नमेंट और तब के यूनियन गवर्नमेंट के बीच रिलेशन काफी ऑन एंड ऑफ रहा करते थे। कांग्रेस के इन्फ्लुएंस में फारूक अब्दुल्ला के brother in law GM Shah ने जुलाई सेकेंड 1984 को नेशनल कॉन्फ्रेंस के 12 एमएलएस के साथ डिफेक्ट किया। इस डिफेक्शन ने फारूक अब्दुल्ला की गवर्नमेंट को टॉपल किया। उन्होंने कांग्रेस के साथ अलायंस कर सीएम पोस्ट हासिल की। कहते हैं कि इस पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट के चलते लोगों का डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस पर से मानो विश्वास उठने लगा था। इसी बीच 1986 में जम्मू एंड कश्मीर में कम्युनल राइट्स हुए। जम्मू एंड कश्मीर के कई टाउन्स जैसे वनपोह, अनंतनाग, सोपोर, फतेहपुर, अकूरा में हिंदू टेम्पल्स को अटैक किया गया और कश्मीरी पंडित्स पर भी वायलेंस होने लगा। जीएम शाह की गवर्नमेंट पर आरोप लगे कि वो कम्युनल राइट्स को रोकने में सफल नहीं रहे थे। इसलिए ट्वेल्थ ऑफ मार्च 1986 को गवर्नमेंट जगमोहन ने स्टेट गवर्नमेंट को डिसमिस किया। ठीक एक साल बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस के फारूक अब्दुल्ला ने कांग्रेस के राजीव गांधी के साथ एकॉर्ड साइन कर 1987 में एक साथ इलेक्शन लड़ने का डिसीजन लिया। दोस्तों 1987 के इलेक्शंस जम्मू एंड कश्मीर मिलिटेंसी के राइज का टर्निंग पॉइंट माने जाते हैं। एक्सपर्ट के अनुसार इन इलेक्शंस में फ्रॉड और रिगिंग के मैसिव आरोप लगे थे। इसके चलते कई एमएलएज ने आर्म्ड इंसर्जेंसी मूवमेंट की शुरुआत की। देखते ही देखते 1989 तक कश्मीर आर्म्ड इंसर्जेंसी ग्रुप्स का हॉटबेड बन गया। उधर पाकिस्तान ने भी मौके का फायदा उठाया और आईएसआई ने आर्म्स एम्यूनिशन सप्लाई और ट्रेनिंग फैसिलिटीज प्रोवाइड कर रीजन को फर्दर डिस्टेबलाइज किया। इसके अलावा Jammu and Kashmir liberation front यानी जेकेएलएफ, जो पहले एक डेमोक्रेटिक फैक्शन हुआ करता था, उसने भी 1987 इलेक्शन को रिग्ड बताकर खुद को आर्म्ड ग्रुप में कन्वर्ट कर लिया। जेकेएलएफ के लीडर यासीन मलिक ने कश्मीरी इंडिपेंडेंस के लिए वायलेंट अटैक्स कैरी किए, जैसे इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस पर अटैक। मुफ्ती मोहम्मद सईद, जो उस वक्त के होम मिनिस्टर थे, उनके डॉटर रूबिया सईद की किडनैपिंग एक्सेट्रा। वायलेंट एटमॉस्फेयर के चलते जम्मू एंड कश्मीर को गवर्नर्स रूल के अंडर रखा गया। जनवरी 1990 में जेकेएलएफ ने वाइड स्प्रेड प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज किए, जिसमें स्टोन पेल्टिंग यूज किया गया। इन प्रोटेस्टर से डील करने के लिए बीएसएफ और सीआरपीएफ ने फोर्स का यूज किया। सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए सेंटर ने 1990 में AFSPA भी इम्पोज किया। ठीक एक साल बाद 1991 में सोवियत यूनियन के ब्रेकडाउन के चलते अफगानिस्तान से हिजबुल मुजाहिदीन के टेररिस्ट ने इंडिया में घुसना शुरू किया। इस प्रकार Jammu and Kashmir complex armed group के वेब में फंस गया था। आर्म्ड ग्रुप्स ने सिंपैथी गेन करने के लिए अलग अलग टैक्टिक्स का इस्तेमाल किया। उन्होंने पब्लिक गैदरिंग में प्रोमिनेंट फिगर्स को मारना शुरू किया और जिहाद जैसे शब्दों को यूज कर वायलेंस को जस्टिफाई करने की कोशिश की। 1990s में कई टेररिस्ट आउटफिट्स ने जन्म लिया, जैसे लश्कर तैयबा, हरकतुल जिहाद इस्लामी, अल बदे, जैश ए मोहम्मद एक्सेट्रा। ऑपरेशन सर्प विनाश के तहत काफी हद तक वायलेंस कंट्रोल किया गया। इसके बाद 2008 में United Nations Commission for Refugees के अंडर लेजिस्लेटिव इलेक्शंस कंडक्ट हुए। इसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस के उमर अब्दुल्ला सीएम बने। दोस्तों 2008 में इलेक्शन से पहले स्टेट गवर्नमेंट और सेंटर ने एग्रीमेंट साइन किया। इसके चलते अमरनाथ श्राइन के ट्रस्ट को इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए 99 एकड़ अलॉट किए जाने वाले थे। इस एग्रीमेंट के ऑपोजिशन में भी जम्मू एंड कश्मीर में स्टोन पेल्टिंग शुरू हुई। प्रोटेस्ट के चलते इस एग्रीमेंट को कैंसिल किया गया, लेकिन इस प्रोटेस्ट ने स्टोन पेल्टिंग को अब एक रेगुलर फीचर बना दिया। 2010 के बाद कई लैंडमार्क इंसिडेंट्स ने पीस प्रोसेस को हैम्पर किया है, जैसे 2013 में अफजल गुरु की हैंगिंग, जो 2001 के पार्लियामेंट अटैक्स का मास्टरमाइंड था। 2016 में हिजबुल मुजाहिदीन के मिलिटेंट बुरहान वानी को सिक्योरिटी फोर्सेस ने शूट किया। इन इंसिडेंट्स को यूज कर सेपरेटिस्ट ग्रुप्स जैसे हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने यूथ को रेडिकलाइज भी किया। इसी को यूज कर पाकिस्तान के आईएसआई की मदद से जैश ए मोहम्मद ने कई अटैक्स कैरी आउट किए, जैसे 2016 उरी अटैक्स, 2018 सुंजवान अटैक और 2019 पुलवामा अटैक। तो दोस्तों, इस प्रकार जम्मू एंड कश्मीर में मिलिटेंसी ओरिजिनेट और इवॉल्व हुई, जो आज इंडिया के लिए ग्रेव internal security इशू बन गया है। Role of state and non state actor. दोस्तों, इस मिलिटेंसी को एग्रीवेट करने में कई स्टेट और नॉन स्टेट एक्टर्स इन्वॉल्व हैं। आइए हम इन पर एक नजर डालते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे स्टेट एक्टर्स की। आपको बता दें कि स्टेट एक्टर्स एक ऐसे इंडिविजुअल या ऑर्गेनाइजेशन को कहा जाता है जो किसी सोवरेन रूलिंग गवर्नमेंट के बिहाफ में एक्ट करता है। दोस्तों, अगर हम स्टेट एक्टर्स की बात करें तो पाकिस्तान जम्मू एंड कश्मीर इंस्टेबिलिटी का एक अहम कंट्रीब्यूटर रहा है। पाकिस्तान ने पोस्ट 1947 कई बार डायरेक्ट वॉर वेज करने की कोशिश की, जैसे 1947, 1965 वॉर, 1973 का बांग्लादेश लिबरेशन वॉर, 1999 का कारगिल वॉर इत्यादि। लेकिन इंडिया से उनको पेनफुल डिफीट का सामना करना पड़ा। इसलिए 2000 के बाद उन्होंने नया टैक्टिक यूज करना शुरू किया, जिसे लो इंटेंसिटी वॉरफेयर या प्रोट्रैक्टेड स्ट्रैटेजी कहा जाता है। दोस्तों, लो इंटेंसिटी वॉरफेयर एक ऐसी स्ट्रैटेजी को कहा जाता है जिसमें long term desired result achieve करने के लिए series of small scale violent steps लिए जाते हैं। ये वायलेंट स्टेप्स कई फॉर्म में नजर आते हैं, जैसे armed revolt, guerrilla warfare, political revolution जिसमें फॉल्स प्रोपेगेंडा स्प्रेड किया जाता है। इन सभी को broadly national war of independence के नाम देकर लेजिटिमाइज किया जाता है।
इस प्रकार पाकिस्तान ने आईएसआई की मदद से केयरफुली कश्मीरी मिलिटेंसी को एग्रीवेट किया है। 2015 में पाकिस्तान के फॉर्मर प्रेसिडेंट परवेज मुशर्रफ ने एडमिट भी किया था कि पाकिस्तान ने 1990s में कई कश्मीरी इंसर्जेंट ग्रुप्स को सपोर्ट और ट्रेनिंग दी थी। वहीं अगर हम नॉन स्टेट एक्टर्स की बात करें तो ये उन इंडिविजुअल्स या ऑर्गेनाइजेशन को कहा जाता है जिनका सिग्निफिकेंट पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस होता है, लेकिन ये किसी सोवरेन रूलिंग गवर्नमेंट के बिहाफ पे एक्ट नहीं करते। कई नॉन स्टेट एक्टर्स ने कश्मीरी इंसर्जेंसी को बढ़ावा दिया है। जैसे पहला है ऑल पार्टीज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस। 1993 में इस ऑर्गेनाइजेशन को मिरवाइज उमर फारूक ने एस्टैब्लिश किया। हुर्रियत कश्मीर का प्राइमरी सेपरेटिस्ट ग्रुप माना जाता है। इनकी आइडियोलॉजी ये है कि जम्मू एंड कश्मीर एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है और इस पर इंडिया का कंट्रोल अनजस्टिफाइड है। इन्होंने पब्लिक ओपिनियन मोबिलाइज करने के लिए इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ फॉल्स नैरेटिव सेट करने की कोशिश की है। पाकिस्तान हाई कमिश्नर के साथ रेगुलर हाई लेवल मीटिंग दर्शाती है कि हुर्रियत केवल पाकिस्तान का डमी है। इन्होंने रिलीजियस अथॉरिटी को यूज कर सरमन्स द्वारा एंटी इंडिया सेंटिमेंट ब्रू किया है। अगला है Jammu and Kashmir liberation front JKLF। 1976 में एस्टैब्लिश्ड इस ऑर्गेनाइजेशन ने 1980s में कश्मीर में अपना प्रेजेंस दिखाना शुरू किया। शुरुआत में ये काफ़ी डेमोक्रेटिक थे, लेकिन 1987 के इलेक्शंस में अपनी हार से हताश होकर उन्होंने वायलेंस शुरू किया। 1989 के रूबिया सईद किडनैपिंग, कश्मीरी पंडित्स का मास एक्सोडस जैसे कई इंसिडेंट्स में जेकेएलएफ ने अहम रोल प्ले किया है। नेक्स्ट है लश्कर तोयबा। 1987 में इस मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन को हाफिज सईद ने स्टैब्लिश किया था। इसका ऑब्जेक्टिव है पूरे कश्मीर को पाकिस्तान के साथ इंटीग्रेट करना। रीजन को डिस्टेबलाइज करने के लिए इस आतंकवादी संगठन ने कई अटैक्स कैरी किए, जैसे दिसंबर 2000 red fort attack, 2001 parliament attacks, 2008 Mumbai attacks, 2010 Pune bombing etcetera. अगला है जैश ए मोहम्मद। जेईएम एक जिहादी मिलिटेंट ग्रुप है जिसे मसूद अजहर ने एस्टैब्लिश किया था। इसने क्रॉस बॉर्डर इन्फिल्ट्रेशन द्वारा कई अटैक्स को अंजाम दिया है, जैसे 2019 के पुलवामा अटैक्स। फाइनली हम बात करेंगे हिजबुल मुजाहिदीन की। दोस्तों, ये 1989 में इस्लामिस्ट मिलिटेंट्स के अम्ब्रेला ग्रुप को रिप्रेजेंट किया करता था। प्रेजेंटली ये जमात इस्लामी के कंट्रोल में आता है। इसने हिंदू टेम्पल्स के डिस्ट्रक्शन और कश्मीरी पंडित एक्सोडस में इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। कंक्लूजन। तो दोस्तों, इस प्रकार हमने देखा कि कैसे जम्मू एंड कश्मीर में मिलिटेंसी ने ओरिजिनेट और इवॉल्व किया। साथ ही हमने देखा कि कैसे अलग-अलग एक्टर्स ने इस स्टेट को हॉटबेड ऑफ मिलिटेंसी बनाकर रखा है। अगर हमें इस मिलिटेंसी को एलिमिनेट करना है तो गवर्नमेंट को सभी पार्टीज को इन्वॉल्व कर कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स को अंजाम देना होगा। फोर्टीन्थ ऑफ फरवरी 2019 को पुलवामा डिस्ट्रिक्ट में एक इम्प्रोवाइज एक्सप्लोजिव व्हीकल ने 40 सीआरपीएफ पर्सनल की जान ले ली।
ये 1990s की मिलिटेंसी की शुरुआत के बाद कश्मीर वैली का बिगेस्ट टेरर अटैक माना जाता है। इस अटैक के बाद मानो इंडिया और पाकिस्तान फुल स्केल वॉर की ओर बढ़ने लगे। इंडिया ने पुलवामा अटैक के रिटेलिएशन में बालाकोट एयर स्ट्राइक्स को अंजाम दिया, जिसने इंडिया के counter cross border terrorism efforts में एक नया बेंचमार्क सेट किया। रिपोर्ट के अनुसार इस सुसाइड अटैक को एक 20 year old local Pulwama resident ने इंप्लीमेंट किया था। हिजबुल मुजाहिदीन के बुरहान वानी से इंस्पायर होकर इस यूथ ने जैश ए मोहम्मद टेरर ग्रुप ज्वाइन किया था। दोस्तों, इस इंसिडेंट की खास बात यह है कि इस अटैक को एक लोकल कश्मीरी ने कैरी आउट किया था, जो कश्मीरी मिलिटेंसी के 30 इयर्स में रेयर इंसिडेंट है। ये दर्शाता है कि कैसे 2016 में बुरहान वानी की किलिंग के बाद मिलिटेंसी ने अपना नेचर चेंज करना शुरू किया है। आज लोकल होमग्रोन यूथ को इंडक्ट कर मिलिटेंसी को कश्मीर बेस डिक्लेयर किया जा रहा है। एक्सपर्ट्स का मानना है कि कश्मीरी मिलिटेंसी का ओल्ड फेज 1980s में शुरू हुआ और 1996 में डिफीट हुआ। वहीं न्यू मिलिटेंसी की शुरुआत बुरहान वानी के सोशल मीडिया इमेजेस और वीडियो से इंस्पायर होकर हुई। अगस्त 5, 2019 को सेंटर ने the constitution application to Jammu and Kashmir order 2019 के तहत जम्मू एंड कश्मीर का स्पेशल स्टेटस रिवोक किया। साथ ही जम्मू एंड कश्मीर को दो हिस्सों में डिवाइड किया गया, union territory of Jammu and Kashmir and union territory of Ladakh. इस ऑर्डर ने जम्मू एंड कश्मीर के अनरेस्ट को नया रूप दिया है, ऐसा कुछ एक्सपर्ट्स का दावा है। गवर्नमेंट ने इस अनरेस्ट को कंट्रोल करने के लिए फोर्सेस को मोबिलाइज किया, पॉलिटिकल लीडर्स को हाउस अरेस्ट में रखा और इंटरनेट शटडाउन किया। कहते हैं कि इस अप्रोच ने जहां एक ओर कश्मीर की सिक्योरिटी सिचुएशन को इम्प्रूव किया है, वहीं इसने कश्मीरी लोकल्स को न्यू मिलिटेंसी की ओर पुश किया, यानी कश्मीर मिलिटेंसी अब एक नया रूप लेने लगी है। Local homegrown recruitment, social media द्वारा प्रोपेगेंडा स्प्रेडिंग, आइडियोलॉजिकल शिफ्ट जैसे कई वेरिएबल्स हमें दर्शाते हैं कि कैसे जम्मू एंड कश्मीर मिलिटेंसी ने एक नया रूप धारण किया है। तो दोस्तों, चलिए आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं कि आखिर कैसे मिलिटेंसी ने अपना नेचर चेंज किया है। साथ ही हम जानेंगे कि गवर्नमेंट ने इसे रोकने के लिए क्या मेजर्स लिए हैं। चेंजिंग नेचर ऑफ मिलिटेंसी। दोस्तों, मिलिटेंसी के चेंजिंग नेचर को हम कई फॉर्म्स में देख सकते हैं, जैसे foreign based to local homegrown militancy. दोस्तों, लेट 1980s में कश्मीर मिलिटेंसी की शुरुआत हुई। अफगानिस्तान के हिजबुल मुजाहिदीन से इंस्पायर होकर पाकिस्तान ने 1980s में वाइड स्प्रेड इंसर्जेंसी को इंस्टिगेट किया। 1987 के सो कॉल्ड रिग्ड इलेक्शन ने मानो लोगों का डेमोक्रेसी पर से विश्वास उठा दिया। लोकल कश्मीरी यूथ ने Jammu and Kashmir liberation front join कर स्टेट फोर्सेस पर अटैक करना शुरू किया। रिपोर्ट के अनुसार जम्मू एंड कश्मीर ने प्रोग्रेसिव वायलेंस विटनेस किया, जहां 1989 में 49 इंसिडेंट्स रिकॉर्ड हुए। वहीं 1990 में 1098, 1991 में 2000 और 1992 में 3413। 1993 के बाद इन इंसिडेंट्स का नंबर ग्रेजुअली कम होते हुए 2005 में 806 तक पहुंचा।
2012 के मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के डेटा के अनुसार यह आंकड़ा 220 तक पहुंच गया है। एक्सपर्ट डेविड देवदास के अकॉर्डिंग ये डिक्लाइन इस कारण हुआ क्योंकि वायलेंस से हताश होकर कश्मीरीज ने मिलिटेंट्स को शेल्टर और रिसोर्स प्रोवाइड करने से मना कर दिया था। लेकिन शॉकिंगली 2018 में यह ऑब्जर्व किया गया कि एनकाउंटर्स के दौरान फॉरेन मिलिटेंट्स के मुकाबले ज़्यादा लोकल मिलिटेंट्स मारे गए। ये इंडिकेट करता है कि मिलिटेंसी ने अपना बेस फॉरेन से लोकल होमग्रोन यूथ्स पर शिफ्ट किया है। हमें यह ध्यान देना होगा कि बेस चेंज के साथ मोड ऑफ रिक्रूटमेंट और ट्रेनिंग में भी काफ़ी चेंजेस देखने को मिले हैं। दोस्तों 1990s में मिलिटेंसी रिक्रूटमेंट काफ़ी इंटेंस हुआ करता था। रिक्रूट्स को एलओसी के रफ टेरेन, जंगल्स को क्रॉस कर पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेड कश्मीर में ट्रेन किया जाता था। अफगानिस्तान मुजाहिदीन पाकिस्तान आर्मी के साथ उन्हें वेपन्स जैसे rocket propelled grenade, light machine guns की ट्रेनिंग दी जाती थी। उन्हें सीवियरली डैमेजिंग अटैक्स के लिए ट्रेन किया जाता था। इंटेंस ट्रेनिंग के बाद उन्हें इंडियन साइड ऑफ एलओसी में इन्फिल्ट्रेट करवाया जाता था। वहीं अगर हम न्यू मिलिटेंसी की बात करें तो रिक्रूटमेंट प्रोसेस ईजियर बन गई है। एलओसी हेवली गार्डेड होने के कारण रिक्रूट्स को बॉर्डर क्रॉस नहीं करवाया जा सकता, बल्कि अब सोशल मीडिया पोस्ट द्वारा उनका रिक्रूटमेंट अनाउंस किया जाता है। इस कारण मिलिटेंट्स को पब्लिसिटी मिलने लगी है जो यूथ को आकर्षित करती है। सोशल अपील ने मिलिटेंसी को लोकलाइज बना दिया है। खैर, अच्छी बात यह है कि ओल्ड मिलिटेंसी के मुकाबले न्यू मिलिटेंसी में रिक्रूट्स पुअरली ट्रेंड हैं। उन्हें बेसिक ट्रेनिंग देकर स्मॉल स्केल अटैक्स के लिए तैयार किया जाता है। न्यू रिक्रूट ऑनलाइन पोस्ट जैसे ऑटोमेटिक राइफल के साथ सेल्फी के थ्रू कॉप्स और सिविलियंस को थ्रेटनिंग मैसेज भेजकर फियर क्रिएट करते हैं। दोस्तों, दूसरा इंपॉर्टेंट चेंज हमें नजर आता है फॉरेन और डोमेस्टिक मिलिटेंट्स ग्रुप के आइडियोलॉजिकल सिनर्जी में। 1990s में कई मिलिटेंट ग्रुप ने जन्म लिया, जैसे indigenous groups, Hizbul Mujahideen, JKLF, Al Barq, Al Jihad और फॉरेन ग्रुप्स जैसे लश्कर तोयबा, जैश ए मोहम्मद, हरकत उल अंसर एक्सेट्रा। इस अर्ली फेज में ग्रुप्स के बीच आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस क्लियर थे। इंडिजिनस ग्रुप्स को सब्जुगेटेड रखा जाता था। इसी कारण इंटर और इंट्रा ग्रुप क्लैशेस कॉमन थे, जिसने मिलिटेंट मूवमेंट को वीक बनाया। लेकिन मिलिटेंसी के नए फेज में हमें लोकल और फॉरेन ग्रुप्स में आइडियोलॉजिकल यूनिटी देखने को मिल रही है। सो कॉल्ड कश्मीर कॉज को यूज कर यूनिफाइड फाइट करने की बात हो रही है। जहां पहले कश्मीरीज ने फॉरेन आउटफिट्स को शेल्टर देने से इनकार किया, वहीं आज एलईटी जैसे आउटफिट्स लोकल्स को रिक्रूट कर कश्मीरीज का सपोर्ट हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। कश्मीर कॉज का नाम आगे करके एलईटी जैसे आउटफिट्स ने अपना ज्योग्राफिकल प्रेजेंस बढ़ाया है। जहां पहले ये ग्रुप्स कश्मीर के नदर्न पार्ट्स में एक्टिव थे, अब ये सदर्न कश्मीर जैसे पुलवामा, शोपियान, अनंतनाग में भी डोमिनेट करने लगे हैं। दोस्तों, तीसरा इंपॉर्टेंट चेंज नजर आता है सोशल मीडिया के यूजेज में। सोशल मीडिया न्यू मिलिटेंसी का मोस्ट पावरफुल वेपन माना जाता है। जहां 1990s में प्रेस को फोर्सफुली आर्टिकल्स प्रिंट करने को कहा जाता था, आज सोशल मीडिया के तहत हजारों पिक्चर्स और वीडियोस वायरल किए जा रहे हैं। व्हाट्सएप, टेलीग्राम जैसे इंक्रिप्टेड प्लेटफॉर्म्स को यूज कर इमोशनल पोस्ट डाले जाते हैं, जैसे मिलिटेंट्स के dying declarations, last conversations, training videos etcetera.
फॉल्स नैरेटिव सेट कर जिहाद स्प्रेड करने के लिए कहा जाता है, चाहे वो एलईटी का हाफिज सईद हो या हिजबुल मुजाहिदीन का बुरहान वानी। सभी ने गन कल्चर को प्रमोट कर वायलेंस को जस्टिफाई किया है। उन्होंने सोशल मीडिया को वेपन ऑफ वॉर की तरह यूज किया है। ये आउटफिट्स मिलिटेंट्स की किलिंग्स के लार्ज फ्यूनरल प्रोसेशन को ऑर्गेनाइज कर उन्हें गन सैल्यूट और हीरोज फेयरवेल देकर पब्लिक सेंटिमेंट के साथ खेलते हैं। डेथ्स को ग्लोरीफाई कर यूथ्स को कश्मीर कॉज के लिए लड़ने के लिए कहा जाता है। इन आउटफिट्स ने सोशल मीडिया वॉरियर्स क्रिएट कर ये दिखाया है कि जिहाद आज वर्चुअल स्पेस में पहुंच गया है। इंटरेस्टिंगली बुरहान वानी की किलिंग के बाद गवर्नमेंट क्रैकडाउन को अवॉइड करने के लिए मिलिटेंसी ने सोशल मीडिया यूसेज में कई चेंजेस भी किए हैं, जहां पहले न्यू रिक्रूट्स के फोटो अपलोड होते थे, अब एनोनिमस यानी बेनाम ऑडियो क्लिप्स द्वारा रिक्रूटमेंट अनाउंस किया जाता है। मिनिमम ऑफिस कॉन्टैक्ट करके रिक्रूट्स को लोन वुल्फ अटैक यानी सिंगल हैंडेड अटैक करने के लिए इनकरेज किया जाता है, ऐसा कई रिपोर्ट्स दावा करती हैं। इंटेलिजेंस एजेंसीज को गुमराह करने के लिए बड़े प्लेटफॉर्म जैसे व्हाट्सएप, टेलीग्राम के बजाय छोटे प्लेटफॉर्म जैसे टमटम, नैनबॉक्स को यूज़ किया जाता है। दोस्तों, फोर्थ इंपॉर्टेंट चेंज नजर आता है मिलिटेंसी के कोर आइडियोलॉजी में। कश्मीर मिलिटेंसी ने हमेशा रीजन को यूज़ कर क्राउड को मोबिलाइज किया है, लेकिन इस रिलीजन का यूजेज और एक्सटेंट सक्सेसिवली बढ़ता गया है। इसे हम तीन फेजेस में डिवाइड कर सकते हैं। मिलिटेंट्स के पहले फेज को लीड किया था जेकेएलएफ ने, जो इंडिपेंडेंट जम्मू एंड कश्मीर चाहता था। जिहाद को यूज कर ये इंडिया को कश्मीर से ओवरथ्रो करना चाहता था। पाकिस्तान जेकेएलएफ के इस एंटी पाकिस्तान मर्जर पॉलिसी से नाखुश था। रिस्पॉन्स में उन्होंने कई pro Pakistan militant groups form किए, जिसने मिलिटेंसी की पूरी आइडियोलॉजी चेंज कर दी। इस तरह मिलिटेंसी की सेकेंड फेज में कई प्रो पाकिस्तानी ग्रुप्स फॉर्म हुए, जिन्हें पाकिस्तान के आईएसआई ने ट्रेन किया। यहाँ मिलिटेंसी की आइडियोलॉजी में प्रो इंडिपेंडेंस से प्रो पाकिस्तान की तरफ शिफ्ट देखने को मिला। जम्मू एंड कश्मीर के बिगेस्ट रिलीजियस ग्रुप जमात इस्लामी से इंस्पायर होकर हिजबुल मुजाहिदीन ने पैन इस्लामिक आइडियोलॉजी को प्रमोट किया। नाइनटीन नाइंटीज़ के इंटेंस वायलेंस के कारण कश्मीरीज मिलिटेंसी से दूर हो गए। इसी वैक्यूम को फुल करने के लिए थर्ड फेज ने जन्म लिया। जेईएम, LET, हरकतुल जिहाद अल इस्लामी जैसे ग्रुप्स ने इस फेज को डोमिनेट किया। इस फेज में मिलिटेंसी आइडियोलॉजी प्रो पाकिस्तान से इस्लामिक रूल एस्टैब्लिशमेंट में शिफ्ट हुआ, यानी कश्मीर को खलीफत द्वारा शरिया लॉ के तहत रूल किया जाना चाहिए, ऐसा इनका एम था। इस आइडियोलॉजिकल शिफ्ट ने मिलिटेंसी को ग्लोबल सपोर्ट हासिल करवाया। कई ग्लोबल प्रो खलीफत ग्रुप जैसे अलकायदा, गजवातुल हिंद और आईएसआईएस का इस्लामिक स्टेट ऑफ जे ने आज कश्मीर में फुटहोल्ड बनाया है। इस आइडियोलॉजिकल चेंज ने इंडिया के सिक्योरिटी इश्यूज को और भी कॉम्प्लेक्स बना दिया है। तो दोस्तों, इस प्रकार हमने देखा कि कैसे मिलिटेंसी ने अपना नेचर और मॉडस ऑपरेंडी चेंज किया है। चलिए अब हम एक नजर डालते हैं कि गवर्नमेंट ने इस मिलिटेंसी को एड्रेस करने के लिए कौन से स्टेप्स लिए हैं।
Steps taken by government. दोस्तों, मिलिटेंसी को एड्रेस करने के लिए गवर्नमेंट ने कई हार्ड और सॉफ्ट स्टेप्स लिए हैं। अगर हम हार्ड स्टेप्स की बात करें तो सबसे पहले गवर्नमेंट ने क्रॉस बॉर्डर इन्फिल्ट्रेशन को टैकल करने की कोशिश की है। Pakistan based terrorist groups north Kashmir के माउंटेनियस टेरेन और साउथ कश्मीर के पीर पंजाल रेंज को यूज कर कश्मीर वैली में एंटर करते रहे हैं। गवर्नमेंट ने इसे एड्रेस करने के लिए 3 टियर काउंटर इन्फिल्ट्रेशन ग्रिड बनाया है। इसमें पहला लेयर एलओसी पर इंडियन आर्मी फॉर्म करेगी, सीआरपीएफ और Jammu and Kashmir police second और थर्ड लेयर फॉर्म करेंगी। इसके अलावा anti infiltration obstacle system, AIOS fencing, drones, night vision equipment, thermal imaging devices द्वारा स्मार्ट बॉर्डर मैनेजमेंट भी किया जा रहा है। दूसरा इंपॉर्टेंट मेजर है टेररिस्ट ग्रुप क्रैकडाउन। गवर्नमेंट ने कई काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशंस द्वारा टेररिस्ट ग्रुप को टारगेट किया है। टॉप मिलिटेंट लीडरशिप को एलिमिनेट कर मिलिटेंसी को वीक बनाया जा रहा है। इसके अलावा ओवरग्राउंड वर्कर्स यानी ऐसे सिंपथाइजर्स जो टेररिस्ट को शेल्टर, मोबाइल रिचार्ज और इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, उन पर public safety act, unlawful activities prevention act के तहत स्ट्रिक्ट एक्शंस लिए जा रहे हैं। फरवरी 2019 में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने जमात इस्लामी को अनलॉफुल ऑर्गेनाइजेशन घोषित कर उसे बैन किया था। टेररिस्ट फाइनेंसिंग को रोकने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने टेरर मॉनिटरिंग ग्रुप सेटअप किया है जो टेरर फाइनेंसिंग केसेस को क्लोजली डील करेंगे। इस प्रकार मिलिटेंसी के बैकबोन को नष्ट कर एक हॉलिस्टिक वे में मिलिटेंसी को डिफीट किया जा रहा है। अगर हम सॉफ्ट स्टेप्स की बात करें तो गवर्नमेंट ने कई डेवलपमेंटल इनिशिएटिव्स लॉन्च किए हैं, जैसे पहला है Udan scheme. Ministry of home affairs इस स्कीम को फंड करेगी और नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन इसे इंप्लीमेंट करेगा। इस स्कीम का ऑब्जेक्टिव है जम्मू एंड कश्मीर के यूथ को स्किल प्रोवाइड कराना। रंगराजन कमेटी के रिकमेंडेशन पर इस स्कीम के तहत जम्मू एंड कश्मीर के एजुकेटेड यूथ यानी ग्रेजुएट्स, पोस्ट ग्रेजुएट और 3 ईयर डिप्लोमा होल्डर्स को इंडस्ट्रियल स्किल्स देकर एम्प्लॉयबल बनाया जाएगा। इस तरह यूथ को एम्प्लॉयमेंट देकर उनकी एनर्जी सही डायरेक्शन में चैनलाइज की जाएगी। दूसरा है प्रोजेक्ट हिमायत। इस प्रोजेक्ट को Himayat mission management unit, Jammu and Kashmir state rural livelihood mission, government of Jammu and Kashmir implement करेगी। ये जम्मू एंड कश्मीर के अनएम्प्लॉयड यूथ के लिए placement linked skill training programme है। यूथ को मार्केट डिमांड के अकॉर्डिंग 3 से 12 महीनों में स्किल ट्रेनिंग दी जाएगी। ट्रेनिंग के बाद उन्हें एश्योर्ड प्लेसमेंट देकर उनके एक साल का प्रोग्रेस ट्रैक किया जाएगा। तीसरा इनिशिएटिव है प्रोजेक्ट उम्मीद। ये नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के अंडर एक सब मिशन है जिसे Jammu and Kashmir state rural livelihood society implement करता है। इस प्रोजेक्ट का ऑब्जेक्टिव है स्ट्रॉन्ग ग्रासरूट इंस्टीट्यूशंस बिल्ड करना, जिससे पुअर को लाइवलीहुड और डिसेंट क्वालिटी ऑफ लाइफ मिले। इस डायरेक्शन में जम्मू एंड कश्मीर के 125 सिलेक्टेड ब्लॉक्स में एटलीस्ट 66% रूरल पॉपुलेशन को रीच आउट किया जा रहा है। फोर्थ इनिशिएटिव है प्रोजेक्ट सद्भावना।
इसे इंडियन आर्मी ने winning hearts and mind strategy या वैम्स के अंडर लॉन्च किया है। ये एक इंफॉर्मेशन इनिशिएटिव है जिसके तहत ऑफिसर्स और सोल्जर्स लोकल से इंटरैक्ट कर उनके डे टू डे इश्यूज को सॉल्व करते हैं, जैसे एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए 55 modern English medium goodwill school establish करना, रूरल एरियाज में कनेक्टिविटी इंप्रूव करने के लिए फुट ब्रिजेस बिल्ड करना, विमेन और यूथ एम्पावरमेंट के लिए नेशनल इंटीग्रेशन टूर्स ऑर्गेनाइज करना, water supply schemes, electrification, animal husbandry, primary health care centres द्वारा बेसिक एमिनिटीज प्रोवाइड किए जाने की कवायद इत्यादि। इसके अलावा मिशन पहल, मिशन रीच आउट द्वारा लोकल्स के ग्रीवेंसेस को एड्रेस किया जा रहा है। तो दोस्तों, इस प्रकार गवर्नमेंट और इंडियन आर्मी ने मल्टी प्रॉन्ग्ड अप्रोच को यूज कर मिलिटेंसी इशू को टैकल किया है। अब जानते हैं वे फॉरवर्ड। इन स्टेप्स के बावजूद मिलिटेंसी की समस्या पूरी तरह एलिमिनेट नहीं हुई है। इसे इरेडिकेट करने के लिए गवर्नमेंट कई डोमेन्स में काम कर सकती है। जैसे पहला है district development councils DDC. Fifth अगस्त 2019 को जम्मू एंड कश्मीर से स्टेटहुड हटाने के बाद अब पॉलिटिकल फोकस डीडीसी और ग्रासरूट डेवलपमेंट पर शिफ्ट हुआ है। कई डिकेड्स की पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी सहने के बाद अब डीडीसी के माध्यम से local elected leaders development ensure करेंगे। इस डायरेक्शन में सेंटर को उन्हें पॉलिटिकली और फाइनेंशियली एम्पावर करना चाहिए, साथ ही उन्हें टारगेटेड किलिंग से शील्ड करना चाहिए। लोकलाइट होने के कारण लोगों का इन पर भरोसा होगा और इस ट्रस्ट को यूज कर हम रीजन में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और एक्सट्रीमिस्ट नैरेटिव को काउंटर कर सकते हैं। दूसरा डोमेन है सोशल मीडिया। दोस्तों, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में सोशल मीडिया मिस इन्फॉर्मेशन और प्रोपेगेंडा का इंपॉर्टेंट टूल बन गया है, जहां तक गवर्नमेंट ने रिएक्टिव टैक्टिक्स यूज किए हैं, जैसे blanket bans, censorship of extremist content. अब जरूरत है प्रोएक्टिव मेजर्स की। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से काउंटर नैरेटिव बनाया जा सकता है। जैसे अगर कोई मिस इन्फॉर्मेशन सोशल मीडिया पर पोस्ट होती है तो एआई की मदद से तुरंत एम्पेरिकल फैक्ट्स देकर उस इंफॉर्मेशन को झूठ प्रूव करना चाहिए। तीसरा डोमेन है टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से नॉर्मलसी की सिचुएशन को क्रिएट करना। मिलिटेंसी के कारण हम रीजन को डीमिलिटराइज तो नहीं कर सकते, लेकिन रिलेटिवली पीसफुल रीजन्स में unmanned aerial vehicles, night thermal cameras, infrared devices और सैटेलाइट इमेजेस की मदद से सर्वेलेंस किया जा सकता है। इससे ट्रूप्स के प्रेजेंस को कम कर हम एक प्रकार का नॉर्मलसी ला सकते हैं। फोर्थ डोमेन है एजुकेशन। अगर हमें long term anti militancy narrative build करना है तो एजुकेशन एक इंपॉर्टेंट टूल है। 2019 से पहले जम्मू एंड कश्मीर में एजुकेशन स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आया करता था। इस कारण जम्मू एंड कश्मीर और रेस्ट ऑफ इंडिया के करिकुलम में काफी डिफरेंस नजर आता था। हिस्टोरिकल डिस्टॉर्शन और अनफैमिलियरिटी जैसे कई इश्यूज सामने आते थे। 2019 के बाद एजुकेशन सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर आ गया। अब एनसीईआरटी की मदद से यूनिफॉर्म सिलेबस डिजाइन कर नेशनल सेंटिमेंट डेवलप किया जा रहा है। वर्चुअल स्पेस में pre recorded educational videos provide करना चाहिए, जिससे अनरेस्ट के दौरान एजुकेशन डिसरप्ट ना हो।
कंक्लूजन। तो दोस्तों, इस प्रकार हमने देखा कि कैसे मिलिटेंसी ने अपने आप को चेंज कर ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में एक नया रूप धारण किया है। इसे रूट से रिमूव करने के लिए हमें सभी स्टेक होल्डर्स को साथ में लेके चलना होगा। ट्रस्ट डेफिसिट हटाने के लिए डेमोक्रेटिक पार्टिसिपेशन और प्रो डेवलपमेंट पॉलिसीज को बढ़ावा देना होगा। Smart border management, good governance जैसे स्टेप्स लेकर लोगों का दिल जीत कर हम जम्मू एंड कश्मीर में लास्टिंग पीस ला सकते हैं। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के बारे में ये तो आप सभी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम से जुड़ी फिल्में और वेब सीरीज देखकर काफ़ी खुश होते होंगे। सत्या और कंपनी से लेकर मिर्जापुर और सेक्रेड गेम्स तक सभी अपने स्पेशल जॉनरा की वजह से दर्शकों के बीच काफ़ी लोकप्रिय रहीं। शायद शायद इन्हें देख के आपके मन में ये विचार भी आता होगा कि भाई वाह, भौकाल हो तो ऐसा हो। लेकिन बाकी हर फिल्म या वेब सीरीज की तरह ये सब भी कोरी कल्पना से ज़्यादा कुछ नहीं है। असल में ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की दुनिया अपने आप में एक काफ़ी डार्क और समाज के लिए बड़ा अभिशाप है, क्योंकि ना केवल ये क्राइम नेटवर्क के फैलाव को सिस्टमैटिकली ऑर्गेनाइज करके दुनिया के कोने-कोने तक पहुंचाती हैं, बल्कि सोसाइटी का सोशल और मोरल डिग्रेडेशन भी करती हैं। एक समय में किडनैपिंग, एक्सटॉर्शन और लूट से शुरू हुआ ऑर्गेनाइज्ड क्राइम आज drugs, smuggling, sex trafficking, fake money rackets इत्यादि से लेकर आर्म्स ट्रैफिकिंग और टेररिज्म तक जा चुका है। ऐसे में ये हमारे देश के लिए तो एक इंटरनल और एक्सटर्नल सिक्योरिटी थ्रेट है ही, पर साथ में ये ग्लोबल लेवल पर भी एक मेनेसिंग बिजनेस बन चुका है, जिसका किसी भी अन्य मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की तरह ही अपना एक कॉर्पोरेट सेटअप और बाकी से अलग अपना बिजनेस मॉडल है। ऐसे में हमारे लिए ये ज़रूरी हो जाता है कि हम इस विषय की गंभीरता को समझें और साथ ही ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के असल रूप को पहचानें, क्योंकि तभी हम इस पर काबू पा पाएंगे। तो चलिए आज हम इसी विषय को करीब से जानने का प्रयास करते हैं। How can we define organised crime? दोस्तों, ये तो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम एक ब्रॉडर टर्म है जिसके एस्पेक्ट्स और डायमेंशंस बदलते वक्त के साथ बदलते रहते हैं। उदाहरण के लिए आईटी या इंटरनेट युग के पहले किसी ने इंटरनेट टेररिज्म या टेली फ्रॉड स्कैंडल रैकेट्स के बारे में सुना भी नहीं था, लेकिन आज ये ऑर्गेनाइज्ड क्राइम सिंडिकेट के एक प्रोमिनेंट एस्पेक्ट का हिस्सा है। ऐसे में ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को परिभाषित करना आसान नहीं है, ना ही इसकी कोई एक स्टैंडर्ड और इंक्लूसिव डेफिनेशन हो सकती है। लेकिन फिर भी भारत के इतिहास में ऑर्गेनाइज्ड क्राइम और सो कॉल्ड अंडरवर्ल्ड सिंडिकेट से सबसे ज़्यादा अफेक्टेड रहे महाराष्ट्र स्टेट द्वारा बनाए गए Maharashtra control of organised crime act 1999 में हमें ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की डेफिनेशन देखने को मिलती है। इसके अनुसार एक इंडिविजुअल द्वारा अकेले या किसी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम सिंडिकेट के साथ मिलकर या उसके बिहाफ पर किया हुआ कोई भी क्राइम ऑर्गेनाइज्ड क्राइम कहलाता है। लेकिन ये ज़रूरी है कि इस कमिटेड क्राइम में वायलेंस किया गया हो या थ्रेट ऑफ वायलेंस या फिर इंटिमिडेशन और कोअर्शन या किसी भी दूसरे अनलॉफुल मीन्स का इस्तेमाल हुआ हो। साथ ही इन सभी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ को करने का अल्टीमेट एम भी पेक्यूनरी बेनिफिट्स या कोई अनड्यू इकोनॉमिक या फिर किसी भी तरह का अनड्यू एडवांटेज हासिल करना होना चाहिए।
ऐसे में हम देख सकते हैं कि इस एक्ट के माध्यम से ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को ब्रॉडेस्ट पॉसिबल वे में डिफाइन करने की कोशिश की गई है। वहीं UN convention against transnational organised crime द्वारा हमें ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल ग्रुप की भी डिटेल डेफिनेशन देखने को मिलती है, जिसे परिभाषित करते हुए यूएनसीटीओसी बताती है कि एक स्ट्रक्चर्ड ग्रुप तीन या उससे ज़्यादा लोगों का ऐसा समूह है जो एक टाइम पीरियड में मिलजुल कर एक या उससे ज़्यादा सीरियस क्राइम्स या ऑफेंसेस को अंजाम देते हैं, जिसके पीछे उनका उद्देश्य डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फाइनेंशियल और दूसरे मटेरियल बेनिफिट्स ऑब्टेन करना होता है। वहीं यूएनसीटीओसी अपने द्वारा दी गई ऑर्गेनाइज क्राइम की इस डेफिनेशन में प्रयुक्त हुए कुछ टर्म्स को भी क्लियरली डिफाइन करता है, जिसके अनुसार स्ट्रक्चर्ड ग्रुप वो ग्रुप है जिसमें फॉर्मल हायरार्की या मेंबरशिप की कंटिन्यूटी रिक्वायर्ड नहीं है। इसीलिए वो सभी लूजली एफिलिएटेड ग्रुप्स जिसमें इनके मेंबर्स के लिए फॉर्मली डिफाइंड रोल्स या डिफाइंड हायरार्की नहीं होती है, वो सब भी ऑर्गेनाइज क्राइम के इस अम्ब्रेला टर्म के अंडर आते हैं। यही नहीं, यूएनसीटीओसी उन सभी क्राइम्स को सीरियस क्राइम्स मानता है जिसके अंडर कम से कम चार साल के इम्प्रिजनमेंट का प्रावधान है, जबकि भारत के कानून के अनुसार सीरियस क्राइम के कैटेगराइजेशन के लिए इम्प्रिजनमेंट का ये टर्म कम से कम पाँच साल का है। इसके अलावा organised crime convention organised crime के ट्रांसनेशनल एस्पेक्ट को भी डिफाइन करता है, जिसके अनुसार एक ऑफेंस या क्राइम तब ट्रांसनेशनल माना जाना चाहिए अगर वो एक से ज़्यादा नेशंस या स्टेट में कमिट किया गया हो, या फिर भले ही वो एक ही नेशन में कमिट किया गया हो लेकिन उसकी प्रिपरेशन, प्लानिंग, डायरेक्शन और कंट्रोल का सब्सटेंशियल पार्ट किसी अन्य नेशन या स्टेट में किया गया हो, या फिर भले ही उसे एक नेशन पे कमिट किया गया हो लेकिन इस क्राइम एक्टिविटी में इन्वॉल्व या इसके लिए रिस्पॉन्सिबल ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल ग्रुप एक से ज़्यादा नेशंस में एक्टिवली ऑपरेट करते हैं, या फिर भले ही ये एक्ट को किसी एक स्टेट या नेशन में कमिट किया गया हो लेकिन इस क्रिमिनल एक्ट का सब्सटेंशियल इफेक्ट दूसरे स्टेट या नेशन पर भी पड़ा हो। इन सभी स्थितियों में एक एक्ट ऑफ क्राइम को ट्रांसनेशनल क्राइम माना गया है। दोस्तों, अब ये तो हुई organised crime, organised criminal groups और ट्रांसनेशनल क्राइम की डेफिनेशन की बात। अब हम अपने इस डिस्कशन में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम और टेररिज्म में क्या सिमिलैरिटीज और डिफरेंसेस हैं। Similarities and differences between organised crime and terrorism. दोस्तों, हम आपको बता दें कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को ऑर्गेनाइज्ड क्राइम मेनली दो वजहों से कहा जाता है। पहला कारण ये कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम का पूरा नेटवर्क एक वेल डिफाइंड सिस्टम के तहत चलता है, जहां हर एक्टर के रोल्स और ड्यूटीज डिफाइंड होते हैं। दूसरा ये कि ये पूरा ऑर्गेनाइज सिस्टम या ऑर्गेनाइजिंग प्रिंसिपल वेल डिफाइंड होता है। अगर हम ऑर्गेनाइज्ड क्राइम और टेरर ग्रुप्स में अंतर ढूंढने की कोशिश करें तो हम पाते हैं कि जहां एक ओर टेररिस्ट का मेन मकसद आइडियोलॉजिकल और पॉलिटिकल गोल्स अचीव करना होता है, वहीं ऑर्गेनाइज्ड क्राइम का मेन मकसद इकोनॉमिक और प्रॉफिट अर्निंग होता है। इसके अलावा ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के लिए वायलेंस का इस्तेमाल केवल इकोनॉमिक इंटरेस्ट को सर्व करने के लिए होता है, पर वायलेंस का इस्तेमाल ये गैंग्स जनरली एक्सट्रीम सर्कमस्टेंसेस में ही करते हैं।
कई ऐसे प्रकार के ऑर्गेनाइज गैंग्स भी होते हैं जो बिना वायलेंस के भी अपने इंटरेस्ट और गोल्स को अचीव करते हैं, जबकि टेररिज्म के लिए ये वायलेंस एसेंशियल रिक्वायरमेंट है और वायलेंस उसका इंट्रिंसिक हिस्सा है। इसके अलावा हम ये भी कह सकते हैं कि जिस प्रकार से बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस अपने प्रॉफिट मोटिव्स को अचीव करने के लिए एक सिस्टमैटिक तरीके से अपने रूल्स और रेगुलेशन को फॉलो करते हैं और ट्रस्ट बेस्ड सिस्टम को एस्टैब्लिश करते हैं, वैसे ही ऑर्गेनाइज क्राइम भी एक वेल ऑर्गेनाइज सिस्टम के तहत ट्रस्ट बेस्ड सिस्टम है। फर्क केवल इतना है कि नॉर्मल बिजनेसेस लीगल डोमेन्स में ऑपरेट करते हैं, लेकिन ऑर्गेनाइज क्राइम इलीगल डोमेन में होता है। वहीं टेररिज्म लार्जली कोएर्शन और थ्रेट का इस्तेमाल कर अपने गोल्स को अचीव करता है और टेररिज्म ऑर्गेनाइज भी हो सकता है और अनऑर्गेनाइज भी। टेररिज्म और ऑर्गेनाइज क्राइम में अंतर सिर्फ इतना ही है, जबकि इनमें सिमिलैरिटीज ये हैं कि ये दोनों ही वायलेंस का इस्तेमाल अपने गोल्स को अचीव करने के लिए करते हैं। यही नहीं, आज के दौर में तो ऑर्गेनाइज क्राइम नेटवर्क और टेररिस्ट दोनों एक दूसरे के नेटवर्क का इस्तेमाल करते हुए एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप स्टैब्लिश कर चुके हैं। कई एरियाज में तो टेररिस्ट ग्रुप ने खुद को सस्टेन करने के लिए ऑर्गेनाइज क्राइम नेटवर्क में खुद को झोंक दिया है। वहीं कई जगहों में ऑर्गेनाइज क्रिमिनल ग्रुप्स ने टेरर का सहारा लेकर खुद को सस्टेन करने की कोशिश की है। ऐसे में टेररिस्ट गैंग्स और ऑर्गेनाइज क्रिमिनल गैंग्स में क्लियर अंतर बना पाना लार्जली थ्योरेटिकल है, बट इन प्रैक्टिस ये काम आज काफ़ी कठिन हो गया है। उदाहरण के तौर में हम अफगानिस्तान की बात कर सकते हैं, जहां तालिबान और उसके कई नेता डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ओपियम ट्रेड में इन्वॉल्व पाए गए हैं। नॉर्थ ईस्ट इंडिया के बारे में इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स बताती हैं कि वहां के कई इंसर्जेंट्स और टेरर ग्रुप्स आज एक्टिवली और डायरेक्टली ऑर्गेनाइज क्राइम का हिस्सा हैं और दोनों में डिफ्रेंशिएट कर पाना कठिन है। इसके साथ ही अगर हम ऑर्गेनाइज क्राइम और टेररिज्म के बीच रिलेशनशिप को समझने की कोशिश करें तो वो ब्रॉडली तीन प्रकार के हैं। पहला प्रकार वो जहां टेरर ग्रुप्स और ऑर्गेनाइज क्राइम में कोई लिंक नहीं होता और दोनों इंडिपेंडेंटली ऑपरेट करते हैं। ये फिनोमिनन लार्जली तब देखा जाता था तब टेररिज्म की एक्चुअल शुरुआत हुई थी, यानी कि एटीज़ और नाइन्टीज़ के दशक में। दूसरा प्रकार है जहां टेरर ग्रुप्स और ऑर्गेनाइज क्रिमिनल गैंग्स अपनी इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी को मेंटेन करते हैं, लेकिन वो आपस में एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप शेयर करते हैं और एक दूसरे की मदद से फलते फूलते हैं। एक दूसरे के कॉन्टैक्ट्स और नेटवर्क्स का इस्तेमाल करना, फंडिंग और नेटवर्क्स का प्रोवाइड करना, ये सब इस तरह के रिलेशनशिप में देखा जाता है। तीसरा और आखिरी टाइप वो है जहां ये दोनों ग्रुप्स आपस में मर्ज हो जाते हैं और दोनों की इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी स्टैब्लिश कर पाना मुश्किल हो जाता है, यानी कि टेरर ग्रुप्स ऑर्गेनाइज क्राइम भी करते हैं और ऑर्गेनाइज्ड गैंग्स टेररिस्ट भी बन जाते हैं। कहते हैं कि डी कंपनी ने 1993 की मुंबई ब्लास्ट के बाद यही रूप अपनाया था, जहां एक ऑर्गेनाइज्ड गैंग एक टेररिस्ट ग्रुप में तब्दील हो गया। ऐसा ही नॉर्थ ईस्ट के टेरर ग्रुप्स धीरे धीरे ऑर्गेनाइज्ड गैंग्स भी बन गए। दोस्तों, अब आगे बढ़ते हुए हम देखते हैं कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के कितने टाइप्स हैं।
हालांकि जैसा हमने आपको बताया कि ऑर्गेनाइज क्राइम के डायमेंशंस को इनलिस्ट करना कोई आसान काम नहीं है, क्योंकि आज के बदलते समय में ये भी अपने स्ट्रक्चर और मॉडस ऑपरेंडी में बदलाव कर रहे हैं। फिर भी हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर कन्वेंशनली ऑर्गेनाइज क्राइम ग्रुप्स के प्रकार कौन-कौन से हैं। टाइप्स ऑफ ऑर्गेनाइज क्राइम। सबसे पहला है drug abuse and drug trafficking. दोस्तों, देश दुनिया में फैली ड्रग अब्यूज की समस्या से तो आप भली भांति परिचित होंगे कि कैसे नशे की लत आज न केवल हमारे युवा वर्ग का भविष्य बर्बाद कर रही है, बल्कि सारी दुनिया में इस क्राइम से जुड़े ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल ग्रुप्स फैले हुए हैं। लेकिन शायद आपको ये बात जानकर आश्चर्य होगा कि ये सभी किसी न किसी रूप में आपस में जुड़े हुए हैं। ऐसे में ये दुनिया के सबसे सीरियस और सबसे वाइडली फैले ट्रांसनेशनल ऑर्गेनाइज्ड क्राइम्स में से एक है। अगर हम भारत की ज्योग्राफिकल लोकेशन पर ही गौर करें तो हम पाएंगे कि ये गोल्डन ट्रायंगल और गोल्डन क्रेसेंट में मौजूद कंट्रीज के पास ही स्थित है। ऐसे में भारत को यहाँ से वेस्टर्न वर्ल्ड भेजे जाने वाले नारकोटिक ड्रग्स के लिए एक ट्रांजिट पॉइंट की तरह इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, यहाँ हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि थाईलैंड, लाओस और म्यांमार से मिलकर बना गोल्डन ट्रायंगल और अफगानिस्तान, ईरान और पाकिस्तान से मिलकर बना गोल्डन क्रिसेंट एशिया में ओपियम प्रोडक्शन और सप्लाई चेन के लिए जाने जाते हैं। ऐसे में इनके बीच स्थित भारत के लिए अपने आप को इस ड्रग सप्लाई चेन से दूर रखना मुश्किल हो रहा है। इससे एक तरफ सोसाइटी में ड्रग मैनेज बढ़ता जा रहा है, तो वहीं दूसरी ओर ड्रग स्मगलिंग और ट्रेड दूसरे क्राइम्स के लिए भी एक फाउंडेशन का काम करते हैं। यही नहीं, गोल्डन क्रिसेंट से होने वाले ड्रग बिजनेसेस यहाँ के टेरर ऑर्गेनाइजेशंस के लिए रेवेन्यू और इनकम का मुख्य जरिया है। ऐसे में इस पर काबू पाना भारत की इंटरनल और एक्सटर्नल सिक्योरिटी इंश्योर करने के लिए ही नहीं, बल्कि वर्ल्ड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए भी बेहद ज़रूरी है। स्मगलिंग। दोस्तों, क्लैंडस्टीन या गुपचुप तरीके से किए जाने वाले अनरिकॉर्डेड ट्रेड को स्मगलिंग कहा जाता है। ये एक प्राइम इकोनॉमिक ऑफेंस तो है ही, इसके अनरिकॉर्डेड नेचर की वजह से इसके माध्यम से इलीगल सब्जेक्ट्स जैसे आर्म्स, करेंसी, ड्रग्स इत्यादि को भी एक स्थान से दूसरे स्थान पहुंचाने का काम किया जाता है। ऐसे में ये बाकी सभी इलिसिट ट्रेड के लिए स्मगलिंग एक सप्लाई चेन की तरह काम करता है। अब भारत, जिसकी कोस्ट लाइन 7500 किलोमीटर से भी ज़्यादा की है और साथ में नेपाल और भूटान के साथ जिसके ओपन बॉर्डर्स हैं और म्यांमार और बांग्लादेश के साथ जिसके पोरस बॉर्डर्स हैं, उसके लिए स्मगलिंग पर रोक लगाना और भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि जब तक इस पर पूरी तरह रोक नहीं लगाई जाएगी तब तक भारत के internal security के दूसरे इश्यूज और कंसर्न्स भी पूरी तरह सॉल्व नहीं हो पाएंगे। क्योंकि चाहे वो इशू ड्रग्स का हो या फिर नक्सलाइट्स को मिलने वाले आर्म्स का या फिर इलीगल चाइनीज प्रोडक्ट्स और काउंटरफिट करेंसी का, सबके तार स्मगलिंग से ही जुड़े हैं।
अगला मुद्दा है मनी लॉन्ड्रिंग और हवाला का। दोस्तों, मनी लॉन्ड्रिंग और हवाला का प्रयोग इलीगली डिराइव्ड ब्लैक मनी को अलग अलग जरियों से व्हाइट एंड इलीगल करेंसी में कन्वर्ट करने का एक जरिया है। ऐसे में जहां एक और ये टैक्स इवेजन से जुड़ा एक फाइनेंशियल फ्रॉड तो है ही, वहीं दूसरी ओर ये बाकी सभी इलिसिट ट्रेड्स और ऑर्गेनाइज क्राइम के लिए सीड कैपिटल प्रोवाइड करने का भी काम करता है। इसके बारे में हमने डिटेल में चर्चा अपने पिछले वीडियो में ऑलरेडी करी हुई है। अब बात करते हैं आर्म्स प्रोलिफरेशन और ट्रैफिकिंग की। दोस्तों, लाइट आर्म्स प्रोलिफरेशन और इसकी ट्रैफिकिंग एक ग्लोबल फिनोमिनन है जिसके फुटप्रिंट्स हमें अलग अलग स्केल पे दुनिया के हर रीजन में देखने को मिलते हैं, जिसके चलते ऑर्गेनाइज क्राइम के सेगमेंट ने ह्यूमन लाइफ्स के साथ साथ हमारे सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट पर भी इतना बुरा असर डाला है कि उसे शायद हम ठीक तरीके से कैलकुलेट भी नहीं कर सकते। ये जहां एक और सभी तरह के इलीगल क्राइम सिंडिकेट को फायर पावर प्रोवाइड करता है, तो वहीं दूसरी ओर आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट्स और ग्लोबल टेररिज्म को भी बूस्ट देता है। ऐसे में हम समझ सकते हैं कि इसे रोका जाना कितना ज़रूरी है। किडनैपिंग फॉर रैंसम भी एक तरह का ऑर्गेनाइज क्राइम है। दोस्तों, आपने फिरौती के लिए किडनैपिंग की घटनाओं के बारे में तो सुना ही होगा कि कैसे कुछ क्रिमिनल्स इलिसिट मॉनेटरी बेनिफिट्स के लिए हाई प्रोफाइल इंडिविजुअल से लेकर कॉमन इंडिविजुअल्स तक की किडनैपिंग करके रैंसम कलेक्ट करते हैं। बल्कि इस काम में तो हाईली ऑर्गेनाइज्ड क्राइम सिंडिकेट्स और गैंग्स भी एक्टिव हैं, जो कभी-कभी इंटर स्टेट किडनैपिंग्स को भी अंजाम देते हैं। इसके अलावा कॉन्ट्रैक्ट किलिंग्स भी क्रूशियल ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की लिस्ट में आता है। दोस्तों, आर्म्स और ब्लैक मनी प्रोलिफरेशन के बल पे ही ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की एक सब कैटेगरी डेवलप हुई है, जिसके अंडर मॉनेटरी कंसिडरेशंस या इलिसिट पॉलिटिकल पावर अचीव करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट किलिंग्स को अंजाम दिया जाता है, जिसे कॉन्ट्रैक्ट किलिंग या आम बोलचाल की भाषा में सुपारी किलिंग कहते हैं। इसके लिए सिस्टमैटिकली शूटर्स को रिक्रूट करने से लेकर प्रोफेशनल गैंग बिल्डिंग तक सब कुछ किया जाता है। एक टाइम में इंडिया का कमर्शियल कैपिटल मुंबई इस तरह की कॉन्ट्रैक्ट किलिंग का हब हुआ करता था, लेकिन आज ये देश के रूरल और अर्बन एरियाज तक भी पहुंच गया है, जहां आपसी लड़ाई झगड़े से लेकर बिजनेसमैन से होने वाले एक्सटॉर्शंस तक में कॉन्ट्रैक्ट किलिंग का सहारा लिया जाता है। यही नहीं, भारतीय राजनीति के इतिहास में बहुत से सो कॉल्ड बाहुबली नेता भी इस क्राइम से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जुड़े पाए गए हैं। अब चर्चा human trafficking for prostitution and organ harvesting की। दोस्तों, ऑर्गेनाइज क्राइम के इस दलदल में एक इंसान दूसरे इंसान को भी बेचने के लिए तैयार है। यही कारण है कि आज दुनिया भर में प्रोस्टिट्यूशन और ह्यूमन ऑर्गन्स के हार्वेस्टिंग के लिए मानव तस्करी एक फुल फ्लेज्ड बिजनेस बन चुका है, जो सोसाइटी के लिए एक मेहनत तो है ही, लेकिन मोरल ग्राउंड्स पर भी किस कदर डिस्टॉर्टेड है ये शायद आप खुद ही समझ रहे होंगे।
दोस्तों, ये तो आप काले धन या ब्लैक मनी के बारे में जानते ही होंगे कि कैसे लोग गैर कानूनी तरीकों से कमाया हुआ पैसा या फिर अपनी इनकम पे देने वाले लीगल टैक्स को बचाने के लिए अलग-अलग इलिसिट वेज के जरिए धन संचय करते हैं, जिसे ब्लैक मनी कहा जाता है। अब इसे ब्लैक मनी की संज्ञा देने का एक कारण ये भी है कि इस तरह का पैसा कभी आसानी से खर्च नहीं किया जा सकता, क्योंकि जैसे ही ये illegally stacked money law enforcement agencies की नज़रों में आएगा, वैसे ही इनके ओनर के अगेंस्ट लीगल एक्शंस उठा लिए जाएंगे, जिनके बारे में आप आए दिन खबरों में पढ़ते ही होंगे कि कैसे भारत की law enforcement agencies tax evasion या इलीगल एक्टिविटीज से इकट्ठा की हुई संपत्ति के अगेंस्ट एक्शंस लेती रहती हैं, जिनके बारे में हम अपने आने वाले लेक्चर्स में डिटेल में चर्चा करेंगे। लेकिन ब्लैक मनी की इन खबरों के बीच में आपने खबरों में मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में भी ज़रूर सुना होगा, वही जिससे रिलेटेड केसेस के चलते बीते एक साल में देश की बहुत सी जानी मानी सेलिब्रिटीज और एक्ट्रेसेस के नाम मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े केसेस में सामने आते रहे हैं। पर आखिरकार होती क्या है ये मनी लॉन्ड्रिंग? आइए हम सबसे पहले ये जान लेते हैं। What is money laundering? दोस्तों, जब आपके कपड़े गंदे हो जाते हैं तो आप क्या करते हैं? अब आप कहेंगे कि ये कैसा सवाल है। जाहिर सी बात है कि गंदे कपड़ों को फिर से इस्तेमाल में लेने के पहले उन्हें अच्छी तरह से धोना या लॉन्डर करना ज़रूरी होता है। ठीक वैसे ही इलीगल एक्टिविटीज़ या एक्चुअल लीगल इनकम को छुपाकर टैक्स इवेजन करके जमा की गई डर्टी या ब्लैक मनी को लीगली इस्तेमाल करने के पहले क्लीन या वाइट मनी में कन्वर्ट करना ज़रूरी है, और ब्लैक या डर्टी मनी के वाइट या क्लीन मनी में कन्वर्जन को ही मनी लॉन्ड्रिंग कहते हैं। हालांकि ये प्रोसेस उतनी आसान नहीं है जितनी सुनाई देती है, बल्कि ये एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है जिसके बहुत से अलग-अलग सबसेट्स हैं। ऐसे में प्रश्न ये उठता है कि आखिर ऐसे ब्लैक मनी को वाइट मनी में लॉन्डर कैसे किया जाता है। तो चलिए अब हम इस गुत्थी को भी सुलझा लेते हैं। The modus operandi of money laundering. दोस्तों, कन्वेंशनली मनी को लॉन्डर करने के तीन स्टेजेस माने जाते हैं। आइए हम एक एक करके इनके बारे में भी डिटेल में चर्चा कर लेते हैं। प्लेसमेंट स्टेज। मनी लॉन्ड्रिंग की पहली स्टेज है प्लेसमेंट स्टेज। ये मनी लॉन्ड्रिंग की पूरी प्रोसेस की सबसे रिस्कियस्ट स्टेज है, क्योंकि इसमें गैर कानूनी तरीकों से डिराइव्ड या अर्न्ड कैश फंड को फाइनेंशियल सिस्टम में खपाया या इंट्रोड्यूस किया जाता है। ऐसे में एक बड़ा कैश अमाउंट एक साथ सिस्टम में इंट्रोड्यूस करने से लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज की नज़रों में आने का खतरा बना रहता है। यही कारण है कि इस इलिसिट मनी के लार्ज कैश अमाउंट्स के छोटे-छोटे हिस्से करके उन्हें स्मॉलर अमाउंट्स में धीरे-धीरे या अलग-अलग रास्तों से फाइनेंशियल सिस्टम में इंट्रोड्यूस किया जाता है। इसके लिए छोटे अमाउंट्स को बैंक में डायरेक्ट कैश डिपॉजिट करने से लेकर चेक्स और मनी ऑर्डर्स जैसे मॉनेटरी इंस्ट्रूमेंट्स का भी प्रयोग किया जाता है। इन तरीकों का इस्तेमाल करके एक बार ये इलिसिट कैश प्लेसमेंट स्टेज में फाइनेंशियल स्टेज में इंट्रोड्यूस हो गया तो फिर बारी आती है दूसरी स्टेज की।
तो चलिए अब हम मनी लॉन्ड्रिंग के सेकेंड स्टेज के बारे में भी जान लेते हैं। सेकेंड स्टेज है लेयरिंग स्टेज। दोस्तों, मनी लॉन्ड्रिंग के इस स्टेज में पहली स्टेज से फाइनेंशियल सिस्टम में इंट्रोड्यूस की गई इलिसिट मनी के सोर्स को छुपाने का काम किया जाता है। इसके लिए इस मनी के एक्चुअल इलीगल सोर्स को अनट्रेसेबल बनाने के लिए लेयरिंग या कैमोफ्लाज टेक्निक का इस्तेमाल होता है, जिसके जरिए इन ट्रांजैक्शंस को ऐसे कॉम्प्लेक्स और मल्टीलेटरल फाइनेंशियल पाइपलाइंस के जरिए घुमाया जाता है कि लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज द्वारा इस ब्लैक मनी के सोर्स को फॉलो करना नामुमकिन हो जाए। इस लेयरिंग के लिए मनी लॉन्ड्रर्स अलग-अलग तरीकों का इस्तेमाल करते हैं। तो आइए हम उनके तरीकों को भी समझ लेते हैं। सोर्स की लेयरिंग के लिए बड़े कैश को स्मॉल अमाउंट्स में डिवाइड करके बहुत से वेरिएबल अमाउंट के बैंक ट्रांजैक्शंस किए जाते हैं। इन बैंकिंग ट्रांजैक्शन को वायर ट्रांसफर के जरिए अलग-अलग अमाउंट में अलग-अलग बैंक्स और कई बार अलग-अलग खाता धारकों या बैंक अकाउंट होल्डर्स के नाम से मल्टीपल साइकिल में डिपॉजिट किया जाता है, जिसमें अक्सर ऐसे बैंक अकाउंट का इस्तेमाल होता है जो अलग-अलग देशों में हो। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि ये ट्रांजैक्शन किसी एक इन्फोर्समेंट एजेंसी के अधिकार क्षेत्र में ना आकर मल्टीपल रेगुलेटिंग अथॉरिटीज के बीच के उलझे हुए नेटवर्क से बचकर निकल जाएं। यही नहीं, कंट्री के चेंज हो जाने से करेंसी ऑफ डिपॉजिटर भी अपने आप चेंज हो जाता है। उदाहरण के लिए इंडिया से यूएसए भेजा गया पैसा भले ही रुपी के फॉर्म में फाइनेंशियल सिस्टम में इंट्रोड्यूस हुआ हो, लेकिन अगर अकाउंट होल्डर इस पैसे को यूएसए के अपने अकाउंट से विड्रॉ करेगा तो ये डॉलर में अपने आप कन्वर्ट हो चुका होगा, जिससे इस ब्लैक मनी की ट्रेसेबिलिटी और भी मुश्किल हो जाएगी। इस ब्लैक मनी के लेयरिंग के लिए सिर्फ कन्वेंशनल फाइनेंशियल सिस्टम या बैंक अकाउंट्स ही नहीं, बल्कि हाई वैल्यू आइटम्स भी यूज किए जाते हैं। उदाहरण के लिए houses, paintings, yacht, diamonds, vintage car और गोल्ड को खरीद कर ब्लैक मनी को इन हाई वैल्यू आइटम्स में बदल दिया जाता है। यही नहीं, अक्सर ब्लैक मनी ट्रांसफर को गुड्स और सर्विसेज के पेमेंट के तौर पे भी दिखाया जाता है। उदाहरण के लिए अगर पर्सन ए को पर्सन बी तक ब्लैक मनी पहुंचाना है तो पर्सन ए ट्रांजैक्शन डॉक्यूमेंट के माध्यम से शो करेगा कि उसने पर्सन बी से उसकी बनाई हुई एक पेंटिंग खरीदी है। भले ही पर्सन बी की पेंटिंग की एक्चुअल मार्केट वैल्यू मिट्टी के समान हो, लेकिन उसे गोल्ड स्टैंडर्ड पर खरीद कर इलिसिट मनी ट्रांसफर को जस्टिफाई किया जाता है। दोस्तों, इन तरीकों का इस्तेमाल करके लेयर किए हुए ब्लैक मनी को अब थर्ड स्टेज पे पहुंचाया जाता है। तो चलिए अब हम मनी लॉन्ड्रिंग की इस थर्ड स्टेज के बारे में भी जान लेते हैं। थर्ड स्टेज है इंटीग्रेशन स्टेज। दोस्तों, मनी लॉन्ड्रिंग के इस स्टेज पर इसके पहले दो स्टेजेस पे अलग-अलग तरीकों से डिसोसिएट किए हुए ब्लैक मनी को फिर से इंटीग्रेट करके फाइनली लेजिटिमेट बना दिया जाता है, जिससे पूरी black money legitimate white money में बदल जाती है। ऐसे में अब इसके इस्तेमाल में कोई कानूनी अड़चन नहीं रह जाती, क्योंकि अलग-अलग रास्तों से बीते दो स्टेजेस पे लॉन्डर होने के बाद इलेजिटिमेट मनी का एक्चुअल इलिसिट सोर्स ट्रेस ही नहीं किया जा सकता। यही कारण है कि बीते दो स्टेजेस में यूज किए गए डिफरेंट रूट्स के कॉम्प्लेक्स पेपर ट्रेल्स को इकट्ठा किए बिना लॉ एनफोर्समेंट बॉडीज के लिए मनी लॉन्ड्रिंग के इस थर्ड स्टेज पे ब्लैक मनी को ट्रेस करना लगभग इम्पॉसिबल हो जाता है। दोस्तों, यहाँ तक हमने मनी लॉन्ड्रिंग की मॉडस ऑपरेंडी की वेरियस स्टेजेस के बारे में समझा। अब हम डिस्कस करते हैं मनी लॉन्ड्रिंग करने की अलग अलग टेक्निक्स के बारे में। Different techniques use for money laundering. पहला है थर्ड पार्टी चेक। दोस्तों, हालांकि ये टेक्निक काफ़ी पुरानी है और बैंकिंग रूल्स के चेंज हो जाने की वजह से अब चलन में नहीं है, लेकिन फिर भी हमारे इस डिस्कशन की सबसे पहली मनी लॉन्ड्रिंग टेक्निक है थर्ड पार्टी चेक्स के माध्यम से होने वाली मनी लॉन्ड्रिंग। आप बैंकिंग सिस्टम में यूज होने वाली चेक्स के बारे में तो जानते ही होंगे, जिसमें एक पर्सन या ऑर्गेनाइजेशन किसी दूसरे पर्सन या ऑर्गेनाइजेशन को कैश में पेमेंट देने के बजाय पेबल अमाउंट का एक चेक रिलीज करती है, जिस चेक को रिसीव करने वाली पार्टी बैंक को देकर इंडोर्स अमाउंट क्लेम कर सकती है। लेकिन इसी सिंपल सी प्रोसेस में कई बार एक कैच ऐड कर दिया जाता है, जिसके द्वारा रिसीवर के नाम या अकाउंट की जगह किसी थर्ड पार्टी के लिए वो चेक रिलीज कर दिया जाता है। इस तरह के काउंटर चेक को थर्ड पार्टी चेक कहते हैं। हालांकि इस तरह के चेक्स को बहुत से बैंकिंग सिस्टम स्वीकार नहीं करते, या अगर करते भी हैं तो इनमें ओरिजिनल चेक रिलीज करने वाले व्यक्ति का इंडोर्समेंट ज़रूरी है। लेकिन फिर भी अभी भी कुछ बैंकिंग सिस्टम इस तरह के चेक्स एक्सेप्ट करते हैं और इससे मनी लॉन्ड्रिंग का जरिया बनते हैं। दूसरी टेक्निक है कैसिनोज। एक समय में कैसिनोज के कैश इंटेंसिव बिजनेस को भी मनी लॉन्ड्रिंग का अड्डा माना जाता था। खास तौर पर नॉर्थ अमेरिका के कैसिनोज अपनी पॉपुलैरिटी की वजह से हाई ट्रांजैक्शन वॉल्यूम और फ्रीक्वेंसी के चलते मनी लॉन्ड्रिंग का एक आसान माध्यम बन गए थे। दोस्तों, नॉर्थ अमेरिका के कैसिनो बिजनेस और इनके इनॉर्मस कैश पाइल्स का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि 2010 तक ग्लोबल कैसिनो बिजनेस का 50% अकेले नॉर्थ अमेरिका में होता था। टेक्निक नंबर तीन है स्मर्फिंग एंड क्रेडिट कार्ड्स। दोस्तों, जैसा हमने आपको मनी लॉन्ड्रिंग के स्टेजेस को डिस्कस करते समय बताया कि अलग-अलग बैंक अकाउंट्स में छोटे अमाउंट के डिपॉजिट्स के जरिए वाइट किया जाता है। जनरली ऐसा करने के लिए मल्टीपल डिपॉजिटर्स या स्मर्फ का इस्तेमाल किया जाता है, जो अलग-अलग नामों से छोटे-छोटे अमाउंट्स डिपॉजिट करके एक लार्ज अमाउंट को ब्लैक से वाइट में कन्वर्ट करते हैं। टेक्निक नंबर चार, क्रेडिट कार्ड। इसी तरह कैश पेमेंट के जरिए क्रेडिट कार्ड से क्रेडिट क्रिएट करके मनी लॉन्ड्रिंग की जाती है। यही नहीं, टॉप अप या प्रीपेड कार्ड जैसे गिफ्ट कार्ड्स के जरिए भी ब्लैक कैश को लीगल वाइट मनी में बदला जाता है। टेक्निक नंबर पाँच, ओपन मार्केट सिक्योरिटीज। दोस्तों, सिक्योरिटीज मार्केट में कुछ इंस्ट्रूमेंट ऐसे भी हैं जिनमें इन्वेस्टमेंट के सोर्स के डिस्क्लोजर को लेकर आज भी अप्रोच फ्लेक्सिबल है। इसका फायदा उठाकर इन इंस्ट्रूमेंट्स के जरिए भी मनी लॉन्ड्रिंग की जाती है। उदाहरण के लिए मनी लॉन्ड्रर्स अक्सर पार्टिसिपेटरी नोट्स और हेज फंड्स के जरिए ब्लैक मनी को सिक्योरिटी मार्केट में इन्वेस्ट कर देते हैं।
Technique number six, shell companies. दोस्तों, अक्सर आप न्यूज़ में शेल कंपनीज या पेपर कंपनीज के बारे में पढ़ते ही होंगे कि कैसे स्मॉल स्केल कंपनीज से लेकर बड़े-बड़े कॉर्पोरेट हाउसेज भी फेक या डमी पेपर कंपनीज बनाकर अपने प्रॉफिट के ऑफ सेटिंग से लेकर ब्लैक मनी को हाइड करने का काम करते हैं। ऐसे में शेल कंपनीज भी मनी लॉन्ड्रिंग का एक प्रोमिनेंट मीडियम बन जाती हैं। टेक्निक नंबर सात, हवाला। इन सभी इंस्ट्रूमेंट के अलावा मनी लॉन्ड्रिंग का एक ऐसा जरिया भी है जिसका इतिहास सैकड़ों साल पुराना है। जी हाँ, ये शुरू तो लॉन्ग डिस्टेंस मनी ट्रांसफ़र या रेमिटेंस के एक माध्यम के रूप में हुआ था, लेकिन आज मनी लॉन्ड्रिंग में इसकी टेंटेड रेपुटेशन की वजह से इसे इलीगल नोटिफाई कर दिया गया है। हम बात कर रहे हैं हवाला की। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि हवाला सिस्टम के कन्वेंशन की शुरुआत इंडिया में ही एट्थ सेंचुरी में हुई थी, जब इंडिया और अरब ट्रेडर्स के बीच पेमेंट सेटलमेंट के लिए इस मेथड को यूज़ किया जाता था। यह हम आपको याद दिला दें कि भारत हमेशा से ही वर्ल्ड ट्रेड का एक एपिसेंटर रहा है। यही नहीं, एंशिएंट सिल्क रोड और समुद्री रास्तों के जरिए दुनिया भर में भारत से बहुत सा सामान लाया और ले जाया जाता रहा है। ऐसे में लॉजिस्टिक इश्यूज और लूट से बचने के लिए व्यापारी बड़े पेमेंट के सेटलमेंट हवाला के माध्यम से ही किया करते थे। चलिए हम इस हवाला ट्रांजैक्शन को एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं और ध्यान रहे कि ये कहानी उस समय की है जब दुनिया में फॉर्मल बैंकिंग या फाइनेंशियल सिस्टम मौजूद नहीं था। मान लीजिए कि अहमदाबाद में रहने वाले रमेश को दुबई में रहने वाले महेंद्र के पास कुछ पैसे भेजने हैं, तो ऐसे में रमेश अहमदाबाद के हवाला ब्रोकर या हवालादार के पास जाकर अपने पैसे जमा कर देता है। साथ ही वो उस हवालादार के पास एक खुद का बनाया हुआ पासवर्ड भी देता है, जिसके बाद अहमदाबाद का हवालादार दुबई में बैठे अपने हवालादार तक ये संदेश और पासवर्ड पहुंचा देता है। अब दुबई में अगर महेंद्र को ये पैसे लेने होते थे तो वो दुबई के हवालादार के पास जाकर रमेश द्वारा उसे बताया गया पासवर्ड बताकर भेजा हुआ पैसा कलेक्ट कर सकता था। इस पूरे ट्रांजैक्शन के लिए दोनों हवालादार रमेश और महेंद्र से अपना अपना कमीशन कलेक्ट किया करते थे। अब आप कहेंगे कि सिस्टम में ऐसा क्या खास है, तो हम आपको बता दें कि सिस्टम में एक पैसा भी इधर-उधर नहीं होता। यानी अहमदाबाद के हवालादार ने अपने संदेशवाहक से केवल पासवर्ड और अमाउंट की वैल्यू ही दुबई में बैठे हवालादार को पहुंचाई थी, ना कि एक्चुअल मनी। ऐसे में सिस्टम के लिए एक फेमस फ्रेज इस्तेमाल किया जाता है, वो है money transfer without money movement, क्योंकि ये पूरा सिस्टम हवालादारों के बीच के इंटरनल ट्रस्ट और लेटर डेट पे ट्रांजैक्शन सेटलमेंट पर आधारित है, जिसमें पैसे भेजने और रिसीव करने वाले के बारे में किसी तरह का कोई पेपर ट्रेल या रिकॉर्ड नहीं रखा जाता है। लेकिन आपको शायद ये जानकर आश्चर्य होगा कि सैकड़ों साल पहले फाइनेंशियल सिस्टम और ट्रेडिशनल बैंकिंग फैसिलिटीज़ के अभाव में शुरू हुआ ये हवाला सिस्टम आज भी बना हुआ है, जिसके माध्यम से आज भी इलीगल मनी ट्रांसफ़र और रेमिटेंस सेंड और रिसीव किए जाते हैं, जिससे ये मनी लॉन्ड्रिंग का एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट बन गया है। यही कारण है कि इस प्रोसेस को इंडियन लॉज के अकॉर्डिंग इलीगल माना जाता है।
दोस्तों, जैसा हमने आपको बताया कि हवाला की मदद से होने वाले ट्रांजैक्शन में किसी भी तरह का कोई भी पेपर ट्रेल या रियल ट्रांजैक्शन नहीं होता, जिस वजह से इस सिस्टम में मनी की मूवमेंट और उसमें इन्वॉल्व पार्टीज को इंटरसेप्ट करना मुश्किल हो जाता है। लेकिन उससे ताजुब की बात यह है कि सैकड़ों साल से फैला हुआ ये नेटवर्क आज अपने आप में एक पैरेलल बैंकिंग सिस्टम ही नहीं बल्कि बुलियन और जेम मार्केट बन गया है, जिसकी अपनी एक पैरेलल इकोनॉमी चल रही है। यही कारण है कि ये हवालादार सिर्फ पैसे में ही नहीं बल्कि गोल्ड, डायमंड्स और दूसरे वैल्यूएबल आइटम्स में भी ट्रांजैक्शन करने लगे हैं। इसका एक बड़ा कारण रिलायबल और हैसल फ्री ट्रांजैक्शन और हवाला द्वारा कन्वेंशनल बैंकिंग और रेमिटेंस सिस्टम से बेटर एक्सचेंज रेट्स प्रोवाइड करना भी है। ऐसे में अब ये सिर्फ मनी लॉन्ड्रिंग का जरिया ही नहीं बल्कि इलिसिट ट्रेड और डार्क इकोनॉमी का भी प्राइम सेंटर बनते जा रहा है। दोस्तों, अब तक हमने जाना मनी लॉन्ड्रिंग और उसे परफॉर्म करने के कन्वेंशनल टेक्निक्स के बारे में। अब हम अपने इस डिस्कशन में आगे बढ़ते हुए डिस्कस करेंगे मनी लॉन्ड्रिंग के न्यूली इन्वॉल्विंग मेथड्स और मनी लॉन्ड्रिंग के इल इफेक्ट्स और नेगेटिव रिपरकशंस के बारे में। तो चलिए बिना किसी देरी के हम आज का अपना ये डिस्कशन आगे बढ़ाते हैं। Evolving technique of money laundering, round tripping through tax havens. दोस्तों, टैक्स हेवन उन कंट्रीज को कहा जाता है जो फॉरेन बिजनेसेस और इंडिविजुअल्स को उनके बैंक डिपॉजिट्स या बिजनेस ट्रांजैक्शन इन कंट्रीज के थ्रू करने पर मिनिमल या जीरो टैक्स लायबिलिटी की सुविधा प्रोवाइड कराती हैं। उदाहरण के लिए British Virgin Island, Cayman Island, Bermuda इत्यादि जैसे देश फॉरेन बिजनेसेस और इंडिविजुअल्स को इस तरह की सुविधाएं उपलब्ध कराते हैं। इसीलिए इन कंट्रीज को टैक्स हेवन कहा जाता है, क्योंकि जैसा हमने आपको बताया कि बिजनेस एंटिटीज और इंडिविजुअल्स को अपने ट्रांजैक्शंस और डिपॉजिट्स यहाँ शिफ्ट करने पर मैक्सिमम टैक्स बेनिफिट्स होते हैं। अगर आप टैक्स हेवन कंट्रीज की लिस्ट पर गौर करें तो आप पाएंगे कि इनमें से ज़्यादातर कंट्रीज छोटे या आइलैंड नेशंस हैं, जिनकी इकोनॉमी मुख्यतः टूरिज्म पर ही बेस्ड है। ऐसे में इन कंट्रीज द्वारा ऐसी सुविधा प्रोवाइड कराने का एक बड़ा रीज़न अपने देश में फॉरेन इन्वेस्टमेंट और बिजनेस डिपॉजिट्स को बढ़ावा देना है, ताकि इनके माध्यम से वो अपनी इकोनॉमी को बूस्ट दे सकें। वहीं बीते कुछ दशकों में इन सो कॉल्ड टैक्स हेवन देशों की तेजी से बढ़ोतरी हुई है, जिसके चलते बिजनेस एंटिटीज और इंडिविजुअल्स के लिए अथॉरिटीज़ की नज़रों से बचकर अपनी टैक्स लायबिलिटीज़ का इवेजन करना या इनके थ्रू टैक्स रिरूटिंग करके अपनी ब्लैक मनी को लॉन्डर करना आसान हो गया है। राइजिंग ई पेमेंट सर्विसेज। दोस्तों, क्या आपने कभी गौर किया है कि आजकल हम सभी ई पेमेंट सर्विसेज का प्रयोग किस धड़ल्ले से कर रहे हैं, जहां हम पहले कैश को स्टोर करने या किसी पेमेंट के लिए उसे सेफली कैरी करने के लिए परेशान रहते थे, वहीं अब हमारी ये सारी दिक्कतें ई पेमेंट्स के जरिए आसान हो गई हैं। यही नहीं, कैश के घटते प्रयोग से गवर्नमेंट एजेंसीज के लिए भी ट्रांजैक्शंस को मॉनिटर करना आसान हो गया है। लेकिन इस ईज ऑफ सर्विस का एक फ्लिप साइड भी है। नॉन कैश पेमेंट मेथड्स जैसे प्रीपेड कार्ड्स, इंटरनेट पेमेंट्स और मोबाइल पेमेंट्स ने मनी लॉन्ड्रर्स के लिए अपने काम को अंजाम देने के नए रास्ते भी खोल दिए हैं। लगातार तेज होती ट्रांजैक्शन स्पीड और ट्रांजैक्शन इनिशिएट करने वाले पर्सन और सर्विस प्रोवाइडर के बीच minimal face to face interaction ने इन न्यू पेमेंट मोड्स को मनी लॉन्ड्रिंग एक्टिविटीज़ के लिए और भी ज़्यादा वनरेबल बना दिया है। Trade based money launderers trade system की कॉम्प्लेक्सिटी और ख़ासतौर पर इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट में मल्टीपल पार्टीज और ज्यूरिसडिक्शन के इन्वॉल्वमेंट का फ़ायदा उठा लेते हैं। यही नहीं, कॉम्प्लेक्स ज्यूरिसडिक्शन की वजह से चैलेंजिंग सीसीडी यानी कंज्यूमर ड्यू डिलिजेंस प्रोसीजर्स और एएमएल यानी एंटी मनी लॉन्ड्रिंग चेक्स के लूप होल्स आसानी से ढूंढ लेते हैं, जिसकी वजह से ऑपरेशनल ट्रांसपेरेंसी और फाइनेंशियल ईज को बढ़ाने के लिए लाई गई डिजिटल और ई सर्विसेज टेक्नोलॉजी इनके हाथों का हथियार बन जाती है। अब बात क्रिप्टो करेंसी की, rise of crypto currency and money laundering. दोस्तों, आपने क्रिप्टो करेंसी जैसे बिटकॉइंस, इथेरियम इत्यादि के बारे में तो सुना ही होगा। अगर नहीं भी सुना तो हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर बेस्ड ये अनरेगुलेटेड करेंसीज बीते कुछ सालों में तेजी से पॉपुलर हुई हैं। यही नहीं, इन्हीं की तरह ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर बेस्ड एनएफटीज यानी नॉन फंजिबल टोकन्स भी आजकल करेंसी या एसेट एक्युमुलेट्स की तरह इस्तेमाल होने लगी हैं। ऐसे में पब्लिक के बीच इनकी बढ़ती पॉपुलैरिटी और अनरेगुलेटेड स्ट्रक्चर की वजह से ये क्रिप्टो करेंसीज और एनएफटीज मनी लॉन्ड्रिंग का सोर्स और डेस्टिनेशन दोनों बनती जा रही हैं। यानी लॉन्ड्रर्स जहां एक और ब्लैक मनी को क्रिप्टो करेंसी में कन्वर्ट करके उनका अनरेगुलेटेड यूज कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर ये अपने इलीगली ऑक्यूपाइड एसेट्स को एनएफटीज में बदलकर स्टोर भी कर रहे हैं। यही नहीं, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज की पड़ताल में ये बात भी सामने आई है कि दुनिया भर में बढ़ते black markets, extortion rackets, robberies, arms dealing इत्यादि में भी धड़ल्ले से क्रिप्टो करेंसीज का इस्तेमाल हो रहा है। चलिए, अब ये तो बात हुई मनी लॉन्ड्रिंग के न्यूली इमर्जिंग तरीकों की। अब हम अपने डिस्कशन में आगे बढ़ते हैं मनी लॉन्ड्रिंग के इम्पैक्ट्स की तरफ, जिसके चलते ये internal security के टॉपिक के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर मनी लॉन्ड्रिंग ने कैसे क्राइम का अपना एक पूरा मल्टीवर्स बना रखा है। इम्पैक्ट ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग। दोस्तों, चूंकि मनी लॉन्ड्रिंग के प्रभाव मल्टी डायमेंशनल हैं तो हम इन्हें एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं। Money laundering and economic repercussions. दोस्तों, अगर हम मनी लॉन्ड्रिंग के इकोनॉमिक एस्पेक्ट से होने वाले इम्पैक्ट की बात करें तो हमें इसके मल्टी डायमेंशनल रिपरकशंस देखने को मिलते हैं। अगर हम इसे नेशनल लेवल पर गेज करने की कोशिश करें तो हम पाएंगे कि इन रिपरकशन में सबसे बड़ा है हमारे देश के टैक्स कलेक्शन में आने वाली कमी और इसके चलते होने वाला फिस्कल प्लान का फेलियर। जब भी गवर्नमेंट देश के सोशल या इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए कोई पॉलिसी या प्लान बनाती है तो उसे फंड करने के लिए वो टैक्सेस या दूसरे नॉन टैक्स सोर्सेज से रेवेन्यू जनरेट करने के लिए भी एक ब्रॉड स्केल प्लान डेवलप करती है। लेकिन मनी लॉन्ड्रिंग और टैक्स इवेजन प्रैक्टिस की वजह से जहां एक और देश का राजकोषीय घाटा या फिस्कल डेफिसिट बढ़ जाता है, तो वहीं फंड की कमी की वजह से पूरे प्लान का इंप्लीमेंटेशन भी फेल हो जाता है।
यही नहीं, इस वजह से सोसाइटी में इकोनॉमिक डेप्रिवेशन और इनकम डिवाइड भी बढ़ जाता है, जो सोसाइटी में इंस्टेबिलिटी क्रिएट करता है और internal security threats बढ़ जाते हैं। ऐसे में पॉलिसी डिस्टॉर्शन को रोकने के लिए गवर्नमेंट अपने बिजनेस अकाउंट और वर्किंग स्क्रूटनी फ्रेमवर्क को और ज़्यादा मजबूत करना पड़ता है, जिसके चलते हमारे देश का ease of doing business quotient negatively affect होता है। इसे हम ऐसे समझ सकते हैं कि इन सब की वजह से बेईमानों की गलती की सज़ा ऑनेस्ट बिजनेस ओनर्स भी चुकाते हैं। यही नहीं, मनी लॉन्ड्रिंग की वजह से बढ़ती अनअकाउंटेड करेंसी के कारण टैक्सेशन का बर्डन भी ईमानदार जनता पर पड़ता है। वहीं अगर हम मनी लॉन्ड्रिंग के रिपरकशंस को इंटरनेशनल लेवल के पर्सपेक्टिव से देखें तो हम पाएंगे कि मनी लॉन्ड्रिंग करने के लिए फाइनेंशियल नेटवर्क से लार्ज अमाउंट में पैसा यहाँ से वहाँ भेजने की वजह से इंटरनेशनल फाइनेंशियल मार्केट की वोलेटिलिटी भी बढ़ जाती है। यही नहीं, इस अनअकाउंटेड मनी के सर्कुलेशन से बढ़ी इस मार्केट वॉलेटिलिटी की वजह से इन्वेस्टर्स का मार्केट में कॉन्फिडेंस भी नेगेटिवली इफेक्ट होता है, जो लॉन्ग टर्म में पूरे मार्केट को नुकसान पहुंचाता है, क्योंकि इससे इन्वेस्टर्स और मार्केट दोनों के पोटेंशियल पर बुरा असर पड़ता है। वहीं दूसरी ओर मनी लॉन्ड्रिंग करने के लिए किए जा रहे फाइनेंशियल फ्रॉड्स की वजह से दुनिया भर की फाइनेंशियल सिस्टम की रेगुलेटिंग बॉडीज और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की रेपुटेशन पर भी बुरा असर पड़ता है। Money laundering and security concerns. दोस्तों, कोई भी बिजनेस स्टार्ट करने के लिए एक व्यक्ति की कुछ ना कुछ कैपिटल रिक्वायरमेंट होती है, जिसे पूरा करने के लिए वो या तो अपनी निजी संपत्ति बेचकर पैसे जुटाता है या फिर बैंक से लोन लेता है। इस इनिशियल कैपिटल अमाउंट को सीड कैपिटल कहा जाता है। ठीक उसी तरह ब्लैक मनी और मनी लॉन्ड्रिंग की ये जोड़ी के माध्यम से कायम हुआ पैसा ऑर्गेनाइज्ड क्राइम और दूसरी इलीगल एक्टिविटीज़ के लिए सीड कैपिटल का काम करता है। यही नहीं, बहुत से एक्सपर्ट रिपोर्ट में ये बात सामने आई है कि दुनिया भर में फैली arms dealing, organised mafia crime, terror financing, drug and sex trafficking जैसी large scale illegal activities money laundering के द्वारा ही फाइनेंस की जाती हैं। ऐसे में हम कह सकते हैं कि इन सभी का रूट कॉज मनी लॉन्ड्रिंग ही है। ऐसे में जब तक मनी लॉन्ड्रिंग और ब्लैक मनी के क्रिएशन को नहीं रोका जाएगा, तब तक इन इलीगल एक्टिविटीज़ को रोकना नामुमकिन है। फंडिंग देश के ऑलमोस्ट सभी तरह के internal security threats को सस्टेन करती है और मनी लॉन्ड्रिंग उस फंडिंग का ही एक जरिया है, जिसे रोकना internal security को इंश्योर करने के लिए एक बड़ा उपाय है। Money laundering and political imbalance. दोस्तों, ब्लैक मनी का क्रिएशन और फिर मनी लॉन्ड्रिंग के थ्रू इसका लीगलाइजेशन जहां एक ओर ऑर्गेनाइज क्राइम को बढ़ावा देता है, तो वहीं दूसरी ओर भारत के राजनीतिक तंत्र को भी खोखला बनाने का काम करता है, क्योंकि इलिसिट मनी क्रिएशन और टैक्स इवेजन से जहां एक ओर देश का लॉस ऑफ रेवेन्यू होता है, वहीं दूसरी ओर इसकी वजह से जो पैसा जनता की भलाई के लिए खर्च होना चाहिए था वो लीगल मनी सप्लाई से ही गायब हो जाता है। ऐसे में अंततः इसका खामियाजा जनता को ही भुगतना पड़ता है। यही नहीं, अक्सर इस इलिसिट मनी से ऑर्गेनाइज क्राइम का ऐसा नेटवर्क बना लिया जाता है जो देश के पॉलिटिकल स्ट्रक्चर के लिए भी खतरा बन जाता है। उदाहरण के लिए हम देश के कुछ हिस्सों में फैले नक्सलिज्म और इंसर्जेंट टेररिज्म की बात कर सकते हैं, जो ब्लैक मनी और मनी लॉन्ड्रिंग के इसी कुचक्र के बल पर फल फूल रहे हैं, जो इसी मनी पावर के बल पर एक पैरेलल गवर्नमेंट तक बना लेते हैं, जो इसी इलीगल मनी के बल पर देश की चुनी हुई सरकार को टक्कर देने लगते हैं। वहीं दूसरी ओर अनअकाउंटेड मनी और मनी लॉन्ड्रिंग पूरी इलेक्शन प्रोसेस को भी नेगेटिवली अफेक्ट करता है। जनवरी 2020 में छपी द प्रिंट की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में 2500 से ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टीज रजिस्टर थीं। इस आंकड़े को देखते हुए देश के इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से इन पार्टीज के रेगुलेशन को लेकर कदम उठाने की मांग की थी, क्योंकि आईटी डिपार्टमेंट को शक था कि इनमें से ज़्यादातर पॉलिटिकल पार्टीज केवल फंड्स की हेरफेर और मनी लॉन्ड्रिंग करने के लिए बनाई गई हैं। यही नहीं, सितंबर 2022 में आईटी डिपार्टमेंट ने 25 अनरिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टीज के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस में सैकड़ों करोड़ रुपए की जब्ती भी की थी। ऐसे में हम कह सकते हैं कि ये लॉन्डर्ड मनी किस तरह से हमारे देश के डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर को अंदर से खोखला कर रहा है। Money laundering and moral degradation of society. तो जैसा हमने अब तक के अपने डिस्कशन में देखा कि कैसे मनी लॉन्ड्रिंग सोसाइटी में बहुत से क्राइम्स और दूसरी इलीगल एक्टिविटीज़ का रूट कॉज है, जो इन सब के लिए एक फ्यूल का काम करता है। ऐसे में जहां इससे एक और सोसाइटी में क्राइम, ड्रग एडिक्शन, स्मगलिंग जैसे क्राइम्स बढ़ते हैं, तो वहीं दूसरी ओर इससे सोसाइटी का मोरल डिग्रेडेशन भी देखने को मिलता है, क्योंकि सोसाइटी में इकोनॉमिक पावर राइट और लीगली रनिंग बिजनेस के हाथों से निकलकर इलीगली रनिंग रैकेट्स और डिस्टॉर्टेड बिजनेस प्रैक्टिसेस अपनाने वाले लोगों के हाथों में चली जाती है, जिससे करप्टेड और क्रिमिनल मेंटालिटी को बढ़ावा मिलता है, जो लॉन्गर टर्म में किसी भी सोसाइटी के इकोनॉमिक और मोरल डेवलपमेंट के लिए घातक है। दोस्तों, अब बात ग्लोबलाइजेशन और मनी लॉन्ड्रिंग के बीच के रिश्ते की। Impacts of globalisation on money laundering. दोस्तों, बीते एक दशक में फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, टेक्नोलॉजी और कम्युनिकेशन के फील्ड में आए डेवलपमेंट की वजह से आज पलक झपकते ही दुनिया में कहीं भी बैठे-बैठे पैसे को एक जगह से दूसरी जगह भेजा जा सकता है। लेकिन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन की फील्ड में आई इस क्रांति की वजह से ही मनी लॉन्ड्रिंग जैसे क्राइम को रोकना और भी ज़रूरी हो गया है, क्योंकि इलिसिट वे से कमाया हुआ यह black money in transaction channels के थ्रू इंटरनेशनल बैंकिंग सिस्टम में जितना डीप पहुंचता जाएगा, इसके ओरिजिन को आइडेंटिफाई करना उतना ही मुश्किल होता जाएगा। यही नहीं, आज के ग्लोबलाइज्ड और डॉलराइज्ड वर्ल्ड में जहां दुनिया भर की currency at the end dollar में कन्वर्ट होती है, ऐसे में मनी लॉन्ड्रिंग के ट्रेल को ट्रेस करना और भी मुश्किल होता जा रहा है। साथ में जैसा हमने अपने डिस्कशन में देखा, न्यूली इमर्जिंग डिजिटल टेक्नोलॉजीज और तेजी से बढ़ती डिजिटल इकोनॉमी इस काम को और भी मुश्किल बना रही हैं। ऐसे में मनी लॉन्ड्रिंग को ट्रेस करना और उसे रोकना बेहद ज़रूरी है, जिसके लिए आज के ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड में ग्लोबल मैकेनिज्म और ग्लोबल एफर्ट की ज़रूरत है। अब हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि आखिर ऑर्गेनाइज्ड क्राइम इन रियलिटी किस तरीके से फंक्शन करता है और इसके रिश्ते टेररिज्म के साथ किस तरह से ऑपरेट करते हैं। हम ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के टेररिज्म के साथ लिंकेजेस को इवैल्यूएट करेंगे। साथ में हम एग्जांपल्स के थ्रू ये भी जानेंगे कि आखिर ग्लोबल लेवल पर और इंडियन सिचुएशन में ये किस तरह से एग्जिस्ट करता है और अलग-अलग रीजन्स में इस लिंकेज का नेचर किस तरह से अलग या सिमिलर है। तो चलिए शुरू करते हैं।
Need to examine the linkages. Terrorism और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के बीच के लिंकेजेस को समझना हमारे लिए इसीलिए आवश्यक है क्योंकि एक एस्पायरिंग पॉलिसी मेकर के लिए इस पूरी समस्या को ठीक तरह से समझना उसे इन्फॉर्म्ड डिसीजंस लेने में हेल्प करता है और internal security threats के खिलाफ लड़ने में मददगार साबित होता है। नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर एक रोबस्ट एंटी टेररिस्ट और एंटी क्रिमिनल पॉलिसी इस बात पर निर्भर करती है कि जिस समस्या के खिलाफ हम लड़ रहे हैं उससे जुड़े हर एक छोटे बड़े मुद्दे को हम डिटेल में समझें और साथ में उन मुद्दों के कोरिलेशंस को भी जानें। स्कॉलर्स का कहना है कि टेररिज्म और ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल नेटवर्क्स के बीच के रिश्ते कई प्रकार के हो सकते हैं। उन कनेक्शन को हम association, union, cooperation, symbiosis, coverage और मेटामॉर्फोसिस जैसे अलग-अलग फॉर्म्स में देख सकते हैं। तो चलिए पहले लिंकेजेस के ब्रॉड टाइप्स को समझते हैं। टाइप्स ऑफ लिंकेजेस। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में आपसे बताया था कि टेररिज्म और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के बीच के रिश्ते काफ़ी कॉम्प्लेक्स और डाइवर्स हैं। कुछ जगहों में आप देखेंगे कि ये दोनों एक दूसरे से अलग-अलग यानी सिलोज में ऑपरेट करते हैं और इनके बीच में कोई खास संबंध नहीं होता, लेकिन आज के दौर में ये रेयरली ही होता है। कुछ जगहों में आप पाएंगे कि इनके बीच एक अलायंस एग्जिस्ट करता है जहां ये दोनों एक दूसरे के नेटवर्क्स का इस्तेमाल करते हैं और एक दूसरे की मदद करते हैं through financing, sourcing of weapons etcetera. और कुछ जगह आप ये भी पाएंगे कि इन दोनों में कोई खास अंतर नहीं होता और एक टेररिस्ट ग्रुप और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम ग्रुप में अंतर एस्टैब्लिश कर पाना कठिन हो जाता है। इस सिचुएशन को हम कन्वर्जेंस कहते हैं और कुछ स्कॉलर्स इसे ब्लैक होल सिंड्रोम भी कहते हैं। एक मॉडल के हिसाब से टेरर ग्रुप्स और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम एक इवोल्यूशनरी पाथ को फॉलो करते हैं। पहले स्टेज में वो दोनों सिलोज में ऑपरेट करते हैं, दूसरे स्टेज में वो अलायंसेस फॉर्म करते हैं, तीसरे स्टेज में वो एक दूसरे के मेथड्स का इस्तेमाल करते हैं अपने गोल्स को अचीव करने के लिए। For example, organised criminal groups terror का इस्तेमाल अपने कमर्शियल गोल्स के लिए करते हैं या फिर टेरर ग्रुप्स ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में इन्वॉल्व होकर फाइनेंसिंग सिक्योर करते हैं और अपने पॉलिटिकल गोल्स को अचीव करने की कोशिश करते हैं। चौथे स्टेज में कन्वर्जेंस होता है और उन दोनों ग्रुप्स को डिफरेंशिएट करना नामुमकिन हो जाता है, जहां एक ऑर्गेनाइज्ड गैंग टेररिस्ट गैंग से बिल्कुल भी अलग नहीं होता। अब बात करते हैं कुछ एग्जाम्पल्स की जिसके थ्रू हम इस पूरे फिनोमिनन को अच्छे से समझ पाएंगे। Examples from India and the world. दोस्तों, एवोल्यूशनरी मॉडल को समझने का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है डी कंपनी का, जिसकी शुरुआत छोटे-छोटे एक्सटॉर्शंस, किडनैपिंग और स्मगलिंग जैसे बिजनेसेस से हुई थी। धीरे-धीरे इसने अपने गैंग को एक्सपैंड किया और आईएसआई और उसके द्वारा फंडेड संगठनों के साथ अलायंसेस फॉर्म किए और उन्हें वेपन्स और फाइनेंसिंग प्रोवाइड करने लगा। फिर एक समय ऐसा आया जब वो खुद टेररिस्ट ग्रुप्स की तरह बिहेव करने लगा और 1993 के मुंबई ब्लास्ट में उसका सीधा-सीधा हाथ दुनिया के सामने आया। ऐसा ही सिमिलर एग्जाम्पल तालिबान का है। तालिबान जो पहले एक इंसर्जेंट ग्रुप था, उसने धीरे-धीरे खुद के अलायंसेस लोकल ड्रग लॉर्ड्स के साथ बिल्ड किए फाइनेंसिंग सिक्योर करने के लिए। फिर एक समय ऐसा आया जब कई तालिबान लीडर्स खुद ड्रग ट्रैफिकिंग बिजनेसेस और ओपियम प्रोडक्शन में इन्वॉल्व हो गए।
यूएनओडीसी की रिपोर्ट के हिसाब से धीरे धीरे अफगानिस्तान का 86% ओपियम प्रोडक्शन तालिबान के कंट्रोल में चला गया। अफ्रीका में बोको हरम नामक dangerous terror group actively smuggling से लेकर चाइल्ड ट्रैफिकिंग, ऑर्गन ट्रैफिकिंग और ह्यूमन ट्रैफिकिंग जैसे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम नेटवर्क के साथ जुड़ा हुआ पाया गया है। कुछ रिपोर्ट्स का दावा है कि 2015 में हुए पेरिस अटैक्स में involve attackers actively organised crime में इन्वॉल्व थे। आईएसआईएस के लिंक्स ऑयल स्मगलिंग, सोमालिया में एक्टिव टेररिस्ट ग्रुप अल शबाब के लिंक्स शुगर और चारकोल स्मगलिंग के साथ जोड़े जा चुके हैं। साउथ अमेरिका में एक्टिव एआईक्यूएम खुद के फाइनेंसेस को ड्रग ट्रैफिकिंग और बाकी के ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल गैंग से टैक्सेस वसूल करके करता हुआ आया है। अब हम इंडिया के तीन मेजर एरियाज की तरफ चलेंगे जहां internal security थ्रेट सबसे ज्यादा है। Linkages in India, story of North East, Jammu and Kashmir and left wing extremism. दोस्तों, सबसे पहले बात नॉर्थ ईस्ट की। नॉर्थ ईस्ट इंडिया में एक्टिव टेरर ग्रुप्स का main source of financing extortion और किडनैपिंग जैसी एक्टिविटीज हैं जो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम ग्रुप्स के तरीके हैं। इसके अलावा ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ड्रग ट्रैफिकिंग और गन रनिंग भी इस एरिया में काफ़ी कॉमन है। इस इलाके में इंसर्जेंसी अफेक्टेड रीजन्स में ये देखा गया है कि ये टेरर ग्रुप्स गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को थ्रेटन करके या फिर ब्राइब करके उन्हें फोर्स करते हैं कि वो टेरर ग्रुप्स द्वारा पैट्रनाइज इंडिविजुअल बिजनेसमैन को गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट्स अवार्ड करें। इसके अलावा ये ग्रुप्स कई तरह की एसेंशियल कमोडिटीज जैसे राइस और फ्यूल को इलीगली चुराते हैं और उन्हें जनता को हायर प्राइसेस में बेचकर प्रॉफिट्स अर्न करते हैं। यानी यहाँ इवोल्यूशन का तीन स्टेज देखा जा सकता है, जहाँ टेरर ग्रुप्स ऑर्गेनाइज क्राइम के मेथड्स का इस्तेमाल करते पाए जाते हैं। खैर, कुछ स्कॉलर्स का दावा है कि नॉर्थ ईस्ट में टेररिज्म और ऑर्गेनाइज क्राइम अब कन्वर्जेंस के लेवल पर भी पहुंच गया है। उदाहरण के तौर पर हम पीएलए जैसे टेररिस्ट ग्रुप की बात कर सकते हैं जो मणिपुर में एक्टिव है। इसके चाइनीज स्मगलर्स और म्यांमारीज ऑर्गेनाइज गैंग्स के साथ लिंक्स तो हैं ही, पर साथ में ये खुद भी एक्टिवली ड्रग ट्रैफिकिंग से लेकर वेपन स्मगलिंग जैसे धंधों में लिप्त पाया गया है। स्कॉलर्स का दावा है कि नॉर्थ ईस्ट के कई स्टेट्स में इंसर्जेंट्स और टेररिस्ट ने पास्ट में पैरेलल गवर्नमेंट स्टैब्लिश किए थे, जिसके चलते टेरर और ऑर्गेनाइज क्राइम में कन्वर्जेंस आसान हो गया। जम्मू एंड कश्मीर के सिक्योरिटी लैंडस्केप की बात करें तो वहाँ हम अलायंसेस के एग्जाम्पल्स ज़्यादा देख पाते हैं और कन्वर्जेंस के एग्जाम्पल्स कम। ऐसा इसलिए है क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर में टेररिस्ट पैरेलल गवर्नमेंट स्टैब्लिश करने में लार्जली नाकाम रहे हैं। जम्मू एंड कश्मीर में एक्टिव टेरर ग्रुप्स जैसे इंडियन मुजाहिदीन, जैश ए मोहम्मद और लश्कर तोयबा लार्जली टेररिस्ट ग्रुप्स हैं और ये डायरेक्टली ऑर्गेनाइज क्राइम में इन्वॉल्व होने की बजाय ऑर्गेनाइज क्राइम के साथ अलायंसेस बिल्ड करके खुद को सस्टेन करते हैं। इसका एक कारण ये भी है कि इन्हें एक्टिवली बॉर्डर पार से आईएसआई जैसे ऑर्गेनाइजेशंस फंडिंग्स प्रोवाइड करते रहे हैं और इस एक्सटर्नल सोर्स ऑफ फंडिंग के चलते उन्हें खुद के फंड्स को जनरेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। इसलिए यहाँ लूटिंग, किडनैपिंग जैसी एक्टिविटीज़ भी कम देखी जाती हैं। पर नॉर्थ ईस्ट में एक्सटर्नल फंडिंग के सोर्सेज लिमिटेड होने के चलते उन्हें खुद को इवॉल्व करना पड़ा और ऑर्गेनाइज क्राइम में एक्टिवली लिप्त होना पड़ा।
खैर, जम्मू एंड कश्मीर में काउंटरफिट करेंसी, ड्रग ट्रैफिकिंग और हवाला चैनल्स के रास्ते फंडिंग को सिक्योर करना ये मेजर ऑर्गेनाइज्ड क्राइम्स हैं, जिसके तहत टेररिस्ट खुद की फंडिंग इंश्योर करते हैं। लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म या फिर नक्सल प्रभावित इलाकों की बात करें तो वहां पर हमें और भी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन देखने को मिलती है। कुछ इलाकों में खुद की पैरेलल गवर्नमेंट चला रहे नक्सली एक्टिवली और डायरेक्टली ऑर्गेनाइज क्राइम में लिप्त पाए गए हैं। कुछ रिपोर्ट्स ने तो ये भी दावा किया है कि झारखंड और उड़ीसा के कुछ इलाकों में नक्सल्स खुद के ओपियम फार्म्स भी मेंटेन करते रहे हैं। इसके अलावा ये अलायंसेस का इस्तेमाल भी करते हैं, जैसे कि मणिपुर के पीएलए की मदद से ये वेपन्स को सोर्स करते हैं। यही नहीं, इनके लिंक सिमी, एलईटी और जेईएम जैसे टेरर ग्रुप्स के साथ भी रहे हैं, ऐसा कुछ रिपोर्ट्स का दावा है। Naxals kidnapping, bank looting, gun running, drugs trafficking इत्यादि की मदद से खुद को सस्टेन करते आए हैं। इसीलिए हम कह सकते हैं कि आइडियोलॉजिकल ग्राउंड्स पर शुरू हुआ ये उग्रवाद या एक्सट्रीमिज्म अब प्रॉफिट मोटिव्स और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम ग्रुप्स की तरह ऑपरेट करने लगा है। तो दोस्तों, हम आपको बता दें कि ड्रग ट्रैफिकिंग एक अवैध व्यापार है जिसमें हेरोइन, कोकेन, मैरिजुआना, स्मैक और रेगुलेटेड ड्रग्स जैसे मॉर्फिन का इलीगल ट्रेड शामिल है। ये ड्रग्स उसका कंजम्पशन करने वालों के लिए हानिकारक तो हैं ही, पर साथ में ये समाज को भी तोड़ कर रख देते हैं। इसके अलावा देश की इकोनॉमी और उसकी सिक्योरिटी सिचुएशन को भी बुरी तरह प्रभावित करते हैं। ड्रग ट्रैफिकिंग ऑर्गेनाइज्ड क्राइम का सबसे बड़ा जरिया माना जाता है, जिसके रास्ते टेररिस्ट अपनी फंडिंग को भी सोर्स करते हैं। तालिबान जैसे ग्रुप्स पर तो आरोप है कि उसका पूरा सर्वाइवल ही ओपियम की खेती और उसके व्यापार पर टिका हुआ है। लेकिन ये ड्रग्स की सोर्सिंग आखिर होती कहाँ से है, चलिए देखते हैं। दोस्तों, इन नशीले पदार्थों या ड्रग्स का सोर्स अक्सर उन क्षेत्रों में होता है जहां ये उगाए जाते हैं। इनमें गोल्डन ट्रायंगल यानी थाईलैंड, लाओस और म्यांमार का ट्राई जंक्शन और गोल्डन क्रेसेंट जो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और ईरान के ट्राई जंक्शन में स्थित है, ये एरियाज शामिल हैं। ये दोनों इलाके एशिया में प्रमुख अफीम या ओपियम प्रोड्यूसिंग एरियाज हैं। इसके अलावा अफीम की खेती और उसका व्यापार साउथ अमेरिका में भी होता रहा है, लेकिन जैसे जैसे वहां इंसर्जेंसी कमजोर पड़ी, ओपियम का व्यापार भी कम हुआ। और यही वजह है कि अफगानिस्तान के पास स्थित गोल्डन क्रेसेंट आज के समय में दुनिया का सबसे बड़ा ओपियम प्रोड्यूसिंग एरिया माना जाता है। यूएनओडीसी की कई रिपोर्ट्स की माने तो गोल्डन क्रेसेंट में लोकेटेड अफगानिस्तान के इलाके दुनिया के 90% से भी ज्यादा ओपियम को सप्लाई करते हैं। खैर, भारत में नशीले पदार्थों की तस्करी मुख्य रूप से पाकिस्तान, अफगानिस्तान और म्यांमार जैसे पड़ोसी देशों के साथ-साथ चाइना, ईरान और गोल्डन क्रेसेंट के अन्य देशों से भी होती है। ये देश ओपियोइड, कैनबिस और सिंथेटिक ड्रग्स जैसे अवैध प्रोडक्ट के प्रमुख उत्पादक हैं, जिनकी जमीन से समुद्री, एयर रूट और बॉर्डर्स के रास्ते भारत में इनकी तस्करी की जाती है।
Illegal trans border criminal groups के साथ साथ ये ट्रैफिकिंग, पोस्टल सेवा और कोरियर कंपनीज के थ्रू भी होती आई है। इसके अलावा नेपाल और बांग्लादेश के साथ पोरस बॉर्डर्स के माध्यम से भी इंडिया में ड्रग्स की तस्करी होती रही है। कुछ ड्रग्स का प्रोडक्शन भारत के भीतर भी किया जाता है, विशेष रूप से पूर्वोत्तर राज्यों और गोल्डन ट्रायंगल से आते इलाकों में, और इन्हें वहां के इंसर्जेंट्स का सहारा मिलता है। कुछ रिपोर्ट्स ये भी दावा करती हैं कि नक्सल प्रभावित इलाकों में भी सिक्योरिटी फोर्सेज ने कई बार ओपियम फार्म्स नोटिस किए हैं, जिन्हें नक्सलवादियों का सपोर्ट मिलता है। इसके अलावा इंडिया में रेगुलेटेड ड्रग्स की फार्मिंग स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस के अंडर कुछ जगहों में होती रही है, जिसका इस्तेमाल मेडिकल फील्ड में होता है। लेकिन इन प्रोडक्ट्स में भी अक्सर तस्करी की रिपोर्ट सामने आ जाती हैं। इंडिया दुनिया का सबसे बड़ा जेनरिक मेडिसिन प्रोड्यूसर भी है और कुछ रिपोर्ट्स का दावा है कि यहाँ यूज होने वाले इंग्रेडिएंट्स को भी इलीगल तरीके से ड्रग अब्यूज मार्केट की तरफ सोर्स किया जाता है। खैर, सबसे बड़े सोर्स यानी गोल्डन क्रिसेंट की बात करें तो वो पश्चिमी और मध्य एशिया का एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें अफगानिस्तान, ईरान और पाकिस्तान जैसे देश शामिल हैं। ये दुनिया के सबसे बड़े अफीम उत्पादक क्षेत्रों में से एक होने के लिए जाना जाता है। अफगानिस्तान दुनिया में अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक है और हेरोइन का एक प्रमुख सोर्स, जबकि ईरान और पाकिस्तान में भी अफीम और हेरोइन का उत्पादन होता है, लेकिन अफगानिस्तान से कम। इन देशों में अवैध अफीम का उत्पादन एक कॉम्प्लेक्स सेट ऑफ फैक्टर्स की वजह से होता है, जिसमें गरीबी, economic backwardness, political instability, terrorism और ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल ग्रुप्स का एग्जिस्टेंस शामिल है। हम आपको बता दें कि इंडिया में अधिकांश नशीले पदार्थों की तस्करी पाकिस्तान के माध्यम से होती है। नशीले पदार्थों की तस्करी दोनों देशों के बीच लार्जली पोरस बॉर्डर से होती है और कई दफा ये हवाई और समुद्री मार्गों से भी होती है। गोल्डन ट्रायंगल की बात करें तो वो साउथ ईस्ट एशिया का एक ऐसा इलाका है जिसमें थाईलैंड, लाओस और म्यांमार शामिल हैं। ये भी दुनिया के सबसे बड़े अफीम उत्पादक क्षेत्रों में से एक है और हेरोइन के प्रमुख सोर्स के रूप में जाना जाता है। कहते हैं कि एक समय पर यह दुनिया का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक क्षेत्र था, लेकिन आज अफगानिस्तान ने इसे पीछे छोड़ दिया है। गोल्डन ट्रायंगल में अफीम को पहाड़ी क्षेत्रों में उगाया जाता है, जहां इसे हेरोइन में सिंथेसाइज कर दुनिया भर में बेचा जाता है। दोस्तों, अब हम इंडिया के ड्रग अब्यूज प्रॉब्लम को समझने की कोशिश करते हैं। Drug abuse problem of India. Drugs का भारत में उपयोग एक बड़ी समस्या है। देश में इन इलीगल ड्रग्स के यूजर्स की एक बड़ी आबादी एग्जिस्ट करती है। एम्स में स्थित national drug dependence treatment centre या एनडीडीटीसी के अनुसार इंडिया में लगभग 33 लाख ओपियम यूजर्स और लगभग 85 लाख कैनबिस यूजर्स के होने की आशंका बताई जाती है। वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट 2022 की माने तो 2020 में इंडिया में fourth largest quantity of opium और third largest amount of morphine seize हुए थे। वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट 2021 का दावा यह भी है कि इंडिया में मेडिकली प्रिस्क्राइब्ड ड्रग्स और उनके इंग्रेडिएंट्स को डाइवर्ट कर उन्हें ड्रग अब्यूज इकोसिस्टम का पार्ट भी बनाया जा रहा है।
ये बात खतरनाक है क्योंकि इंडिया आज के समय में दुनिया का सबसे बड़ा फार्मास्यूटिकल और जेनरिक ड्रग मैन्युफैक्चरर है। ड्रग अब्यूज से जन्म लेने वाली समस्याएं कई प्रकार की हैं। सबसे पहला है देश की यंग पॉपुलेशन पर पड़ने वाले इसके असर के चलते देश के डेमोग्राफिक डिविडेंड का नुकसान होना। ड्रग अब्यूज प्रॉब्लम को लेकर आज के वक्त में पंजाब सबसे ज़्यादा बदनाम है, जहां के यंगस्टर्स इसकी चपेट में आते जा रहे हैं। हेल्थ डिटोरेशन के मामले में ड्रग अब्यूज के चलते एच आई वी एड्स, हेपेटाइटिस और मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम सबसे अहम है। हेल्थ पर इम्पैक्ट पड़ने के साथ साथ इन ड्रग्स का इम्पैक्ट लोगों की लॉन्ग टर्म कैपेबिलिटीज और प्रोडक्टिविटी पर भी पड़ता है, जिससे उनकी एम्प्लॉयबिलिटी कम होती है और समाज में बेरोजगारी बढ़ती है, जो एक बड़ी सामाजिक समस्या है। ड्रग ओवरडोज के चलते मृत्यु होने का खतरा भी बना रहता है। इसके अलावा ड्रग अब्यूज सोशल डिसऑर्डर और सोसाइटी के एथिकल फ्रेमवर्क को भी डिस्ट्रॉय कर देता है, जिसके चलते अपराध सामाजिक लेवल पर फैल जाता है और सिक्योरिटी प्रॉब्लम्स बढ़ती ही जाती हैं। ऑर्गेनाइज ग्रुप द्वारा छेड़े गए खतरे को मैनेज करना पुलिस के लिए फिर भी कंपेरेटिवली आसान होता है, लेकिन जब क्राइम एक सोसाइटी के लेवल पर प्रोलिफरेट हो जाए तो उसे रोक पाना बहुत बड़ा चैलेंज बन जाता है। खैर, ड्रग अब्यूज एक इकोनॉमिक क्राइसिस को भी जन्म देता है। ड्रग अब्यूज ड्रग ट्रैफिकिंग को एक रेडी मार्केट प्रोवाइड कराता है, जिसके चलते एक पैरेलल इलीगल इकोनॉमी का जन्म होता है। यूएनओडीसी की माने तो ड्रग ट्रैफिकिंग से जन्म लेने वाली पैरेलल इकोनॉमी की वैल्यू दुनिया की जीडीपी का लगभग टू टू फाइव परसेंट है। ये पैरेलल इकोनॉमी देश की फॉर्मल इकोनॉमी के लिए एक बड़ा खतरा बन जाती है। आरबीआई द्वारा लिए जाने वाले इन्फ्लेशन कंट्रोल मेजर्स कमजोर पड़ जाते हैं और देश में मैक्रो इकोनॉमिक challenges बढ़ जाते हैं। बॉर्डर सिक्योरिटी और उस पर तैनात सिक्योरिटी एजेंसीज के भी challenges ड्रग अब्यूज के चलते बढ़ जाते हैं। साथ में इससे रिलेटेड टेररिज्म और ऑर्गेनाइज माफिया द्वारा फैलाई जा रही अराजकता ऑलरेडी एक बड़ा सिक्योरिटी मुद्दा है। The curious case of Punjab. दोस्तों, नॉर्थ वेस्ट इंडिया में लोकेटेड इंडिया का बॉर्डर स्टेट पंजाब पिछले कुछ सालों से ड्रग अब्यूज जैसी गंभीर समस्या का सामना कर रहा है। पंजाब में ओपियोइड और सिंथेटिक ड्रग के उपयोग का स्केल हमें 2015 में कंडक्ट किए गए एक सर्वे से पता चलता है। The Punjab opioid dependence survey PODS union government द्वारा कमीशन किया गया था with the help of NGO society for promotion of youth and masses SPYM and AIIMS expert. इसके अनुसार पंजाब में लगभग 2.32 लाख ड्रग डिपेंडेंट्स हैं, यानी पंजाब की पॉपुलेशन का 1.2%। ड्रग यूजर्स की संख्या लगभग 4.5% है, जिसमें मोस्ट लोग यंग पॉपुलेशन में आते हैं। लेकिन कुछ एक्सपर्ट्स कहते हैं कि ये नंबर और भी ज़्यादा हो सकता है क्योंकि कई केसेस रिपोर्ट नहीं किए जाते। पंजाब में राइजिंग ड्रग अब्यूज के कारणों में rising unemployment, agricultural crisis, loss of productivity of land और increasing interest of Pakistan in destabilising Punjab जैसे फैक्टर्स शामिल हैं। चलिए अब बात करते हैं इंडियन गवर्नमेंट द्वारा लिए गए कुछ स्टेप्स की जो सिक्योरिटी एजेंसीज को ड्रग ट्रैफिकिंग को कंट्रोल करने में मदद करते हैं।
Steps taken to combat drug trafficking. सबसे पहला और मेजर स्टेप है narcotic drugs and psychotropic substances act 1985। ये एक्ट इलीगल ड्रग्स के स्टोरेज, सेल और ट्रैफिकिंग को ऑफेंस घोषित करता है और उसके लिए स्ट्रिंजेंट पनिशमेंट्स और फाइन्स इंपोज करता है। फाइन्स की मैक्सिमम लिमिट 2 लाख रुपीस है और सजा का प्रावधान 1 साल की जेल से लेकर 20 साल की जेल तक है, depending on intensity and scale of crime. NDPS act के तहत नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की स्थापना भी की गई है, जो इस एक्ट को इंप्लीमेंट करने के लिए प्रमुख एजेंसी है। इसके अलावा एनसीबी इंडिया के इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स को भी फुलफिल करने की जिम्मेदारी निभाती है, जिसमें single convention on narcotic drugs, convention on psychotropic substances और United Nations convention against illicit traffic in narcotic drugs and psychotropic substances आते हैं। सीजर इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम या SIMS NCB का एक ई पोर्टल है जो ड्रग ऑफेंसेस और ड्रग ऑफेंडर्स का एक ऑनलाइन डेटाबेस क्रिएट करेगा ताकि सिक्योरिटी एजेंसीज की फंक्शनिंग स्ट्रीमलाइन हो सके। Prevention of illicit traffic in narcotic drugs and psychotropic substances act of 1988 drug related offences से खरीदी हुई प्रॉपर्टी को सीज करने की पावर एजेंसीज को देता है ताकि ड्रग ट्रैफिकिंग में इन्वॉल्व माफिया को कंट्रोल किया जा सके। इसके अलावा the Indian customs act of 1962 customs department को इलीगल सब्सटेंसेस इंक्लूडिंग ड्रग्स को सीज करने की पावर और उसकी ट्रैफिकिंग को कंट्रोल करने की जिम्मेदारी भी देता है। Similar powers Indian coast guard act के तहत कोस्ट गार्ड्स के पास भी है। Money laundering act of 2002 drug trafficking और रिलेटेड इलीगल एक्टिविटीज से जन्मे इलीगल पैसों को सीज करने की पावर एजेंसीज को देता है और इससे रिलेटेड मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने की व्यवस्था भी क्रिएट करता है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के अलावा सेंट्रल ब्यूरो ऑफ नारकोटिक्स या सीबीएन भी एक इंपॉर्टेंट एजेंसी है जो नारकोटिक ड्रग्स के प्रोडक्शन, कल्टीवेशन और मूवमेंट को कंट्रोल करता है। फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट एफआईयू को ड्रग रिलेटेड फंड्स के फ्लो की इंफॉर्मेशन को टैप करने और इससे जुड़े हुए नेटवर्क को डिसरप्ट करने की पावर दी गई है ताकि इसके खिलाफ प्रिवेंटिव एक्शन लिए जा सकें। National drug dependence treatment centre या एनडीडीटीसी का क्रिएशन एम्स में किया गया है, जो ड्रग अब्यूज के शिकार लोगों को ट्रीटमेंट और रिहेबिलिटेशन करवाने में मदद करता है। इसके अलावा ये संस्था ड्रग अब्यूज रिलेटेड रिसर्च पर भी काम करता है और देश भर के हेल्थ प्रोफेशनल्स को ड्रग अब्यूज को ट्रीट करने की ट्रेनिंग देता है। नार्को कोऑर्डिनेशन सेंटर या एनसीओआरडी जो 2016 में बनाया गया था, वो इंटर एजेंसी, इंटर स्टेट और सेंटर स्टेट कोऑर्डिनेशन को इम्प्रूव कर ड्रग ट्रैफिकिंग समस्या से लड़ने में सिक्योरिटी एजेंसीज की मदद करता है। इसके अलावा 2016 में यूनियन गवर्नमेंट ने financial assistance of state for narcotics control scheme को रिवाइव किया था, जिसके तहत स्टेट्स को ड्रग अब्यूज प्रॉब्लम से लड़ने के लिए फंडिंग दी जाएगी। नेशनल ड्रग अब्यूज सर्वे के तहत गवर्नमेंट एक comprehensive drug abuse survey conduct कराती है ताकि ड्रग अब्यूज ट्रेंड्स को मॉनिटर कर उसके खिलाफ साइंटिफिक तरीके से पॉलिसी मेकिंग की जा सके। ये survey ministry of social justice and empowerment, एम्स के साथ मिलकर कंडक्ट करती है, जिसके डेटा की चर्चा हमने इस वीडियो में भी करी है। दोस्तों, project sunrise ministry of health and family welfare द्वारा लॉन्च्ड एक स्कीम है जो नॉर्थ ईस्ट में प्रेवलेंट ड्रग अब्यूज को काउंटर करने की कोशिश करती है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो इंजेक्टेबल ड्रग यूज करते हैं और एचआईवी से पीड़ित हैं। नशा मुक्त भारत कैंपेन के तहत गवर्नमेंट कम्युनिटी आउटरीच पर फोकस करती है और देश में ड्रग अब्यूज की समस्या के खिलाफ अवेयरनेस जनरेशन का काम कर रही है। इसके अलावा बॉर्डर सिक्योरिटी और कोस्टल सिक्योरिटी से रिलेटेड एफर्ट्स भी लिए जा रहे हैं ताकि ट्रांस बॉर्डर ट्रैफिकिंग को रोका जा सके। इसमें सीआईबीएस स्कीम सबसे क्रूशियल है जो बॉर्डर मैनेजमेंट को स्मार्ट बनाने की कोशिश है। सेंसर्स और ड्रोन्स के इस्तेमाल से यह प्रोजेक्ट बॉर्डर सिक्योरिटी में ह्यूमन एरर्स को कम करेगा। बॉर्डर सिक्योरिटी के स्फीयर में इंडिया ने फ्रेंडली स्टेट्स के साथ बॉर्डर्स को इंप्रूव करने के स्टेप्स भी लिए हैं, स्पेशली विद बांग्लादेश, नेपाल, म्यांमार और भूटान। बॉर्डर इंफ्रा को बूस्ट करने के एफर्ट्स भी इसमें कारगर साबित होंगे। इसके अलावा इंडिया कई इंटरनेशनल ट्रीटीज और कन्वेंशंस का भी पार्ट है जो ड्रग ट्रैफिकिंग को इंटरनेशनल लेवल पर कंट्रोल करने के लिए बनाए गए हैं। इनमें UN convention on narcotic drugs 1961, UN convention on psychotropic substances 1971, UN convention against illicit traffic in narcotic drugs and psychotropic substances 1988 और UN convention against transnational organised crime UNTOC 2000 शामिल है। लेकिन ड्रग ट्रैफिकिंग को जड़ से उखाड़ने के लिए हमें ना सिर्फ सप्लाई साइड को कंट्रोल करने की ज़रूरत है, बल्कि हमें डिमांड साइड पर भी फोकस करने की ज़रूरत है। इसके लिए अवेयरनेस जनरेशन पर स्पेशल फोकस और ड्रग अब्यूज रिलेटेड प्रॉब्लम्स को स्कूल करिकुलम में इंक्लूड करने की आवश्यकता है। इसके अलावा ड्रग ट्रैफिकिंग में इन्वॉल्व क्राइम सिंडिकेट के खिलाफ टाइम बाउंड एक्शन भी बेहद ज़रूरी है ताकि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की कमर तोड़ी जा सके। इंडिया में प्रोड्यूस होने वाले ड्रग्स और रेगुलेटेड ओपियम जो मेडिसिन में यूज होता है उसके फ्लो पर सर्वेलेंस को इंक्रीज करना भी बेहद आवश्यक है ताकि इंटरनल सोर्सेज से जनरेट हो रहे ड्रग मेनेस को रोका जा सके। अब ऐसे में आपके मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि अगर मनी लॉन्ड्रिंग सभी इलीगल एक्टिविटीज का एक रूट कॉज या फंडिंग सोर्स है तो आखिर इसे रोकने के लिए देश और दुनिया में क्या प्रयास हो रहे हैं। तो चलिए आज हम मनी लॉन्ड्रिंग के नेशनल और इंटरनेशनल एफर्ट्स और लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क को जानने की कोशिश करेंगे। साथ ही हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर वो क्या challenges हैं जो मनी लॉन्ड्रिंग के इस ऑर्गेनाइज क्राइम को रोकने में बाधा पहुंचाते हैं और इन बाधाओं को दूर करने और मनी लॉन्ड्रिंग से इफेक्टिवली डील करने के लिए और कौन-कौन से कदम उठाए जा सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के हम आज के अपने डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। Framework to combat money laundering.
Prevention of money laundering act 2002 PMLA. दोस्तों पीएमएलए भारत की पार्लियामेंट द्वारा इनैक्ट किया हुआ एक कॉम्प्रिहेंसिव लॉ है, जिसका उद्देश्य मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के साथ साथ मनी लॉन्ड्रिंग के माध्यम से डिराइव की गई प्रॉपर्टी को पहचान कर उसे कॉन्फिस्केट या जब्त करना है। इसके लिए इस एक्ट में बहुत से प्रावधान किए गए, जैसे ये एक्ट मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े मैटर्स में प्रॉपर्टी के अटैचमेंट और कॉन्फिस्केशन से डील करने के लिए एक थ्री मेंबर एजुकेटिंग अथॉरिटी के फॉर्मेशन के रिगार्डिंग भी गाइडलाइंस नोटिफाई करता है। यही नहीं, मनी लॉन्ड्रिंग के क्रॉस बॉर्डर क्राइम से जुड़े केसेस में ये एक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट को एम्पावर करता है कि वो यूएन कन्वेंशन अगेंस्ट करप्शन के प्रोविजंस को इंप्लीमेंट करते हुए कॉन्फिस्केटेड प्रॉपर्टी को रिक्वेस्टिंग कंट्री को रिटर्न करने की दिशा में कार्य कर सके। साथ ही इस एक्ट और उसके अंडर नोटिफाई किए गए रूल्स के द्वारा बैंकिंग कंपनीज, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और इंटरमीडियरीज को उनके क्लाइंट्स की आइडेंटिटी वेरीफाई करने, रिकॉर्ड्स को मेंटेन करने और इंफॉर्मेशन को F I U I N D यानी फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट इंडिया द्वारा प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट में प्रेजेंट करने के लिए ऑब्लिगेटरी बना दिया गया। यही नहीं, इस एक्ट के द्वारा कुछ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जैसे full fledged money changers, money transfer services और मास्टर कार्ड इत्यादि को रिपोर्टिंग रजीम में शामिल किया गया, जिससे इनकी कार्यप्रणाली पर सुनिश्चित नजर बनाई रखी जा सके। साथ ही इस एक्ट के शेड्यूल के पार्ट ए और पार्ट बी में मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े कुछ क्राइम्स को एनलिस्ट भी किया गया है। इसके अलावा 2019 में लाए गए पीएमएलए अमेंडमेंट एक्ट के बाद पीएमएलए के अंडर एनलिस्टेड सारे ऑफेंसेस कॉग्निजेबल और नॉन बेलेबल घोषित कर दिए गए हैं, जिसके चलते अब एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के पास यह अधिकार है कि कुछ कंडीशंस में वो बिना वारंट के ही एक्यूज्ड को सीधे गिरफ्तार कर सकती है। यही नहीं, इस अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा पीएमएलए में दी गई प्रोसीड्स ऑफ क्राइम की ओरिजिनल डेफिनेशन को भी वाइडन कर दिया गया है, जिसके चलते अब इसमें वो सभी प्रॉपर्टीज और एसेट्स भी इंक्लूड किए जाएंगे जो केवल prevention of money laundering act के अंडर किए गए क्रिमिनल एक्टिविटीज से ही नहीं, बल्कि उससे एसोसिएटेड क्राइम्स या रिलेटेबल ऑफेंस के अंडर किए गए क्राइम से जनरेट की गई हों, जैसे करप्शन से इकट्ठा की गई प्रॉपर्टी। चलिए दोस्तों, ये तो बात हुई पीएमएलए या prevention of money laundering act की बात। अब हम बढ़ते हैं देश में फाइनेंशियल क्राइम्स को मॉनिटर करने वाली एजेंसीज की तरफ। Financial intelligence unit India FIU, government of India के डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंडर आने वाला financial intelligence unit India prevention of money laundering act 2002 के अंडर किए गए फाइनेंशियल ऑफेंसेस से जुड़ी फाइनेंशियल इंटेलिजेंस को इकट्ठा करने का काम करता है। इसके लिए एफआईयू अलग-अलग रिपोर्टिंग एंटिटीज द्वारा मिलने वाली cash transaction reports, CTRs, non profit organisation transaction reports, NTRs, cross border wire transfer reports, CBWTRs, reports on purchase और sale of immovable property, IPRs, suspicious transaction report, STRs जैसी रिपोर्ट को रिसीव करने वाली नोडल एजेंसी की भूमिका भी निभाती है। यही नहीं, एफआईयू इन रिपोर्ट्स को एनालाइज करने और उनके सेंट्रल रिपोजिटरी की भूमिका निभाने के साथ साथ जरूरत पड़ने पर पीएमएलए 2002 के वायलेशन पर प्यूनिटिव एक्शंस लेने के लिए भी स्वच्छंद है। साथ ही एफआईयू इंडिया को नेशनल और इंटरनेशनल इंटेलिजेंस, इन्वेस्टिगेशन और एनफोर्समेंट एजेंसीज में कोऑर्डिनेट करने और मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ उठ रहे कंबाइंड ग्लोबल एफर्ट्स को स्ट्रेंथन करने की जिम्मेदारी भी सौंपी गई है। साथ ही आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि नवंबर 2004 में गठित FIU directly economic intelligence council EIC को रिपोर्ट करती है, जिसे भारत के फाइनेंस मिनिस्टर हेड करते हैं। Enforcement directorate ED. Enforcement directorate Bharat की इकोनॉमिक क्राइम से डील करने वाली एजेंसी है। ये भारत में इकोनॉमिक लॉस को इन्फोर्स करने और इकोनॉमिक क्राइम से लड़ने का काम करती है। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का prime objective foreign exchange management act 1999, FEMA, prevention of money laundering act 2002, PMLA और the fugitive economic offenders act 2008, FEOA जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एक्ट्स का एनफोर्समेंट करना है। यही नहीं, भारत में मनी लॉन्ड्रिंग को चेक करना और उसकी रोकथाम करना भी ईडी की ही जिम्मेदारी है। ईडी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू का पार्ट है। वहीं अगर हम इसके कॉम्पोजिशन की बात करें तो ये Indian revenue service, Indian police service और इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के साथ साथ अपने खुद के काडर के प्रमोटेड ऑफिसर से मिलकर बनी है। Directorate of revenue intelligence DRI. Directorate of revenue intelligence या डीआरआई भारत की प्रमुख एंटी स्मगलिंग इंटेलिजेंस, इन्वेस्टिगेशंस और ऑपरेशंस एजेंसी है। डीआरआई भारत की नेशनल और इकोनॉमिक सिक्योरिटी को सुरक्षित रखने के लिए firearms, gold, narcotics, fake Indian currency notes, antiques, wild life और एनवायरमेंटल प्रोडक्ट्स के कॉन्ट्राबैंड्स की स्मगलिंग को रोकने का काम करती है। साथ ही ये black money, trade based money laundering और कमर्शियल फ्रॉड्स को रोकने के लिए भी मैंडेटेड है। इस काम को करने वाले डीआरआई के officers central board of indirect taxes and customs CBIC से लिए जाते हैं। ये ऑफिसर्स इंडिया की अलग अलग जोनल यूनिट्स में पोस्टेड होने के साथ साथ विदेशों में स्थित इंडियन एम्बेसीज में भी कस्टम्स ओवरसीज इंटेलिजेंस नेटवर्क की तरह काम करते हैं। दोस्तों, यहाँ तक तो बात हुई मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ बनाए गए नेशनल लॉज और भारत के इंटरनल फ्रेमवर्क की। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और इस दिशा में किए जा रहे ग्लोबल एफर्ट्स और इंटरनेशनल बॉडीज को समझते हैं। Global framework to combat money laundering. दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया कि मनी लॉन्ड्रिंग एक क्रिटिकल इंटरनेशनल इशू है, ऐसे में सबके सहयोग से इसे रोकने के लिए ग्लोबल लेवल पर बहुत से इनिशिएटिव, ऑर्गेनाइजेशंस और कन्वेंशन सेटअप किए गए हैं। तो चलिए अब हम इन्हें भी एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं।
वियना कन्वेंशन मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ दिसंबर 1988 में हुआ ये दुनिया का पहला मेजर इनिशिएटिव था। इस कन्वेंशन के माध्यम से मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने में मेंबर स्टेट्स की भूमिका को सुनिश्चित करने के लिए ग्राउंड वर्क स्टैब्लिश किया गया, जिसके अंडर मेंबर स्टेट्स को मनी लॉन्ड्रिंग को क्रिमिनलाइज करने के लिए ऑब्लाइज किया गया। साथ ही मनी लॉन्ड्रिंग के इन्वेस्टिगेशन और मेंबर स्टेट्स के बीच एक्स्ट्राडिशन को इंश्योर करने के लिए जरूरी इंटरनेशनल कोऑपरेशन को भी प्रमोट करने की दिशा में महत्वपूर्ण कदम उठाए गए। उदाहरण के लिए इस कन्वेंशन ने यह प्रिंसिपल एस्टैब्लिश किया कि किसी भी मेंबर स्टेट के डोमेस्टिक बैंक के secrecy provisions international criminal investigation से इंटरफेयर नहीं करने चाहिए। The Council of Europe Convention 1990 में हुए काउंसिल ऑफ यूरोप कन्वेंशन में मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड एक कॉमन पॉलिसी एस्टैब्लिश की गई। इस पॉलिसी का मकसद मनी लॉन्ड्रिंग के regarding investigative assistance search, seizure और प्रोसीड्स के कॉन्फिस्केशन में इंटरनेशनल कोऑपरेशन को फैसिलिटेट करना था। इस कन्वेंशन में मनी लॉन्ड्रिंग को कॉमनली डिफाइन करने और उससे डील करने के कॉमन मेजर्स डेवलप किए गए। Basel Committee statement of principles दिसंबर 1988 में Basel Committee on Banking Regulations and Supervisory Practices ने एक स्टेटमेंट ऑफ प्रिंसिपल इशू की है, जिसका एम था बैंकिंग सेक्टर को एक कॉमन पोजीशन अडॉप्ट करने के लिए इनकरेज करना, जिससे बैंक्स के थ्रू होने वाले मनी लॉन्ड्रिंग को रोका जा सके। साथ ही क्रिमिनल एक्टिविटीज से एक्वायर किए हुए फंड्स को बैंकिंग सिस्टम में हाइड करने की प्रैक्टिस पे रोक लगाई जा सके। Financial Action Task Force FATF FATF 1989 में पेरिस में हुए जी सेवन समिट के दौरान स्टैब्लिश की गई एक इंटरगवर्नमेंटल बॉडी है, जिसका ऑब्जेक्टिव है मनी लॉन्ड्रिंग से लड़ने के लिए इफेक्टिव स्टैंडर्ड्स और लीगल, रेगुलेटरी और ऑपरेशनल मेजर्स के इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन को प्रमोट करना, ताकि मनी लॉन्ड्रिंग पर रोक लगाकर टेररिस्ट फाइनेंसिंग और इंटरनेशनल फाइनेंशियल सिस्टम की इंटेग्रिटी पर मंडरा रहे दूसरे threats को डिफ्यूज किया जा सके। इसी की दिशा में एफएटीएफ ने एक सीरीज ऑफ रिकमेंडेशंस डेवलप किए हैं, जो कि मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग से डील करने के लिए इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स की तरह रिकॉग्नाइज्ड हैं। यही कारण है कि मनी लॉन्ड्रिंग से लड़ने के लिए इंटरनेशनली इन्हीं रिकमेंडेशंस के अकॉर्डिंग कोऑर्डिनेटेड रिस्पॉन्स बिल्ड किए जाते हैं। इसी कड़ी में money laundering and terror financing में संदिग्ध भूमिका होने की वजह से एफएटीएफ ने Pakistan, Syria, Turkey, Myanmar, Philippines, South Sudan, Uganda इत्यादि कंट्रीज को अपनी ग्रे लिस्ट में डाल रखा है। United Nations Global Programme Against Money Laundering GPML 1997 में जीपीएमएल को मनी लॉन्ड्रिंग के अगेंस्ट उठाए जा रहे इंटरनेशनल एक्शंस की इफेक्टिवनेस को इंक्रीज करने के लिए स्टैब्लिश किया गया था। साथ ही इसके द्वारा देशों को गवर्नमेंट्स के लिए एक comprehensive technical cooperation service provide करने की भी योजना थी। यही नहीं, इसके अलावा मनी लॉन्ड्रिंग और उससे एसोसिएटेड क्राइम से लड़ने के लिए तीन कन्वेंशन भी बनाए गए थे। पहला 1991 में बनाया गया International Convention for the Suppression of the Financing of Terrorism. दूसरा 2000 में बनाया गया UN Convention Against Transnational Organised Crime. तीसरा 2003 में बनाया गया यूएन कन्वेंशन अगेंस्ट करप्शन। दोस्तों, इन ऑर्गेनाइजेशंस और इन कन्वेंशन के अलावा भी कुछ इंटरनेशनल बॉडीज ऐसे हैं जो ग्लोबल लेवल पर मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए इंटरनेशनल कोऑपरेशन बढ़ाने की दिशा में प्रयासरत हैं। उदाहरण के लिए UN office on drugs and crimes द्वारा administered international money laundering information network IMOLIN एक इंटरनेट बेस्ड नेटवर्क है जो कि गवर्नमेंट्स, ऑर्गेनाइजेशन और यहाँ तक कि इंडिविजुअल्स को भी मनी लॉन्ड्रिंग से लड़ने में असिस्टेंस प्रोवाइड करती है। ये नेटवर्क अपने मेंबर्स को anti money laundering international database नाम का एक इंटरनेशनल डेटाबेस भी प्रोवाइड कराता है जो कि national anti money laundering legislations का ज्यूरिसडिक्शन एनालाइज करता है। इसके अलावा Berlin based NGO Transparency International ने 11 इंटरनेशनल प्राइवेट बैंक के साथ मिलकर मनी लॉन्ड्रिंग, करप्शन और दूसरे रिलेटेड सीरियस क्राइम से लड़ने के लिए 11 नॉन बाइंडिंग प्रिंसिपल्स दिए। इन प्रिंसिपल्स को वॉल्फ्सबर्ग एएमएल प्रिंसिपल कहा जाता है, जो प्राइवेट बैंकर्स और उनके क्लाइंट्स के बीच प्रैक्टिस गाइडलाइन स्टैब्लिश करते हैं। इसी तरह एपीजी या एशिया पैसिफिक ग्रुप और मनी लॉन्ड्रिंग भी एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसके 41 मेंबर कंट्रीज या ज्यूरिसडिक्शन एंटिटीज हैं। यही नहीं, इसमें कुछ इंटरनेशनल और रीजनल ऑब्जर्वर्स हैं जैसे यूनाइटेड नेशंस, आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक इत्यादि। एपीजी के ये सारे मेंबर्स एफएटीएफ के मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग से लड़ने के लिए बनाए गए इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन के लिए वचनबद्ध हैं। चलिए, अब ये तो बात हुई मनी लॉन्ड्रिंग के लिए उठाए जा रहे ग्लोबल एफर्ट्स और इंटरनेशनल ग्रुपिंग्स की। अब हम बढ़ते हैं उन चैलेंजेस की ओर जो मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ लड़ी जा रही इस लड़ाई में सबसे बड़ी बाधा है। Challenges in prevention of money laundering. जैसा हमने आपको बताया कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में फाइनेंशियल फ्रॉड्स और मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने में सबसे बड़ा रोड़ा साइबर टेक्नोलॉजी में तेजी से आ रहे चेंजेस हैं, जिनके फास्ट पेस की वजह से लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज और फाइनेंशियल मॉनिटरिंग बॉडीज इनसे कैचअप करने में खुद को असमर्थ पा रही हैं। इसके अलावा आज भी मनी लॉन्ड्रिंग जैसे क्राइम और इनमें छुपी ऑर्गेनाइज क्राइम सिंडिकेट के जड़ों को लेकर अवेयरनेस का अभाव है, जिसकी वजह से इससे लड़ने में वैसी गंभीरता नहीं दिखाई जा रही जैसी दिखाई जाने की जरूरत है। यही नहीं, इस काम में so called tax haven countries भी मनी लॉन्ड्रिंग के एक्ट में एक सहयोगी की भूमिका निभा रही हैं। ऐसे में इंटरनेशनल कोऑपरेशन की कमी भी मनी लॉन्ड्रिंग पे अंकुश लगाने की राह पे रोड़ा है। वहीं बैंक्स द्वारा केवाईसी नॉर्म्स के इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन में बरती जाने वाली ढिलाई और कुछ बैंक्स द्वारा बैंक क्लाइंट के बीच agreed provision of financial confidentiality clause भी मनी लॉन्ड्रिंग के फलने फूलने में अहम सहयोग दे रहा है। अब ऐसे में प्रश्न ये उठता है कि इस समस्या को रोकने के लिए क्या किया जाए, तो चलिए अब हम इस बारे में भी डिस्कस करते हैं।
दोस्तों, टैक्स इवेजन, ब्लैक मनी और मनी लॉन्ड्रिंग के इस कुचक्र को तोड़ने के लिए ग्राउंड लेवल से लेकर ऊपर तक काम किए जाने की जरूरत है। यही नहीं, इसके वाइडर पर्सपेक्टिव को देखते हुए लोकल गवर्नेंस को मजबूत करने से लेकर इंटरनेशनल कोऑपरेशन को इंश्योर करने के लिए भी कुछ ठोस कदम उठाए जाने की जरूरत है। उदाहरण के लिए भारत को अपने prevention of money laundering act 2002 के इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन को इंश्योर करने की जरूरत है। यही नहीं, मनी लॉन्ड्रिंग इस पूरी प्रोसेस में बैंकर्स और अकाउंटेंट्स की संदिग्ध भूमिका को देखते हुए उनकी अकाउंटेबिलिटी और आंसरेबिलिटी को भी इंश्योर किया जाना चाहिए। साथ ही एसेट्स और टेक्नोलॉजीज के बदलते ट्रेंड्स और मनी लॉन्ड्रिंग के बदलते स्वरूप के बीच इन्फोर्समेंट और इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज को आपस में अपने इंफॉर्मेशन नेटवर्क को दुरुस्त करने की जरूरत है। साथ ही एजेंसीज को भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज को इफेक्टिवली एक्सप्लॉइट करने की दिशा में कोऑपरेटिव गवर्नेंस बढ़ाने की जरूरत है। यही नहीं, ग्लोबल कोऑपरेशन से मनी लॉन्ड्रिंग का नया हथियार बनकर उभरे डिजिटल करेंसी और एसेट्स को रेगुलेट किए जाने की दिशा में भी कदम उठाए जाने की जरूरत है और इस काम में एफएटीएफ एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। 7516 किलोमीटर ये लंबाई है इंडिया की कोस्ट लाइन की, जो इसके नौ राज्यों यानी गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल समेत लक्षद्वीप, अंडमान एंड निकोबार, पुडुचेरी और दीव एंड दमन को मिलाकर कुल चार केंद्र शासित प्रदेशों यानी यूनियन टेरिटरीज से होकर गुजरती है। दोस्तों, अपनी विशाल कोस्टलाइन और हिंद महासागर में सेंट्रल पोजीशन की वजह से इंडिया हमेशा से ही इस रीजन के सी रूट्स का एपिसेंटर रहा है। यही कारण है कि इंडियन ओशन वो अकेला महासागर है जिसका नाम किसी देश के नाम पर पड़ा है। हड़प्पन सिविलाइजेशन के समय से ही इन रूट्स के थ्रू होने वाले इंडिया के इन हिस्टोरिकल ट्रेड रिलेशंस का ही नतीजा है कि इंडियन सिविलाइजेशन कभी एकांकी यानी आइसोलेटेड नहीं रही और हमेशा से दूसरे सिविलाइजेशन और कल्चर से इसका परस्पर मेलजोल बना रहा है, जिससे इंडियन कल्चर तो समृद्ध हुआ ही, साथ ही साथ हमारी इकोनॉमी भी लगातार ग्रो करती रही। इसी वजह से चेरा, पांड्या और माइटी चोलास से लेकर शिवाजी तक ने इंडियन सी पोर्ट्स और उसकी कोस्टलाइन की सिक्योरिटी दुरुस्त करने पर विशेष ध्यान दिया। बहुत से हिस्टोरियंस का ये मत है कि चूंकि मेडिवल एज में मुगल्स ने अपने नेवल और मैरीटाइम फोर्स पर कोई खास ध्यान नहीं दिया, इसीलिए वो ब्रिटिशर्स, फ्रेंच और पोर्टुगल जैसे नेवल पावर्स का सामना नहीं कर पाए और यहीं से भारत में उनके कॉलोनियलिज्म की शुरुआत हुई। वहीं अगर हम आज की बात करें और 2021 के आंकड़ों पर नजर डालें तो हम पाएंगे कि वॉल्यूम के हिसाब से इंडिया का 90% इंटरनेशनल ट्रेड सी ट्रांसपोर्ट के जरिए ही किया जाता है और इसीलिए इसके महत्व को समझते हुए इंडिया के विस्तृत कोस्टलाइन पर 13 मेजर पोर्ट्स और 150 से ज़्यादा माइनर पोर्ट्स डेवलप किए गए हैं। यही नहीं, करंट गवर्नमेंट द्वारा इंडिया के पोर्ट्स के फर्दर डेवलपमेंट और एक पोर्ट लेड इकोनॉमी क्रिएट करने के लिए सागरमाला प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है और हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग ने मैरीटाइम विजन 2030 पॉलिसी भी रिलीज की है।
दूसरी ओर बहुत से इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल सेंटर्स के अलावा इंडिया के satellite stations, missile launching points, naval bases और न्यूक्लियर पावर प्लांट्स जैसे बहुत से क्रिटिकली इंपॉर्टेंट इंफ्रास्ट्रक्चर्स भी इंडिया की कोस्ट लाइन से जुड़े हुए हैं। अब ऐसे में अगर इंडिया की कोस्ट लाइन उसके लिए इतनी इंपॉर्टेंट एसेट है तो उसकी सिक्योरिटी को मजबूत करना भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आफ्टर ऑल साढ़े सात हजार किलोमीटर से ज़्यादा लंबी इंडिया की कोस्ट लाइन को अनअकाउंटेड इन्फिल्ट्रेशन के लिए एक पोरस बॉर्डर की तरह तो नहीं छोड़ा जा सकता। इसीलिए इस दिशा में भारत ने विशेष इंतजाम किए हैं। तो चलिए आज हम इंडिया के इसी कोस्ट लाइन सिक्योरिटी फ्रेमवर्क को डिटेल में डिस्कस करते हैं। साथ ही ये जानने का प्रयास करते हैं कि इंडिया की मैरीटाइम सिक्योरिटी को इंश्योर करने में क्या चैलेंजेस या threats हैं और इन्हें दूर करने के लिए क्या स्टेप्स लिए जा रहे हैं। Threats and challenges. Geographical diversity. दोस्तों, भारत जैसे विशाल देश की ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटी की वजह से उसकी कोस्ट लाइन भी यूनिफॉर्म नहीं है। जैसा हमने आपको बताया कि भारत की कोस्ट लाइन नौ राज्यों से होकर गुजरती है, ऐसे में हर स्टेट की ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटी कोस्ट लाइन की सिक्योरिटी के लिए एक नया चैलेंज खड़ा करती है। इंडियन कोस्ट लाइन की टोपोग्राफी की डाइवर्सिटी की वजह से इसमें creeks, lagoons, backwaters, deltas, bays जैसे ढेरों ज्योग्राफिकल फीचर्स देखने को मिलते हैं। यही नहीं, लक्षद्वीप और अंडमान एंड निकोबार के अलावा भी इंडिया में लैंड की कोस्टलाइन के पास ढेरों छोटे-छोटे इनहैबिटेड और अनइनहैबिटेड आइलैंड्स भी मौजूद हैं, जिन्हें सुरक्षित रखना इंडिया के लिए बेहद ज़रूरी है ताकि इसका इस्तेमाल एंटी सोशल या एंटी नेशनल एक्टिविटीज़ के लिए ना किया जा सके। साथ ही इन्हें सिक्योर रखना इंडिया की सोवरेनिटी के लिए बेहद ज़रूरी है। ऐसे में इस जियोग्राफिकल डाइवर्सिटी की वजह से सर्वेलेंस और ट्रैकिंग के लिए भी वन साइज फिट्स ऑल की तरह की पॉलिसी नहीं अपनाई जा सकती, जो कोस्टल सिक्योरिटी और उसकी पॉलिसी मेकिंग के लिए एक बड़ा चैलेंज है। अनसेटल्ड मैरीटाइम बॉर्डर इश्यूज। दोस्तों, इसी तरह का एक बड़ा चैलेंज इंडिया और उसके नेबर्स के बीच का अनसेटल्ड मैरीटाइम बाउंड्रीज का भी है। 1947 में जाते जाते ब्रिटिशर्स द्वारा किए गए आर्बिट्री बाउंड्री डिमार्केशंस की वजह से आज़ादी के 75 साल बीत जाने के बाद भी इंडिया के उसकी नेबरिंग कंट्रीज, खासतौर पे पाकिस्तान से सर क्रीक को लेकर और बांग्लादेश से बे ऑफ बंगाल में अभी भी मैरीटाइम बाउंड्रीज को लेकर डिस्प्यूट्स चल रहे हैं, जिसकी वजह से दोनों ही देशों की फोर्सेस के लिए डीलिमिटेशन लाइन निर्धारित करना मुश्किल हो जाता है, जिससे दो तरह की समस्याएं उत्पन्न होती हैं। एक तो पाकिस्तान जैसे अनफ्रेंडली नेशन के केस में दोनों देशों की फोर्सेस के परसीव्ड ओवरलैप ऑफ ज्यूरिसडिक्शन की वजह से कॉन्फ्लिक्ट की स्थिति पैदा हो जाती है, और दूसरा, कई बार इसी ओवरलैप की वजह से दोनों फोर्सेस कॉन्फ्लिक्ट अवॉइड करने के लिए मरीन एरिया की सर्वेलेंस में ढिलाई बरतती देखी जाती हैं, जिसकी वजह से अक्सर इस नो मैंस लैंड या सी का फायदा non state actors illegal activities के लिए उठा लेते हैं। यही नहीं, इन डिस्प्यूट की वजह से इंडिया अपने ऑफशोर डेवलपमेंट को भी अपनी इच्छा अनुसार इंप्लीमेंट नहीं कर पाता, जिस वजह से हमारी कोस्ट लाइन जो हमारे देश के लिए एक की एसेट है वो अनयूटिलाइज रह जाती है।
हालांकि इस दिशा में भारत सरकार और दूसरे देशों की सरकारों के बीच लगातार प्रयास जारी हैं और इसी वजह से बांग्लादेश के साथ काफ़ी सारे कॉन्फ्लिक्ट्स रिजॉल्व भी हो चुके हैं, लेकिन पाकिस्तान से अभी भी कुछ डिस्प्यूट्स बाकी हैं जिन्हें सुलझाए जाने की ज़रूरत है। Straying of fisherman beyond the maritime boundary. इसके अलावा आपने अक्सर न्यूज़ में सुना होगा कि मछुआरे अक्सर खराब मौसम, समुद्र में आए उफान या कहें सिर्फ अपना रास्ता भटक कर international maritime boundary line cross कर देते हैं, जिस वजह से पाकिस्तान और श्रीलंकन फोर्सेस द्वारा पकड़ लिए जाते हैं और साथ ही उनकी बोट्स और ट्रॉलर्स भी जब्त कर ली जाती हैं। बहुत से सिक्योरिटी एनालिस्ट का मानना है कि ये इंडिया के लिए एक सिक्योरिटी थ्रेट साबित हो सकता है, क्योंकि पाकिस्तान इन मछुआरों की मदद से इंडिया के लैंडिंग पॉइंट्स, पोर्ट्स और दूसरी क्रूशियल इंफॉर्मेशन इकट्ठा कर सकता है। साथ ही वो इन पकड़े हुए ट्रॉलर्स और फिशरमैन की मदद से अपने टेरर ऑपरेटिव्स या वेपन्स भारत में भेज सकता है। यही नहीं, इंडिया और श्रीलंका के बीच भी फिशरमैन का एक दूसरे की टेरिटरी में घुसकर फिशिंग करना एक मेजर पॉइंट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट रहा है, क्योंकि अक्सर ये फिशरमैन ज़्यादा मुनाफा कमाने के जुनून में बॉटम ट्रॉलर्स की मदद से ज़्यादा से ज़्यादा फिशेस कैप्चर करने के लिए एक दूसरे की टेरिटरी में ट्रेसपास करते हैं, जिससे दोनों देशों के इकोनॉमिक इंटरेस्ट तो इफेक्ट होते ही हैं, साथ ही इन ट्रॉलर से एनवायरनमेंट को भी भारी नुकसान पहुंचता है। Vulnerability due to neighbours. Land और वाटर दोनों से जुड़े होने की वजह से पाकिस्तान, बांग्लादेश और म्यांमार हमेशा से इंडिया के लिए एक पॉइंट ऑफ कंसर्न रहे हैं। यही कारण है कि इन देशों की पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के अलावा इनका टेररिज्म, क्रॉस बॉर्डर क्राइम और इलिसिट ट्रेड में इनकी भूमिका हमेशा से संदिग्ध रही है। उदाहरण के लिए गुजरात के सर क्रीक में ही एक वाटर चैनल हरामी नाला के नाम से मशहूर है, जो इंडिया में ओरिजिनेट होता है और पाकिस्तान से होता हुआ फिर से भारत की सीमा में री एंटर करता है। सिक्योरिटी फोर्सेस के मुताबिक इनफिल्ट्रेटर्स और स्मगलर्स अक्सर इस रूट का इस्तेमाल अपनी गैर कानूनी गतिविधियों को अंजाम देने के लिए करते हैं। यही नहीं, हाल के सालों में भारत के पड़ोसी देशों में बिगड़ते हालातों के बीच इन देशों से सी रूट्स के थ्रू भारत में इलीगल इन्फिल्ट्रेशन भी काफ़ी बढ़ गया है। ऐसे में भारत के लिए अपने मैरीटाइम बॉर्डर्स को सिक्योर रखना और भी ज़रूरी हो जाता है। Piracy and illicit trade. इसके अलावा इंडियन मैरीटाइम टेरिटरी के कुछ रीजन्स ऐसे भी हैं जो आर्म्ड रॉबरी और पायरेसी के लिए कुख्यात हैं। स्पेशली वेस्ट बंगाल के सुंदरबन रीजन में अक्सर फिशरमैन की किडनैपिंग और कार्गो बोट्स की रॉबरी की खबरें आती हैं। यही नहीं, म्यांमार, थाईलैंड और इंडिया के साउथ ईस्ट में स्थित आइलैंड नेशंस के थ्रू इंडिया में गोल्ड, इलेक्ट्रॉनिक गुड्स, नारकोटिक्स और आर्म स्मगलिंग भी की जाती है। ऐसे में इस पायरेसी और इलिसिट ट्रेड को रोकना भी इंडियन मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए जरूरी है। Geopolitics and maritime trade.
दोस्तों, ये तो आप जानते ही होंगे कि चाइना कैसे साउथ चाइना सी में अपने स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स के डॉक्ट्रिन को फॉलो करते हुए अपना डोमिनेंस बढ़ा रहा है। यही नहीं, अब वो इंडियन सब कॉन्टिनेंट को इंसर्कल करने के उद्देश्य से धीरे-धीरे इंडियन ओशन रीजन में भी अपने कदम बढ़ा रहा है। ऐसे में अगर इंडिया को अपने सिक्योरिटी और इकोनॉमिक पॉलिसी के डेवलपमेंट को इंश्योर करना है तो उसे अपने मैरीटाइम सिक्योरिटी को और भी अधिक चुस्त दुरुस्त रखने की जरूरत है। यही नहीं, जैसे जैसे इंडियन इकोनॉमी का साइज बढ़ रहा है उसका इंटरनेशनल ट्रेड और मैरीटाइम ट्रैफिक भी बढ़ता जा रहा है। ऐसे में इंडिया के लिए मैरीटाइम ट्रेड की सिक्योरिटी और जियो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को इंश्योर करना और भी जरूरी है। तो चलिए अब हम इंडिया के कोस्टल सिक्योरिटी आर्किटेक्चर को भी जान लेते हैं कि कैसे इंडिया इस दिशा में अपने कदम आगे बढ़ा रहा है। Coastal security architecture. Bharat की आज़ादी के कुछ समय बाद ही मैरीटाइम सिक्योरिटी से रिलेटेड जिस पहली समस्या से भारत सरकार को दो चार होना पड़ा वो थी समुद्री रास्तों से बढ़ते इलिसिट ट्रेड और स्मगलिंग की। लेट 1960s और 70s में गुजरात, गोवा, कोलकाता और मुंबई के आसपास के समुद्री तटों का प्रयोग तेजी से स्मगलिंग के लिए किया जाने लगा था। आप उस दौरान इस बढ़ती समस्या का अंदाजा सिर्फ इस बात से लगा सकते हैं कि उस समय बॉलीवुड में भी स्मगलिंग और सी बोर्न इलिसिट ट्रेड को मेन स्ट्रीम सिनेमा में धड़ल्ले से दिखाया जाने लगा था। इसी के चलते 1974 में नाग चौधरी कमेटी की सिफारिश पर सीएमओ यानी कस्टम्स मैरीन ऑर्गेनाइजेशन का गठन किया गया। सीएमओ एक टेम्पररी बॉडी थी जिसका काम एंटी स्मगलिंग ऑपरेशंस कंडक्ट करना था, लेकिन इसके टेम्पररी नेचर की वजह से गवर्नमेंट द्वारा इस ऑर्गेनाइजेशन के स्ट्रक्चर पर कोई खास ध्यान नहीं दिया गया। साथ ही इस कमी को दूर करने के लिए और मैरीटाइम सिक्योरिटी के मैंडेट को और भी इंक्लूसिव बनाने के लिए फर्स्ट ऑफ फरवरी 1977 को आईसीजी या इंडियन कोस्ट गार्ड का गठन किया गया और इसे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर रखा गया। इसके बाद एटीन्थ ऑफ अगस्त 1978 को इंडियन कोस्ट गार्ड एक्ट 1978 के इनैक्टमेंट के साथ ही ये ऑर्गेनाइजेशन फॉर्मली इंडिया की फोर्थ आर्म्ड फोर्स के तौर पर स्टैब्लिश हो गई। इंडियन कोस्ट गार्ड को इंडियन मैरीटाइम रीजन में स्मगलिंग एक्टिविटीज को रोकने, इंडिया के आर्टिफिशियल आइलैंड्स को प्रोटेक्शन देने और ऑफशोर टर्मिनल को प्रोटेक्ट करने, मैरीन एनवायरनमेंट और मैरीन पॉल्यूशन कंट्रोल करने के साथ साथ डिस्ट्रेस फिशरमैन को असिस्टेंस और प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने की भी जिम्मेदारी सौंपी गई। वहीं 1982 में इन दोनों ऑर्गेनाइजेशंस के बीच डुप्लीकेशन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी को रोकने के लिए सीएमओ को भी आईसीजी में मर्ज कर दिया गया। इसी बीच 1990 में इंडियन नेवी ने ऑपरेशन ताशा लॉन्च कर दिया, जिसके माध्यम से इंडियन मैरीटाइम सिक्योरिटी में पहली बार लेयर्ड सर्विलेंस का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया गया था, जिसके अंतर्गत मैरीटाइम सिक्योरिटी की होल एंड सोल जिम्मेदारी केवल आईसीजी को सौंपने के बजाय अलग-अलग सुरक्षा घेरे बनाए जाने का प्रस्ताव रखा गया। ऑपरेशन ताशा का मकसद श्रीलंका से आ रहे एलटीटी मिलिटेंट्स के इलीगल इमिग्रेशन और इन्फिल्ट्रेशन को रोकना था। साथ ही श्रीलंका से भारत और भारत से श्रीलंका जा रहे स्मगल्ड वेपन्स पर रोक लगाना था। इसी तरह 1993 में हुए मुंबई धमाकों के बाद गुजरात और महाराष्ट्र में इलीगल इन्फिल्ट्रेशन और स्मगल्ड वेपन्स और कॉन्ट्राबैंड को रोकने के लिए भी ऑपरेशन स्वान चलाया गया था। इसके बाद मैरीटाइम सिक्योरिटी की बदलती परिस्थितियों और ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में इसके threats और challenges में आए पैराडाइम शिफ्ट के बीच 2005 में कोस्टल सिक्योरिटी स्कीम इंप्लीमेंट की गई, जिसे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के डिपार्टमेंट ऑफ बॉर्डर मैनेजमेंट द्वारा इंप्लीमेंट किया गया। इस सीएसएस का प्रमुख लक्ष्य था कोस्ट के नजदीक के शैलो एरियाज में पेट्रोलिंग और सर्वेलेंस इंफ्रास्ट्रक्चर को स्ट्रेंथन करना। यही नहीं, सीएसएस के अंडर ही कोस्टल एरियाज की सिक्योरिटी के लिए थ्री लेयर्ड सिक्योरिटी सिस्टम बनाया गया, जिसमें इंडिया के टेरिटोरियल वाटर यानी समुद्री तट से 12 नॉटिकल माइल तक के सर्वेलेंस और पेट्रोलिंग के लिए 2005 में ही मैरीन पुलिस को गठित किया गया। इसे इंडियन कोस्ट गार्ड के साथ हब एंड स्पोक मॉडल पर मिलकर काम करना था, क्योंकि कोस्ट से 12 नॉटिकल माइल से 200 नॉटिकल माइल तक के रीजन की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी इंडियन कोस्ट गार्ड्स को सौंपी गई। साथ ही जगह जगह कोस्टल पुलिस स्टेशंस खोले गए, जिन्हें संभालने की जिम्मेदारी मैरीन पुलिस फोर्स के पास है। वहीं 200 नॉटिकल माइल ऑनवर्ड्स सर्वेलेंस की जिम्मेदारी इंडियन नेवी ने संभाली। लेकिन इसी बीच 2008 में 26/11 मुंबई अटैक हो गए, जिसमें समुद्र के रास्ते छोटी नावों के जरिए मुंबई में दाखिल हुए टेररिस्ट ने सारे देश को दहला कर रख दिया। इस घटना ने देश दुनिया के सामने पाकिस्तान को बेनकाब कर उसके द्वारा फैलाए जा रहे टेररिज्म का खौफनाक चेहरा तो दिखाया ही, लेकिन इसने भारत की मैरीटाइम सिक्योरिटी के लूपहोल्स को भी उजागर कर दिया। साथ ही अब तक जहां कोस्टल सिक्योरिटी को इंडिया की नेशनल सिक्योरिटी का एक एसेंशियल कंपोनेंट नहीं माना जाता था, वहीं इस घटना के बाद इस माइंडसेट में भी अंतर आया, जिसके चलते इस घटना के बाद इंडिया के मैरीटाइम फ्रेमवर्क में भी काफी बड़े बदलाव किए गए। तो चलिए अब हम इन चेंजेस के बारे में भी जान लेते हैं। Coastal security architecture post 26/11। हालांकि 2005 में सीएसएस ने three layered security system establish किया था, लेकिन वो इस घटना के पहले केवल गुजरात तक ही सीमित था। वहीं अब इसकी जगह एक और भी ज्यादा dense multi layered security system को एस्टैब्लिश करने की दिशा में कदम उठाए जाने लगे, जिसके लिए इंडियन नेवी को कोस्टल एरिया से लेकर ऑफशोर सिक्योरिटी इंश्योर करने के लिए डेजिग्नेटेड अथॉरिटी बना दिया गया। साथ ही कोस्टल डिफेंस की रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए उसे Indian coast guard, marine police और दूसरी सेंट्रल और स्टेट एजेंसीज का असिस्टेंस भी प्रोवाइड किया गया। डायरेक्टर जनरल कोस्ट गार्ड को कमांडर कोस्टल कमांड नियुक्त कर दिया गया। साथ ही उन्हें कोस्टल सिक्योरिटी इंश्योर करने के लिए सेंट्रल और स्टेट एजेंसीज कोऑर्डिनेशन एस्टैब्लिश करने की जिम्मेदारी दे दी गई। यही नहीं, आईसीजी को मैरीन पुलिस द्वारा पेट्रोल किए जा रहे टेरिटोरियल वाटर्स की एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी असाइन कर दी गई।
गुजरात के क्रीक्स और वेस्ट बंगाल के सुंदरबंस में बेटर सर्विलेंस करने के लिए बीएसएफ यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के आठ फ्लोटिंग बॉर्डर आउटपोस्ट बना दिए गए। इसी तरह इंडिया के मेजर पोर्ट्स को फिजिकल सिक्योरिटी प्रोवाइड करने की जिम्मेदारी सीआईएसएफ यानी सेंट्रल इंडस्ट्री सिक्योरिटी फोर्स को सौंप दी गई। यही नहीं, 1993 में मुंबई ब्लास्ट के बाद लोकल फिशरमैन कम्युनिटी की मदद से बनाए गए इनफॉर्मल सर्विलेंस ब्रिगेड सागर सुरक्षा दल को फॉर्मलाइज करके फिर से एक्टिव कर दिया गया, ताकि कोस्टलाइन की सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए लोकल कम्युनिटी का सपोर्ट लिया जा सके। लोकल फिशरमैन ग्रुप से बने इस दल में ट्रेंड वॉलंटियर्स नियुक्त किए गए, जिनका काम था समुद्र और कोस्टल वाटर्स को मॉनिटर करना और यहाँ होने वाली किसी भी सस्पिशियस एक्टिविटी या समुद्री जहाज के बारे में लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को जानकारी देना। इस घटना के बाद भारत ने लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की मदद से अपने सर्वेलेंस सिस्टम को भी पहले से ज्यादा दुरुस्त किया। सभी मेजर और कुछ माइनर पोर्ट्स पर vessel traffic management system VTMS establish कर दिए गए, जिनके द्वारा मैरीटाइम ट्रैफिक को मॉनिटर और रेगुलेट करने के साथ साथ पोटेंशियली डेंजरस शिप्स को डिटेक्ट किया जाता है। यही नहीं, 450 करोड़ रुपीस से ज्यादा के इन्वेस्टमेंट से NC3I नेटवर्क यानी national command control communication intelligence network establish किया गया। ये इंटेलिजेंस ग्रिड सिस्टम एक इंस्टीट्यूशनलाइज्ड मैकेनिज्म के थ्रू रडार्स, स्पेस और टेरेस्ट्रियल ऑटोमेटिक आइडेंटिफिकेशन सिस्टम्स और वर्ल्ड शिप रजिस्ट्री की मदद से इंडियन ओशन रीजन में हो रही सारी एक्टिविटीज की एक common real time operational picture create करता है। इस सिस्टम का नोडल सेंटर भी हरियाणा के गुरुग्राम में बनाया गया है। साथ ही इंडिया के सर्वेलेंस सिस्टम को और भी अधिक धारदार बनाने के लिए 2018 में information fusion centre for the Indian ocean region IFC-IOR की भी स्थापना की गई। यही नहीं, 2017 से ही Indian navy, army, Indian air force और कोस्ट गार्ड के इंटीग्रेटेड स्ट्रक्चर के रूप में एक मैरीटाइम थिएटर कमांड एमटीसी को स्टैब्लिश करने की दिशा में भी प्रयास किए जा रहे हैं, जिसके माध्यम से समय के साथ हमारे देश की कोस्टल सिक्योरिटी से जुड़ी बदलती जरूरतों और डाइवर्स threats और चैलेंजेस से निपटने के लिए एक net centric warfare model establish करने का प्रयास किया जा रहा है, जिसके तीनों सेनाओं के इंटीग्रेटेड अप्रोच और फिजिकल और आईटी बेस्ड एडवांस रिसोर्सेज के कॉम्प्रिहेंसिव यूज से इंडिया की मैरीटाइम सिक्योरिटी को इंश्योर करने की दिशा में प्रयास किए जा रहे हैं। साथ ही इंडियन फोर्सेस के बीच इंटरऑपरेबिलिटी को बढ़ावा देने के लिए समय-समय पर सागर कवच, सी विजिल और ट्रॉपिक्स जैसी इंटर एजेंसी मैरीटाइम एक्सरसाइजेज भी कंडक्ट कराई जाती हैं। इस तरह भारत समय-समय पर अन्य देशों के साथ भी मिलान और कॉर्पोरेट जैसी मैरीटाइम एक्सरसाइजेज करता रहता है, ताकि वो अपनी प्रिपेयर्डनेस को चेक करने के साथ-साथ अन्य देशों के सहयोग से अपना स्किल एंड टेक्नोलॉजी एनहेंसमेंट कर सके। लेकिन इस सब के बाद भी इंडियन मैरीटाइम सिक्योरिटी की प्रिपेयर्डनेस में कुछ लूप होल्स हैं जिन्हें दूर किए जाने की जरूरत है। तो चलिए अब हम इन कमियों और उनकी कमियों को दूर करने के लिए उठाए जा रहे कदमों के बारे में जान लेते हैं। What more should be done?
मल्टीप्लिसिटी ऑफ एजेंसीज। अगर हम इंडियन कोस्टल सिक्योरिटी के फ्रेमवर्क पर गौर करें तो इंडियन कोस्ट लाइन और इसमें मौजूद वेरियस इंफ्रास्ट्रक्चर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए इसमें लगभग 15 डिफरेंट एजेंसीज इन्वॉल्व हैं, जिनकी वजह से इनके बीच ज्यूरिसडिक्शन और इंटरऑपरेबिलिटी को लेकर एक कंफ्यूजन बना रहता है। उदाहरण के लिए अगर हम इंडिया के ऑफशोर ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर की सिक्योरिटी की ही बात करें तो लीगली आर्टिफिशियल आइलैंड्स और ऑफशोर टर्मिनल्स को सिक्योरिटी प्रोवाइड करने की जिम्मेदारी इंडियन कोस्ट गार्ड्स की है, लेकिन क्रूड ऑयल इंपोर्ट के लिए इस्तेमाल होने वाले सिंगल पॉइंट मूरिंग्स को सिक्योरिटी देने की जिम्मेदारी सीआईएसएफ की है, जबकि उसके पर्सनल ऑफशोर फंक्शंस के लिए एडिक्वेटली ट्रेंड भी नहीं होते। ऐसे में इंडियन कोस्टल सिक्योरिटी के मल्टी लेयर डिफेंस सिस्टम को बनाए रखते हुए उसके फ्रेमवर्क को थोड़ा स्ट्रीमलाइन किए जाने की जरूरत है। Understaffed marine police. अगर हम इंडियन कोस्टल सिक्योरिटी सिस्टम को करीब से देखें तो हम पाएंगे कि इसकी सबसे कमजोर कड़ी मैरीन पुलिस ही है, जबकि इंडिया का डाइवर्स जियोग्राफिकल टेरेन और कोस्टल एरिया में सी और लैंड दोनों पर ऑपरेशन करने की रिक्वायरमेंट के चलते इस फोर्स का काम सबसे ज्यादा डिमांडिंग है। ऐसे में करंटली स्टेट के सेंट्रल पूल से मैंड होने वाली मैरीन पुलिस फोर्स हमेशा अंडर स्टाफ्ड रहती है, जिस वजह से सर्वेलेंस के लिए सबसे ज़रूरी ग्राउंड वर्क ही एफिशिएंटली नहीं हो पाता। ऐसे में मैरीन पुलिस को स्ट्रेंथन करने के लिए सरकार को इनोवेटिव अप्रोच अपनाने की ज़रूरत है और इस फोर्स को प्रोफेशनल स्टेट पुलिस के साथ साथ लोकल फिशरमैन कम्युनिटी से भी मैंड करने की ज़रूरत है, ताकि उनकी लोकल नीड्स और threats की अंडरस्टैंडिंग को एफिशिएंटली एक्सप्लॉइट किया जा सके, जिससे इंडिया के इस सिक्योरिटी एफर्ट में उसकी कोस्टल कम्युनिटी के पार्टिसिपेशन को भी बढ़ाया जा सकेगा। More attention on port security. India के कोस्टल सिक्योरिटी आर्किटेक्चर में उसके पोर्ट्स पर अभी वो अटेंशन नहीं दिया जा रहा है जैसा देने की जरूरत है। इंटेलिजेंस ब्यूरो की एक लेटेस्ट रिपोर्ट में ये बात भी सामने आई थी कि भारत के 37% माइनर पोर्ट्स पूरी तरह डिफेंसलेस हैं। वहीं मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के आंकड़ों के अनुसार इंडिया के 203 माइनर पोर्ट्स में से 45 नॉन ऑपरेशनल हैं, जबकि 75 में किसी भी तरह की कोई सिक्योरिटी फीचर्स प्रोवाइड नहीं किए गए हैं। ऐसे में हमारे लिए समझना मुश्किल नहीं है कि इन पोर्ट्स का प्रयोग किसी भी गैर कानूनी गतिविधि के लिए आसानी से किया जा सकता है। इसलिए सरकार को चाहिए कि वो मेजर पोर्ट्स के साथ साथ इन माइनर पोर्ट्स की सुरक्षा भी इंश्योर करे। Uncooperating state government. Coastal security scheme के अनुसार इंडिया के कोस्टल स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को यह जिम्मेदारी दी गई है कि वो कोस्टल पुलिस स्टेशंस को स्टैब्लिश करने के साथ साथ मैरीन पुलिस का भी गठन करे। साथ ही वो उन्हें पेट्रोलिंग बोट्स और सर्वेलेंस के लिए जरूरी इंस्ट्रूमेंट्स भी उपलब्ध कराए। लेकिन लगातार स्टेट की ओर से इस दिशा में उदासीनता दिखाए जाने की रिपोर्ट सामने आती रही है, जहां इस काम के लिए ना तो प्रॉपर रिसोर्स एलोकेट किए जा रहे हैं, ना ही स्टेट पूल से पर्सनल्स के अपॉइंटमेंट हो रहे हैं। ऐसे में इंडियन कोस्टल सिक्योरिटी सिस्टम की जड़ें ही कमजोर हो रही हैं, जिन्हें मजबूत करने की दिशा में कदम उठाए जाने की जरूरत है।
Spend more on the navy. अगर हम इंडियन डिफेंस बजट पर नजर डालें तो हम पाएंगे कि इसका केवल 15% ही इंडियन नेवी पर खर्च किया जाता है। बजट 2022 में भी आर्मी और नेवी के बजट के बीच में 3 गुना से ज़्यादा बड़ा अंतर था, जबकि इंडियन ओशन रीजन के बदलते डायनेमिक्स के बीच इंडियन नेवी को खुद को मजबूत करने के लिए और हर मुश्किल में भारतीय तट की सुरक्षा करने के लिए और ज़्यादा रिसोर्सेज की ज़रूरत है। ऐसे में इंडियन डिफेंस बजट को भी रैशनलाइज करने की ज़रूरत है। भारत जैसे विशाल देश को चाइना और पाकिस्तान जैसे राइवल्स और म्यांमार, श्रीलंका और बांग्लादेश जैसे अस्थिर पड़ोसियों के बीच अगर अपनी संप्रभुता बनाए रखना है तो उसके लिए अपने रक्षा तंत्र को अभेद्य करना बेहद ज़रूरी है। इस ज़रूरत को समझते हुए भारत ने एक multi layered security system establish किया है, जिसमें सुरक्षा के कई घेरे हैं। इसके पीछे हमारा यह प्रयास है कि देश के बाहर बैठे और धोखे से अंदर घुस चुके दुश्मनों से देश और देशवासियों की जान और माल की सुरक्षा सुनिश्चित की जा सके। ऐसे में देश की ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटी और threats को समझते हुए भारत के पास अपनी स्पेशलाइज्ड सिक्योरिटी फोर्सेस का एक व्यापक सैन्य बल तो है ही, उनके बीच थिंक टैंक और पॉलिसी मेकिंग बॉडीज का एक लंबा चौड़ा नेशनल सिक्योरिटी आर्किटेक्चर भी है। ऐसे में भारत की सिक्योरिटी फोर्सेस और उनकी मैंडेट्स को समझने से पहले ये ज़रूरी हो जाता है कि हम अपने इस लेक्चर की शुरुआत भारत के इसी नेशनल सिक्योरिटी आर्किटेक्चर को समझने से करें, ताकि हमारी इस टॉप डाउन अप्रोच में हम इस पूरे तंत्र को करीब से जान सकें। तो आइए अब अपना ये लेक्चर हम शुरू करते हैं। Cabinet committee on security CCS। दोस्तों, नेशनल सिक्योरिटी से जुड़े इंपॉर्टेंट एग्जीक्यूटिव एक्शंस लेने वाली सीसीएस इंडिया के नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रक्चर की एपेक्स बॉडी है। नेशनल सिक्योरिटी से जुड़ी डिसीजन मेकिंग में देश की चुनी हुई सरकार का पॉलिटिकल कंट्रोल और कंट्री के सिविलियंस का डेमोक्रेटिक कंट्रोल इंश्योर करने के लिए ही सीसीएस का गठन किया गया है। यही वजह है कि नेशनल सिक्योरिटी और डिफेंस पॉलिसी से जुड़े अहम फैसलों में आखिरी मोहर लगाने के अलावा नेशनल सिक्योरिटी अपरेटस के सीनियर अपॉइंटमेंट्स और डिफेंस एक्सपेंडिचर से जुड़ी पॉलिसीज भी सीसीएस ही डिसाइड करती है। ऐसे में हम देख सकते हैं कि सीसीएस इंडिया की नेशनल सिक्योरिटी एस्पेक्ट्स के एपिसेंटर की भूमिका निभाता है। अब अगर हम सीसीएस की कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसे लीड करने की जिम्मेदारी देश की चुनी हुई सरकार के रियल हेड यानी प्रधानमंत्री की होती है। साथ ही देश के home minister, defence minister, finance minister और मिनिस्टर ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स इसके मेंबर होते हैं। यही नहीं, national security adviser, cabinet secretary और देश के डिफेंस सेक्रेटरी भी सीसीएस की मीटिंग्स अटेंड करते हैं और इनके लिए जरूरी एडवाइजरी इनपुट्स प्रदान करते हैं।
National security council. अब हम चलते हैं नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की ओर। यह हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि लगभग सीसीएस जैसी मेंबरशिप ही देश की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की भी है। बस सीसीएस से अलग एनएससी में नीति आयोग के वाइस चेयरमैन को भी शामिल किया जाता है। इसे नाइनटीन ऑफ नवंबर 1998 में अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार के दौरान स्टैब्लिश किया गया था। ये एक एडवाइजरी बॉडी है जिसका काम प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस को देश से जुड़े रक्षा संबंधी विषयों पर सलाह प्रदान करना है। देश की इंटरनल और एक्सटर्नल सिक्योरिटी, कन्वेंशनल और non conventional defence, military affairs, counter insurgency, space और high technology, economy, counter terrorism और एनवायरनमेंट जैसे गंभीर मुद्दों पर भी एनएससी पीएमओ के एक थिंक टैंक की तरह काम करता है, जिसके लिए एनएससी को एक थ्री लेयर्ड स्ट्रक्चर प्रोवाइड किया गया है, जिसके तीन मुख्य घटक हैं। पहला स्ट्रेटेजिक पॉलिसी ग्रुप, दूसरा नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजरी बोर्ड और तीसरा जॉइंट इंटेलिजेंस कमेटी का एक सेक्रेटरिएट। यहाँ हम आपको बता दें कि सीसीएस की तरह ही नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के हेड भी पीएम ही होते हैं, जबकि इसके सेक्रेटरी की भूमिका देश के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर निभाते हैं। हालांकि मौजूदा सरकार में एनएससी और सीसीएस के ओवरलैपिंग रोल की वजह से एनएससी की एग्जिस्टेंस कुछ धुंधली सी पड़ गई है, लेकिन इसी बीच मौजूदा एनएसए श्री अजीत डोभाल जी के अंडर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के पद का कद तेजी से बढ़ा है। National security adviser. National security adviser का पद भी एनएससी के साथ ही 1998 में अस्तित्व में आया और ब्रजेश मिश्रा को देश का पहला एनएसए नियुक्त किया गया। एनएसए देश के रक्षा मामलों में प्रधानमंत्री के सलाहकार की भूमिका अदा करते हैं, जिस काम में तीन deputy NSA, military adviser, strategic policy group और एक लंबा चौड़ा ऑर्गेनाइज सिस्टम उनकी मदद करता है। यही नहीं, रॉ, आईबी, एनटीआरओ जैसे ढेरों सीक्रेट एजेंसीज और स्ट्रेटेजिक ऑर्गेनाइजेशन से भी एनएसए को इनपुट्स दिए जाते हैं और इनके अनुसार ही एनएसए प्रधानमंत्री के रक्षा सलाहकार की भूमिका निभाते हैं। यह हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एनएसए का कोई फिक्स टेन्योर नहीं होता और ये प्रधानमंत्री के डिस्क्रिप्शन पर ही नियुक्त किए जाते हैं। कन्वेंशनली 1998 से अब तक इस पद के लिए इंडियन पुलिस सर्विसेज या इंडियन फॉरेन सर्विसेज के अफसरों को ही जगह मिलती रही है। यही नहीं, करंट एनएसए श्री अजीत डोभाल को सरकार द्वारा कैबिनेट मिनिस्टर की रैंक भी दी गई है। Defence planning committee. इस दिशा में अप्रैल 2018 में डिफेंस प्लानिंग कमीशन का भी गठन किया गया, जिसका चेयरपर्सन नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर को बनाया गया। इस कमेटी में मेंबर्स के तौर पर foreign secretary, defence secretary, chief of defence staff, chief of the army staff, chief of the air staff, chief of the naval staff के साथ साथ ministry of finance expenditure secretaries को भी जगह दी गई। यही नहीं, chief of the integrated defence staff CIDS को इस कमीशन के मेंबर सेक्रेटरी के तौर पर स्टैब्लिश किया गया।
डीपीसी की रिस्पॉन्सिबिलिटीज का दायरा काफी ब्रॉड है, जैसे देश की नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी का ड्राफ्ट प्रिपेयर करना, कैपेबिलिटी डेवलपमेंट प्लान करना, डिफेंस डिप्लोमेसी इश्यूज और देश के डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग इकोसिस्टम को बेटर करने के लिए होने वाली प्लानिंग भी डीपीसी की ही जिम्मेदारी है। यहाँ हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि डीपीसी ये सारे रिपोर्ट्स डिफेंस मिनिस्टर को सबमिट करती है और रक्षा मंत्री के प्रति जवाबदेह है। ऐसे में हम देख ही सकते हैं कि भारत ने कितना व्यापक पॉलिसी मेकिंग सिस्टम स्टैब्लिश किया है, जिसके चलते देश के लोकतांत्रिक स्तंभ को बनाए रखते हुए ही सैन्य और रक्षा संबंधी तंत्र को मजबूत करने की दिशा में कार्य किया जा रहा है। लेकिन इसके बाद भी देश के इस नेशनल सिक्योरिटी आर्किटेक्चर में कुछ खामियां हैं। तो क्या है वो खामियां और इन्हें दूर करने के लिए क्या प्रयास किए जा सकते हैं? आइए अब हम इस बारे में भी संक्षेप में चर्चा कर लेते हैं। Loopholes in the structure and their remedies. NSC CCS conflict. जैसा हमने आपको बताया कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल और कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी की मेंबरशिप लगभग एक सी है। ऐसे में एनएससी ऑब्सोलीट ऑर्गेनाइजेशन बनती जा रही है, क्योंकि ना ही इसके बैठकों को नियमित तरीके से ऑर्गेनाइज कराया जा रहा है और ना ही इसका अपना कोई स्वतंत्र अस्तित्व देखने को मिलता है। ऐसे में इन ओवरलैपिंग ऑर्गेनाइजेशंस के कॉन्फ्लिक्ट को सुलझाए जाने की जरूरत है ताकि एक स्ट्रीमलाइंड ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बनाया जा सके। अनअकाउंटेबिलिटी ऑफ एनएसए। अगर आप भारत के सिक्योरिटी आर्किटेक्चर पर गौर करें तो आप पाएंगे कि इसमें नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर एक अहम भूमिका निभाते हैं। यही कारण है कि करंट गवर्नमेंट ने एनएसए को कैबिनेट मिनिस्टर का दर्जा प्रदान किया है, लेकिन इसके बाद भी एनएसए पार्लियामेंट के प्रति आंसरेबल नहीं है। वहीं दूसरी ओर गवर्नमेंट के एलोकेशन ऑफ बिजनेस रूल के अकॉर्डिंग एनएसए के पास कोई इंडिपेंडेंट लीगल पावर भी नहीं है। ऐसे में कई एक्सपर्ट्स दावा करते हैं कि इस पद का वर्चस्व बढ़ना इंडिया के डेमोक्रेटिक और रिस्पॉन्सिबल गवर्नेंस सिस्टम के अनुरूप नहीं है। ऐसे में एनएसए के बढ़ते कद के बीच इसकी पार्लियामेंट के प्रति जवाबदेही भी तय होनी चाहिए। लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन। हमारे सिक्योरिटी आर्किटेक्चर में पॉलिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी और प्रोफेशनल एडमिनिस्ट्रेशन बनाए रखने के लिए एक ऐसे सेटअप का निर्माण किया गया है जिसमें एक और कैबिनेट मिनिस्टर के रूप में जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि हैं, तो वहीं दूसरी ओर डिफेंस और सिक्योरिटी से जुड़े ऑफिसर्स भी। लेकिन इस वजह से इन दो अलग-अलग घटकों के बीच अक्सर लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन देखने को मिलता है। Politicisation of the actions of the armed forces. सुरक्षा से जुड़े मामलों में पॉलिटिकल सुप्रीमेसी की वजह से अक्सर आर्म्ड फोर्सेस द्वारा उठाए गए कदमों को राजनीतिक चश्मों से देखा जाता है। हाल के सालों में ऐसी घटनाएं अक्सर देखने को मिलती हैं। उदाहरण के लिए गलवान इंसिडेंट या बालाकोट एयर स्ट्राइक को आर्म्ड फोर्सेस द्वारा उठाया गया कदम कम और एक पॉलिटिकल स्टेप ज्यादा कहा गया, जिससे डिफेंस फोर्सेस का तो मनोबल गिरता ही है, साथ ही देश की रक्षा से जुड़े मामलों में इस तरह का राजनीतिकरण देश के आंतरिक वातावरण के लिए भी ठीक नहीं है। Lack of specialisation.
भारत के सिक्योरिटी आर्किटेक्चर की टॉप डिसीजन मेकिंग में कैबिनेट सिक्योरिटी समेत विभिन्न पदों पर बैठी आईएएस लॉबी का एक बड़ा हाथ होता है। लेकिन यहाँ समझने वाली बात यह है कि इन आईएएस ऑफिसर्स के पास सिक्योरिटी या डिफेंस से रिलेटेड कोई फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस नहीं होता। ऐसे में इन्हें स्पेशलाइजेशन प्रोवाइड करना या इसके लिए एक नए कैडर का निर्माण करने की जरूरत है। लैकिंग टैलेंट एक्विजिशन। भारत जैसे विशाल देश के लिए बदलते सिक्योरिटी एंड इंटेलिजेंस सेटअप के बीच जरूरी है कि वो बेस्ट टैलेंट को सिक्योरिटी फोर्सेस या इंटेलिजेंस एजेंसीज की तरफ अट्रैक्ट कर सके। ऐसे में इससे जुड़ी मैन पावर या ह्यूमन रिसोर्स पॉलिसी को भी दुरुस्त किए जाने की जरूरत है। अगर भारत इन इशू को रिजॉल्व करने में कामयाब हो जाता है तो हमारा मजबूत सिक्योरिटी आर्किटेक्चर और भी ज्यादा अभेद्य हो जाएगा। लेकिन इसके अलावा भी कुछ मुद्दे ऐसे हैं जो इंडिया की सिक्योरिटी और उसके एडमिनिस्ट्रेशन के पर्सपेक्टिव से लगातार ज्वलनशील बने हुए हैं। ऐसे में हमारे लिए इन्हें भी जानना बेहद ज़रूरी हो जाता है। इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड। अगर हम इंडियन आर्म्ड फोर्सेस का करंट स्ट्रक्चर देखें तो हम पाएंगे कि आर्म्ड फोर्सेस आर्मी के सेवन, एयरफोर्स के सेवन और नेवी के तीन कमांड्स को मिलकर कुल सेवनटीन कमांड्स में बटी हुई है। इनके अलावा इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के स्ट्रक्चर में अलग से दो और ट्राई सर्विस कमांड्स भी हैं। ऐसे में इंडिया के आर्म्ड फोर्सेस का स्ट्रक्चर डिफेंस एरियाज की जियोग्राफिकल नीड्स के अकॉर्डिंग इंडिपेंडेंट तो है, लेकिन इसी इंडिपेंडेंस की वजह से अक्सर इसमें इंटरऑपरेबिलिटी का अभाव देखने को मिलता है। उदाहरण के लिए इंडिया के नॉर्दर्न, वेस्टर्न और ईस्टर्न एरियाज को आर्मी प्रोटेक्ट करती है, वहीं कोस्टल एरियाज और मैरीटाइम बॉर्डर्स की जिम्मेदारी नेवी की है। साथ ही एयरफोर्स जरूरत पड़ने पर इन दोनों फोर्सेस को ओवरऑल सपोर्ट प्रोवाइड करता है। लेकिन इन सब के बाद भी स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस रखने वाले एरियाज, खासतौर पर पाकिस्तान और चाइना से लगने वाले लैंड और मैरीटाइम बॉर्डर्स में इन तीनों फोर्सेस के मेल से बने इंटीग्रेटेड कमांड की जरूरत महसूस की जा रही है, ताकि इन इंटीग्रेटेड कमांड को एक कमांडर के अंडर प्लान्स के एग्जीक्यूशन की सीधी जिम्मेदारी दी जा सके, जिससे जरूरत पड़ने पे तेजी से एक वेल कोऑर्डिनेटेड एक्शन लिया जा सके। इससे इन फोर्सेस के बीच सिनर्जी तो बढ़ेगी ही, साथ ही एक बेहतर डिफेंस को भी इंश्योर किया जा सकेगा। यही नहीं, इंटीग्रेटेड कमांड की व्यवस्था से हम एरिया स्पेसिफिक स्ट्रेटेजिक नीड्स के अकॉर्डिंग अपने डिफेंस रिसोर्सेज का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन भी इंश्योर कर पाएंगे, जिससे इकोनॉमिक एफिशिएंसी भी बेटर होगी। लेकिन ऐसे थिएटर कमांड को स्टैब्लिश करने में कुछ अड़चने भी हैं, जैसे ये इंटर सर्विस कंपटीशन को फ्यूल कर सकता है, जिसके चलते फोर्सेस के बीच इंटरऑपरेबिलिटी को बेटर करने के बजाय ये इंटीग्रेशन एक दूसरे को पछाड़ने का अखाड़ा भी बन सकता है। दूसरी ओर इन सर्विसेज के ट्राई जंक्शन के रूप में डेवलप हो रहे इन इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड के स्ट्रक्चर ऑफ कमांड को लेकर भी क्लैरिटी नहीं है। यही नहीं, इंडिया के overall defence and security administration setup में आर्मी के डोमिनेंस की वजह से ये कयास लगाए जा रहे हैं कि इन इंटीग्रेटेड कमांड्स में मेजोरिटी में भी इंडियन आर्मी ही डोमिनेट करेगी।
जबकि बाकी दोनों सर्विसेज ऑक्सिलरी भूमिका में रहेंगे, जो नेवी और एयरफोर्स के जवानों के मनोबल के लिए बुरा साबित हो सकता है। साथ ही इंडियन डिफेंस के लिमिटेड सोर्सेज के बीच ऐसे इंटीग्रेटेड कमांड्स का गठन करना अपने आप में एक टेढ़ी खीर है। फिर भी इंडियन डिफेंस सिस्टम को रीऑर्गेनाइज करने की दिशा में ये एक अहम कदम साबित हो सकता है। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ 2019 में भारत को जनरल बिपिन रावत के रूप में अपना पहला सीडीएस मिला, लेकिन इस पद की नींव साल 2000 में ही रख दी गई थी, जब कारगिल रिव्यू कमेटी ने इस पद को बनाए जाने की अनुशंसा की, जिस पर इसके बाद 2011 में बनने वाली नरेश चंद्र कमेटी और 2016 की शेकातकर कमेटी ने भी मोहर लगा दी। एयरफोर्स, आर्मी और नेवी के इंटीग्रेशन के लिए बनाए गए सीडीएस की पोस्ट को इन तीनों सेनाओं के टॉप मोस्ट अधिकारी द्वारा रोटेशन बेसिस पर फिल किया जाएगा। सीडीएस रक्षा मंत्री के प्रिंसिपल मिलिट्री एडवाइजर की भूमिका में उन्हें ट्राई सर्विस मैटर्स पे इंपॉर्टेंट इनपुट्स प्रोवाइड करेंगे। यही नहीं, वो डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स और चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी को भी हेड करेंगे। साथ ही डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के मेंबर होने के अलावा five year defence capital acquisition plan DCAP और two year roll on annual acquisition plan के इंप्लीमेंटेशन की जिम्मेदारी भी सीडीएस की होगी। ऐसे में ये उम्मीद लगाई जा रही है कि वॉर में क्विक डिसीजन मेकिंग और डिफेंस एक्विजिशंस को अकाउंटेबल और स्ट्रीमलाइन बनाने के साथ साथ सीडीएस के पोस्ट के इंट्रोडक्शन से तीनों सर्विसेज के बीच कोऑर्डिनेशन में भी इंप्रूवमेंट होगा। लेकिन इसके बीच ये कयास भी लगाए जा रहे हैं कि कहीं पॉलिटिकल इंटरफेरेंस के बीच ये पोस्ट भी एक सेरेमोनियल पोस्ट बनकर न रह जाए, या फिर हायर डिफेंस एडमिनिस्ट्रेशन और एक्विजिशन में सिविलियन ब्यूरोक्रेसी के डिमिनिशिंग रोल के बीच सीडीएस को उस ओर से भी रेजिस्टेंस ना झेलना पड़े। यही नहीं, सीडीएस के प्रोक्योरमेंट से रिलेटेड रोल के चलते किसी पर्टिकुलर फोर्स के रिसोर्स एनरिचमेंट को लेकर फेवरिज्म का चैलेंज भी खड़ा हो सकता है। लेकिन इस सब के बावजूद इतने सालों से पेंडिंग सीडीएस के पोस्ट से रिलेटेड रिफॉर्म इंप्लीमेंट करने से इंडिया भी दुनिया की बहुत सी मेजर कंट्रीज जैसे Italy, France, China, UK, USA इत्यादि की कतार में खड़ा हो गया है, जहां ये व्यवस्था पहले से ही चल रही है। विमेन एंड कॉम्बैट रोल फरवरी 2020 में जब सुप्रीम कोर्ट ने अपने लैंडमार्क डिसीजन में विमेन कैंडिडेट्स के लिए आर्मी में परमानेंट कमीशन के दरवाजे खोल दिए, तो इसे विमेन एम्पावरमेंट और राइट टू इक्वालिटी की जीत के तौर पर देखा गया। लेकिन आर्म्ड फोर्सेज में महिलाओं के लिए अभी भी कॉम्बैट रोल में इंडक्शन के दरवाजे बंद हैं, जिसे एक और विमेन को वीकर जेंडर मानकर पेट्रियार्कल सोसाइटी के स्टीरियोटाइप माना जा रहा है, वहीं दूसरी ओर इसे महिलाओं को आगे बढ़ाने और पुरुषों के समान ही देश के लिए सर्वस्व बलिदान करने के रास्ते में रोड़े के तौर पर देखा जा रहा है। इसके पीछे एक बड़ा कारण परंपरागत रूप से आर्म्ड फोर्सेज में महिलाओं का मामूली प्रेजेंटेशन भी है।
लेकिन अगर हम कॉम्बैट रोल में महिलाओं के इंडक्शन से रिलेटेड इश्यूज की बात करें तो हम पाएंगे कि ऐसा करने में ऑपरेशनल, प्रैक्टिकल और कल्चरल प्रॉब्लम्स खड़ी हो सकती हैं। उदाहरण के लिए साथ में लड़ने वाली कॉम्बैट फोर्सेस में प्रिवेसी या डिफिकल्ट टेरेन्स और हार्श कंडीशंस में महिलाओं के लिए पर्टिकुलर ट्रीटमेंट प्रोवाइड नहीं किया जाना प्रैक्टिकली फीजिबल नहीं है। यही नहीं, प्रेगनेंसी या मेंस्ट्रुअल साइकिल्स के दौरान भी महिलाओं के लिए हार्श सर्विसेज को फुलफिल करना कठिन होगा। वहीं आर्म्ड फोर्सेस में प्रोलॉन्ग्ड फिजिकल फिटनेस एक्सपेक्ट की जाती है, जो जेंडर डिफरेंस की वजह से और हार्मोनल और बायोलॉजिकल मेकअप डिफरेंसेस की वजह से महिलाओं के लिए मेंटेन रख पाना मुश्किल माना जाता है। ऐसे में आर्म्ड फोर्सेस में महिलाओं को बराबर मौका देने के लिए इन सभी चैलेंजेस से डील करना काफ़ी ज़रूरी है, ताकि वो भी देश के प्रति अपना दायित्व निभा सकें। अब हम बढ़ते हैं इंडिया के आर्म्ड फोर्सेस और पार्लियामेंट्री फोर्सेस के मैंडेट्स की तरफ और जानने की कोशिश करते हैं कि भारत के सुरक्षा तंत्र में ये क्या भूमिका निभाते हैं। सबसे पहले बात इंडिया के पैरामिलिट्री फोर्सेस की, जिनका सीधा संबंध इंडिया के internal security से है। सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स। दोस्तों, भारत में सेवन सीएपीएफ या सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस हैं, जो हैं बीएसएफ या बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, सीआईएसएफ या central industrial security force, CRPF या central reserve police force, ITBP या Indo Tibetan border police, SSB या सशस्त्र सीमा बल, असम राइफल्स और एनएसजी या नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स। ये सभी forces ministry of home affairs के डायरेक्ट कंट्रोल में हैं। इनमें से Assam rifles, Indo Tibetan border police force, सशस्त्र सीमा बल और border security force border guarding forces हैं, यानी इनका काम देश की सीमा की रक्षा में अपना योगदान देना है। जबकि सीआरपीएफ या सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स और सीआईएसएफ या central industrial security force internal security forces हैं। वहीं एनएसजी या नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स एक स्पेशल टास्क फोर्स है। अब आइए हम एक एक करके भारत के इन सिक्योरिटी फोर्सेस को जरा और करीब से जानने की कोशिश करते हैं। असम राइफल्स। असम राइफल्स देश की सबसे पुरानी पैरामिलिट्री फोर्स है, जिसे 1835 में कछार लेवी के नाम से गठित किया गया था। लेकिन आज नॉर्थ ईस्ट इंडिया में बॉर्डर सिक्योरिटी, काउंटर इंसर्जेंसी और लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशंस को हैंडल करने की जिम्मेदारी असम राइफल्स की ही है। यही नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट की एक्टिंग ईस्ट पॉलिसी के अंतर्गत अपने सिविल एक्शन प्लान्स के माध्यम से असम राइफल्स भी अपना पूरा सहयोग देती हैं। नॉर्थ ईस्ट रीजन में होने वाले इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स या एक्टिविटीज जैसे कम्युनिटी हॉल्स का कंस्ट्रक्शन, वाटर सप्लाई स्कीम्स का इंप्लीमेंटेशन, वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर का एस्टैब्लिशमेंट जैसे बहुत से सामाजिक कार्यों में भी असम राइफल्स अपना सहयोग देती है। यही कारण है कि असम राइफल्स को friends of the north east people के नाम से भी जाना जाता है। वहीं दूसरी ओर 1643 किलोमीटर लंबे इंडो म्यांमार बॉर्डर की रखवाली भी असम राइफल्स ही करती हैं। ऐसे में Assam rifles ministry of home affairs के एडमिनिस्ट्रेशन के अंडर आती है, जबकि इसकी बॉर्डर गार्डिंग ड्यूटी की वजह से असम राइफल्स का ऑपरेशनल कंट्रोल इंडियन आर्मी के हाथों में ही है।
Central reserve police force crown representative police के नाम से मध्य प्रदेश के नीमच में 1939 में स्टैब्लिश हुई सीआरपीएफ या सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स को मुख्य रूप से स्टेट गवर्नमेंट्स और यूनियन टेरिटरीज में extreme law and order situation को हैंडल करने, इलेक्शंस के दौरान डिस्टर्ब्ड एरियाज के लार्ज स्केल सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स का ओवरऑल कोऑर्डिनेशन करने, राइट्स और क्राउड कंट्रोल करने, नेचुरल कैलेमिटीज के दौरान रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन करने इत्यादि के लिए डेवलप किया जाता है। सीआरपीएफ स्टेट्स और यूटीज के पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करते हुए देश की internal security और काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशंस में भी अहम भूमिका निभाती है। साथ ही हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सीआरपीएफ देश की अकेली पैरामिलिट्री फोर्स है जिसमें छह महिला बटालियन भी इंक्लूडेड हैं। यही नहीं, अक्टूबर 1992 में सीआरपीएफ की ही 15 स्पेशलाइज्ड बटालियन को मिलाकर रैपिड एक्शन फोर्स का भी निर्माण किया गया था। इसका काम कम्युनल राइट्स और रिलेटेड सिविल अनरेस्ट सिचुएशंस में मिनिमम टाइम में मैक्सिमम फोर्स के साथ रिस्पॉन्ड करना है। इसी तरह 2008 में सीआरपीएफ से ही एक special operation unit commando battalion for resolute action या कोबरा का गठन किया गया था, जिसका काम देश के नक्सलाइट मूवमेंट से डील करना था। अपनी जिम्मेदारी को बखूबी निभाते हुए आज तक कोबरा ने चार शौर्य चक्र और एक कीर्ति चक्र अपने नाम किया है। Indo Tibetan border police ITBP 1962 में हुए सिनो इंडिया वॉर के बाद उसी साल गठित हुई आईटीबीपी या Indo Tibetan border police Bharat की एक बॉर्डर पेट्रोल ऑर्गेनाइजेशन है। इसे भारत और चाइना के तिब्बत ऑटोनॉमस रीजन के बीच लद्दाख के काराकोरम पास से लेकर अरुणाचल प्रदेश के जेलेपला तक बॉर्डर की सुरक्षा के लिए तैनात किया गया है। हालांकि ओरिजिनली आईटीबीपी को एक guerrilla cum intelligence cum fighting force के रूप में कॉन्सेप्चुलाइज किया गया था, लेकिन आज ITBP conventional border guarding force होने के अलावा एक मल्टी डायमेंशनल फोर्स है, जिसके मुख्य रूप से पांच फंक्शंस हैं। पहला, भारत के नॉर्दर्न बॉर्डर्स की निगरानी करने के साथ साथ किसी भी बॉर्डर वायलेशन को डिटेक्ट और प्रिवेंट करते हुए लोकल जनता में सेंस ऑफ सिक्योरिटी को प्रमोट करना। Second, high velocity storms, snow blizzards, avalanches और लैंडस्लाइड्स जैसी नेचुरल क्लाइमेटिक एक्सट्रीमिटीज के बीच बॉर्डर पर इलीगल इमिग्रेशन और ट्रांस बॉर्डर स्मगलिंग पर अंकुश लगाना। थर्ड, देश के राष्ट्रपति भवन, वाइस प्रेसिडेंट हाउस, सिक्किम के रुमटेक मोनेस्ट्री, मसूरी में स्थित लबासना इत्यादि जैसे कुछ सेंसिटिव इंस्टॉलेशंस और थ्रेटेंड वीआईपीएस को सिक्योरिटी प्रोवाइड कराना। फोर्थ, किसी भी इवेंट ऑफ डिस्टर्बेंस में अपने गार्डेड एरिया में ऑर्डर रीस्टोर और प्रिजर्व करना। फिफ्थ, अपने तैनाती के क्षेत्र में पीस बनाए रखना। यही नहीं, 1981 से आईटीबीपी हर साल होने वाली कैलाश मानसरोवर यात्रा के तीर्थ यात्रियों को भी सुरक्षा उपलब्ध कराती है। साथ ही ITBP UN peace keeping operations का भी अभिन्न हिस्सा बनी रही है। सशस्त्र सीमा बल एसएसबी।
आईटीबीपी की तरह ही सिनो इंडिया वॉर के आफ्टरमैथ में 1963 में एनिमी ऑपरेशंस के अगेंस्ट देश के बॉर्डर एरियाज की सिक्योरिटी को मजबूत करने के उद्देश्य से स्पेशल सर्विस ब्यूरो नाम से बनाई गई ये फोर्सेस 2001 से सशस्त्र सीमा बल के नाम से जानी जाती हैं। एसएसबी बॉर्डर गार्डिंग फोर्स की भूमिका नेपाल और भूटान से लगी भारतीय सीमा रेखा में निभाती है, जो भारत के उत्तराखंड, यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल, सिक्किम, असम और अरुणाचल प्रदेश जैसे राज्यों में तैनात है। यहाँ रहते हुए बॉर्डर को सिक्योर रखना, ट्रांस बॉर्डर क्राइम्स, स्मगलिंग और दूसरी इलीगल एक्टिविटीज को रोकना भी एसएसबी की ही जिम्मेदारी है। यही नहीं, एसएसबी जम्मू एंड कश्मीर के काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशंस और झारखंड, बिहार और छत्तीसगढ़ में एंटी नक्सल ऑपरेशंस में भी इन्वॉल्व रहती है। Border security force first of December 1965 में बनी बीएसएफ या बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स इंडिया की बॉर्डर गार्डिंग फोर्स है, जो कि प्राइमरली इंडिया के पाकिस्तान और बांग्लादेश से लगे बॉर्डर्स पर तैनात रहती है। कन्वेंशनली बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की ड्यूटीज को दो अलग अलग भागों में बांटा जा सकता है। एक तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो बीएसएफ युद्ध के दौरान निभाती हैं और दूसरी वो जो पीस टाइम के दौरान निभाई जाती हैं। पीस टाइम में बीएसएफ का काम है ट्रांस बॉर्डर क्राइम्स, स्मगलिंग और इंडियन टेरिटरी में किसी भी तरह की अनऑथराइज्ड एंट्रीज या यहाँ से होने वाली एग्जिट को रोकना। यही नहीं, बीएसएफ अपनी प्रेजेंस से बॉर्डर एरियाज के लोगों में एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी का प्रसार करने का भी काम करती है। वहीं युद्ध के दौरान बीएसएफ की कैपेबिलिटीज और लोकल लॉ फ्रंट सिचुएशन को मॉनिटर करते हुए कम खतरे वाले सीमावर्ती इलाकों में ग्राउंड होल्ड करने के उद्देश्य से भी बीएसएफ की तैनाती की जाती है, ताकि जब आर्मी एक्टिव वॉर फ्रंट पर भीषण युद्ध में उलझी हो तब बीएसएफ रिलेटिवली कम एक्टिव बॉर्डर एरियाज को सिक्योर रख सके। अगर युद्ध के बीच परिस्थिति बदलती है और बीएसएफ का guarded region active war zone बन जाता है तो आर्मी की ओर से बीएसएफ को एडेड रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड कराया जाता है। वहीं अगर युद्ध के हालात और बिगड़ते हैं तो इन एरियाज की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी बीएसएफ से लेकर आर्मी को दे दी जाती है। यही नहीं, युद्ध के दौरान बीएसएफ आर्मी की मेन डिफेंस लाइन के फ्लैंक को एक्सटेंशन देने का काम भी करती है। साथ ही अपने तैनाती के एरिया से परिचित होने की वजह से युद्ध के समय बीएसएफ आर्मी को गाइड और लोकल सर्च ऑपरेशंस करने में अहम भूमिका भी निभाती है। यही नहीं, युद्ध के दौरान अरेस्ट किए हुए प्रिजनर्स ऑफ वॉर को एस्कॉर्ट करने और रेफ्यूजीज को कंट्रोल करने में असिस्टेंस प्रोवाइड करने का काम भी बीएसएफ का ही है। तो दोस्तों, बीएसएफ को जानने के बाद अब बात करते हैं सीआईएसएफ की, सेंट्रल इंडस्ट्री सिक्योरिटी फोर्स। दोस्तों, 1969 में स्टैब्लिश हुई सीआईएसएफ 13 प्राइवेट सेक्टर यूनिट्स के साथ साथ देश की कुल 356 इंडस्ट्रियल यूनिट्स और गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स जैसे atomic power plants, space installations, mines, oil fields and refineries, major ports, heavy engineering.
steel plants, barrages, fertiliser units, Taj Mahal और लाल किला जैसे हेरिटेज मॉन्यूमेंट्स और हाइड्रो इलेक्ट्रिक या थर्मल पावर प्लांट्स को सिक्योरिटी प्रोवाइड करने का काम करती हैं। यही नहीं, देश के 60 से ज़्यादा इंटरनेशनल और डोमेस्टिक एयरपोर्ट्स और दिल्ली मेट्रो को सुरक्षा प्रदान करने की जिम्मेदारी भी सीआईएसएफ की ही है। साथ ही सीआईएसएफ की एक फायर विंग भी है जो देश के इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग और इंस्टॉलेशंस को फायर हजार्ड से सुरक्षित रखने का काम भी करती है। इसके अलावा Z plus, Z, X, Y classified protection प्राप्त लोगों को भी सीआईएसएफ का स्पेशल सिक्योरिटी ग्रुप सुरक्षा प्रोवाइड कराता है। National security guard NSG, Indian army, central armed police forces और स्टेट पुलिस फोर्सेस के सिलेक्टेड पर्सनल से मिलकर बनी एनएसजी का जन्म 1984 में हुए ऑपरेशन ब्लू स्टार के बाद फैले डिस्टर्बेंसेस को टैकल करने, टेररिस्ट एक्टिविटीज से लड़ने और इंटरनल डिस्टर्बेंसेस से स्टेट की रक्षा करने के उद्देश्य से हुआ था। ब्लैक कैट्स के नाम से मशहूर इंडिया की एक काउंटर टेररिज्म यूनिट लैंड और एयर में होने वाली किसी भी हाईजैकिंग सिचुएशन को हैंडल करने में सक्षम है। यही नहीं, किसी भी तरह के टेररिस्ट threats, बॉम्ब्स और IED disposal, post blast investigation perform करने के साथ साथ एनएसजी किडनैप सिचुएशंस में से हॉस्टेजेस को बचाने में भी पूरी तरह इक्विप्ड है। वहीं एनएसजी डेजिग्नेटेड प्रोटेक्टीज को क्लोज प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराने का भी दायित्व निभाती है। एनएसजी के कमांडोज अपने स्पेसिफिक सिलेक्शन प्रोसेस और टॉप क्लास ट्रेनिंग की वजह से बेस्ट अमंग द बेस्ट माने जाते हैं। यही कारण है कि इन्हें हाई रिस्क सिचुएशंस को टैकल करने के लिए तैयार किया जाता है। दोस्तों, यहाँ तक तो हमने बात की इंडिया की पैरामिलिट्री फोर्सेस के बारे में, लेकिन इनके अलावा एक फोर्स ऐसी भी है जिसका जन्म एक स्पेसिफिक रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाने के लिए हुआ था। तो चलिए अब हम उसके बारे में भी जान लेते हैं। स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप एसपीजी 1985 में स्टैब्लिश हुई एसपीजी हमारे देश के प्रधानमंत्री को सुरक्षित रखने की जिम्मेदारी निभाती है। एसपीजी की जिम्मेदारी देश के साथ साथ प्रधानमंत्री के विदेश दौरों के दौरान भी बनी रहती है। यही नहीं, प्रधानमंत्री के साथ उनके ऑफिशियल रेजिडेंस पर रहने वाले परिवारजनों की सुरक्षा और अपने पद से हटने के पाँच साल तक पूर्व प्रधानमंत्री और उनके ऑफिशियल रेजिडेंस में रहने वाले उनके परिवार को सुरक्षा देने की जिम्मेदारी भी एसपीजी की ही होती है। लेकिन देश की आर्म्ड पुलिस फोर्सेस से अलग एसपीजी की गवर्निंग बॉडी कैबिनेट सेक्रेटरीट होती है। लेकिन अब शायद आपके मन में यह प्रश्न उठ रहा होगा कि आखिर ये central armed police forces Indian army से किस तरह अलग हैं। तो चलिए अब हम आपके इस प्रश्न का भी निदान कर देते हैं। How are the armed police forces different from the Indian army? दोस्तों, जैसा हमने अभी तक के डिस्कशन में देखा, देश की आर्म्ड पुलिस फोर्सेस इंडिया की सिक्योरिटी इंश्योर करने में एक बड़ी ही अहम भूमिका निभाती हैं और उसके लिए उन्हें कई तरह की अलग-अलग रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी गई। जहां कुछ फोर्सेस देश की सीमा पर पहरा देती हैं तो कुछ हमारे देश की internal security को मजबूत करती हैं। वहीं कुछ फोर्सेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी और भी ज़्यादा स्पेसिफिक है। लेकिन इस सब के उलट इंडियन आर्मी का मैंडेट काफ़ी हद तक एक्सटर्नल थ्रेट से देश की रक्षा करने का है। हाँ, ये बात सही है कि जब भी किसी वेरिड रोल जैसे डिजास्टर मैनेजमेंट या रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान देश को उनकी ज़रूरत पड़ती है तो इंडियन आर्मी इसके लिए भी तत्पर खड़ी दिखाई देती है। लेकिन फिर भी युद्ध के समय देश को बाहरी हमलों से सुरक्षित रखना और उसका मुंहतोड़ जवाब देना इंडियन आर्मी का मुख्य लक्ष्य है। यही वजह है कि जहां इंडिया की armed police forces ministry of home affairs के डायरेक्ट कंट्रोल में है, वहीं Indian army ministry of defence के अंडर आती हैं। इसी के चलते जहां देश की आर्म्ड फोर्सेस को generally 3 star DGP ranked IPS officers lead करते हैं, तो वहीं इंडियन आर्मी को जनरल रैंक के समतुल्य एक 4 स्टार आर्मी ऑफिसर लीड करते हैं। हमारा मानना है कि अब आपको इनके बीच का अंतर समझ आ गया होगा। तो चलिए अब हम आर्म्ड फोर्सेस से जुड़े कुछ इश्यूज के बारे में भी जान लेते हैं। साथ ही हम इन परेशानियों के सॉल्यूशंस ढूंढने की भी कोशिश करेंगे। Issues faced by the armed police forces and their remedies. दोस्तों, हमने अब तक अपने डिस्कशन में देखा कि आर्म्ड पुलिस फोर्सेस या पैरामिलिट्री फोर्सेस देश की internal security को इंश्योर करने के लिए किस तरह के डिफरेंट रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटीज निभाती हैं। अगर वो आईटीबीपी की तरह हिमालयन रेंजेस के कोल्ड क्लाइमेट में प्रेजेंट हैं, तो बीएसएफ की तरह राजस्थान के हॉट डेजर्ट में भी प्रेजेंट हैं। अगर वो सीआईएसएफ की तरह इंडस्ट्रियल इंस्टॉलेशंस की रक्षा कर रही हैं, तो सीआरपीएफ की तरह जंगल्स में एंटी नक्सल ऑपरेशंस भी चला रही हैं। लेकिन इन डाइवर्सिफाइड रिस्पॉन्सिबिलिटीज को निभाने के बाद भी सीएपीएफ पर्सनल अक्सर अनसंग हीरोज ही रह जाते हैं। यही नहीं, एक क्रिटिसिज्म ये भी है कि इन डिफिकल्ट कंडीशंस में अपने इन डिफिकल्ट रोल्स को निभाते हुए उन्हें मूलभूत फैसिलिटीज भी नहीं मिल पाती। जहां एक ओर आर्मी के कंटोनमेंट एरियाज और बॉर्डर के पास स्थित उनके इंस्टॉलेशंस को स्टैब्लिश करने के लिए भरसक प्रयास किए जाते हैं, वहीं दूसरी ओर सीएपीएफ के जवानों को पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर और आर्म्स एंड एम्यूनिशंस की शॉर्टेज से जूझना पड़ता है। ऐसे में हॉस्टाइल कंडीशंस में अपनी ड्यूटी करते इन जवानों को अक्सर अपनी मूलभूत ज़रूरत की चीज़ों के लिए भी संघर्ष करना पड़ता है। वहीं दूसरी ओर इनके ग्रीवेंसेस की भी अक्सर कहीं कोई सुनवाई नहीं होती। जैसा कि हमने देखा कि इन आर्म्ड पुलिस फोर्सेस को जनरली 3 स्टार आईपीएस लीड करते हैं। ऐसे में इन फोर्सेस के higher post mostly Indian police service से डेपुटेशन पर आए हुए ऑफिसर्स ही फिल करते हैं, जिस वजह से अक्सर इस फोर्स के डिसीजन मेकर्स में ब्यूरोक्रेटाइजेशन देखने को मिलता है और वो अपने काडर के लोअर लेवल ऑफिसर्स और फोर्सेस से कटे हुए दिखाई पड़ते हैं। ऐसे में वो उनकी समस्याएं समझने और उन्हें सुलझाने में उदासीनता दिखाते हैं। यही नहीं, इन फोर्सेस में poor in house grievance redressal mechanism के चलते इन फोर्सेस में मेंबर्स जो ऑलरेडी एक स्ट्रेस्ड और फिजिकली डिमांडिंग जॉब कर रहे हैं, उनके लिए अपनी प्रॉब्लम्स का रेजोल्यूशन ढूंढना और भी मुश्किल हो जाता है। इसलिए हाल के सालों में इन फोर्सेस के मेंबर्स अक्सर सोशल मीडिया के माध्यम से अपनी परेशानियां उजागर करने की कोशिश करने लगे हैं, जबकि यहाँ विडंबना ये है कि उनका ऐसा करना भी फोर्स के पैरामीटर्स के अकॉर्डिंग इनडिसिप्लिन माना जाता है।
ऐसे में इन आर्म्ड फोर्सेस के पर्सनल के लिए जॉब सेटिस्फैक्शन और प्रॉब्लम रिड्रेसल के लिए एक सॉलिड मैकेनिज्म बनाए जाने की ज़रूरत है। यही नहीं, आर्मी की ही तरह आर्म्ड पुलिस फोर्स में भी इन सर्विस हायरार्की को सेट किए जाने की ज़रूरत है। साथ ही इन फोर्सेस में होने वाले काडर रिव्यू को भी और अधिक तेज करने की ज़रूरत है, ताकि इसमें डेपुटेशन पर आए आईपीएस ऑफिसर्स की हेजिमनी को ख़त्म किया जा सके। साथ ही आर्म्ड पुलिस फोर्सेस को वेल इक्विप्ड रखने और उनकी स्पेसिफिक नीड्स के अकॉर्डिंग वेपनाइज करने के लिए इनके लिए भी एक डेडिकेटेड रिसर्च एंड डेवलपमेंट यानी कि आर एन डी विंग बनाए जाने की ज़रूरत है, जिससे इन फोर्सेस को मॉडर्नाइज करने में भी मदद मिल सके। यही नहीं, आर्म्ड पुलिस फोर्स को रिस्ट्रक्चर करने की भी ज़रूरत है। अगर हम सीआरपीएफ की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पर गौर करें तो इसे देश भर में अलग अलग तरह के फंक्शंस फुलफिल करने पड़ते हैं, जिसके चलते ये इलेक्शंस कराने से लेकर नक्सलिज्म से लड़ने तक का काम करती है। ऐसे में ऐसी फोर्सेस के लिए वन साइज फिट्स ऑल जैसी अप्रोच नहीं रखी जा सकती, बल्कि ज़रूरत के हिसाब से इन फोर्सेस को और भी अधिक सेग्रीगेट करने की ज़रूरत है। साथ ही स्टेट्स की अपनी लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशंस को रिजॉल्व करने के लिए इन आर्म्ड फोर्सेस पर होने वाला ओवर डिपेंडेंस को भी कम करने की ज़रूरत है, ताकि जो काम स्टेट पुलिस की मदद से किए जा सकते हैं उनमें आर्म्ड पुलिस फोर्स को इन्वॉल्व ना करना पड़े। इससे इन फोर्सेस के पर्सनल को ट्रेनिंग और रेस्ट दोनों के लिए उचित समय मिल पाएगा, जिससे इनमें जॉब सेटिस्फैक्शन तो बढ़ेगा ही, पर साथ ही ज़रूरत के समय पर ये फोर्सेस अपनी जिम्मेदारियों को बेहतर ढंग से निभा पाएंगी। तो सब हम चलते हैं सिक्योरिटी एजेंसीज ऑफ इंडिया के, जहां हम अपने देश की सिक्योरिटी को इंश्योर करने में अहम भूमिका निभाने वाले इंटेलिजेंस और लॉ एनफोर्समेंट नेटवर्क के बारे में चर्चा करेंगे। शुरुआत करते हैं इंटेलिजेंस ब्यूरो से। दोस्तों, इंटेलिजेंस ब्यूरो इंडिया की डोमेस्टिक internal security और काउंटर इंटेलिजेंस एजेंसी है। इसका जन्म 1887 में सेंट्रल स्पेशल ब्रांच के रूप में ब्रिटिश सरकार के अंडर हुआ था, जिस वजह से ये अपनी तरह की दुनिया की सबसे पुरानी सर्वाइविंग ऑर्गेनाइजेशन मानी जाती है। हालांकि आईबी होम मिनिस्ट्री के अंडर आती है, लेकिन आईबी के डायरेक्टर स्ट्रैटेजिक पॉलिसी ग्रुप का पार्ट होने के साथ साथ नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की जॉइंट इंटेलिजेंस कमेटी में भी सम्मिलित हैं और इसलिए वो सीधे प्राइम मिनिस्टर को भी रिपोर्ट कर सकते हैं। अगर हम आईबी की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की बात करें तो ये ऑर्गेनाइजेशन इंटेलिजेंस कलेक्शन और उस कलेक्टेड इन्फॉर्मेशन को सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशंस तक प्रसारित करने का काम करती हैं। साथ ही इस रिस्पेक्ट में आईबी सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के सिक्योरिटी एडवाइजर की भूमिका भी निभाती हैं। ऐसे में देश में टेररिज्म को काउंटर करने के लिए आईबी देश भर से इंटेलिजेंस कलेक्ट करती है, जिसके लिए आईबी सस्पेक्टेड इंडिविजुअल्स, ग्रुप्स और ऑर्गेनाइजेशंस के मूवमेंट्स और कम्युनिकेशंस को भी मॉनिटर करती हैं। आईबी के काउंटर टेररिज्म मैंडेट में सेपरेटिस्ट और खासतौर पर नॉर्थ ईस्ट इंडिया में होने वाले वायलेंट पॉलिटिकल मूवमेंट्स को काउंटर करने का काम आता है। उसके इस काम में स्टेट सब्सिडरी इंटेलिजेंस ब्यूरोज भी एक अहम भूमिका निभाते हैं। इस तरह हम देख सकते हैं कि देश के अंदर काउंटर इंटेलिजेंस से लिंक्ड लगभग सारा काम आईबी के ही जिम्मे है। यही नहीं, 1951 की हिम्मत सिंह जी कमेटी, जिसे north and north east border committee के नाम से भी जाना जाता है, उसकी रिकमेंडेशंस के चलते आईबी बॉर्डर एरियाज में इंटेलिजेंस कलेक्शन का काम भी करती है, जो कि 1947 में भारत की आज़ादी के पहले मिलिट्री इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशंस का काम था। एंड जस्ट टू मेंशन, 1968 तक आईबी डोमेस्टिक और फॉरेन इंटेलिजेंस दोनों ही हैंडल करती थी, लेकिन 1968 में रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के फॉर्मेशन के बाद फॉरेन इंटेलिजेंस की जिम्मेदारी रॉ को सौंप दी गई। अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूरा करने के लिए आईबी में पर्सनल रिक्रूटमेंट डायरेक्टली नहीं होता, बल्कि इसमें काम करने वाले ज़्यादातर पर्सनल इंडिया की लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज और ख़ासतौर पर इंडियन पुलिस सर्विसेज के कैडर से आते हैं। लेकिन इस सब के बीच आईबी के इर्द गिर्द कुछ कंट्रोवर्सीज भी देखने को मिलती हैं, जिसमें सबसे प्रमुख आरोप ये लगता है कि आईबी बिना किसी वारंट के फोन्स के वायर टैपिंग या किसी भी तरह के कॉन्वर्सेशन की स्नूपिंग करने की स्वच्छंदता रखती है। इसे कई स्कॉलर्स और एक्टिविस्ट इंटेलिजेंस और internal security की आड़ में फंडामेंटल राइट्स का हनन भी मानते हैं। वहीं किसी भी ओवरसाइट मैकेनिज्म की एब्सेंस में इसे पॉलिटिकल सर्वेलेंस से जोड़कर भी देखा जाता है। हालांकि इन कंट्रोवर्सीज को रिजॉल्व करने के लिए समय-समय पर कुछ सजेशंस और रेमेडीज भी सुझाए जाते हैं। उदाहरण के तौर पर former cabinet secretary Naresh Chandra की अध्यक्षता में बनी the task force on national security ने एक नेशनल इंटेलिजेंस कोऑर्डिनेटर या इंटेलिजेंस जार को नियुक्त करने की रिकमेंडेशन दी थी, जिसका काम अलग-अलग इंटेलिजेंस एजेंसीज पर निगरानी रखने के साथ-साथ उनके बीच एक इफेक्टिव कोऑर्डिनेशन को फैसिलिटेट करना था, ताकि पावर का मिसयूज कम हो सके। इसके अलावा आईबी को नेशनल सिक्योरिटी तक रिस्ट्रिक्ट रखने और पॉलिटिकल सर्वेलेंस से दूर रखने के लिए भी समय-समय पर रिफॉर्म्स फॉरवर्ड किए जाते रहे हैं। चलिए अब हम भारत की डोमेस्टिक इंटेलिजेंस एजेंसी से फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसीज की ओर बढ़ते हैं और चर्चा करते हैं रॉ की। Research and analysis wing raw धर्मो रक्षति रक्षिता का मोटो लिए 21 ऑफ सितंबर 1968 में स्थापित हुई रिसर्च एंड एनालिसिस विंग या रॉ भारत की फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसी है। 1962 में सिनो इंडिया वॉर के दौरान हुई फॉरेन इंटेलिजेंस फेलियर के बाद पहली बार तत्कालीन प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू ने एक डेडिकेटेड फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसी को एस्टैब्लिश करने की तरफ काम किया। वहीं 1965 के इंडो पाकिस्तान वॉर के बाद chief of army staff general Jayanta Nath Chaudhuri ने भी और ज़्यादा इंटेलिजेंस गैदरिंग की बात सामने रखी। ऐसे में 1966 का साल खत्म होते होते एक सेपरेट फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसी के एस्टैब्लिशमेंट की ओर कॉन्क्रीट स्टेप शुरू हो चुके थे, जिसके बाद फाइनली इंदिरा गांधी गवर्नमेंट ने 1968 में रिसर्च एंड एनालिसिस विंग को एस्टैब्लिश कर दिया और फॉरेन इंटेलिजेंस का टास्क इंटेलिजेंस ब्यूरो से लेकर रॉ को दे दिया गया। इस एजेंसी का primary function foreign intelligence gather करने के साथ साथ काउंटर टेररिज्म, काउंटर प्रोलिफरेशन और इंडिया के फॉरेन स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को बढ़ावा देने की दिशा में पॉलिसी मेकर्स को एडवाइस देने का है। यही नहीं, रॉ भारत के न्यूक्लियर प्रोग्राम्स के सिक्योरिटी में भी इन्वॉल्व है। अपने एस्टैब्लिशमेंट के बाद बीते पाँच दशक में रॉ ने विश्व में इंडियन डिप्लोमेसी के डोमिनेंस को एस्टैब्लिश करने में एक अहम भूमिका निभाई है। बहुत से एक्सपर्ट्स का मानना है कि रॉ के पावर्स और इंडियन फॉरेन पॉलिसी में उसका रोल बदलती सरकारों और पीएम्स के अनुसार ही बदलता रहा है। वहीं रॉ के पास इंडिया की बहुत सी फॉरेन पॉलिसी सक्सेस का भी क्रेडिट जाता है, जैसे 1971 में पाकिस्तान का विभाजन और बांग्लादेश का निर्माण, 1975 में सिक्किम का भारत में विलय, कोल्ड वॉर के दौरान हुए अफ्रीकन लिबरेशन मूवमेंट्स, अफगानिस्तान में भारत का बढ़ता डोमिनेंस। लेकिन इन सब के बाद भी रॉ पे कुछ प्रश्न उठाए जाते हैं, जैसे रॉ के राइट टू इन्फॉर्मेशन के अंडर ना होने से इसकी वर्किंग और ऑब्जेक्टिव को लेकर ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी का अभाव है, जिसके चलते रॉ और इसके ऑफिशियल्स पर करप्शन और अब्यूज ऑफ पावर से जुड़े आरोप भी लगते हैं। वहीं कुछ देश कई बार रॉ पर उनके देश की पॉलिटिक्स पर इंटरफेरेंस का आरोप भी लगाते हैं। हालाँकि इंडियन गवर्नमेंट इसे नकारती रही है। खैर, आईबी की तरह ही रॉ की खामियों को दूर करने के लिए भी समय-समय पर एक ओवरसाइट मैकेनिज्म को बनाए जाने की अनुशंसा की जाती रही है। दोस्तों, अब आगे बढ़ते हुए हम अगले important organisation narcotics control bureau को समझते हैं। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी। अगर आप इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 47 को देखेंगे तो ये पाएँगे कि हमारे संविधान के लिए डीपीएसपीज में ये बात मेंशन्ड है कि स्टेट को मेडिकल पर्पसेस को छोड़कर स्वास्थ्य के लिए हानिकारक सभी तरह के इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग्स के यूज को प्रोहिबिट करने की दिशा में प्रयास करने चाहिए। वहीं दूसरी ओर इंडिया ड्रग्स कंट्रोल से रिलेटेड बहुत से इंटरनेशनल कन्वेंशंस का भी सिग्नेटरी है, जैसे कन्वेंशन ऑन नारकोटिक ड्रग्स 1961, जिसे 1972 में अमेंड करके प्रोटोकॉल बना दिया गया, कन्वेंशन ऑन साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस 1971 और United Nations Convention Against Illicit Traffic in Narcotic Drugs and Psychotropic Substances 1988। इसके चलते the Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1985 को पूरी तरह इंप्लीमेंट करने और Prevention of Illicit Trafficking in Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1988 के थ्रू उसके वायलेशन को रोकने के लिए 17 मार्च 1986 को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का गठन किया गया था। यहाँ हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि नारकोटिक्स और ड्रग्स से रिलेटेड इन लॉज का इंप्लीमेंटेशन इंडिया के इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस को पूरा करने के लिए हुआ था। यही नहीं, एनसीबी इस काम में फॉरेन कंट्रीज की कंसर्न अथॉरिटीज को भी असिस्टेंस प्रोवाइड करता है, जिससे यूनिवर्सल एक्शंस और इंटरनेशनल कोऑर्डिनेशन से ड्रग्स एंड सब्सटेंसेस के इलिसिट ट्रैफिक को प्रिवेंट और सप्रेस किया जा सके। साथ ही NCB narcotic drugs and psychotropic substances के सीजर्स का डेटा एनालाइज करने के साथ साथ ट्रेंड्स को भी स्टडी करता है, ताकि इससे रिलेटेड नेटवर्क्स और मॉडस ऑपरेंडी को समझकर उससे रिलेटेड इंटेलिजेंस को स्टेट पुलिस और कस्टम्स को ट्रांसफर किया जा सके। Narcotics Control Bureau Ministry of Home Affairs के अंडर आती है और देश की इकोनॉमिक इंटेलिजेंस काउंसिल का भी पार्ट है। यहाँ हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एनसीबी के ऑफिसर्स को डायरेक्ट रिक्रूटमेंट प्रोसेस से लेकर Indian Revenue Service, Indian Police Service और पैरामिलिट्री फोर्सेस से भी लिया जाता है।
National technical research organisation NTRO. NTRO या नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन भारत की डेडिकेटेड टेक्निकल इंटेलिजेंस एजेंसी है। 1999 की कारगिल वॉर के बाद जब इसके एनालिसिस के लिए सुब्रमण्यम कमेटी का गठन हुआ तो इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में इंडिया की इंटेलिजेंस गैदरिंग और नेशनल सिक्योरिटी सेटअप की वीकनेसेस को उजागर किया। इसके बाद तत्कालीन deputy prime minister L K Advani की अध्यक्षता में बनी ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स ने एनटीएफओ यानी नेशनल टेक्निकल फैसिलिटीज ऑर्गेनाइजेशन के सेटअप को हरी झंडी दे दी, जो आगे जाकर एनटीआरओ या नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जानी गई। NTRO remote sensing, SIGINT, data gathering and processing, cyber security, geospatial information gathering, cryptology, strategic hardware and software development and strategic monitoring जैसे मल्टीपल डिसिप्लिन्स की इंटेलिजेंस एनालाइज करने वाली एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। NTRO technology experiment satellites TES, Cartosat 2A, EMISAT and Cartosat 2B के अलावा दो radar imaging satellites RISAT one and RISAT two की मदद से ऑपरेट करती है। साथ ही एनटीआरओ इंडियन एयरफोर्स के साथ मिलकर बहुत से very long range tracking radar VLRTR systems भी ऑपरेट करती है। दोस्तों, आपके लिए जानना दिलचस्प होगा कि VLRTR का प्रयोग मिसाइल मॉनिटरिंग और स्पेस बोर्न थ्रेट के डिटेक्शन के लिए किया जाता है। यही नहीं, एनटीआरओ इंडियन नेवी की मदद से इंडियन ओशन के सर्वेलेंस के लिए आईएनएस ध्रुव का इस्तेमाल भी करती है। यहाँ हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एशिया में अपनी तरह की first organisation national institute of cryptology research and development NICRD और national critical information infrastructure protection centre भी एनटीआरओ के अंडर ही आते हैं, जो satellites, under water buoys, drones, VSAT terminal locators और fibre optic cable, nodal tap points जैसे सेंसर्स और प्लेटफॉर्म के जरिए गैदर्ड इंटेलिजेंस को मॉनिटर, इंटरसेप्ट और एसेस करके देश के क्रूशियल इंफ्रास्ट्रक्चर और दूसरे वाइटल इंस्टॉलेशंस के थ्रेट को एनालाइज करती है। एनटीआरओ प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस में नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के अंडर आती है और वो सभी नॉर्म्स ऑफ कंडक्ट जो कि इंटेलिजेंस ब्यूरो और research and analysis wing raw पर लागू होते हैं, वही एनटीआरओ पर भी लागू होते हैं। ऐसे में देश के इंटेलिजेंस सेटअप में एनटीआरओ के स्टेचर और इंपॉर्टेंस को समझना मुश्किल नहीं है। National intelligence grid, NAT grid. 2008 में मुंबई में हुए 26/11 अटैक्स ने भारत के इंटेलिजेंस गैदरिंग और एक्शन नेटवर्क्स के लूप होल्स को उजागर कर दिया। ऐसे में तभी से नैट ग्रिड के एस्टैब्लिशमेंट को लेकर प्रयास किए जा रहे थे और उसके बाद से ही ये अलग-अलग फेजेस में ऑपरेशनलाइज होना शुरू हुआ। इसके चलते फाइनली थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2020 से ऑपरेशनल हुआ नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड या नैट ग्रिड एक integrated intelligence master database structure है। नैट ग्रिड एक टूल की तरह है जिसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर की 21 डिफरेंट कोर सिक्योरिटी एजेंसीज के इंटेलिजेंस और रिपोर्ट से कलेक्टेड डेटा को स्टोर किया जाता है। नैट ग्रिड के स्पोल्ड डेटा में स्पेसिफिक इंटेलिजेंस इनपुट्स के अलावा जनरल इमिग्रेशन एंट्री और एग्जिट, बैंकिंग और financial transactions, credit card purchases, telecom, individual tax payers.
air flyers, train traveller से रिलेटेड डेटा भी स्टोर रहेगा, ताकि इफेक्टिव काउंटर टेररिज्म के लिए intelligence bureau, raw, central bureau of investigation CBI, enforcement directorate ED, directorate of revenue intelligence DRI, financial intelligence unit FIU, central board of direct taxes CBDT, central board of excise and customs CBEC, directorate general of central excise and intelligence DGCEI and narcotics control bureau NCB जैसी इंडिया की 10 सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस एजेंसीज इसे 24/7 एक्सेस कर सकें। लेकिन इस डेटा पूलिंग के चलते ही नेटग्रिड पर प्रिवेसी के पॉसिबल वायलेशंस और कॉन्फिडेंशियल पर्सनल इन्फॉर्मेशन के लीकेज से जुड़े प्रश्न भी उठाए जाते रहे हैं, जिनके जवाब में नेटग्रिड का क्लेम है कि ये सभी डेटा बहुत से स्ट्रक्चरल और प्रोसीजरल सेफगार्ड्स और ओवरसाइट मैकेनिज्म जैसे एक्सटर्नल ऑडिट्स और टेक्नोलॉजी सेफगार्ड के बीच पूरी तरह सुरक्षित है। हालांकि यदि नेटगार्ड के इस क्लेम को और उसके क्वेश्चनेबल स्ट्रक्चर को डेटा प्रोटेक्शन से रिलेटेड एक स्टैचुरी बैकिंग मिल जाए तो शायद इस तरह के सभी प्रश्नों पर पूर्ण विराम लगाया जा सकेगा। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए। दोस्तों, आपने अमेजन प्राइम की famous web series the family man तो देखी ही होगी। उसमें मनोज बाजपेयी ने अपनी मुख्य भूमिका में एक एनआईए एजेंट का किरदार निभाया है। नाटग्रिड की ही तरह 2008 में हुए मुंबई हमलों से सबक लेते हुए देश की पार्लियामेंट ने national investigation agency NIA act 2008 के तहत नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को गठित किया। एनआईए भारत की primary counter terrorist task force है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के एक प्रोक्लेमेशन से राज्यों से बिना किसी स्पेशल परमिशन के भी राज्यों में टेरर रिलेटेड क्राइम्स के इन्वेस्टिगेशन के लिए पूरी तरह स्वतंत्र है। अपने इन इन्वेस्टिगेशंस को इंडिपेंडेंटली और एक्सट्रीमली प्रोफेशनली परफॉर्म करते हुए एनआईए इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को फॉलो करती है। साथ ही वो टेररिस्ट और उनसे जुड़ी इन्फॉर्मेशन के स्टोर हाउस को डेवलप करने में भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। यही नहीं, इन्वेस्टिगेशंस के बाद इससे रिलेटेड केसेस भी एनआईए स्पेशल कोर्ट के सामने ही रखे जाने का प्रावधान है। ऐसे में हम देख सकते हैं कि इस एक्ट के जरिए टेररिज्म और उससे जुड़े क्राइम से निपटने के लिए एक पूरे इंडिपेंडेंट सेटअप को ही गठित किया गया है। लेकिन एनआईए के इसी इंडिपेंडेंस के चलते राज्य सरकारों द्वारा इसे इंडिया के फेडरल स्ट्रक्चर के लिए एक थ्रेट के तौर पर देखा जाता है। वहीं लैक ऑफ फाइनेंशियल ऑटोनॉमी और एनआईए के लिए एक सेपरेट कैडर ऑफ सर्विस का ना होना भी वो कुछ समस्याएं हैं जिन्हें दूर किए जाने की ज़रूरत है। दोस्तों, यहाँ तक हमने देखा भारत की काउंटर टेररिज्म इंटेलिजेंस एजेंसीज और उनके मैंडेट के बारे में। लेकिन अब हम चलते हैं उन ऑर्गेनाइजेशंस की तरफ जो भारत में रेवेन्यू इंटेलिजेंस से जुड़ी हुई हैं, क्योंकि फंडिंग एक इंपॉर्टेंट सोर्स है जिसके दम पर टेरर ऑर्गेनाइजेशन सर्वाइव करती हैं और इसीलिए रेवेन्यू और फाइनेंशियल इंटेलिजेंस नेटवर्क पर चर्चा ज़रूरी है।
Enforcement directorate ED. Enforcement directorate Bharat की इकोनॉमिक क्राइम से डील करने वाली एजेंसी है। ये भारत में इकोनॉमिक लॉस को इन्फोर्स करने और इकोनॉमिक क्राइम से लड़ने का काम करती है। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का prime objective foreign exchange management act 1999 FEMA, prevention of money laundering act 2002 PMLA और the fugitive economic offenders act 2018 FEOA जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एक्ट्स का इन्फोर्समेंट करना है। यही नहीं, भारत में मनी लॉन्ड्रिंग को चेक करना और उसकी रोकथाम भी ईडी की ही जिम्मेदारी है। ईडी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू का पार्ट है। वहीं अगर हम इसके कॉम्पोजिशन की बात करें तो ये Indian revenue service, Indian police service और इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के साथ साथ अपने ही काडर के प्रमोटेड ऑफिसर से मिलकर बनी है। Directorate of revenue intelligence DRI. Directorate of revenue intelligence या डीआरआई भारत की प्रमुख एंटी स्मगलिंग इंटेलिजेंस इन्वेस्टिगेशन और ऑपरेशंस एजेंसी है। डीआरआई भारत के नेशनल और इकोनॉमिक सिक्योरिटी को सुरक्षित रखने के लिए firearms, gold, narcotics, fake Indian currency notes, antiques, wild life और एनवायरमेंटल प्रोडक्ट्स के कॉन्ट्राबैंड्स की स्मगलिंग को रोकने का काम करती है। साथ ही ये black money, trade based money laundering और कमर्शियल फ्रॉड्स को रोकने के लिए भी मैंडेटेड है। इस काम को करने वाले डीआरआई के officers central board of indirect taxes and customs CBIC से लिए जाते हैं। ये ऑफिसर्स इंडिया की अलग अलग जोनल यूनिट्स में पोस्टेड होने के साथ साथ विदेशों में स्थित इंडियन एम्बेसीज में भी कस्टम्स ओवरसीज इंटेलिजेंस नेटवर्क की तरह काम करते हैं। Financial intelligence unit FIU. Government of India के डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंडर आने वाला financial intelligence unit India FIU IND prevention of money laundering act 2002 के अंडर किए गए फाइनेंशियल ऑफेंसेस से जुड़ी फाइनेंशियल इंटेलिजेंस इकट्ठा करने का काम करती है। इसके लिए एफआईयू अलग अलग रिपोर्टिंग एंटिटीज द्वारा मिलने वाली cash transaction reports CTRs, non profit organisation transaction reports NTRs, cross border wire transfer reports CBWTRs, reports on purchase और sale of immovable property IPRs और सस्पिशियस ट्रांजैक्शन रिपोर्ट यानी एसटीआर्स जैसी रिपोर्ट को रिसीव करने वाली नोडल एजेंसी की भूमिका भी निभाती है। यही नहीं, एफआईयू इन रिपोर्ट्स को एनालाइज करने और इनके सेंट्रल रिपोजिटरी की भूमिका निभाने के साथ साथ जरूरत पड़ने पर पीएमएलए 2002 के वायलेशन पर प्यूनिटिव एक्शंस लेने के लिए भी स्वच्छंद है। नवंबर 2004 में गठित FIU directly economic intelligence council EIC को रिपोर्ट करती है, जिसे भारत के फाइनेंशियल मिनिस्टर हेड करते हैं। Directorate general of GST intelligence DGGI. दोस्तों, directorate general of GST intelligence DGGI ministry of finance के अंडर आने वाली एक लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है जो भारत में टैक्स इवेजन को फाइट करने का काम करती है। 1979 में directorate general of anti evasion के नाम से गठित ये ऑर्गेनाइजेशन बाद में directorate general of central excise intelligence के नाम से जानी जाने लगी। वहीं गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स के इंट्रोड्यूस होने के बाद इसका नाम बदलकर directorate general of GST intelligence DGGI कर दिया गया। यहाँ हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये एजेंसी नैट ग्रिड का भी पार्ट है।
दोस्तों, भारत जैसे देश के लिए अपने बॉर्डर्स को सुरक्षित रखना बेहद ज़रूरी है। अब आप पूछेंगे कि भला भारत जैसे देश से हमारा क्या मतलब है, तो जस्ट टू मेंशन, भारत की 15,600 किलोमीटर लंबी लैंड बाउंड्री है और उसके पड़ोस में पाकिस्तान जैसा फेल्ड स्टेट और चाइना जैसा एक्सपेंशनरी पॉलिसी फॉलो करने वाला देश है। वहीं दूसरी ओर हमारा पड़ोसी बांग्लादेश, जिससे हमारी सबसे लंबी सीमा जुड़ी हुई है, और म्यांमार, जिससे हमारे पोरस बॉर्डर्स हैं, यानी ये भी हमारी बॉर्डर सिक्योरिटी के लिए इश्यूज क्रिएट करता है। इनके अलावा जैसे हर पड़ोसी के बीच छोटी मोटी ही सही पर कुछ ना कुछ नोकझोंक बनी ही रहती है, ठीक वैसे ही हमारे फ्रेंडली नेबर्स नेपाल और भूटान से लगी सीमा पर भी छोटे मोटे इश्यूज बने ही रहते हैं। वहीं हम इस सब के साथ साथ इंडिया के मैरीटाइम बॉर्डर से जुड़े हमारे पड़ोसी देश श्रीलंका से चल रहे बॉर्डर इश्यूज के बारे में भी जानेंगे। तो चलिए आज हम भारत की बॉर्डर सिक्योरिटी और उससे जुड़े मुद्दों के बारे में ज़रा विस्तार में चर्चा करते हैं और ये समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर अपनी सीमा को सुरक्षित रखने के लिए आज हम क्या कदम उठा रहे हैं। इस कड़ी में सबसे पहले हम अपने इस डिस्कशन की शुरुआत भारत के वेस्टर्न और नॉर्थ वेस्टर्न बॉर्डर से करते हैं, जहां पाकिस्तान द्वारा कश्मीर के एक हिस्से को इलीगली ऑक्यूपाई कर लेने की वजह से अब भारत की सीमा केवल पाकिस्तान से ही मिलती है। ये भारत का सबसे ज्वलनशील बॉर्डर है, जो भारत के पश्चिम में गुजरात से लेकर उत्तर में जम्मू और कश्मीर तक फैला हुआ है। इंडो पाकिस्तान बॉर्डर। दोस्तों, ये तो भारत और पाकिस्तान के बीच के इंटरनेशनल बॉर्डर की लंबाई को लेकर कोई आम सहमति नहीं है और उसका एक बड़ा कारण ये है कि पाकिस्तान ने भारत के कश्मीर का एक हिस्सा इलीगली ऑक्यूपाई कर रखा है। इसके चलते इस हिस्से में दोनों के बीच के बॉर्डर को इंटरनेशनल बॉर्डर ना मानते हुए एलओसी यानी लाइन ऑफ कंट्रोल कहा जाता है। लेकिन फिर भी अगर हम एक रिलायबल रिसोर्स के हवाले से बात करें तो American public broadcaster Public Broadcasting Service के मुताबिक दोनों के बीच के बॉर्डर की कुल लंबाई 3323 किलोमीटर है, जो American news publication group Foreign Policy द्वारा 2011 में रिलीज्ड एक आर्टिकल के अनुसार दुनिया के सबसे डेंजरस इंटरनेशनल बॉर्डर्स में से एक है। यही नहीं, अगर हम गुजरात से लेकर राजस्थान और पंजाब से होते हुए जम्मू एंड कश्मीर तक फैले इस भारत पाकिस्तान के बॉर्डर पर गौर करें तो हम पाएंगे कि ये फिजिकली और ज्योग्राफिकली भी दुनिया के सबसे डाइवर्सिफाइड बॉर्डर्स में से एक है, क्योंकि यहाँ ये गुजरात में बिलो सी लेवल से शुरू होता है तो वहीं थार डेजर्ट से होते हुए ये हिमालयन रेंजेस में दुनिया की सबसे ऊंची चोटियों में से एक से होकर गुजरता है। यही नहीं, आज़ादी के बाद से ही भारत पाकिस्तान के सख्त रिश्तों और उस वजह से समय समय पर आए बदलावों की वजह से भारत पाकिस्तान का ये बॉर्डर मुख्यतः तीन हिस्सों में बटा हुआ है। तो चलिए अब हम तीन हिस्सों के बारे में भी जान लेते हैं। इंटरनेशनल बाउंड्री, ये भारत पाकिस्तान के बॉर्डर का लगभग 2300 किलोमीटर लंबा वो हिस्सा है जिसे दोनों ही देश इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज करते हैं। भारत पाक सीमा के इस हिस्से को रेड क्लिफ लाइन भी कहा जाता है।
Second, line of control या एलओसी। ये भारत के कश्मीर और पाकिस्तान द्वारा इलीगली ऑक्यूपाइड या फिर कहें पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेड कश्मीर के बीच की वो डी फैक्टो बाउंड्री है जिसे 1972 में हुए शिमला एग्रीमेंट में डिमार्केट किया गया था। ये लगभग 770 किलोमीटर लंबी है। Third, actual ground position line और एजीपीएल। दोस्तों, जम्मू कश्मीर में स्थित भारत के लिए स्ट्रैटेजिकली सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में से एक सियाचिन रीजन में भारत और पाकिस्तान के ट्रूप्स की करंट पोजीशन को डिवाइड करने वाली लाइन को एक्चुअल ग्राउंड पोजीशन लाइन कहा जाता है। ये लगभग 110 किलोमीटर लंबी लाइन है जो एन जे 9842 के नॉर्थ में इंदिरा कॉल तक जाती है। लेकिन भारत पाक विभाजन रेखा के इन तीन विभाजनों के अलावा भी एक चौथा विभाजन है जिसे ये नाम यूनाइटेड नेशंस ने दे दिया है। तो चलिए इसके बारे में भी थोड़ा हम जान लेते हैं, और वो है वर्किंग बाउंड्री। दोस्तों, पाकिस्तान के पंजाब और Indian administered Jammu and Kashmir के बीच स्थित लगभग 200 किलोमीटर लंबी वर्किंग बाउंड्री को यूएन द्वारा ये नाम इसलिए मिला क्योंकि इंटरनेशनल फोरम्स पर पाकिस्तान इंडिया के जम्मू एंड कश्मीर को भी अपना ही अंग मानता रहा है। वहीं दूसरी तरफ भारत अखंड कश्मीर को अपना हिस्सा मानता है। ऐसे में इस डिस्प्यूटेड नेचर की वजह से यूएन ने इस बॉर्डर को वर्किंग बाउंड्री माना है। चलिए, तो अब जब आप भारत पाक बॉर्डर और उसके डिवीजन्स के बारे में जान चुके हैं तो अब इस बॉर्डर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट डिस्प्यूट्स और बॉर्डर इश्यूज के बारे में भी जान लेते हैं। Main issues on Indo Pak border. दोस्तों, अगर आप भारत के मानचित्र पर गौर करें तो आप पाएंगे कि सियाचिन एक त्रिभुजाकार या ट्रायंगुलर शेप्ड लैंड है जो कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और पाकिस्तान द्वारा चाइना को दिए हुए कश्मीर के हिस्से के बीच में पड़ता है। चाइना और पाकिस्तान के बीच इसकी इसी ज्योग्राफिकल पोजीशन की वजह से सियाचिन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक पॉइंट है। यही कारण है कि पाकिस्तान की ओर से समय-समय पर सियाचिन को हथियाने के प्रयास होते रहे हैं, क्योंकि अगर पाकिस्तान ने सियाचिन पर अपना अधिकार कर लिया तो न केवल उसके लिए चाइना तक पहुंचने का एक सीधा मार्ग खुल जाएगा, बल्कि यहाँ से वो पूरे लद्दाख रीजन और क्रूशल लेह श्रीनगर हाईवे पर स्ट्रेटेजिक ओवरसाइट रख पाएगा, जिससे भारत के लिए एक बड़ा खतरा खड़ा हो जाएगा। यही कारण है कि भारत पाक के बीच हुए 1947-48 वॉर के बाद 1949 में हुए कराची सीज फायर एग्रीमेंट के एम्बिगियस वर्डिंग का फायदा उठाकर वो सियाचिन पर अपना अधिकार जताता रहता है। यही नहीं, 1983 में पाकिस्तान ने अपने ट्रूप्स को भेजकर सियाचिन पर कब्जा करने की कोशिश भी की थी, लेकिन तब भारतीय सेना ने ऑपरेशन मेघदूत चलाकर उसकी एक कोशिश नाकाम कर दी। अगर हम आज की बात करें तो सियाचिन के पूरे ग्लेशियर के साथ-साथ यहाँ के सोल्टोरो रिज के तीनों इंपॉर्टेंट पासेस सियाला, बिलाफोंडला और ग्योंडला भी।
भारत के ही अधिकार में है। Second issue, Gilgit Baltistan issue. दोस्तों, कश्मीर को लेकर 1947-48 में भारत पाकिस्तान के बीच हुए पहले युद्ध के बाद यूनाइटेड नेशंस के रेजोल्यूशन ने एक temporary cease fire line establish कर दी, जिसके चलते कश्मीर पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेड रीजन और इंडियन एडमिनिस्ट्रेड रीजन में बढ़ गया। इसके बाद इन दोनों ही रीजन्स में यूएन द्वारा जल्द से जल्द रेफरेंडम की व्यवस्था की जानी थी, लेकिन ये पोजीशन आज भी जस की तस बनी हुई है, क्योंकि रेफरेंडम की कंडीशन के लिए पहले पाकिस्तान अपने ट्रूप्स को कश्मीर से स्पीच लेगा, क्योंकि रेफरेंडम की कंडीशन ये थी कि पहले पाकिस्तान अपने ट्रूप्स को कश्मीर से पीछे लेगा, लेकिन उसने ये आज तक नहीं किया है। अगर हम आज की स्थिति में देखें तो पूरा जम्मू कश्मीर और लद्दाख का रीजन, जो कि भारत का अभिन्न अंग है, वो तीन हिस्सों में बटा हुआ नजर आता है। पहला, इंडियन कंट्रोल। इस वक्त भारत के अधिकार में पूरे जम्मू कश्मीर का लगभग 45% पोर्शन मौजूद है, जो कि इस अनडिवाइडेड स्टेट का सदर्न और ईस्टर्न पार्ट है। Second, Pakistan control. पाकिस्तान का एरिया लगभग तीन एरियाज में डिवाइडेड है। एक एरिया जिसे पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर कहता है, गिलगिट और बाल्टिस्तान। यह अनडिवाइडेड जम्मू एंड कश्मीर का नॉर्दर्न और वेस्टर्न पोर्शन है, जो कि टोटल एरिया के नजरिए से लगभग 35% है। थर्ड पोर्शन है चाइना कंट्रोल। दोस्तों, अनडिवाइडेड जम्मू एंड कश्मीर का ईस्टर्न रीजन चाइना के कंट्रोल में है। ये रीजन अक्साई चिन कहलाता है और टोटल एरिया का लगभग 20% है। ऐसे में एक ही स्टेट के इस तरह के डिविजन्स की समस्या अपने ही तरह की यूनिक सिचुएशन खड़ी कर देती है, जहां तीनों कंट्रीज एक दूसरे के कंटेंशन में खड़ी नजर आती हैं। यही कारण है कि यह मुद्दा इंटरनेशनल फोरम्स पर भी गर्म बना रहता है, जबकि यूनाइटेड नेशंस ने भी इस पूरे रीजन को डिस्प्यूटेड एरिया मानकर ठंडे बस्ते में डाल रखा है, जिसकी वजह से इसे रिजॉल्व करने की दिशा में कोई पहल नहीं की जा रही। नतीजा ये है कि भारत इस पूरे रीजन का राइटफुल ओनर होने के बाद भी अपने अभिन्न भाग को तीन हिस्सों में बटा देखने के लिए मजबूर है। रिवर डिस्प्यूट्स। तो ये तो आप जानते ही हैं कि हिमालयन रेंजेस बहुत सी पेरेनियल रिवर्स का सोर्स है। साथ ही जम्मू कश्मीर में मौजूद हिमालयन रेंजेस का प्राकृतिक ढाल पाकिस्तान की ओर होने से यहाँ से ओरिजिनेट होने वाली रिवर्स जम्मू कश्मीर या हिमाचल प्रदेश से निकलकर पंजाब होते हुए पाकिस्तान पहुंचती हैं। ऐसे में इन रिवर्स के इंटरनेशनल स्टेटस की वजह से इन दोनों देशों के बीच इन रिवर्स के वाटर शेयरिंग और ख़ासतौर पर भारत की ओर से बनाए जा रहे हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स को लेकर विवाद बना रहता है। हालांकि वर्ल्ड बैंक की मध्यस्थता से 1960 में हुए इंडस वाटर ट्रीटी ने यहाँ की मुख्य नदियों सतलुज, ब्यास, रवि, चेनाब और झेलम के वाटर शेयरिंग की स्थिति को काफी हद तक साफ कर दिया, जिनके अंतर्गत तीनों पूर्वी नदियों सतलुज, ब्यास और रवि का अधिकार भारत को और तीनों पश्चिमी नदियों इंडस, चेनाब और झेलम का अधिकार पाकिस्तान को दे दिया गया। लेकिन अब भारत की जनता की एनर्जी रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने और घाटी में फ्लडिंग की समस्या से निपटने के लिए भारत की ओर से इन रिवर्स पर बनाए जा रहे हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स पर पाकिस्तान ने ऑब्जेक्शंस उठाए हैं।
जबकि ये काम करना इंडिया को इंडस वाटर ट्रीटी के तहत अलाउड है। इस दिशा में मार्च 2022 में पाकिस्तान ने भारत के 10 हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स पर सवाल खड़े किए थे, जिनमें Kishanganga hydro power project, Pakal Dul, lower Kalnai, Durbuk और निमू चिलिंग प्लांट्स प्रमुख थे। ऐसे में ये issues already sensitive Bharat Pakistan border issues को और भी ज्यादा वॉलेटाइल बना देते हैं। Number four, Sir Creek dispute. अरब सागर में भारत के गुजरात और पाकिस्तान में सिंध प्रोविंस को डिवाइड करने वाली 96 किलोमीटर लंबी टाइडल एस्चुरी सर क्रीक का ये नाम उस ब्रिटिश रिप्रेजेंटेटिव के नाम पर पड़ा है जिसने यहाँ के ओरिजिनल लोकल रूलर्स का डिस्प्यूट रिजॉल्व करने में अहम भूमिका निभाई थी, जबकि ओरिजिनली इसका नाम बन गंगा हुआ करता था। जैसा कि हमने आपको बताया कि सर क्रीक के एरिया डिमार्केशन को लेकर ये डिस्प्यूट ब्रिटिश काल से चला आ रहा है और इसी सिलसिले में 1908 में कच्छ के रूलर राव और सिंध गवर्नमेंट के बीच पहली बार क्रीक एरिया से फायरवुड कलेक्शन को लेकर विवाद हुआ, जिसे रिजॉल्व करने की दिशा में 1914 में बॉम्बे प्रोविंस की गवर्नमेंट ने एक एम्बिगस सा फैसला सुना दिया, जिसके चलते ये विवाद सुलझने के बजाय और ज़्यादा उलझ गया। वैसे इसी फैसले में और क्लैरिटी लाने के उद्देश्य से 1925 में सिंध और कच्छ के बीच हॉरिजॉन्टल सेक्टर में लैंड बाउंड्री के डिमार्केशन के लिए 67 पिलर्स एस्टैब्लिश कर दिए गए, लेकिन फिर भी सर क्रीक के कुछ हिस्सों को लेकर अभी भी क्लैरिटी नहीं आ पाई। वहीं आज़ादी के बाद 1968 में इंडिया पाकिस्तान ट्रिब्यूनल ने कच्छ बॉर्डर को लेकर इंडिया के 90% क्लेम को सही माना, लेकिन फिर भी स्पेसिफिकली सर क्रीक के मुद्दे का कोई निष्कर्ष नहीं निकल पाया। यही कारण है कि आज भी भारत और पाकिस्तान 1914 में हुए फैसले और 1925 में हुए डिमार्केशन की एम्बिग्यूटी के चलते सर क्रीक को लेकर अपना अपना दावा पेश करते हैं। लेकिन सर क्रीक का यह हिस्सा सिक्योर रखना भारत के नज़रिए से बेहद अहम है। इसका पहला कारण है यहाँ पर मौजूद एनर्जी रिसोर्सेस। इस एरिया में सीबेड के नीचे ऑयल एंड गैस के बहुत से भंडार होने की बात सामने आती है। ऐसे में अगर भारत पाकिस्तान का क्लेम मान लेता है तो उसे अपने एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में लगभग 250 स्क्वायर माइल्स का नुकसान उठाना पड़ेगा, जो कि भारत के एनर्जी सिक्योरिटी के लिए एक बहुत बड़ा ब्लंडर होगा। वहीं दूसरी ओर ये एरिया एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फिशिंग ग्राउंड भी है, जिसके चलते यहाँ भारत और पाकिस्तान दोनों ही देशों के मछुआरे फिशिंग करते हैं। ऐसे में एरिया पाकिस्तान को दे देना यहाँ के लोकल फिशरमैन के लिए भी काफ़ी घातक होगा। यही नहीं, एक इकोलॉजिकली सेंसिटिव जोन होने की वजह से सर क्रीक की इकोलॉजी को भी रिस्पॉन्सिबली एक्सप्लॉइट करना ज़रूरी है। लेकिन इन कारणों के अलावा भी भारत के लिए इस एरिया को सुरक्षित रखना ज़रूरी है। इसका कारण ये है कि सालों से पाकिस्तान की ओर से सर क्रीक का इस्तेमाल ड्रग्स, आर्म्स और दूसरे प्रोडक्ट्स के स्मगलिंग के लिए किया जाता रहा है। दलदली क्षेत्र होने की वजह से यहाँ पर पेट्रोलिंग करना काफ़ी मुश्किल है और इसका फ़ायदा उठाकर यहीं से टेररिस्ट को भी इन्फिल्ट्रेट किया जाता है। उदाहरण के लिए 26/11 में हुए हमले के दौरान भी टेररिस्ट ने मुंबई में दाखिल होने के लिए जिस इंडियन फिशिंग वेसल कुबेर का इस्तेमाल किया था, उसे यहीं से कैप्चर किया गया था। ऐसे में भारत के लिए इस मुद्दे को सुलझाना और इस एरिया को सुरक्षित करना भी बेहद ज़रूरी है। दोस्तों, इन स्पेसिफिक इश्यूज के अलावा भी भारत पाकिस्तान के बॉर्डर के कुछ इश्यूज ऐसे हैं जो लोकेशन स्पेसिफिक ना होते हुए भी इस पूरे बॉर्डर पर फैले देखे जा सकते हैं। After all Bharat Pakistan border को दुनिया का सबसे वॉलेटाइल और डेंजरस बॉर्डर ऐसे ही थोड़ी बुलाया जाता है। अगला इशू है इन्फिल्ट्रेशन। इसी कड़ी में सबसे पहला मुद्दा है इन्फिल्ट्रेशन का। पाकिस्तान 1947 के बाद से ही भारत में अपने मिलिट्री बैक्ड टेररिस्ट इन्फिल्ट्रेट करने की कोशिश करता रहा है। आफ्टर ऑल 1947-48 में जब पाकिस्तान ने धोखे से जम्मू कश्मीर के एक हिस्से पर कब्जा किया, तब भी उसने इसी हथकंडे का सहारा लिया था और तभी से वो लगातार सीमा पर भारत में अशांति फैलाने के लिए इन्फिल्ट्रेशन करता रहा है। क्रॉस बॉर्डर इंस्टेबिलिटी। दोस्तों, भारत पाकिस्तान की सीमा पर हर समय सीज फायर के उल्लंघन देखने को मिलते हैं। ये सीज फायर उल्लंघन कभी-कभी छुटपुट फायरिंग से लेकर मॉडरेट स्क्रिमिशेस तक बढ़ जाती हैं, जिसके चलते सीमा के किनारे बसे गांव भी सुरक्षित नहीं हैं। ऐसे में मासूम जनता भी डर के साए में जीने को मजबूर है। अगला इशू है proliferation of illegal activities. Pakistan अपनी हरकतों से बाज आए बिना सीमा पार से बहुत से इलीगल एक्टिविटीज करने की साजिश रचता रहता है। उदाहरण के लिए गुजरात से लेकर कश्मीर तक फैले बॉर्डर से अक्सर नारकोटिक्स और आर्म्स की तस्करी की खबरें मिलती रहती हैं, जिसके लिए जहां पहले ट्रेडिशनल तरीकों का इस्तेमाल किया जाता था, तो वहीं अब इसके लिए हाईटेक ड्रोन्स तक का इस्तेमाल होने लगा। इसी तरह पाकिस्तान की ओर से फेक करेंसी रैकेट्स भी चलाए जा रहे हैं। दोस्तों, अब जब हम पाकिस्तान और इंडिया के बीच के बॉर्डर से जुड़े मेन इश्यूज के बारे में जान ही चुके हैं, तो चलिए अब हम ये भी जान लेते हैं कि आखिर इन्हें सॉल्व करने की दिशा में हमारी सरकार की ओर से क्या-क्या इनिशिएटिव लिए गए हैं। Initiatives taken by government. पहला, फेंसिंग। भारत और पाकिस्तान के बीच के बॉर्डर्स की एक्सेसिबिलिटी कम करने और इनके पोरस नेचर को दूर करने के लिए 2011 में ही भारत सरकार द्वारा सारे बॉर्डर्स को फेंस कर दिया गया था। वहीं एलओसी के हाईली सेंसिटिव बॉर्डर पे तो डबल रो फेंसिंग का काम भी पूरा किया जा चुका है। दूसरा, यूज ऑफ टेक्नोलॉजी। इसी तरह इंडो पाक बॉर्डर की सुरक्षा को और अच्छा करने के लिए अब comprehensive integrated border management system CIBMS के अंतर्गत हाई ग्रेड टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने 5 लेयर सिक्योरिटी प्लान अप्रूव किया है, जिसमें close circuit television cameras, thermal imagers, underground monitoring sensors और लेजर बैरियर्स को भी बॉर्डर पर प्लेस किया जा रहा है, ताकि बॉर्डर पर होने वाले हर मूवमेंट को ट्रैक किया जा सके। अपने मल्टी लेयर सेटअप की वजह से फेलियर की स्थिति में ये सभी डिवाइसेस एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करेंगे। यही नहीं, इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर पर किए गए इलेक्ट्रिफिकेशन और 50,000 से ज़्यादा फ्लड लाइट सेटअप के चलते 2017 में नासा द्वारा रिलीज एक फोटोग्राफ से ये बात सामने आई कि अब ये बॉर्डर स्पेस से भी देखा जा सकता है। थर्ड इनिशिएटिव है आउटपोस्ट का।
इसी तरह बॉर्डर की निगरानी को बढ़ाने के लिए भारत ने 700 से ज़्यादा बॉर्डर आउटपोस्ट सेटअप किए। साथ ही पंजाब में अमृतसर के पास अटारी में एक इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट भी स्टैब्लिश किया गया। इसी तरह बाकी स्पेसिफिक इश्यूज को जल्द से जल्द रिजॉल्व करने के लिए भी सरकार की ओर से डिप्लोमेटिक फ्रंट्स पर काम किए जा रहे हैं। उदाहरण के लिए गवर्नमेंट ने माधव गोडबोले की अध्यक्षता में एक task force on border management भी स्टैब्लिश की, जिसने अपनी रिपोर्ट में नेबरिंग कंट्रीज के साथ पेंडिंग बॉर्डर डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने के अलावा बॉर्डर गार्डिंग फोर्सेस को एक्सक्लूसिवली बॉर्डर पर रखने और उन्हें internal security ड्यूटीज जैसे नक्सलिज्म के खिलाफ फाइट्स इत्यादि में डिप्लॉय न करने की भी सलाह दी थी। Fifth, development of border infrastructure. Border security को इंश्योर करने के लिए बॉर्डर एरियाज में रोड्स और दूसरे क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने का काम भी तेजी से किया जा रहा है, जिसके लिए बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन को एक इलाबरेट रोड मैप बनाने और उसे इंप्लीमेंट करने का काम सौंपा गया है। 2021 में पाकिस्तान बॉर्डर्स पर फोर्सेस के स्विफ्ट मूवमेंट को इंश्योर करने के लिए बीआरओ ने लगभग 24 ब्रिजेस और 3 रोड्स बनाई थी। अपने डिस्कशन में आगे बढ़ते हुए भारत के नॉर्थ और नॉर्थ ईस्टर्न बॉर्डर के बारे में चर्चा करेंगे, जहां भारत की सीमा चाइना, नेपाल और भूटान से मिलती है। साथ ही हम जानने का प्रयास करेंगे कि इस सीमा पर आखिर वो कौन से ऑनगोइंग मुद्दे हैं जिन्हें सुलझाए जाने की जरूरत है। सबसे पहले चर्चा इंडिया और चाइना बॉर्डर्स की। सिनो इंडिया बॉर्डर। दोस्तों, भारत और चाइना के बीच की सीमा रेखा लगभग 3488 किलोमीटर लंबी है, जो लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और सिक्किम से होते हुए अरुणाचल प्रदेश तक जाती है। सिनो इंडिया बॉर्डर्स की करंट कॉम्प्लिकेशंस मेनली 1950 में हुए चाइनीज एनेक्सेशन ऑफ तिब्बत से जुड़ी हुई हैं। 1950 में जब चाइना ने तिब्बत को ऑक्यूपाई कर लिया, जिसे चाइना खुद तिब्बत का लिबरेशन बताता है, तब से Indo Tibet border Sino India border में कन्वर्ट हो गया। तिब्बत जब से चाइना का हिस्सा बना है, तब से ही सिनो इंडिया बॉर्डर पर जगह जगह पर अलग अलग डिस्प्यूट्स इंटेंसिफाई होने लगे और 1954 से China undivided Jammu Kashmir state के ईस्टर्न पार्ट यानी अक्साई चिन, उत्तराखंड राज्य के कुछ हिस्से और पूरे अरुणाचल प्रदेश पर अपना दावा पेश कर रहा है। इसके पहले कि हम सिनो इंडिया बॉर्डर्स की कॉम्प्लेक्सिटीज को समझें, हमें कुछ हिस्टोरिकल फैक्ट समझ लेने चाहिए और इसके लिए हमें सिनो इंडिया बॉर्डर डिस्प्यूट के साथ जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल बॉर्डर लाइंस को समझना जरूरी है। इन लाइंस में सबसे पहली है Johnson line. Johnson line Ladakh में सर्वे ऑफ इंडिया के डब्ल्यू एच जॉनसन द्वारा 1865 में ड्रॉ की गई इंडिया और चाइना के शिनजियांग के बीच की बॉर्डर लाइन है। ये लाइन क्लियरली अक्साई चिन को इंडियन टेरिटरी मानती है और इंडिया ऑफिशियली लगभग इसी लाइन को लद्दाख एरिया में अपना इंटरनेशनल बॉर्डर मानता है, जबकि चाइना 1993 में ड्रॉ हुई मैकार्टनी मैकडोनल्ड लाइन को मानते हुए ये दावा करता है कि अक्साई चिन उसकी टेरिटरी है।
इसके अलावा एक और हिस्टोरिकल लाइन है जो 1914 के शिमला कन्वेंशन के तहत एग्जिस्टेंस में आई थी और उसका नाम है मैकमोहन लाइन। ये लाइन ब्रिटिश इंडिया और तिब्बत के बीच साइन हुई थी और इसके तहत सिनो इंडिया का ईस्टर्न बॉर्डर डिमार्केट किया गया था। इस लाइन के तहत अरुणाचल प्रदेश पूरी तरह से इंडिया का अभिन्न हिस्सा है, लेकिन तिब्बत ऑक्यूपेशन के बाद से चाइना ने इस लाइन को रिकॉग्नाइज करने से मना कर दिया और पूरे अरुणाचल प्रदेश में अपना दावा ठोकने लगा, जो सरासर गलत है। चाइना ये दावा इस बात की तर्ज पर ठोकता है कि जब मैकमोहन लाइन ड्रॉ हुई तो ब्रिटिशर्स ने ट्रीटी तिब्बत के साथ की थी, जबकि उन्हें ये ट्रीटी चाइना के साथ करनी चाहिए थी। खैर, इंटरनेशनल बॉर्डर के अलावा एक और इंपॉर्टेंट लाइन है जिसे हम एलएसी कहते हैं। इस लाइन का इतिहास 1962 में हुए सिनो इंडिया वॉर से जुड़ा हुआ है। 1962 में चाइना ने एग्जिस्टिंग बॉर्डर्स को पार करते हुए अक्साई चिन्ह पर कब्जा कर लिया और तभी से भारत और चाइना द्वारा एक्चुअली कंट्रोल टेरिटरीज को डिवाइड करने वाली रेखा को लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल या एलएसी कहा जाता है। हम आपको बता दें कि एलएसी और इंटरनेशनल बॉर्डर्स में अंतर ये है कि एलएसी ऑन ग्राउंड ट्रूप्स और कंट्रोल ऑफ टेरिटरी से डिटरमाइन होती है, जबकि इंटरनेशनल बॉर्डर्स हमारी ऑफिशियल पोजीशन, क्लेम्स और उससे जुड़ी हुई हमारी उन टेरिटरी से डिटरमाइन होती है जिन पर भले ही हमारा एक्चुअल कंट्रोल ना हो, लेकिन हम उन्हें अपने देश का अभिन्न हिस्सा मानते हैं। मैं आपको ये भी बता दूं कि सिनो इंडिया बॉर्डर डिस्प्यूट्स की कॉम्प्लेक्सिटीज इस वजह से भी बढ़ जाती हैं क्योंकि इंडिया और चाइना के बीच ना तो इंटरनेशनल बॉर्डर्स को लेकर कोई क्लियर सहमति है और ना ही एलएसी को लेकर। जी हाँ, यही वजह है कि एलएसी के अक्रॉस ट्रूप मूवमेंट्स को लेकर समय समय पर कॉन्फ्लिक्ट्स होते रहे हैं। दोनों देशों ने कई बार एलएसी को डिफाइन करने की कोशिशें की हैं, लेकिन इस पर कोई खास सहमति अभी तक नहीं हो पाई है। तो दोस्तों, अब जब आप भारत और चाइना के बॉर्डर की ब्रीफ हिस्ट्री को समझ चुके हैं तो चलिए अब हम इस बॉर्डर के स्पेसिफिक डिस्प्यूट्स को और डिटेल में देखते हैं और इनसे जुड़े कुछ स्पेसिफिक इश्यूज के बारे में भी डिटेल में बात करते हैं। Issues along the China border, border disputes, Aksai Chin, western sector. दोस्तों, जब 1865 में ब्रिटिश सर्वेयर विलियम जॉनसन ने इंडियन टेरिटरी की सीमाएं निर्धारित करने वाले अपने सर्वे में अक्साई चिन्ह को जम्मू एंड कश्मीर का पार्ट माना, इसके चलते इसे जॉनसन्स लाइन द्वारा शिनजियांग से अलग किया गया। तब शिनजियांग पर चाइना का कंट्रोल नहीं था और इसलिए उस समय ब्रिटिश सरकार द्वारा चाइना से इस पर सहमति नहीं ली गई। फिर जब 1980 में चाइना ने शिनजियांग पर अपना कंट्रोल रीएस्टैब्लिश किया तो उसने जॉनसन्स लाइन को मानने से इनकार कर दिया। साथ ही वो अक्साई चिन्ह के इस हिस्से को अपना हिस्सा बताने लगा। फलस्वरूप ब्रिटिश सरकार की ओर से 1899 में चाइनीज गवर्नमेंट के सामने अक्साई चिन्ह की बाउंड्री को रीडिफाइन करते हुए मैकार्टनी मैकडोनल्ड लाइन का प्रपोजल भेजा गया, लेकिन चाइनीज गवर्नमेंट के द्वारा इस प्रपोजल के बारे में कोई रिस्पॉन्स नहीं भेजा गया। ऐसे में अक्साई चिन्ह एक ग्रे एरिया बना रहा, जिसको लेकर ब्रिटिश और चाइनीज गवर्नमेंट के बीच कोई क्लियर अंडरस्टैंडिंग स्टैब्लिश नहीं हो पाई और ब्रिटिश इंडिया ने लैक ऑफ चाइनीज रिस्पॉन्स के चलते फिर से जॉनसन लाइन को अपना बॉर्डर मान लिया, जिसके चलते जब 1947 में भारत आज़ाद हुआ तो उसने अपनी ऑफिशियल बाउंड्री निर्धारित करते समय जॉनसन लाइन के आधार पर अक्साई चिन्ह को भारत का हिस्सा माना। लेकिन 1950s में चाइना द्वारा जॉनसन लाइन को पार करते हुए इस रीजन में रोड बनाने का काम शुरू कर दिया गया और इसी के बाद अक्साई चिन्ह को लेकर दोनों देशों के बीच सीमा पर झड़प का दौर शुरू हो गया। इन्हीं क्लैशेस ने आगे जाकर 1962 में सिनो इंडो वॉर का रूप ले लिया। इसके बाद चाइना ने अक्साई चिन्ह रीजन को इलीगली अपने कब्जे में ले लिया और तभी से ये यथास्थिति बनी हुई है। यही कारण है कि 1962 के वॉर के बाद से ही वेस्टर्न सेक्टर के सिनो इंडिया बॉर्डर को एलएसी यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहते हैं, जो इन दोनों देशों के बीच के इंटरनेशनल बॉर्डर को डिफाइन करने के बजाय एरिया ऑफ कंट्रोल को डिफाइन करता है। हालांकि शुरू में एलएसी शब्द का इस्तेमाल केवल इसी वेस्टर्न सेक्टर के बॉर्डर को डिफाइन करने के लिए किया जाता था, लेकिन 1990 के बाद से ही पूरे सिनो इंडिया बॉर्डर को एलएसी से ही डिफाइन किया जाने लगा, जो आज भी जारी है। अगला कॉन्फ्लिक्टिंग सेक्टर है हिमाचल प्रदेश एंड उत्तराखंड, यानी कि मिडिल सेक्टर। दोस्तों, सिनो इंडिया बॉर्डर का ये हिस्सा लगभग पूरी तरह वेल डिफाइंड है और इसी के चलते यहाँ पर चाइना से कोई खास सीमा विवाद नहीं है। साथ ही इस सेक्टर को लेकर दोनों देशों के बीच एग्रीड मैप्स भी एक्सचेंज हो चुके हैं। केवल छोटे मोटे क्लैशेस बाराहोती प्लेन्स को लेकर होते रहे हैं। अरुणाचल प्रदेश ईस्टर्न सेक्टर। दोस्तों, जैसा हमने पहले भी देखा कि 1914 में तिब्बतन, ब्रिटिश और चाइनीज गवर्नमेंट के बीच लंबे दौर की बैठकों और नेगोशिएशंस के बाद शिमला एकॉर्ड साइन किया गया, जिसके जरिए इन तिब्बत, ब्रिटिश इंडियन टेरिटरी और चाइना की सीमाओं के निर्धारण करते हुए सर्वसम्मति से मैकमोहन लाइन को खींचा जाना था। लेकिन ऐन मौके पर चाइना के रिप्रेजेंटेटिव डिप्लोमेट इवान चेन ने इस एकॉर्ड पर साइन करने से इनकार कर दिया। इसके बाद फिर से नेगोशिएशंस का एक लंबा दौर चला, लेकिन चाइना अपनी जिद से टस से मस ना हुआ। अंततः ब्रिटिश और तिब्बत के बीच एक बायलैटरल एकॉर्ड साइन हुआ और टेरिटरीज को डिफाइन करते हुए मैकमोहन लाइन को खींच दिया गया। इसके फलस्वरूप अरुणाचल प्रदेश को इंडियन टेरिटरी माना गया। तभी से चाइना शिमला एकॉर्ड और मैकमोहन लाइन दोनों के प्रति अपनी असहमति व्यक्त करते हुए अरुणाचल प्रदेश को अपना हिस्सा बताता रहा है। लेकिन ताजुब की बात यह है कि जिस मैकमोहन लाइन को अस्वीकार करते हुए चाइना अरुणाचल प्रदेश पर अपना दावा पेश करता है, उसी मैकमोहन लाइन को स्वीकार करते हुए वो म्यांमार से अपने बॉर्डर्स डिफाइन करता है। ऐसे में एक ही लाइन और एक ही अकॉर्ड को लेकर चाइना के डबल स्टैंडर्ड्स साफ देखे जा सकते हैं। खैर, इन सब कॉन्फ्लिक्ट्स और कंफ्यूजन के चलते लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की वॉलेटिलिटी बनी हुई है और चाइना की ओर से लगातार इसे पीछे ढकेलने की कोशिश की जा रही है। इसके चलते भारत को चाइना से लगी अपनी 3488 किलोमीटर लंबी बॉर्डर पर पैनी नजर रखनी पड़ती है, क्योंकि भारत की ओर से जरा सी ढिलाई और चाइना की ओर से डोकलाम और गलवान जैसी और भी नापाक हरकतें देखने को मिल सकती हैं। ऐसे में भारत की ओर से बॉर्डर की सुरक्षा की जिम्मेदारी बहुत सी एजेंसीज मिलजुल कर संभालती हैं, जिनमें आईटीबीपी यानी Indo Tibetan border police, special frontier forces, Assam rifles, Indian army and proposed Sikkim scout शामिल हैं। अब कुछ और इश्यूज को देखते हैं।
China Pakistan economic corridor CPEC. दोस्तों, चाइना और पाकिस्तान के बीच बढ़ती नजदीकियों के चलते ही चाइना ने पाकिस्तान द्वारा इलीगली ऑक्यूपाई किए हुए इंडिया के पीओके रीजन से सीपीईसी का काम शुरू कर दिया है। ऐसे में इस अनधिकृत कॉरिडोर के निर्माण से भारत की मुश्किलें और बढ़ गई हैं, क्योंकि भले ही चाइना इसके कंस्ट्रक्शन के पीछे इकोनॉमिक ईज और बिजनेस कार्गोज के इजी मूवमेंट का हवाला दे रहा हो, लेकिन ये चाइना के लिए एक स्ट्रेटेजिकली स्ट्रॉन्ग पॉइंट बनता जा रहा है, क्योंकि भविष्य में किसी भी कॉन्फ्लिक्ट के दौरान चाइना कभी भी इस रूट के जरिए अपने ट्रूप्स को मोबिलाइज कर पाएगा। ऐसे में ये भारत के लिए गंभीर विषय है। इसके बाद आते हैं वाटर डिस्प्यूट्स में। भारत के नॉर्थ ईस्ट में बहने वाली बहुत सी नदियों का सोर्स चाइना में है, जिनमें ब्रह्मपुत्र जैसी विशाल इंटरनेशनल रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरीज प्रमुख हैं। ऐसे में चाइना अक्सर इस बात का फायदा उठाते हुए भारत के लिए मुश्किलें खड़ी करता रहा है। कभी वो पावर प्रोजेक्ट्स और डैम्स के डेवलपमेंट के माध्यम से भारत के नॉर्थ ईस्ट के लिए आने वाले रिवर फ्लो को कट ऑफ कर देता है, तो कभी इन्हीं के माध्यम से नॉर्थ ईस्ट में आर्टिफिशियल फ्लड डेवलप कर देता है। इसी तरह चाइना एक दूसरी ट्रांस बाउंड्री रिवर मेकोंग पर भी तेजी से डैम्स डेवलप करके म्यांमार, लाओस और वियतनाम जैसी कंट्रीज के लिए भी मुश्किलें बढ़ा रहा है। ऐसे में हम देख सकते हैं कि चाइना अपने नेबर कंट्रीज के अगेंस्ट डैम्स और रिवर्स तक का इस्तेमाल करता है। स्मगलिंग। दोस्तों, भारत और चाइना के बीच के बॉर्डर पॉइंट्स के माध्यम से चाइनीज इलेक्ट्रॉनिक्स और दूसरे कंज्यूमर गुड्स की स्मगलिंग भी देखने को मिलती है, जो एक बड़ी समस्या है। पहले ही चाइनीज गुड्स का डंपिंग करके चाइना ने इंडिया की इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स को बढ़ाया है और ऊपर से ये स्मगल्ड गुड्स एक पैरेलल इकोनॉमी को जन्म देते हैं, जो इंडिया के फाइनेंशियल सिस्टम के लिए बड़ा खतरा है। दोस्तों, इन सारे इश्यूज को जानने के बाद चलिए अब बात करते हैं सिनो इंडिया बॉर्डर्स पर स्थिति को ठीक करने के लिए इंडिया द्वारा क्या-क्या कदम उठाए जा रहे हैं। Initiatives taken by the government. Border talks. दोनों देशों के बीच के बॉर्डर इश्यूज को सुलझाने के लिए 1981 में high level border talks initiate किए गए थे, लेकिन ये 1987 में ही बंद हो गए। इसके बाद इन्हें बहाल करने के लिए कई बार कोशिशें हुई, जैसे 1993 में दोनों देशों के बीच agreement on the maintenance of peace and tranquillity along the LAC sign किया गया। वहीं 1996 में agreement on confidence building measures in the military field along the LAC sign हुआ। 2005 में protocol on the modalities of the implementation of confidence building measures in the military field along the LAC. 2012 में agreement on the establishment of a working mechanism for consultation and coordination on India China border affairs और 2013 में बॉर्डर डिफेंस कोऑपरेशन एग्रीमेंट। इन पांचों एग्रीमेंट्स ने दोनों देशों के बीच मिलिट्री और पॉलिटिकल लेवल्स पर डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट के लिए मॉडस ऑपरेंडी प्रोवाइड करने का काम किया है। साथ ही इनके जरिए किसी भी एस्केलेशन के दौरान लिए जाने वाले काउंटर डिप्लोमेटिक एक्शंस को भी डिफाइन किया गया है। इनके अलावा दोनों देशों के बीच कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स के तौर पर दोनों देशों के आर्मी हेडक्वार्टर्स और फील्ड कमांड्स के बीच रेगुलर इंटरैक्शंस और additional border personnel meeting points को भी इंश्योर किया जा रहा है। Infrastructure development at the border.
दोस्तों, लंबे समय से पहले ही चाइना की तरफ से बॉर्डर पर मास स्केल इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ रेल रोड नेटवर्क्स डेवलप किए गए थे, क्योंकि चाइनीज साइड में हिमालयाज का स्लोप तिब्बतन प्लेटू के चलते उतना स्टीप नहीं है जितना वो इंडियन साइड पर है। इस कॉन्टेक्स्ट में भारत की ओर से difficult terrain, thick forest cover और लैक ऑफ फंड एलोकेशन की वजह से अप्रोप्रिएट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं हो पाया था। ऐसे में इस समस्या को दूर करने के लिए अब गवर्नमेंट द्वारा इस ओर विशेष रूप से ध्यान दिया जा रहा है। साथ ही कॉन्फ्लिक्ट के दौरान तेजी से ट्रूप्स और इक्विपमेंट को बॉर्डर एरियाज में पहुंचाने के लिए बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की मदद से ऑल वेदर रोड्स भी डेवलप किए जा रहे हैं। ये काम बीआरओ अपने प्रोजेक्ट्स जैसे प्रोजेक्ट हिमांक, प्रोजेक्ट वर्तक इत्यादि के तहत कर रहा है। दोस्तों, चाइना के बाद अब हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं इंडिया और नेपाल बॉर्डर को, इंडो नेपाल बॉर्डर। दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के मुताबिक भारत और नेपाल 1751 किलोमीटर लंबा बॉर्डर शेयर करते हैं, जो कि उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार और वेस्ट बंगाल से होते हुए सिक्किम जाता है। इन दोनों देशों के फ्रेंडली रिलेशंस की वजह से 1950 में दोनों देशों के बीच हुई एक ट्रीटी की वजह से ये एक ओपन बॉर्डर है, जिस कारण दोनों ही देशों के लोग एक दूसरे में फ्रीली आ जा सकते हैं। साथ ही नेपाली सिटीजन्स आसानी से भारत में आकर रह सकते हैं, यहाँ प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं और जॉब्स भी पा सकते हैं। ये सब treaty of peace and friendship of 1950 के तहत होता है। चूंकि नेपाल एक लैंडलॉक्ड कंट्री है, उसके लिए सी का सबसे क्लोजेस्ट एक्सेस भारत के थ्रू ही है। ऐसे में नेपाल का ज़्यादातर इंपोर्ट भारत के थ्रू ही होता है, जिसके लिए भारत ने नेपाल को बॉर्डर पर 15 ट्रांजिट पॉइंट्स और 22 ट्रेडिंग पॉइंट्स दिए हैं। लेकिन इसके बावजूद कुछ इश्यूज हैं जो इंडिया के लिए सिक्योरिटी प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। Issues between India and Nepal, safe haven for the criminals. दोस्तों, इंडिया नेपाल के बीच ओपन बॉर्डर होने की वजह से भारत के इंसर्जेंट्स, टेररिस्ट और बहुत से हार्डकोर क्रिमिनल्स भारत से बचकर नेपाल भाग जाते हैं। ऐसे में भारत के लिए इन्हें ढूंढना या पकड़ना मुश्किल हो जाता है। इसके चलते नेपाल इंडियन क्रिमिनल्स के लिए एक सेफ हेवन की तरह बनता जा रहा है। पाकिस्तान एंगल, भारत और नेपाल के बीच के ओपन बॉर्डर का पाकिस्तान गलत फायदा उठाता रहा है, जिसके थ्रू वो अपनी anti India activities carry out करते हुए इसी रास्ते से भारत में आर्म्स और फेक करेंसी पुश करता है। कई टेररिस्ट को भी नेपाल के रास्ते उसने इंडिया में दाखिल करवाने की कोशिश की है। Issue of land grabbing, border के दोनों ओर से बॉर्डर में बढ़ती जाने वाली ढिलाई और इजी गोइंग बिजनेस ट्रांजैक्शन की वजह से अक्सर फोर्स लैंड ग्रैबिंग की खबरें भी सुनने में आती रहती हैं। China angle and border issue, हाल के सालों में ऐसा देखने को मिल रहा है कि नेपाल गवर्नमेंट पर चाइनीज इन्फ्लुएंस बढ़ता जा रहा है। ऐसे में हमेशा से इंडिया का फ्रेंड रहा नेपाल समय समय पर चाइनीज अलाप करता नजर आता है। बॉर्डर इशू, अभी कुछ साल पहले ही नेपाल गवर्नमेंट ने एक नया पॉलिटिकल मैप रिलीज किया। उत्तराखंड के स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट पॉइंट काला पानी, लिम्पियाधुरा और लिपुलेख को नेपाल ने अपना पार्ट बताया था। हालांकि इसके लिए नेपाल ने 1816 में काठमांडू के गोरखा रूलर और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच साइन हुई ट्रीटी ऑफ सुगौली को आधार बताया था, जबकि नाइनटीन सेंचुरी के एडमिनिस्ट्रेटिव और रेवेन्यू रिकॉर्ड्स भी यही दिखाते हैं कि कालापानी का यह हिस्सा भारत का ही भाग रहा है। यही नहीं, 1950 से ही ये टेरिटरी भारत के कंट्रोल में ही रही है और भारत ने यहाँ काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर भी डेवलप किया है। इस मुद्दे को रिजॉल्व करने के लिए 1998 में ही इंडियन एंड नेपालीज ऑफिशियल्स की एक जॉइंट टेक्निकल कमेटी बना दी गई, लेकिन फिर भी अभी तक ये मुद्दा पूरी तरह रिजॉल्व नहीं हुआ है और समय-समय पर नेपाल द्वारा उठाया जाता रहा है। Initiatives taken by the Indian government. Border district coordination committee. Indo Nepal border से लार्ज डिस्ट्रिक्ट्स के रीजनल इश्यूज को रिजॉल्व करने और कोऑर्डिनेशन को बढ़ाने की दिशा में बीडीसीसी मैकेनिज्म डेवलप किया गया। भारत और नेपाल के बॉर्डर को सुरक्षित रखने के लिए और यहाँ पर जनरल विजिलेंस रखने के लिए सशस्त्र सीमा बल की 25 टुकड़ियां तैनात की गईं। बायलेटरल टॉक्स। दोनों देशों के बीच आपसी संबंध मधुर बनाए रखने और म्यूचुअल कंसर्न्स को रिजॉल्व करने के उद्देश्य से होम सेक्रेटरी लेवल पर बातचीत और जॉइंट वर्किंग ग्रुप का मैकेनिज्म डेवलप किया गया। इन सब के अलावा in general India Nepal relations को मजबूत बनाए रखने के लिए कई इंफ्रास्ट्रक्चर और इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स भी लॉन्च किए गए हैं, जैसे Arun three hydro power project. Indo Bhutan border. दोस्तों, भारत और भूटान के बीच वार्म बायलेटरल टाइज और स्ट्रॉन्ग बॉर्डर कोऑर्डिनेशन है। भूटान जैसी लैंडलॉक्ड कंट्री जो लगभग तीन ओर से चाइना जैसा एक्सपेंशनरी पॉलिसी फॉलो करने वाले देश से घिरा हुआ है, उसके लिए अपने और अपने सिटीजन्स के इंटरेस्ट को सेफ रखने में भारत एक एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट एलाई हो जाता है। यही कारण है कि 2007 में भारत और भूटान ने एक इंपॉर्टेंट स्टेप लेते हुए नई फ्रेंडशिप ट्रीटी भी साइन की। साथ ही इंडिया और भूटान के बीच 1961 से चली आ रही बॉर्डर डिमार्केशन की प्रोसेस भी 2006 में कंप्लीट हो गई। अब इंडिया, भूटान और चाइना ट्राई जंक्शन को छोड़कर इन देशों के बीच बॉर्डर को लेकर कोई कंफ्यूजन या कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है। फिर भी इन दोनों देशों के बीच कुछ इश्यूज ऐसे हैं जिन्हें सॉल्व करने की दिशा में प्रयास किए जा रहे हैं। तो चलिए इन्हें हम एक एक करके समझते हैं। Issues between India and Bhutan border. Doklam issue. Doklam plateau Bhutan का अभिन्न अंग है, जिस पर चाइना भी अपना दावा पेश करता है। चाइना के दावे के पीछे एक बड़ा कारण ये है कि ये रेस्ट ऑफ इंडिया को नॉर्थ ईस्ट इंडिया से जोड़ने वाले सिलीगुड़ी कॉरिडोर या चिकन स्नेक के बेहद करीब है। ऐसे में अगर चाइना डोकलाम पर कब्जा कर लेता है तो ये उसके लिए बहुत बड़ा स्ट्रेटेजिक एडवांटेज क्रिएट कर देगा। इस कोशिश में कुछ साल पहले चाइना द्वारा डोकलाम रीजन में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने और रोड बनाने का काम शुरू हुआ था, जो एक तरह से भारत के लिए भी खुली चुनौती थी कि वो भूटान को सिक्योर रखने में सक्षम नहीं है। लेकिन सही समय पर भारत ने आर्मी ट्रूप्स डिप्लॉय करके चाइनीज पीपल्स लिबरेशन आर्मी के रोड वर्क को रुकवा दिया। ये पहली बार था जब इंडिया ने भूटान के टेरिटोरियल इंटरेस्ट को सिक्योर करने के लिए अपने ट्रूप्स डिप्लॉय किए थे। अब आते हैं स्मगलिंग के ऊपर।
भूटान से इंडिया का बॉर्डर ओपन होने की वजह से भूटान के रास्ते बड़ी मात्रा में Chinese made goods, Bhutanese cannabis, liquor और फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स को बड़ी मात्रा में भारत में स्मगल किया जाता है। वहीं भारत से भी फ्रूट्स, ग्रोसरी और लाइव स्टॉक को स्मगल करके भूटान पहुंचाया जाता है। ऐसे में दोनों कंट्रीज के लिए ये एक बड़ा रेवेन्यू लॉस और क्रिमिनल एक्टिविटी का सोर्स बन जाता है। अब बात करते हैं माइग्रेशन या इन्फिल्ट्रेशन की। दोनों कंट्रीज के बीच कंपेरेटिवली इजी बॉर्डर और आने जाने के लिए वीज़ा रिक्वायरमेंट्स ना होने की वजह से मास स्केल माइग्रेशन भी देखने को मिलता है, जिसके चलते खासतौर पर दोनों ओर से यहाँ के बॉर्डर एरियाज के लोग एक दूसरे के देश में काम ढूंढने या बिजनेस के उद्देश्य से आ जाते हैं। लेकिन इस लार्ज स्केल मूवमेंट से दोनों ही देशों की डेमोग्राफिक्स ऑल्टर हो रही हैं। यही नहीं, इस माइग्रेशन से रिसोर्स एलोकेशन में भी दिक्कतें देखी जा रही हैं और लोकल कॉन्फ्लिक्ट्स भी जन्म लेते रहे हैं। क्रिमिनल एक्टिविटी एंड इंसर्जेंसी, दोनों ओर से आने वाले माइग्रेंट्स और इन्फिल्ट्रेटर्स पर अक्सर डिफॉरेस्टेशन, पोचिंग और वाइल्ड लाइफ स्मगलिंग के आरोप भी लगाए जाते रहे हैं। इसके अलावा फॉरेस्टेड बॉर्डर्स और ओपन बॉर्डर्स का मिसयूज नॉर्थ ईस्ट के कई इंसर्जेंट्स ने भी किया है। इसके चलते इंडिया के प्रॉब्लम्स बढ़ जाती हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि इस मुद्दे पर भूटानीज गवर्नमेंट ने इंडिया के साथ कोऑपरेट किया है और कई बार ऐसे इंसर्जेंट्स के खिलाफ क्रॉस बॉर्डर कार्रवाई की गई है। अब बात करते हैं initiatives taken by the Indian government के बारे में। इंडिया भूटान बॉर्डर और भूटान की सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए भारत द्वारा इस बॉर्डर पर सशस्त्र सीमा बल को डिप्लॉय किया गया है, जो बीएसएफ की मदद से यहाँ की सुरक्षा को दुरुस्त रखने का काम करती हैं। बायलेटरल कोऑपरेशन, इन दोनों फ्रेंडली नेशंस के बीच संबंध सुगम बनाए रखने और माइनर इश्यूज को टाइमली रिजॉल्व करने के उद्देश्य से एक secretary level bilateral mechanism develop किया गया है। Border district coordination meeting BDCM, Indo Bhutan border से लार्ज डिस्ट्रिक्ट के रीजनल इश्यूज को रिजॉल्व करने और कोऑर्डिनेशन को बढ़ाने की दिशा में बीडीसीएम मैकेनिज्म डेवलप किया गया है। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, भूटान के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में भारत एक की रोल प्ले करता है। वहाँ डेवलप होने वाले बहुत से hydroelectric power plants, transmission lines और रोड्स भारत के ही सपोर्ट से बनाए जाते हैं। यही नहीं, इनके डेवलपमेंट के लिए 60,000 से ज़्यादा इंडियंस भूटान में एम्प्लॉयड हैं। इंडो बांग्लादेश बॉर्डर, भारत और बांग्लादेश के बीच के इंटरनेशनल बॉर्डर की कुल लंबाई लगभग 4096 किलोमीटर है। जी हाँ, आप सही समझे, भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बांग्लादेश से लगी हुई है। बांग्लादेश और भारत के बीच का ये इंटरनेशनल बॉर्डर भारत के पांच राज्य वेस्ट बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम से लगा हुआ है और ये अपने आप में निराला है, क्योंकि जहां एक ओर इसे 54 ट्रांस बाउंड्री रिवर्स काटती हैं, वहीं दूसरी ओर ये हेविली पॉपुलेटेड एरिया है। चलिए अब हम इन दोनों देशों के बीच के बॉर्डर के बारे में ब्रीफली समझ ही चुके हैं, तो आगे बढ़कर इनके बीच के बॉर्डर इश्यूज को भी जान लेते हैं। Issues along the Bangladesh border.
दोस्तों, बीते कुछ सालों में भारत और बांग्लादेश ने एक्सटेंसिव डिप्लोमेटिक चैनल्स और कोऑपरेशन से बहुत से बॉर्डर इश्यूज सुलझा लिए हैं। उदाहरण के लिए आज़ादी के बाद से ही दोनों देशों के बीच एनक्लेव्स का एक मुद्दा चला आ रहा था, जिसे रिजॉल्व करने के लिए दोनों देशों के बीच हुए म्यूचुअल एग्रीमेंट के बाद इंडिया ने लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट 2015 और 100 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट इनैक्ट करके इस मुद्दे को भी सुलझा दिया। इसी तरह दोनों देशों के बीच गंगा नदी के वाटर शेयरिंग और मैरीटाइम बाउंड्री को लेकर चल रहे मुद्दे भी म्यूचुअल कोऑपरेशन से रिजॉल्व हो चुके हैं, लेकिन फिर भी अभी भी कुछ मुद्दे हैं जो इन दोनों देशों के बीच ज्वलनशील हैं, जैसे कि तीस्ता रिवर डिस्प्यूट। दोस्तों, तीस्ता रिवर सिक्किम के पहुनरी या तीस्ता कांगसे ग्लेशियर से ओरिजिनेट होकर वेस्ट बंगाल से होते हुए बांग्लादेश तक जाती है। यहाँ ये ब्रह्मपुत्र रिवर से जाकर मिलती है, जिसे बांग्लादेश में जमुना नाम से जाना जाता है। ये नदी पैडी या धान की खेती के लिए फेमस बांग्लादेश के रंगपुर रीजन के इरिगेशन का प्राइम सोर्स है। दोनों देशों के बीच 1983 में वाटर शेयरिंग को लेकर हुए एक एडहॉक एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग बांग्लादेश को इस नदी का 36% और भारत को 39% वाटर प्रोवाइड किया गया था, जबकि रिमेनिंग 25% को अनएलोकेटेड रखा गया। लेकिन ये एग्रीमेंट इंप्लीमेंट नहीं हो पाया क्योंकि बांग्लादेश 1996 की गंगा वाटर ट्रीटी की तर्ज पर तीस्ता रिवर के पानी का भी इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन चाहता था। इसके चलते 2011 में एक बार फिर भारत और बांग्लादेश के बीच एक एग्रीमेंट को फाइनलाइज करने की कोशिश की गई, जिसमें भारत के लिए 42.5% और बांग्लादेश के लिए 37.5% वाटर डिवीजन सुनिश्चित किया गया, जबकि रिमेनिंग 20% को रिवर का मिनिमम वाटर फ्लो मेंटेन रखने के लिए अनडिवाइडेड छोड़ दिया गया। लेकिन ये एग्रीमेंट भी वेस्ट बंगाल स्टेट के ऑपोजिशन की वजह से साइन नहीं हो पाया और तब से ये मुद्दा अभी भी दोनों देशों के बीच सॉल्व नहीं हो पाया है। Tipaimukh hydro electric power project. दोस्तों, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम और असम से होते हुए बांग्लादेश में एंटर करने वाली बराक रिवर पर मणिपुर में planned Tipaimukh hydro electric power project पर बांग्लादेश का कड़ा ऐतराज है। बांग्लादेश का ऑब्जेक्शन है कि इस डैम के बनने से रिवर का वाटर फ्लो कम हो जाएगा, जिससे न केवल बराक नदी का सीजनल रिदम डिसरप्ट होगा, बल्कि इससे इस रीजन में डाउनस्ट्रीम एग्रीकल्चर, फिशरीज और इकोलॉजी भी नेगेटिवली इफेक्ट होगी। हालांकि इस मुद्दे पर भारत ने बांग्लादेश को यह विश्वास जताया है कि भारत की ओर से ऐसा कोई भी यूनिलेटरल स्टेप नहीं लिया जाएगा जिससे बांग्लादेश का नुकसान हो। Border fencing issue. Indo Bangladesh border पर कई जगह प्रॉपर फेंसिंग इंस्टॉल करने का काम नहीं हो पाया है, जो एक बड़ा सिक्योरिटी कंसर्न है। इस फेंसिंग इशू के पीछे बहुत से कारण हैं, जैसे बॉर्डर पर रिवरीन फ्लो या लो लाइंग एरियाज की मौजूदगी, बॉर्डर के नज़दीक पॉपुलेशन का डेंसली पॉपुलेटेड होना, पेंडिंग लैंड एक्विजिशन केसेस इत्यादि। ऐसे में बॉर्डर के फेंस को प्रॉपरली इंस्टॉल करने से पहले इन लोकलाइज इश्यूज को रिजॉल्व करने की जरूरत है। Issue of illegal infiltration.
दोस्तों, अगर आप मैप पर इंडो बांग्लादेश बॉर्डर को ट्रेस करें तो आप पाएंगे कि ये पूरा बॉर्डर बहुत से डाइवर्स ज्योग्राफिकल फीचर से भरा हुआ है। जहां एक ओर इस इंटरनेशनल बॉर्डर को 50 से ज़्यादा रिवर्स कट करती हैं, तो वहीं दूसरी ओर ये डेंसली फॉरेस्टेड एरियाज और पैडी फील्ड से भी घिरा हुआ है। यही नहीं, ये पूरा रीजन दुनिया के सबसे डेंसली पॉपुलेटेड रीजन्स में से भी एक है। इसके साथ साथ बॉर्डर फेंसिंग इश्यूज की वजह से इंडो बांग्लादेश बॉर्डर एक हाईली पोरस बॉर्डर है। इसका फायदा उठाकर बीते कई दशकों में लाखों बांग्लादेशी सिटीजन्स इलीगली भारत में इन्फिल्ट्रेट कर चुके हैं, जो भारत के लिए एक बड़ा सिक्योरिटी कंसर्न है। इलीगल इमिग्रेशन ने नॉर्थ ईस्ट के कई स्टेट्स के डेमोग्राफिक कैरेक्टर को भी इम्पैक्ट किया है, जिसके चलते इन स्टेट्स में कई प्रकार के कॉन्फ्लिक्ट्स और सोशल मूवमेंट्स होते रहे हैं। इनमें सबसे फेमस असम एजिटेशन रहा है। इसके अलावा इलीगल इमिग्रेंट्स के प्रोलिफरेशन से क्रिमिनल गतिविधियों में भी बढ़ावा देखने को मिला है। कैटल स्मगलिंग। दोस्तों, इंडो बांग्लादेश बॉर्डर के जरिए कैटल स्मगलिंग का गोरख धंधा भी बड़े जोर शोर से चलाया जाता है। इसके मास स्केल का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि बॉर्डर पर हर साल लाखों कैटल्स को बीएसएफ द्वारा पकड़ा जाता है। फिर भी इस इलीगल बिजनेस को खत्म नहीं किया जा सका है। एक रफ एस्टिमेट के अनुसार ये बिजनेस हजारों करोड़ों रुपयों का है और इसमें दोनों ओर के लोकल पॉलिटिशियंस तक इन्वॉल्व है। अगस्त 2022 में ही इसी कैटल स्मगलिंग रैकेट से जुड़े वेस्ट बंगाल के एक पॉलिटिशियन की गिरफ्तारी के बाद ये बात और भी ज्यादा साफ हो गई। यही कारण है कि अब बीएसएफ भी इस ओर सख्ती के साथ काम ले रही है। छोटे से लेकर बड़े एलिजिबली इन्वॉल्व लोकल पॉलिटिशियंस और हिस्ट्री चार्ज शीटर्स के अगेंस्ट धरपकड़ की कार्यवाही जोरों पर है। इसके चलते जहां मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के आंकड़ों के अनुसार 2016 तक हर साल 1 से 1.5 लाख कैटल्स को बॉर्डर पार पकड़ा जाता था, वहीं अब ऐसे इंसिडेंट्स में लगातार कमी आ रही है, जिससे साल दर साल इन आंकड़ों में भी कमी आती जा रही है। लेकिन फिर भी इन पर पूरी तरह रोक लगाने के लिए इसी तरह के और भी ठोस कदम उठाने की जरूरत है। इसी के साथ चलिए अब एक नजर डालते हैं गवर्नमेंट द्वारा लिए गए कुछ इनिशिएटिव्स पर। Initiatives taken by the government. Comprehensive border management plan. जुलाई 2022 में इंडिया और बांग्लादेश ने कॉम्प्रिहेंसिव बॉर्डर मैनेजमेंट प्लान को इफेक्टिवली इंप्लीमेंट करने का साझा फैसला किया था। इसका मकसद smuggling of drugs and narcotics, arms and ammunition, fake currency इत्यादि से रिलेटेड क्रॉस बॉर्डर क्राइम्स को इफेक्टिवली रोकने का है। इसके लिए भारत की ओर से बीएसएफ यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स और बांग्लादेश की तरफ से बीजीबी यानी बॉर्डर गार्ड्स बांग्लादेश ने एक जॉइंट रिकॉर्ड ऑफ डिस्कशन भी साइन किया है, ताकि इस फील्ड में दोनों देश प्रॉपरली कोऑर्डिनेट और कोऑपरेट कर पाएं। Border protection grid.
दोस्तों, बांग्लादेश की तरफ से होने वाले इलीगल माइग्रेशन और क्रॉस बॉर्डर क्रिमिनल एक्टिविटीज को रोकने के लिए सरकार ने मल्टी प्रॉन्ग और फुल प्रूफ मैकेनिज्म के तौर पर इंडो बांग्लादेश बॉर्डरिंग स्टेट्स में बॉर्डर प्रोटेक्शन ग्रिड लगाने का फैसला किया है, जिसके लिए बीपीजी को फिजिकल और non physical barriers, surveillance systems, intelligence agencies, state police, BSF, दूसरे स्टेट और सेंट्रल एजेंसीज के कॉम्पिटिशन से इंटीग्रेटेड सर्वेलेंस और मॉनिटरिंग सिस्टम डेवलप किया जा रहा है। बोल्ड क्विट। इसी तरह 2018 में बीएसएफ के इंफॉर्मेशन और टेक्नोलॉजी विंग ने बोल्ड क्यूआई यानी border electronically dominated QRT interception technique project implement करने का फैसला किया था। इसके अंडर इंडो बांग्लादेश बॉर्डर पर वेरियस टेक्निकल सिस्टम्स इंस्टॉल किए गए थे। साथ ही बॉर्डर पर ब्रह्मपुत्र और उसके ट्रिब्यूटरीज के अनफेंस्ड रिवरीन एरियाज में भी सेंसर्स लगाए गए थे। दोस्तों, दोनों देशों के बीच में इनके अलावा भी बहुत से फ्रंट्स पे एक साथ काम चल रहा है। उदाहरण के लिए smart fencing, border road construction और इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट के डेवलपमेंट इत्यादि को लेकर भी दोनों देश परस्पर सहयोग से बॉर्डर इश्यूज को रिजॉल्व करने के लिए प्रयत्नशील हैं। इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट की बात करें तो उनके कुछ उदाहरण हैं Sutarkandi in Assam, Ghojadanga in West Bengal, Agartala Akhaura in Tripura etcetera. इसके अलावा रोड कंस्ट्रक्शन पर भी ध्यान दिया जा रहा है ताकि बॉर्डर्स पर पेट्रोलिंग आसान हो सके। इसके तहत अब तक 4000 किलोमीटर से भी ज़्यादा लंबी बॉर्डर पेट्रोल रोड्स बनाई जा चुकी हैं। साथ में एक बॉर्डर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट भी सेटअप किया गया है जो बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर पर स्पेशल ध्यान देता है। बॉर्डर मैनेजमेंट को लेकर इंडिया और बांग्लादेश ने एक बॉर्डर मैनेजमेंट प्लान भी साइन किया है, जिसके तहत जॉइंट पेट्रोल्स और इंफॉर्मेशन शेयरिंग पर ध्यान दिया जाता है। इलीगल अनऑथराइज्ड ट्रेड की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए जगह-जगह बॉर्डर हाट्स का कॉन्सेप्ट भी शुरू किया गया है। ह्यूमन ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए और कोस्ट गार्ड्स के बीच कोऑपरेशन के इंप्रूवमेंट के लिए भी एमओयू साइन किए जा चुके हैं। तो दोस्तों, चलिए अब आखिर में म्यांमार के साथ इंडियन बॉर्डर इश्यूज को समझ लेते हैं। Indo Myanmar border. दोस्तों, भारत और म्यांमार के बीच की 1643 किलोमीटर की अंतर्राष्ट्रीय सीमा भारत के चार राज्यों के बॉर्डर से लगी हुई है। ये राज्य हैं अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। लेकिन दो अलग-अलग देश होने के बाद भी इनके बीच का बॉर्डर अपने आप में खास है। ऐसा इसलिए क्योंकि दोनों देशों के बॉर्डर एरियाज में रहने वाले ट्राइब्स के इस सीमा पर एफएमआर यानी फ्री मूवमेंट रेजिम परमिटेड है। असल में इन बॉर्डर एरियाज में रहने वाले ट्राइब्स जैसे नागाज, सिंगपॉस, कुकीज, मिजोज इत्यादि क्रॉस बॉर्डर रिलेशन शेयर करते हैं, जिसके चलते बॉर्डर के दोनों ओर इन ट्राइबल ग्रुप्स के एंसेस्ट्रल रिलेटिव्स पाए जाते हैं। ऐसे में ऐसे ट्राइबल ग्रुप्स के जेन्युइन इश्यूज को रिजॉल्व करने के लिए ही एफएमआर की ये व्यवस्था की गई थी ताकि उनके अपने किथ एंड किन से ट्रांस बॉर्डर लिंकेजेस बरकरार रह सकें। इस व्यवस्था के अंतर्गत बॉर्डर एरियाज में रहने वाली ट्राइब्स को बिना किसी वीजा रेस्ट्रिक्शन के बॉर्डर के दोनों ओर 16 किलोमीटर के दायरे में ट्रैवल करने की स्वच्छंदता है, जहां म्यांमारीज नेशनल्स को भारत अपने यहाँ बिना वीजा के 72 आवर्स तक रन करने की अनुमति देता है, वहीं म्यांमार में भारतीयों को केवल 24 आवर्स के लिए रुकना अलाउड है। चलिए अब म्यांमार बॉर्डर के अक्रॉस सिक्योरिटी समस्या को समझते हैं। Issues along the Myanmar border. Boundary dispute. दोनों देशों के बीच के इंटरनेशनल बॉर्डर को 1967 में हुए बाउंड्री एग्रीमेंट द्वारा फॉर्मली डिमार्केट कर दिया गया था, लेकिन जमीन पर इसके क्लियरली इंप्लीमेंट ना होने से इसे लेकर अभी भी छोटे मोटे विवाद की स्थिति बनी रहती है। खासतौर से मणिपुर के पिलर डिमार्केशन को लेकर यह समस्या अक्सर खड़ी होती रही है। डिफिकल्ट टेरेन। अगर आप इंडो म्यांमार बॉर्डर पर गौर करें तो आप पाएंगे कि ये पूरा बॉर्डर डेंसली फॉरेस्टेड एरियाज और हिली टेरेन से होकर गुजरता है। ऐसे में बॉर्डर फोर्सेस के लिए इस बॉर्डर को इफेक्टिवली गार्ड करना मुश्किल हो जाता है। इंसर्जेंसी। इंडिया और म्यांमार के बीच के बॉर्डर पर एफएमआर का सिस्टम और डिफिकल्ट टेरेन होने की वजह से यहाँ पर बॉर्डर सिक्योरिटी काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस का सामना करती है। वहीं एफएमआर की वजह से बॉर्डर के दोनों ओर ट्राइबल्स का फ्री मूवमेंट भी जारी है। ऐसे में इसका फायदा उठाकर कई इंसर्जेंट्स अक्सर म्यांमार को सेफ हेवन की तरह यूज करते हैं और इसी के जरिए इंटर बॉर्डर क्राइम जैसे drug trafficking, arms smuggling, women trafficking इत्यादि के साथ साथ इंडियन सॉइल पर माओइस्ट और इंसर्जेंट एक्टिविटीज को भी अंजाम देते हैं। एनएससीएन से लेकर मणिपुर का पीएलए जैसे इंसर्जेंट्स ने इस पोरस बॉर्डर का मिसयूज किया है। ड्रग मेनेस। भारत और म्यांमार की ये सीमा ड्रग्स मार्केट के गोल्डन ट्रायंगल के एज पे लोकेटेड है। ऐसे में पोरस बॉर्डर्स के जरिए यहीं से ड्रग्स भारत भेजे जाते हैं। खासतौर पर पास्ट में मणिपुर के बॉर्डर टाउन मोरेह के जरिए बल्क में हीरोइन भारत में एंटर होती रही है, जो यहां से अगर एक बार देश में दाखिल हुई तो फिर इंटर स्टेट ट्रैफिकिंग के जरिए पूरे देश में फैला दी जाती है। पास्ट में इलिसिट ड्रग्स के ट्रांजिट पॉइंट के रूप में डेवलप होते इस रीजन के बारे में the United Nations Drug Control Programme UNDCP और International Narcotics Control Board INCB ने भी अपनी रिपोर्ट्स में आगाह किया हुआ है। ऐसे में इस पर जल्द से जल्द रोक लगाए जाने की जरूरत है। रोहिंग्या मुस्लिम्स। दोस्तों, बीते कुछ सालों में म्यांमार के रखाइन स्टेट में रहने वाले मुस्लिम्स के एथनिक प्रोसिक्यूशन की वजह से ये इंडो म्यांमार बॉर्डर उनके एक्सोडस का जरिया बन गया है। म्यांमार से भागे रोहिंग्या मुस्लिम्स इसी बॉर्डर के जरिए बड़ी संख्या में भारत में दाखिल हुए हैं, जिससे भारत के लिए समस्या कई गुना बढ़ गई है। तो चलिए इन समस्याओं को समझने के बाद अब चर्चा करते हैं गवर्नमेंट द्वारा किए गए एफर्ट्स की। Initiatives taken by government.
Deployment of dedicated forces. 2002 से इंडो म्यांमार बॉर्डर की सुरक्षा की जिम्मेदारी असम राइफल्स के कंधों पर है, जो इंडियन आर्मी के कमांड में बॉर्डर को सुरक्षित रखने के साथ साथ इस रीजन में एंटी इंसर्जेंसी ऑपरेशंस भी कंडक्ट करती है। Revision of FMR. Indo Myanmar border पर चले आ रहे फ्री मूवमेंट रजीम से होने वाले बॉर्डर इश्यू से निपटने के लिए अब इसके रिवीजन को लेकर भी विचार किया जा रहा है। Establishment of integrated check post. दोनों देशों के बीच रीजनल कनेक्ट डेवलप करने और ऑर्गेनाइज्ड लेजिटिमेट ट्रेड को बूस्ट करने के लिए दोनों देशों की सहमति से मणिपुर के मोरे में बॉर्डर पर इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट आईसीपीज स्टैब्लिश किए गए हैं। यही नहीं, इसके अलावा भी बहुत से आईसीपीज फ्यूचर के लिए प्रपोज्ड हैं, जिन्हें स्टैब्लिश करने की दिशा में तेजी से काम चल रहा है। Act East policy and regional connectivity. North East region और इंडो म्यांमार बॉर्डर में पनप रही सिक्योरिटी कंसर्न्स का एक कारण नॉर्थ ईस्ट का पुअर डेवलपमेंट और आइसोलेशन भी है, जिसे सॉल्व करने के लिए इंडिया ने कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट और इंडिया म्यांमार थाईलैंड हाईवे को लेकर भी एक्टिव एफर्ट्स लिए हैं, जो सराहनीय है। दोस्तों, अब हम भारत के बॉर्डर इश्यूज के बारे में समझ ही चुके हैं, तो चलिए अब हम बॉर्डर सिक्योरिटी से आगे बढ़ते हुए बॉर्डर मैनेजमेंट के बारे में भी कुछ बातें जान लेते हैं। बॉर्डर मैनेजमेंट, दोस्तों बॉर्डर मैनेजमेंट एक अम्ब्रेला टर्म है जिसमें न केवल बॉर्डर को सुरक्षित रखने पर ध्यान दिया जाता है, बल्कि इसमें बॉर्डर के आसपास के क्षेत्र और यहाँ रहने वाले लोगों के भी डेवलपमेंट पर समांतर रूप से ध्यान दिया जाता है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर आने वाला डेवलपमेंट ऑफ बॉर्डर मैनेजमेंट इसी पर ध्यान देते हुए लैंड और कोस्टल एरियाज दोनों में ही भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा के आसपास बॉर्डर पुलिसिंग और गार्डिंग को मजबूत करने के साथ साथ यहाँ पर अप्रोप्रिएट इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने का भी काम करता है, जिसके अंतर्गत यहाँ रोड्स, बॉर्डर्स की फेंसिंग, फ्लड लाइटनिंग और दूसरे ज़रूरी इंतजाम किए जाते हैं। इसके लिए department of border management, border area development programme BADP चलता है। दोस्तों, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में इंटरनेट एक डबल एज्ड स्वॉर्ड बन गया है, यानी जहां एक तरफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और इंटरनेट ऑफ थिंग्स जैसे टूल्स को यूज करके हमारा डे टू डे लाइफ आसान बनता जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ साइबर अटैक्स द्वारा इंटरनेट एक डेंजरस स्पेस बन गया है। नवंबर 2022 को दिल्ली का एम्स अस्पताल रैंसमवेयर अटैक का शिकार बना। आपको बता दें कि रैंसमवेयर एक ऐसा मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है जिसकी मदद से हैकर्स विक्टिम्स के डेटा को इलीगली एक्सेस और ब्लॉक कर सकते हैं, और यदि विक्टिम्स उस डेटा को एक्सेस करना चाहते हैं तो उन्हें एक रैंसम या अमाउंट पे करना होगा। रिपोर्ट्स के अनुसार इस अटैक में करीब 4 crore patient profiles, sensitive medical records etcetera compromise हुए। Indian computer emergency response team CERT-IN के इंडियन रैंसमवेयर रिपोर्ट 2022 के अनुसार इन रैंसमवेयर अटैक द्वारा मल्टीपल सेक्टर्स में 51% इंक्रीज देखने को मिला है।
वहीं एआई कंपनी क्लाउड सेक के अकॉर्डिंग 2021 में इंडिया ने second highest health care cyber attacks face किए, जिसमें वर्ल्ड के 7.7 परसेंट और एशिया पैसिफिक के 29.7 परसेंट अटैक्स अकेले इंडिया में दर्ज हुए। 2022 में अगर हम गवर्नमेंट एजेंसीज की बात करें तो India was the most targeted country. कई इंसिडेंट्स जैसे 2016 का Union Bank of India phishing attack, 2017 WannaCry attack, 2017 Bank of Maharashtra attack, October 2020 Mumbai power grid attack, April 2022 Ladakh power grid attack हमें दर्शाते हैं कि आज कई सारे क्रिटिकल सेक्टर साइबर अटैक के मेन टारगेट बन गए हैं। दोस्तों, भारत ने डिजिटलाइजेशन को पुश करने के लिए digital India mission, smart city mission जैसे इनिशिएटिव्स लॉन्च किए हैं। फरवरी 2019 में ministry of electronics and IT ने इंडिया को 2025 तक डिजिटल इकोनॉमी को 200 बिलियन से 1 ट्रिलियन इकोनॉमी बनाने का टारगेट रखा है। ऐसे में साइबर सिक्योरिटी की इंपॉर्टेंस और भी बढ़ जाती है। तो चलिए आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं कि आखिर साइबर सिक्योरिटी क्या है। Different cyber threats, challenges, government measures पर भी हम एक नज़र डालेंगे। दोस्तों, साइबर सिक्योरिटी के अलग अलग डायमेंशंस को देखने के पहले चलिए पहले हम बेसिक टर्मिनोलॉजीज को जान लेते हैं। पहला है साइबर स्पेस। साइबर स्पेस एक ऐसा ग्लोबल इंटरनेट इकोसिस्टम है जिसमें कई आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर यानी internet, telecom network, computer system, processor, controller आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं। ये एक वर्चुअल फील्ड की तरह होता है जिसमें सभी साइबर एक्टिविटीज कैरी की जाती हैं। दूसरा है cyber security. Cyber security techniques उन्हें कहा जाता है जिनकी मदद से हम साइबर स्पेस को अनऑथराइज्ड एक्सेस, मिसयूज, डैमेज और एस्पियोनाज एक्सेट्रा से प्रोटेक्ट करते हैं। तीसरा है critical information infrastructure. IT act 2000 के सेक्शन 71 के अकॉर्डिंग सीआईआई एक ऐसा कंप्यूटर रिसोर्स होता है जिसके डिस्ट्रक्शन से हमारी national security, economy, public health और सेफ्टी पर डीप इंपैक्ट पड़ता है। इनमें कई सेक्टर्स को इंक्लूड किया जा सकता है जैसे बैंकिंग और financial sector, power, hospital, telecommunications. Finally हम बात करेंगे साइबर अटैक की। एक इंडिविजुअल या ऑर्गेनाइजेशन द्वारा किया गया मेलिशियस अटैक होता है जिसे दूसरे इंडिविजुअल्स या ऑर्गेनाइजेशंस की इंफॉर्मेशन सिस्टम डैमेज या ब्रीच होती है। इन बेसिक टर्मिनोलॉजीज को देखने के बाद चलिए अब हम साइबर अटैक्स के टाइप्स पर एक नज़र डालते हैं। पहला है साइबर क्राइम। साइबर क्राइम एक ऐसा अनलॉफुल एक्ट होता है जिसमें कंप्यूटर को टारगेट या टूल की तरह यूज किया जाता है। कमर्शियल या इकोनॉमिक गेन्स के लिए कंप्यूटर द्वारा क्रिमिनल एक्टिविटीज को बढ़ावा दिया जाता है, जैसे थेफ्ट, फ्रॉड, फ्रॉजरी और डिफेमेशन। दूसरा टाइप है साइबर टेररिज्म।
साइबर टेररिज्म एक लार्ज स्केल अटैक होता है जिसमें मालवेयर की मदद से गवर्नमेंट एजेंसीज को टारगेट किया जाता है। अनलाइक साइबर क्राइम, यहाँ पर अल्टीमेट गोल पॉलिटिकल गेन होता है। तीसरा है साइबर वॉरफेयर। साइबर स्पेस पर एक नेशन द्वारा दूसरे नेशन पर होने वाले अटैक्स को साइबर वॉरफेयर कहा जाता है। इस पॉलिटिकली मोटिवेटेड अटैक में इंटरनेट को यूज कर फॉरेन नेशन के क्लासिफाइड डेटा को स्टील या ऑल्टर किया जाता है। फाइनली हम बात करेंगे साइबर एस्पियोनाज की। तो ये एक ऐसा अटैक होता है जिसमें राइवल नेशन के नेटवर्क, सॉफ्टवेयर, कंप्यूटर को डिसेबल कर कॉन्फिडेंशियल डेटा को चुराया जाता है। इसका मोटिव मिलिट्री, पॉलिटिकल या फाइनेंशियल गेन भी हो सकता है। दोस्तों, different types of cyber attacks को देखने के बाद चलिए अब हम जानते हैं कि आखिर इन साइबर अटैक्स के लिए किन मेथड्स या टूल्स का यूजेज होता है। टूल्स ऑफ साइबर अटैक। पहला है मालवेयर। मालवेयर या मेलिशियस सॉफ्टवेयर एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जिससे सिंगल कंप्यूटर, सर्वर या नेटवर्क को डैमेज करने के लिए डिजाइन किया जाता है। मालवेयर कई प्रकार के होते हैं, जैसे पहला है रैंसमवेयर, जो एक ऐसा मालवेयर है जहां जहां अटैकर होस्ट कंप्यूटर की फाइल्स और डेटा को इनक्रिप्ट या हैक कर देता है और फिर डेटा रिटर्न करने के लिए रैंसम या अमाउंट डिमांड करता है। दूसरा है वायरस। एक ऐसा प्रोग्राम होता है जो दूसरे प्रोग्राम को इन्फेक्ट कर उन्हें मॉडिफाई करता है और अपनी एक इवॉल्व कॉपी उसमें इंसर्ट कर देता है। तीसरा है वर्म्स, जहां वायरसेस अपने आप को होस्ट फाइल्स में इन्फिल्ट्रेट करते हैं, वहीं वर्म एक ऐसा मैलवेयर है जो अपनी कॉपी बनाकर सिस्टम टू सिस्टम स्प्रेड होता है। अगर हम ट्रोजन्स की बात करें तो ट्रोजन एक मैलवेयर होता है जिसकी मदद से सिक्योर कंप्यूटर नेटवर्क में बैकडोर या लूप होल क्रिएट किया जाता है ताकि हैकर्स इस सिक्योर नेटवर्क को एक्सेस कर सकें। फाइनली हम बात करेंगे स्पाईवेयर की, जो ऐसा मालवेयर है जो अनसस्पेक्टेड ईमेल्स के तौर पे एंट्री करता है। यूजर के क्लिक करने पर यह सॉफ्टवेयर यूजर की एक्टिविटीज को उनके कंसेंट के बिना मॉनिटर करता है। दोस्तों, दूसरा इंपॉर्टेंट टूल है फिशिंग। यहाँ पर एक फेक वेबसाइट या ईमेल क्रिएट कर यूजर्स को यूजर नेम और पासवर्ड एंटर करने को कहा जाता है। जैसे ही यूजर्स अपना पर्सनल डेटा एंटर करते हैं, हैकर्स उन्हें स्टील या डैमेज कर देता है। थर्ड टूल है डिनाइल ऑफ सर्विस यानी डीओएस अटैक। एक ऐसा अटैक है जिसमें होस्ट के नेटवर्क या सर्वर को यूजलेस और इनवैलिड ऑथेंटिकेशन रिक्वेस्ट से फ्लड करके इवेंचुअली पूरे नेटवर्क को डाउन किया जाता है। मैसेजेस के फ्लडिंग के कारण यूजर्स ऑनलाइन सर्विसेज को यूज नहीं कर पाते। फोर्थ टूल है structured query language SQL injection. दोस्तों, एसक्यूएल एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसकी मदद से डेटाबेसेस के साथ कम्युनिकेट किया जाता है। कई सर्वर्स एसक्यूएल को यूज करके क्रिटिकल डेटा मैनेज करते हैं। एसक्यूएल इंजेक्शन अटैक में हैकर्स इन्हीं सर्वर्स को मेलिशियस कोड द्वारा अटैक करते हैं और सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को चुराते हैं। फिफ्थ टूल है वेलिंग अटैक। यहाँ पर साइबर क्रिमिनल्स कंपनी के सीनियर या इंपॉर्टेंट मेंबर्स को टारगेट कर कंपनी की सेंसिटिव इंफॉर्मेशन जैसे फाइनेंशियल डिटेल्स और एम्प्लॉय डिटेल्स को स्टील करते हैं।
टारगेट्स वेल की तरह बड़े होते हैं, इसलिए इसे वेलिंग अटैक के नाम से जाना जाता है। सिक्स टूल है बॉटनेट। दोस्तों, बॉटनेट एक नेटवर्क ऑफ कंप्यूटर को कहा जाता है जिन्हें मैलवेयर द्वारा इन्फेक्ट कर अटैकर कंट्रोल करता है। इंडिविजुअल मशीन को बॉट कहा जाता है। इस अटैक के माध्यम से अटैकर सिंगल कमांड पर मिलियंस ऑफ बॉट्स को इन्फेक्ट कर लार्ज स्केल अटैक करवा सकता है। फाइनली सेवेंथ टूल है सोशल इंजीनियरिंग अटैक। यहाँ पर यूजर के इमोशनल ट्रस्ट को इस्तेमाल कर उन्हें ट्रिक किया जाता है और उनसे सेंसिटिव इंफॉर्मेशन जैसे पासवर्ड और ईमेल एड्रेस स्टील किए जाते हैं। तो इस प्रकार हमने देखा कैसे डिफरेंट टूल्स को यूज करके साइबर अटैक्स को अंजाम दिया जाता है। इन टूल्स को देखने के बाद चलिए अब हम जानते हैं कि आखिर इन्हें टैकल करने में किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। Challenges of cyber security. सबसे पहला है प्रॉफिट फ्रेंडली इंफ्रास्ट्रक्चर माइंडसेट। दोस्तों, 1991 के एलपीजी रिफॉर्म्स के बाद प्राइवेट सेक्टर ने आईटी, इलेक्ट्रिसिटी, टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर में इंट्रूजन किया। इन प्राइवेट एंटिटीज ने प्रॉफिट ओरिएंटेशन के चलते cyber attack preparedness, security infrastructure और डेटा प्राइवेसी को इग्नोर किया। इसी लूपहोल को यूज कर अटैकर्स ने आम लोगों को टारगेट किया है। दूसरा है transnational nature of cyber attacks. दोस्तों, इंटरनेट के बॉर्डरलेस होने के कारण साइबर अटैक्स कहीं से भी कैरी आउट किए जा सकते हैं। आज majority cyber attacks foreign territory से रिपोर्ट किए जाते हैं। इन्हें ट्रैक और इन्वेस्टिगेट करना बहुत मुश्किल है। इसके लिए दूसरे कंट्रीज के साथ कोऑर्डिनेट करना एक बड़ा चैलेंज बन जाता है। तीसरा है लिमिटेड एक्सपर्टीज और अथॉरिटी। इंडिया में ज़्यादातर साइबर अटैक्स जैसे crypto currency related attacks unreported होते हैं। इन ऑफेंसेस से डील करने के लिए स्टेट्स के पास रिक्विजिट एक्सपर्ट अथॉरिटी और इंफ्रास्ट्रक्चर लैकिंग है। ऐसे में जहां इन अटैक्स का नेचर कॉन्स्टेंटली चेंज हो रहा है, वहां साइबर सिक्योरिटी की इंपॉर्टेंस और भी बढ़ जाती है। फोर्थ चैलेंज है absence of separate procedure. India में साइबर या कंप्यूटर रिलेटेड ऑफेंसेस से डील करने के लिए कोई सेपरेट प्रोसीजर नहीं है। इस लैक्यूना ने कंफ्यूजन क्रिएट कर सेंटर स्टेट और इंटर स्टेट लेवल पर कोऑर्डिनेशन इशू क्रिएट किया है। इसी कोऑर्डिनेशन की कमी का फायदा कई साइबर क्रिमिनल्स उठाते हैं। इसमें सबसे अच्छा एग्जाम्पल दिल्ली के पास लोकेटेड रीजन मेवात का है, जो तीन स्टेट्स के ट्राई जंक्शन पर स्थित एक एरिया है और साइबर क्राइम्स के लिए बदनाम है। साइबर क्रिमिनल्स इस ट्राई जंक्शन का फायदा उठाकर ईजिली दूसरे स्टेट में एंटर कर क्राइम करते हैं और वापस अपने स्टेट में जाकर छिप जाते हैं और अथॉरिटीज ब्यूरोक्रेटिक प्रोसीजर्स में फंसकर रह जाती हैं। फिफ्थ मेजर चैलेंज है एक्सपांडिंग डिजिटल इकोसिस्टम। 2014 के बाद पीएम मोदी ने कई मिशंस जैसे digital India mission, smart city mission, smart UP India mission द्वारा इंडिया के डिजिटलाइजेशन को काफी पुश किया है। वहीं एआई और आईओटी जैसी टेक्नोलॉजीज ने मानो इंटरनेट का फेस ही बदल दिया हो। कंपनीज ने फॉरेन ऐप सर्विस प्रोवाइडर से कोलैबोरेट करना शुरू किया है। ये सर्विस प्रोवाइडर्स इंडिया में फॉरेन सोर्स्ड हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को यूज करते हैं और डेटा को फॉरेन बेस में स्टोर करते हैं। ये इंडिविजुअल प्राइवेसी और इंडियन साइबर स्पेस के लिए सिग्निफिकेंट थ्रेट है।
इसके अलावा एक मेजर चैलेंज है रैपिड ट्रांसफॉर्मेशन इन टेक्नोलॉजी। दोस्तों, साइबर रिलेटेड टेक्नोलॉजी में हर दिन इनोवेशंस हो रहे हैं और इन इनोवेशंस के साथ हर दिन नए लूप होल्स और challenges भी इमर्ज हो रहे हैं। इस चेंजिंग नेचर ऑफ टेक्नोलॉजी के हिसाब से साइबर सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर को ढाल पाना एक बड़ा चैलेंज है। इंडिया में यह और भी बड़ा मुद्दा है क्योंकि आईटी रिलेटेड फैक्टर से डील करने वाला हमारा लॉ आईटी एक्ट साल 2000 में इनैक्ट किया गया था और तब से लेकर आज तक साइबर टेक्नोलॉजी में कई मेजर बदलाव आ चुके हैं। ऐसे में ज़रूरी है कि लॉज को भी कंटिन्यूअस बेसिस पर रिफॉर्म किया जाए। दोस्तों, इस प्रकार हमने देखा कि कैसे इंडिया कई साइबर सिक्योरिटी challenges से गुजर रहा है। गवर्नमेंट ने इन्हें एड्रेस करने के लिए कई मेजर्स लिए हैं। आइए हम उन पर भी एक नज़र डालते हैं। गवर्नमेंट मेजर्स। अगर हम लेजिस्लेटिव मेजर्स की बात करें तो सबसे पहले आता है आईटी एक्ट 2000। इस एक्ट को इंडियन साइबर एक्ट भी कहा जाता है। इस एक्ट के तहत ई कॉमर्स ट्रांजैक्शंस के लिए लीगल इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किया गया है। Electronic records, electronic communication, digital signature को लीगली रिकॉग्नाइज किया गया है। साइबर क्राइम रोकने के लिए justice dispensation system, cyber regulatory advisory commission create किया गया है। आईटी एक्ट 2000 को साइबर प्रूफ बनाने के लिए 2008 में इसे अमेंड किया गया और इसमें कई नए प्रोविजंस ऐड किए गए, जैसे डेटा प्राइवेसी, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी पर फोकस, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर से रिप्लेस कर एक्ट को टेक्नोलॉजिकली न्यूट्रल बनाना। सेक्शन 43A के तहत कॉर्पोरेट बॉडीज को कस्टमर्स के सेंसिटिव पर्सनल डेटा को प्रोटेक्ट करने को कहा गया। वहीं सेक्शन 66A टू 66F के तहत obscene electronic message transmission, cheating, violation of privacy, cyber terrorism के लिए पनिशमेंट्स प्रिस्क्राइब किए गए। फाइनली साइबर सिक्योरिटी इंश्योर करने के लिए सेक्शन 70B के तहत CERT-IN को नेशनल एजेंसी डेजिग्नेट किया गया। दोस्तों, अगर हम इंस्टीट्यूशनल मेजर्स की बात करें तो कई इंस्टीट्यूट्स द्वारा साइबर सिक्योरिटी को अंजाम दिया जाता है। जैसे पहला है national cyber coordination centre NCCC। ये CERT-IN के under multi stakeholder cyber security and e surveillance agency है। इन्हें फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस कहा जाता है क्योंकि इनका काम है इनकमिंग इंटरनेट ट्रैफिक को स्कैन करना, थ्रेट डिटेक्ट करना और ऑर्गेनाइजेशन को इसके बारे में इन्फॉर्म और कोऑर्डिनेट करना। दूसरा है national critical information infrastructure protection centre NCIIPC। ये नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के अंडर NSA द्वारा कंट्रोल्ड एजेंसी है। इनका काम है क्रिटिकल सेक्टर्स जैसे बैंकिंग, हेल्थ, एनर्जी, टेलीकम्युनिकेशन में सिक्योरिटी threats को एसेस और टैकल करना। तीसरी इंपॉर्टेंट एजेंसी है cyber and information security division. Ministry of home affairs के अंडर इस नए डिवीजन के तहत साइबर क्राइम्स जैसे cyber threats, child pornography, online stalking को टैकल किया जा रहा है। इस डिवीजन के under Indian cyber crime coordination centre 14C cyber warrior police create किया गया है।
फोर्थ इंपॉर्टेंट एजेंसी है C R T I N. इस एजेंसी की मदद से भारत के कम्युनिकेशन और इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रोएक्टिव सिक्योरिटी प्रोवाइड की जा रही है। गवर्नमेंट ने इसी डायरेक्शन में फाइनेंशियल सेक्टर के लिए फिन सी ई आर टी और गवर्नमेंट यूटिलिटीज़ के लिए national information centre N I C C E R T create किया है। फिफ्थ एजेंसी है डिफेंस साइबर एजेंसी, जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस द्वारा मिलिट्री साइबर सिक्योरिटी के लिए क्रिएट की गई डेडिकेटेड विंग है। सिक्स्थ इंपॉर्टेंट मेजर है cyber Surakshit Bharat initiative. Ministry of electronics and IT ने 2018 में इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया था। इसके तहत प्राइवेट एक्सपर्ट से collaboration, chief information security officers का creation, frontline IT government officials की कैपेसिटी बिल्डिंग और साइबर क्राइम अवेयरनेस जैसे काम किए जा रहे हैं। फाइनली अब हम बात करेंगे साइबर सुरक्षित केंद्र की। ये C E R T I N और ministry of electronics and IT के अंडर क्रिएट किया गया botnet cleaning and malware analysis centre है। इस एजेंसी की मदद से इंडियन सिटीजन्स को अपना मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को सिक्योर रखने की टेक्निक्स बताई जाती हैं। तो दोस्तों, ये थे कुछ मेजर्स जिनके बलबूते पर गवर्नमेंट आज साइबर threats को टैकल कर रहा है। आज साइबर क्राइम एक ग्लोबल इशू बन गया है। इसे टैकल करने के लिए कई ग्लोबल मेजर्स भी लिए गए हैं। जैसे पहले हम इंटरनेशनल मेजर्स की बात करते हैं। पहला है बुडापेस्ट कन्वेंशन और साइबर क्राइम 2001। इस कन्वेंशन के तहत साइबर क्राइम से डील करने के लिए नेशनल लॉज को हार्मोनाइज करने की बात की गई थी, जिसके थ्रू इन्वेस्टिगेशन के लिए ग्लोबल कोऑपरेशन मुमकिन हो पाए। इस कन्वेंशन को यूएस, यूके, ईयू समेत 56 नेशंस ने साइन किया था। हालांकि इंडिया ने इसे साइन नहीं किया है। अगला इनिशिएटिव है global centre for cyber security. ये एक Geneva based world economic forum द्वारा क्रिएट किया गया सेंटर है। इसकी मदद से एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म क्रिएट किया जाएगा जहां government, experts, businesses, law enforcement agencies collaborate करके कॉम्प्रिहेंसिव रेगुलेटरी मैकेनिज्म डेवलप करेंगे और साइबर threats को टैकल करेंगे। तीसरा इनिशिएटिव है global conference on cyber space. इस इनिशिएटिव द्वारा government, private sector, civil society collaborate करके साइबर स्पेस कोऑर्डिनेशन और cyber capacity building measures develop करते हैं। 2011 में इस कॉन्फ्रेंस की शुरुआत हुई और ये हर दो साल बाद कन्वीन होता है। अब बात करते हैं वे फॉरवर्ड की। दोस्तों, इन नेशनल और ग्लोबल एफर्ट्स के बावजूद आज साइबर क्राइम बहुत कॉम्प्लेक्स होता जा रहा है। ऐसे में भारत कई अपडेटेड सॉल्यूशंस द्वारा साइबर सिक्योरिटी स्ट्रेंथन कर सकता है। जैसे पहला है सेंटर स्टेट नेक्सस। दोनों पुलिस और पब्लिक ऑर्डर स्टेट लिस्ट में आते हैं। ऐसे में क्राइम को डिटेक्ट और टैकल करना स्टेट की प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सभी स्टेट्स के डिफरेंट इन्वेस्टिगेशन प्रोसीजर्स के कारण कंफ्यूजन क्रिएट होता है। अगर हम यूनिफॉर्म स्टैचुरी गाइडलाइंस डेवलप करें तो सेंटर स्टेट के बीच बेटर कोऑर्डिनेशन करके साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन को एफिशिएंट बना सकते हैं। दूसरा है इंक्रीजिंग कैपेसिटी बिल्डिंग।
गवर्नमेंट हर डिस्ट्रिक्ट और रेंज में सेपरेट साइबर पुलिस स्टेशन या हर पुलिस स्टेशन में टेक्निकल एक्सपर्टीज को एम्प्लॉय कर साइबर threats को क्विकली और बेटर तरीके से टैकल किया जा सकता है। केरल द्वारा लॉन्च किया गया साइबर डोम प्रोजेक्ट इसी मामले में एक अच्छा उदाहरण बन सकता है। थर्डली, साइबर लैब्स को टेक्नोलॉजिकली अपडेट करना बहुत ज़रूरी है। नेशनल साइबर फॉरेंसिक लैब और दिल्ली पुलिस के under cyber prevention, awareness and detection centre जैसे प्रोग्रेसिव स्टेप्स को हमें बढ़ावा देना चाहिए। Finally, regular backing up of data, AI और आईओटी की मदद से real time cyber threat analysis, digital literacy जैसे मेजर्स लेकर long term cyber security provide की जा सकती है। दोस्तों, साइबर सिक्योरिटी पर चर्चा के बाद अब हम बात करेंगे ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में मीडिया और सोशल मीडिया के बढ़ते प्रभाव के चलते जन्म लेने वाले Security challenges की। सबसे पहले बात सोशल मीडिया की। सोशल मीडिया को हम एक ऐसे वेब या मोबाइल बेस्ड प्लेटफॉर्म की तरह देख सकते हैं जो इंडिविजुअल या ग्रुप्स को अक्रॉस द ग्लोब कम्युनिकेट और इंटरैक्ट करने में मदद करता है। ये प्लेटफॉर्म्स लोगों को सेकंड्स में इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करने में मदद करता है। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम कुछ ऐसे ही फेमस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, लेकिन इनके अलावा भी कई सैकड़ों सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स दुनिया भर में फैले हुए हैं। सोशल मीडिया के एडवांटेजेस कई प्रकार के हैं। सोसाइटी को ग्लोबलाइज करने से लेकर पॉलिटिक्स को डेमोक्रेटाइज करने और गवर्नेंस को इम्प्रूव करने तक ये सब सोशल मीडिया के कुछ फायदे हैं। लेकिन आज के दौर में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स कई प्रकार के internal security threats को भी जन्म दे रही हैं, जिनमें cyber terrorism, fraud, crime, spreading violence, radicalisation, terrorist recruitment, fake news और एसोसिएटेड वायलेंस भी शामिल है। कुछ रिपोर्ट दावा करती हैं कि कई तरह के राइट्स में सोशल मीडिया हैंडल्स का मिसयूज किया जा चुका है। उदाहरण के तौर पर हम 2020 के दिल्ली दंगों की बात कर सकते हैं, जिसमें कई व्हाट्सएप ग्रुप्स का एक्टिव इस्तेमाल किया गया था। सिस्को 2013 की एनुअल सिक्योरिटी रिपोर्ट बताती है कि ऑनलाइन सिक्योरिटी threats का हाईएस्ट कंसंट्रेशन ऐसी ही मास ऑडियंस वेबसाइट्स हैं जिसमें सोशल मीडिया भी शामिल है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट में कई बार सोशल मीडिया द्वारा फैलाई जा रही रैपिड फॉल्स इन्फॉर्मेशन एक इमर्जिंग रिस्क की तरह आइडेंटिफाई की गई है। दोस्तों, हम ये साफ कर दें कि सोशल मीडिया खुद में कोई खास internal security थ्रेट क्रिएट नहीं करते, बल्कि एंटी सोशल एलिमेंट्स द्वारा इनके मिसयूज के चलते ये threats जन्म लेते हैं। सोशल मीडिया पर limited government oversight, limited industry standards या फिर incentives to educate users on security, lack of privacy और आइडेंटिटी प्रोटेक्शन एक्सेट्रा के चलते ये threats और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसके अलावा ये प्लेटफॉर्म्स लोगों की कॉन्फिडेंशियल यूजर इन्फॉर्मेशन भी कलेक्ट करते हैं, जिन पर अगर हैकर्स का अटैक हुआ तो उनकी प्राइवेसी और उनका डेटा खतरे में पड़ जाता है, जो एक मैसिव सिक्योरिटी थ्रेट है। तो चलिए इस टॉपिक को डिटेल में समझते हैं और सबसे पहले बात करते हैं सोशल मीडिया से जन्म लेने वाले अलग-अलग internal security threats की।
Different internal security threats due to social media. सबसे पहला है साइबर टेररिज्म। दोस्तों, सोशल मीडिया से जन्म लेने वाले सबसे बड़े थ्रेट में साइबर टेररिज्म शामिल है। आज टेररिस्ट और टेररिस्ट ग्रुप्स सोशल मीडिया को एक टूल की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसकी मदद से वो नेशन स्टेट्स और गवर्नमेंट्स को डिसमेंटल करने का प्रयास करते हैं। सोशल मीडिया का इस्तेमाल वो अपनी आइडियोलॉजी को स्प्रेड करने और रेडिकलाइजेशन को फैलाने के लिए करते आए हैं, जिसमें आईएसआईएस का उदाहरण सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसने दुनिया भर से कई हजारों टेररिस्ट रिक्रूट करने के लिए सोशल मीडिया के थ्रू अपनी आइडियोलॉजी को स्प्रेड करने की कोशिश की। सोशल मीडिया के मैसिव रीच, अफोर्डेबिलिटी और कन्वीनियंस के चलते इन प्लेटफॉर्म्स ने टेररिस्ट के लिए एक कॉस्ट इफेक्टिव ऑल्टरनेट प्रोवाइड किया है, जिसके इस्तेमाल से वो दुनिया के किसी भी कोने में बैठकर अपने गोल्स को अचीव करने में कामयाब हो सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल इन ग्रुप्स ने अपने अटैक्स और प्लान्स को कोऑर्डिनेट करने के लिए भी किया है। कई ग्रुप्स ने तो आज खुद की वेबसाइट्स भी बनाई है, जिसकी मदद से वो सोसाइटी में रेडिकलाइजेशन को फैलाने का काम करते हैं। कुछ रिपोर्ट्स दावा करती हैं कि स्काइप जैसे चैट सर्विसेज जो वॉइस और वीडियो कैपेबिलिटीज में क्वालिटी सर्विस प्रोवाइड करते हैं, वो आज टेरर ग्रुप्स के सामने काफ़ी पॉपुलर हो गए हैं। सोशल मीडिया के इंक्रिप्टेड और ग्लोबल नेचर के चलते टेररिस्ट के मॉडस ऑपरेंडी को ट्रेस कर पाना और उन्हें रोक पाना खुद में एक चैलेंजिंग टास्क बन जाता है, स्पेशली तब जब ग्लोबल लेवल पर सोशल मीडिया को लेकर इंटरनेशनल कोऑपरेशन बेहद कमजोर हैं। दोस्तों, अगला सिक्योरिटी थ्रेट है social media fraud. Social networking sites का मिसयूज आज कई प्रकार के क्रिमिनल्स और फ्रॉडस्टर्स लोगों को डिसीव करने के लिए कर रहे हैं। कोविड क्राइसिस के टाइम पर कई आईपीएस और आईएएस ऑफिसर्स की फेक प्रोफाइल्स बनाकर लोगों से फ्रॉडस्टर्स ने कोविड क्राइसिस में फंसे लोगों की मदद करने के नाम पर उनके साथ फ्रॉड किया। इसके अलावा सोशल मीडिया का मिसयूज फेक प्रोडक्ट्स और इलीगल गुड्स को बेचने के लिए भी एक्टिवली किया जाता रहा है। सोशल मीडिया से लोगों की इन्फॉर्मेशन को लेकर कई फ्रॉडस्टर्स उन्हें फेक कॉल्स कर उनके बैंक अकाउंट से पैसा निकालने जैसे काम भी करते हैं। इस तरह की एक्टिविटीज़ इंडिया में मेवात और जमतारा जैसे एरियाज में आज भी हो रही हैं। दोस्तों, अगला बड़ा चैलेंज है पॉलिटिकल टर्मोइल्स, राइटिंग और प्रोपेगेंडा। दोस्तों, लैक ऑफ रेगुलेशन और सोशल मीडिया पर सर्कुलेट हो रही मैसिव स्केल ऑफ इंफॉर्मेशन के चलते सोशल मीडिया कंटेंट और इन्फॉर्मेशन की ऑथेंटिसिटी को चेक कर पाना लगभग नामुमकिन सा हो गया है। इसका फायदा एंटी सोशल एलिमेंट्स समाज को बांटने और अपने पेटी पॉलिटिकल गोल्स को अचीव करने के लिए करते आए हैं, जिससे मैसिव सिक्योरिटी threats का जन्म होता है। इसका सबसे बड़ा उदाहरण 2010 में शुरू हुआ अरब स्प्रिंग है, जिसमें सोशल मीडिया का एक्टिव यूज देखा गया था। हालांकि अरब स्प्रिंग डिक्टेटोरियल रूल के खिलाफ एक आउटरीच भी माना जाता है, लेकिन उस दौरान सोशल मीडिया में फैल रही इंफॉर्मेशन की ऑथेंटिसिटी को लेकर सवाल उठते रहे हैं।
इसके अलावा इंडिया में कई लोगों के मॉब लिंचिंग इंसिडेंट्स में भी सोशल मीडिया में फैलाई गई मिस इन्फॉर्मेशन का रोल रहा है। सीएए प्रोटेस्ट के वक्त हुए दिल्ली राइट्स में व्हाट्सएप ग्रुप्स और बाकी के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स द्वारा फैलाई जा रही मिस इन्फॉर्मेशन का रोल भी उसका ही एक उदाहरण है। इसके अलावा रिसेंटली तमिलनाडु में माइग्रेंट्स पर अटैक को लेकर फैलाई गई मिस इन्फॉर्मेशन भी चर्चा में थी, जिसके चलते सोसाइटी में अनरेस्ट की स्थिति पैदा हो रही है। इसी प्रकार 2012 में सोशल मीडिया रूमर्स के चलते बेंगलुरु से नॉर्थ ईस्ट के माइग्रेंट्स आउट ऑफ फियर अपने घर की ओर लौटने लगे थे। कई फ्रिंज ग्रुप्स सोशल मीडिया का इस्तेमाल करके कास्टिस्ट, कम्युनल और रेसिस्ट आइडियाज़ को भी फैलाने की कोशिश करते हैं, जिसके चलते इंडिया जैसे डाइवर्स देश में सोशल डिवाइड बढ़ने का खतरा रहता है, जो वायलेंस को जन्म दे सकता है। ये सारी प्रॉब्लम्स देश की पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को थ्रेटन करने का पोटेंशियल रखते हैं। साइबर हैकिंग भी एक मेजर थ्रेट है। हैकर्स रेडीमेड कंप्यूटर प्रोग्राम्स को यूज करके टारगेट कंप्यूटर सिस्टम्स को अटैक करते हैं। सोशल मीडिया के दौर में जिस प्रकार से गवर्नेंस लैंडस्केप चेंज हुआ है, उसमें सोशल मीडिया का मेजर रोल है। आज हर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट खुद का सोशल मीडिया हैंडल और वेबसाइट मेंटेन करता है। ऐसे में हैकिंग से एंटी सोशल एलिमेंट्स और टेररिस्ट इंडियन गवर्नमेंट लैंडस्केप को हैम्पर कर सकते हैं। इससे सिक्योर और कॉन्फिडेंशियल डेटा की सिक्योरिटी भी खतरे में पड़ सकती है। ये एक वैसे ही वॉरफेयर का रूप ले सकता है जो बिना आर्म्स एंड एमुनिशन के एक देश को घुटनों में ला सकता है, और इसीलिए ये एक बड़ा चैलेंज है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे कंप्यूटर इनोवेशंस ने इस समस्या को और भी ज़्यादा बड़ा बना दिया है, क्योंकि एआई के मिसयूज से हैकिंग और भी आसान बन गई है। दोस्तों, ये तो बात हुई सोशल मीडिया से इमर्ज होने वाले internal security threats की। अब हम कन्वेंशनल मीडिया यानी कि प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से जुड़े नेशनल सिक्योरिटी इश्यूज भी देख लेते हैं। National security and conventional media. दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया कन्वेंशनल मीडिया की कैटेगरी में रखे जा सकते हैं। आर्टिकल 19 के तहत इंडियन सिटीजन्स को मिलने वाले फ्रीडम ऑफ स्पीच के अंडर प्रेस का फ्रीडम होना भी एक अहम फंडामेंटल राइट है, जिसके इस्तेमाल से समाज और लोग रूलिंग क्लास को अकाउंटेबल ठहराने का काम करते हैं, और इस सेंस में ये media platforms watchdogs of democracy की तरह एक्ट करते हैं। इंफॉर्मेशन डिसेमिनेशन से लेकर अवेयरनेस जनरेशन और एसेंशियल पॉलिसीज को लोगों तक पहुंचाने में मीडिया ने एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। जब भी देश में कोई मेजर गवर्नेंस फेलियर, क्राइम या करप्शन होता है तो मीडिया इन मुद्दों पर अवेयरनेस फैलाकर लोगों को इन्फॉर्म्ड सिटीजन बनाने में मदद करता है। कोल स्कैम से लेकर निर्भया केस, जिनके बाद कई गवर्नेंस रिफॉर्म्स गवर्नमेंट ने किए, ये सब मीडिया के पॉजिटिव्स को दिखाते हैं। लेकिन नेशनल सिक्योरिटी के डोमेन में मीडिया का रोल कई बार क्रिटिकली इवैल्यूएट किया जाता है, और ये सब इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया को लेकर ज़्यादा होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का रीच और speed of disseminating information print media से कहीं ज़्यादा होता है। इंडिया में टेलीविजन न्यूज़ पर अगर हम नज़र डालें तो पाएंगे कि देश में कई मीडिया चैनल्स एग्जिस्ट करते हैं और व्यूअरशिप को लेकर कम्पीट करते हैं।
जितनी ज़्यादा व्यूअरशिप उतने ज़्यादा एडवर्टीजमेंट्स और उतना ज़्यादा रेवेन्यू। ऐसे में व्यूअरशिप को बढ़ाने के लिए ब्रेकिंग न्यूज़, सेंसेशन जैसे आइडियाज़ का जन्म हुआ, जिनके चलते न्यूज़ को ड्रामेटिक बनाने की होड़ सी लग गई। इसके चलते फैक्ट्स, ओपिनियंस और स्पेकुलेशंस के बीच का डिस्टिंक्शन लगातार खत्म सा होता गया। रेटिंग्स की होड़ में न्यूज़ चैनल्स कई ऐसे काम कर जाते हैं जो सिक्योरिटी threats को जन्म देते हैं। छब्बीस ग्यारह को लेकर हुई टीवी मीडिया रिपोर्टिंग इसका एक बड़ा उदाहरण है। लाइव कवरेज के नाम पर मीडिया चैनल्स ने कई ऐसी इंफॉर्मेशन फैलाई हैं जिसका इस्तेमाल पाकिस्तान में बैठे टेररिस्ट के सरगनाओं ने किया और छब्बीस ग्यारह में इन्वॉल्व टेररिस्ट को फायदा पहुंचाया। सबसे पहले और सबसे ज़्यादा सेंसेशनलाइज तरीके से न्यूज़ को फैलाने के होड़ में न्यूज़ रिपोर्ट्स की ऑथेंटिसिटी को चेक करने का काम मानो जैसे बलि चढ़ गया और फेक न्यूज़ का दौर शुरू हुआ। ऐसे फेक न्यूज़ और हाईली चार्ज डिबेट्स हमेशा कम्युनल टेंशन जैसे threats को जन्म देने की ताकत रखते हैं, स्पेशली सेंसिटिव इश्यूज जैसे रिलीजियस और कास्ट को लेकर डिस्कशन। इसके अलावा कई सेंसिटिव नेशनल सिक्योरिटी इश्यूज पर डिस्कशंस भी मीडिया मैच्योर तरीके से नहीं करता और ये इंटरनेशनल लेवल पर इंडिया के दूसरे देशों के साथ रिश्तों को भी नेगेटिवली इंपैक्ट कर सकता है। उदाहरण के तौर पर हम मीडिया चैनल्स द्वारा की जा रही चाइना और रशिया पर रिपोर्टिंग को देख सकते हैं। इसके अलावा मीडिया ट्रायल्स भी आज आम बात हो गई है। जुडिशियल प्रिंसिपल्स ये कहते हैं कि जब तक कोई इंसान कोर्ट ऑफ लॉ में कन्विक्ट नहीं हो जाता तब तक उसे एक क्रिमिनल नहीं बोला जा सकता, लेकिन मीडिया ने आज इस प्रिंसिपल को भी खत्म कर दिया है। एक पॉसिबल एक्यूज का मीडिया ट्रायल कर इंडिविजुअल्स का मेंटल हैरेसमेंट और उनके सोशल बॉयकॉट में मीडिया का बड़ा रोल है। लैक ऑफ सेल्फ रिस्ट्रेंट के चलते कई बार ऐसा भी देखा गया है कि media reports actively law and order functions के साथ इंटरफेयर करती हैं। जब 2005 से 2008 के बीच देश भर में इंडियन मुजाहिदीन ने बॉम्ब ब्लास्ट की झड़ी लगा दी थी और देश की एजेंसीज उसके आतंकवादियों को पकड़ने की हर संभव कोशिश कर रही थी, तब कई मीडिया चैनल्स और लोकल न्यूज़पेपर्स ने बिना इस मुद्दे की सेंसिटिविटी को समझते हुए ऐसे रिपोर्ट्स पब्लिश किए जिसका फायदा आतंकवादियों ने उठाया और उनमें से कई आतंकवादी अलर्ट होकर पाकिस्तान भाग गए। खैर, अब हम आगे बढ़ते हुए मीडिया और सोशल मीडिया रेगुलेशन से रिलेटेड कुछ एग्जिस्टिंग मैकेनिज्म्स और फ्रेमवर्क्स को देख लेते हैं। सोशल मीडिया रेगुलेशन। दोस्तों, करंटली सोशल मीडिया के मिसयूज को रोकने के लिए गवर्नमेंट एक फुल फ्लेज्ड पॉलिसी पर काम कर रही है, जिसका ब्रॉड एम सोशल मीडिया पर हो रही एंटी नेशनल एक्टिविटीज पर विजिलेंस करना होगा ताकि इसका मिसयूज देश की सिक्योरिटी के खिलाफ ना हो सके, और ये सब सोशल मीडिया पर लोगों के फ्रीडम ऑफ स्पीच को बरकरार रखते हुए किया जाएगा। लेकिन करंटली गवर्नमेंट सोशल मीडिया के लिए केवल एक list of dos and don'ts maintain करती है, पर इसे एक फुल फ्लेज गाइडलाइन की तरह डेवलप करना जरूरी है। सुप्रीम कोर्ट ने भी कई बार उसके कंसर्न्स रेस किए हैं। ये कंसर्न्स अनचैरिटेबल कमेंट्स, ट्रोल्स और aggressive reactions on social media platforms को लेकर हैं, जो जुडिशियल प्रोसीडिंग्स के साथ भी इंटरफेयर करते हैं।
इसके अलावा आईटी एक्ट 2000 एक ओवरआर्चिंग लॉ है जो आईसीटी और सोशल मीडिया को रेगुलेट करता है। इसके बारे में हमने पिछले लेक्चर में भी चर्चा की और इस लेक्चर में हम केवल आईटी एक्ट को सोशल मीडिया के पर्सपेक्टिव से ही समझेंगे। सेक्शन 69 और 69 A of IT act 2000 government को एम्पावर करते हैं कि वो किसी भी इंफॉर्मेशन के पब्लिक एक्सेस को ब्लॉक, इंटरसेप्ट, मॉनिटर और डिक्रिप्शन को लेकर सोशल मीडिया वेबसाइट्स को डायरेक्शन दे सकती है अगर वो इन्फॉर्मेशन देश की सिक्योरिटी के साथ जुड़ी हुई है। इसके अलावा article 69 B of the IT act 2000 government agencies को एम्पावर करता है कि वो साइबर सिक्योरिटी के लिए किसी भी कंप्यूटर सोर्स से ट्रैफिक डेटा को कलेक्ट और उसे एनालाइज और मॉनिटर कर सके ताकि साइबर सिक्योरिटी को इम्प्रूव किया जा सके। इसके अलावा आईटी एक्ट 2000 के तहत न्यू आईटी रूल्स 2021 रिलीज किए गए हैं। इन रूल्स के अंडर एक इंटरमीडिएरी गाइडलाइंस और मेटा एथिक्स कोड को क्रिएट किया गया है। आइए इस रूल के कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजंस को समझते हैं। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि अब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स और इंटरमीडियरीज की ये ड्यूटी होगी कि वो गवर्नमेंट को किसी भी मलिशियस इंफॉर्मेशन के ओरिजिनेटर को आइडेंटिफाई करने में मदद करेंगी। इसके अलावा अनलॉफुल कंटेंट को रिमूव करने की भी उनकी ड्यूटी होगी। हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए अब से एक ग्रीवेंस रिड्रेसल ऑफिसर और चीफ कंप्लायंस ऑफिसर अपॉइंट करना मैंडेटरी है। इसके अलावा किसी भी फॉरेन सोशल मीडिया के यूजर्स अगर 50 लाख से ज़्यादा हैं तो उन्हें कंपल्सरीली इंडिया में अपनी एक सेपरेट कंपनी स्टैब्लिश करनी होगी। इन रूल्स के अलावा सोशल मीडिया रिलेटेड threats को काउंटर करने के लिए बनाए गए इंस्टीट्यूशंस वही हैं जिनके बारे में हमने पिछले वीडियो में देखा था। ये ऑर्गेनाइजेशंस हैं C R T I N, N C I I P C, cyber स्वच्छता केंद्र, cyber security concept labs, national cyber security coordination centre etcetera. ये सारे इंस्टीट्यूशंस ब्रॉडली साइबर सिक्योरिटी को इंश्योर करने का काम करते हैं। चलिए अब बात करते हैं कन्वेंशनल मीडिया के रेगुलेशंस की। Regulations for conventional media. Media को रेगुलेट करने के लिए देश में कई लॉज हैं, जैसे कि प्रेस काउंसिल एक्ट ऑफ 1978 जो प्रेस की फंक्शनिंग को गवर्न करने के लिए कई बॉडीज नॉमिनेट करता है। इसके तहत press council of India create की गई है, जिसके पास जर्नलिस्टिक एथिक्स और प्रोफेशनल कंडक्ट को वायलेट करने वाले एडिटर्स और जर्नलिस्ट की कंप्लेन रिसीव करने की पावर है। इसके अलावा national security act of 1980 Indian press पर रेस्ट्रिक्शंस डालता है कि वो कोई ऐसी इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्ट नहीं कर सकते जो देश की स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी को थ्रेटन कर सके। इसके अलावा इमरजेंसी के वक्त आर्टिकल 19 को सस्पेंड करने की पावर्स गवर्नमेंट के पास होती है। सिविल डिफेंस कोड 1968 के तहत गवर्नमेंट किसी भी ऐसे डॉक्यूमेंट, बुक या न्यूज़पेपर के पब्लिकेशन को रोक सकती है अगर वो देश के डिफेंस को डैमेज करने की ताकत रखता है। न्यूज़ ब्रॉडकास्टिंग स्टैंडर्ड अथॉरिटी एक इंडिपेंडेंट बॉडी है जिसे news broadcasters and digital association ने सेटअप किया है और इसे टास्क दिया गया है कि वो न्यूज़ ब्रॉडकास्टिंग से रिलेटेड कंप्लेंट्स को इन्वेस्टिगेट कर सके। ये बेसिकली एक सेल्फ रेगुलेटिंग मैकेनिज्म है। ऐसे ही एक मैकेनिज्म इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन ने भी डेवलप किया है, जिसका नाम है self regulatory content guidelines for non news and current affairs television channel. ये कोड 26/11 में हुई मीडिया रिपोर्टिंग के बाद डेवलप किया गया है।
अब बात करते हैं कि सोशल मीडिया और मीडिया से इमर्ज होने वाले चैलेंजेस को टैकल करने के लिए आगे और क्या कदम उठाए जा सकते हैं, मतलब what more needs to be done. दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये है कि मीडिया एसोसिएट्स को अपने एथिकल कोड्स को और स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है ताकि मीडिया चैनल्स रिपोर्टिंग में एक्यूरेसी, ऑब्जेक्टिविटी और न्यूट्रलिटी को मेंटेन कर पाएँ। अगर एरर्स हो भी जाती हैं तो उन्हें करेक्ट करने का काम भी उन चैनल्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए। इसके अलावा नेशनल सिक्योरिटी से रिलेटेड मुद्दों पर मीडिया को एक्स्ट्रा सावधानी बरतनी चाहिए ताकि देश की इंटेग्रिटी और सिक्योरिटी खतरे में ना पड़े। प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की पावर्स को स्ट्रेंथन करना चाहिए ताकि वो न्यूज़पेपर्स और उनके एडिटर्स पर जर्नलिस्टिक एथिक्स को वायलेट करने के लिए पेनाल्टी इंपोज कर पाएँ। इसके अलावा गवर्नमेंट को news broadcasters and digital association NBDA को स्टैचुरी स्टेटस देना चाहिए ताकि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को भी न्यूज़पेपर की तरह रेगुलेट किया जा सके। सोशल मीडिया के डोमेन में भी हमें कई स्टेप्स लेने की ज़रूरत है। सबसे पहले हमें एक डिजिटल डेटा प्रोटेक्शन लॉ को इनैक्ट करने की ज़रूरत है जो देश के लोगों के डेटा को सिक्योर कर सके और प्राइवेसी ब्रीच के खिलाफ देश की एजेंसीज को एम्पावर कर सके। इसके अलावा हमें एक नेशनल सोशल मीडिया पॉलिसी को इंस्टीट्यूशनलाइज करने की ज़रूरत है या फिर नेशनल साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी को रिवाइज कर उसके अंदर ही सोशल मीडिया को एड्रेस करने की ज़रूरत है। मिस इन्फॉर्मेशन को प्रिवेंट करने के लिए हमें यूरोपियन यूनियन की तरह एक कोड ऑफ प्रैक्टिस डेवलप करने की ज़रूरत है जो एजेंसीज को एम्पावर करेगा कि वो मिस इन्फॉर्मेशन फैलाने वाले सोशल मीडिया हैंडल्स को फाइनेंशियली पीनलाइज कर सके, उनके रेवेन्यू जनरेशन मेथड्स पर रोक लगा सके और कंज्यूमर्स को एम्पावर कर सके कि वो ऐसे हैंडल्स को रिपोर्ट कर सके। इसके अलावा आईसीटी रिलेटेड कैपेबिलिटी बिल्डिंग की भी ज़रूरत है ताकि हमारे एजेंसीज और उनके पर्सनल्स टेक इनेबल हो सकें। इसके लिए गवर्नमेंट एजेंसीज का इंडस्ट्री और रिसर्च इंस्टीट्यूशंस के साथ इंटरेक्शन बढ़ाना होगा और करंट ट्रेनिंग प्रोग्राम्स को टेक फ्रेंडली बनाना होगा। देश के लोगों की साइबर लिटरेसी को इम्प्रूव करने पर ध्यान देना भी बेहद आवश्यक है, जिसके लिए एजुकेशनल करिकुलम में सुधार से लेकर अवेयरनेस कैंपेन्स और सिविल सोसाइटी एंगेजमेंट्स का सहारा लिया जा सकता है। हमें कुछ ऐसे सोशल मीडिया टूल्स पर भी काम करने की ज़रूरत है जो फेक न्यूज़ जैसे आइटम्स को स्प्रेड और वायरल होने से रोकने में एजेंसीज की मदद कर सके। इसके लिए गवर्नमेंट को इंडस्ट्री के साथ एंगेज करना होगा। सोशल मीडिया से फैलने वाले क्रिमिनल नेटवर्क और टेररिज्म एक ग्लोबल फिनोमिनन है और इसे रोकने के लिए बायलेटरल, मल्टीलेटरल और इंटरनेशनल कोऑपरेशन भी बेहद ज़रूरी है। ये ना सिर्फ आईसीटी रेगुलेशंस में होना है बल्कि लॉ एनफोर्समेंट में भी आवश्यक है। ऐसे में हमें उन एग्रीमेंट्स पर काम करना होगा जो law enforcement in social media और आईसीटी को फैसिलिटेट और स्मूदन कर सकें।
हम चर्चा करेंगे न्यूक्लियर वेपन्स और उनसे इमर्ज होने वाले internal security threats की। इस वीडियो में हम भारत की न्यूक्लियर पॉलिसी और न्यूक्लियर वेपन प्रोग्राम के इवोल्यूशन के साथ साथ न्यूक्लियर वेपन्स के प्रोलिफरेशन को रोकने के लिए एग्जिस्टिंग इंटरनेशनल फ्रेमवर्क्स की भी चर्चा करेंगे। इसके साथ साथ हम ये भी डिस्कस करेंगे कि आखिर इंडिया की न्यूक्लियर पॉलिसी किस हद तक उसके राइवल देशों से इमर्ज होने वाले पॉसिबल न्यूक्लियर वॉरफेयर के खतरों को झेलने में सक्षम है। अंत में हम भारत की no first use nuclear doctrine और उसको लेकर चल रहे डिबेट्स पर भी एक नजर डालेंगे। हम आपको ये बता दें कि जब न्यूक्लियर एनर्जी को हार्नेस करने की बात करते हैं तो उसके दो पहलू हैं, सिविल न्यूक्लियर एनर्जी और दूसरा military nuclear energy. Civil nuclear energy का उदाहरण न्यूक्लियर पावर प्लांट से जनरेट की जा रही इलेक्ट्रिकल एनर्जी है, पर यह सेगमेंट हमारे आज के वीडियो का फोकस पॉइंट नहीं है। आज के वीडियो में हम केवल न्यूक्लियर वेपन्स के मिलिट्री यूजेज की चर्चा करेंगे। खैर, इससे पहले कि हम न्यूक्लियर थ्रेट और उससे रिलेटेड इश्यूज को समझें, चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं उन इंटरनेशनल ट्रीटीज की जो न्यूक्लियर वेपन्स को रेगुलेट और कंट्रोल करने की कोशिश करती हैं। Nuclear weapons and international arrangements. दोस्तों, वर्ल्ड वॉर सेकंड के दौरान 1945 में जब यूएसए द्वारा हिरोशिमा और नागासाकी में न्यूक्लियर बॉम्ब्स का सबसे पहला और अब तक का इकलौता न्यूक्लियर वेपन यूज किया गया, तब से ही न्यूक्लियर वेपन्स के पॉसिबल डेंजर्स और सिक्योरिटी threats पर डिबेट चल रहे हैं। हिरोशिमा और नागासाकी में हुए डिस्ट्रक्शंस और रेडिएशन के लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स को देखते हुए ग्लोबल कम्युनिटी के सामने सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि अगर ये वेपन्स किसी इररिस्पॉन्सिबल स्टेट या फिर नॉन स्टेट एक्टर्स जैसे टेररिस्ट ग्रुप्स के हाथ लग गए तो उसका अंजाम पूरी दुनिया के लिए बेहद खतरनाक हो सकता है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए इंटरनेशनल कम्युनिटी द्वारा न्यूक्लियर वेपन्स के प्रोलिफरेशन या स्प्रेड को लिमिट करने और रोकने के लिए नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी या फिर treaty on the non proliferation of nuclear weapons को क्रिएट किया गया, जिसका main aim nuclear weapon technology के स्प्रेड को रोकना है। ये ट्रीटी 1968 में यूएसए, यूएसएसआर और यूके जैसे न्यूक्लियर पावर्ड देशों के साथ साथ 59 अन्य कंट्रीज द्वारा साइन की गई, जिसके तहत कई सिग्नेटरी नेशन स्टेट्स ने खुद ही डिसाइड किया कि वो न्यूक्लियर वेपन्स की तरफ बढ़ना नहीं चाहते। आज इस ट्रीटी के अंडर 190 कंट्रीज आती हैं, लेकिन India, Israel, North Korea, Pakistan और साउथ सूडान ने इसे साइन करने से मना कर दिया है। इसके अलावा ईरान, जो इस ट्रीटी का सिग्नेटरी है, उस पर लगातार ये आरोप लगते रहे हैं कि वो एनपीटी के अंडर किए गए अपने कमिटमेंट्स को फुलफिल नहीं कर रहा है और न्यूक्लियर वेपन्स बनाने के प्लान्स बना रहा है। यूएन की specialised body international atomic energy agency या आईएईए एक ओवरआर्चिंग इंटरनेशनल बॉडी है जो न्यूक्लियर एनर्जी के मिसयूज को रोकने का काम करती है। ये बॉडी एनपीटी सिग्नेटरी नेशंस के न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर भी नजर रखती है और एनपीटी देशों के कमिटमेंट्स को वेरीफाई करती है। जो कंट्रीज एनपीटी के सिग्नेटरीज नहीं हैं, वो अगर चाहें तो आईएईए के एडिशनल प्रोटोकॉल को साइन करके अपने सिविल न्यूक्लियर फैसिलिटीज को आईएईए के सेफगार्ड्स और चेक्स के अंडर ला सकते हैं। ध्यान रखिए कि एडिशनल प्रोटोकॉल के अंडर नॉन एनपीटी देशों के मिलिट्री न्यूक्लियर फैसिलिटीज नहीं आते।
इंडिया ने खुद के रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर पावर होने के सबूत दुनिया को तब दिया जब उसने आईएईए के इस प्रोटोकॉल को 2009 में साइन किया। खैर 1974 में इंडिया द्वारा अपने पहले न्यूक्लियर वेपन को टेस्ट करने के कॉन्टेक्स्ट में एक और इंटरनेशनल अरेंजमेंट का जन्म हुआ, जिसे एनएसजी कहा जाता है, न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप। ये ग्रुप एनपीटी को कॉम्प्लीमेंट करता है और ये एक मल्टीलेटरल एक्सपोर्ट कंट्रोल रिजीम है, जिसके तहत न्यूक्लियर मटेरियल्स और न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी सप्लाई करने वाले देश न्यूक्लियर मटेरियल्स और न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के इररिस्पॉन्सिबल एक्सपोर्ट को कंट्रोल करने के कमिटमेंट्स करते हैं। ऐसे में कुछ provisions missile technology control regime या एमटीसीआर के अंडर भी आते हैं, जिसके तहत न्यूक्लियर वेपन्स कैरी करने के लिए केपेबल मिसाइल्स के प्रोलिफरेशन को रोके जाने के प्रोविजंस हैं। इंडिया एनपीटी और एनएसजी का मेंबर नहीं है, लेकिन वो एमटीसीआर का मेंबर है। न्यूक्लियर वेपन्स को कंट्रोल और लिमिट करने के लिए यूएसए और यूएसएसआर, जो अब रशिया है, इनके बीच भी कई series of bilateral treaties exist करती हैं, जिसके तहत इन दो पावर्स ने खुद के न्यूक्लियर आर्सेनल्स को भी रिड्यूस किया है। इन ट्रीटीज में सबसे लेटेस्ट है न्यू स्टार्ट ट्रीटी, जो 2011 में फोर्स में आई। एक और इंपॉर्टेंट ट्रीटी है लिमिटेड बैन ट्रीटी, जिसे यूएस, यूके और यूएसएसआर ने 1963 में साइन किया था। ये ट्रीटी केवल अंडरग्राउंड न्यूक्लियर टेस्टिंग अलाउ करती है, यानी कि ग्राउंड, अंडर वाटर और स्पेस में किसी भी प्रकार के न्यूक्लियर टेस्ट को यह प्रोहिबिट करती है। इंडिया ने भी इस ट्रीटी को रेटिफाई किया है। ट्रीटी ऑन आउटर स्पेस 1967 में साइन की गई, जिसके तहत आउटर स्पेस और मून जैसे सेलेस्टियल बॉडीज में किसी भी प्रकार के न्यूक्लियर टेस्ट को बैन कर दिया गया है। इसके अलावा कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट बैन ट्रीटी या सीटीबीटी हर प्रकार के न्यूक्लियर एक्सप्लोजन्स को बैन करने का एम रखती है और इसे 24 सितंबर 1996 में शुरू किया गया था। तब से लेकर आज तक 180 से भी ज्यादा देशों ने इसे साइन कर दिया है, लेकिन इंडिया ने इसे साइन नहीं किया है और यूएसए और चाइना जैसे देशों ने इसे रेटिफाई नहीं किया है। क्योंकि कई मेजर न्यूक्लियर पावर स्टेट्स ने इसे रेटिफाई या साइन नहीं किया है, इसलिए ये ट्रीटी अभी तक फोर्स में नहीं आई है। ये ट्रीटी केवल तब फोर्स में आएगी जब एनेक्स टू में लिस्टेड सारे 44 स्टेट्स इसे रेटिफाई कर देंगे। इनमें से अब तक केवल 35 स्टेट्स ने ही इसे रेटिफाई किया है। Fissile material cut off treaty या एफएमसीटी ये एक प्रपोज इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जो हाईली एनरिच्ड यूरेनियम और प्लूटोनियम के प्रोडक्शन को ही प्रोहिबिट करने का एम रखती है। हालांकि इस ट्रीटी के डिटेल्स और टर्म्स ऑफ एग्रीमेंट अभी तक फ्रेम ही नहीं किए गए हैं। तो दोस्तों, ये था एक ओवरव्यू जिसमें हमने न्यूक्लियर वेपन्स रिलेटेड कुछ मेजर इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स और इंस्टीट्यूशंस को समझा। अब हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं इंडिया के न्यूक्लियर वेपन प्रोग्राम और उसकी न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज को।
इंडियाज न्यूक्लियर वेपन्स प्रोग्राम। दोस्तों, आपने देखा कि कैसे कई देशों ने खुद ही न्यूक्लियर वेपन्स के खतरे को समझते हुए नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी साइन की, लेकिन इंडिया ने एनपीटी को साइन करने से साफ इनकार कर दिया और इसे डिस्क्रिमिनेटरी बताया। इंडिया ने एनपीटी के डिस्क्रिमिनेटरी नेचर को उजागर करते हुए ये कहा कि वो न्यूक्लियर वेपन्स के नॉन प्रोलिफरेशन और डीमिलिटराइजेशन के फुल सपोर्ट में है, लेकिन ये प्रोसेस यूनिवर्सली हर देश पर अप्लाई होनी चाहिए और ना कि केवल उन स्टेट्स पर जिनके पास न्यूक्लियर वेपन्स नहीं है। हम आपको बता दें कि एनपीटी के अंडर दो कैटेगरीज बनाई गई हैं, जिसके अंडर पांच न्यूक्लियर वेपन स्टेट को न्यूक्लियर पावर बोला गया है और बाकी देशों को नॉन न्यूक्लियर स्टेट। एनपीटी के अंडर वो देश जिनके पास ऑलरेडी न्यूक्लियर वेपन्स हैं उन पर किसी भी प्रकार के मेजर रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। एनपीटी के हिसाब से नॉन प्रोलिफरेशन की responsibility mainly non nuclear states के ऊपर ही है और इसके इंप्लीमेंटेशन से पांच recognised nuclear powers USA, Russia, France, China और यूके न्यूक्लियर वेपन्स को मोनोपोलाइज कर रहे हैं। इंडिया इसी प्रोविजन के खिलाफ है क्योंकि वो जानता है कि ये न्यूक्लियर पावर देश अपनी न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज का गलत इस्तेमाल कमजोर देशों के खिलाफ बार्गेनिंग चिप के रूप में करके अपनी हेजेमनी को इंश्योर कर सकते हैं। इसके अलावा इंडिया का नेबरिंग कंट्री चाइना, जिसने इंडिया के अगेंस्ट एक एग्रेसिव स्टैंड लेते हुए 1962 में वॉर छेड़ दिया था, वो खुद 1964 में एक न्यूक्लियर पावर बन गया था और ऐसे में इंडिया एनपीटी को साइन कर खुद को कमजोर नहीं करना चाहता है। पाकिस्तान और चाइना जैसे एग्रेसिव देशों के मध्य भारत के एग्जिस्टेंस ने उसे न्यूक्लियर वेपन्स को एक्वायर करने के लिए मजबूर किया है और यही वजह है कि इंडिया आज एक मेजर न्यूक्लियर पावर बनकर उभरा है। पाकिस्तान के नापाक इरादों को लेकर भी इंडिया हमेशा से अपने ऑप्शंस को खुले रखना चाहता है और भारत का शक तब से ही निकला जब 1998 में पाकिस्तान ने भी अपना न्यूक्लियर वेपन टेस्ट किया और तो और पाकिस्तान ने तो 1972 में ही अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम शुरू कर दिया था। इस कॉन्टेक्स्ट में न्यूक्लियर वेपन्स को डेवलप करना इंडिया की internal security के लिए वरदान से कम नहीं है। इंडिया की बात करें तो उसने फ्यूचर वॉर्स और एग्रेशन को डिटर करने और खुद की internal security को मजबूत रखने के लिए अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम 1967 में स्टार्ट कर दिया और उसने अपना पहला न्यूक्लियर वेपन टेस्ट 1974 में ऑपरेशन स्माइलिंग बुद्धा के तहत किया। नेशनल इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए इंडिया ने अपने मिलिट्री प्रोजेक्ट को जारी रखा और 1998 में ऑपरेशन शक्ति के अंडर एक और न्यूक्लियर टेस्टिंग की, जिसके बाद यूएसए और जापान जैसे देशों ने इंडिया पर सैंक्शंस इंपोज कर दिए। आज के वक्त में इंडिया ने अपने न्यूक्लियर आर्सेनल के साइज को लेकर कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट रिलीज नहीं किया है, लेकिन रफ एस्टिमेट्स के हिसाब से भारत के पास शायद 150 से 160 न्यूक्लियर वेपन्स हैं। साथ में इंडिया के पास 200 और न्यूक्लियर वेपन्स बनाने के लिए वेपन ग्रेड प्लूटोनियम भी मौजूद है। कुछ एस्टिमेट्स के हिसाब से इंडिया के पास आज इनफ प्लूटोनियम है जिससे वो शायद हज़ार से भी ज़्यादा न्यूक्लियर वेपन्स क्रिएट कर सकता है। लेकिन एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर पावर होने के चलते वो केवल उतने ही वेपन्स मेंटेन करता है जो न्यूक्लियर डिटरेंस को इंश्योर कर सके। हम आपको बता दें कि भारत ने हमेशा न्यूक्लियर मिलिट्राइजेशन से होने वाले खतरे को समझा है और यही वजह है कि Bharat no first use policy follow करता है। इसके हिसाब से इंडिया कभी भी न्यूक्लियर वॉर को पहले स्टार्ट नहीं करेगा। इसके अलावा हम आज मिनिमम क्रेडिबल डिटरेंस डॉक्ट्रिन को भी फॉलो करते हैं, जो न्यूक्लियर वेपन्स को लेकर हमारे इंटेंशंस, गोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटी को काफ़ी क्लियरली एक्सप्लेन करता है। इस डॉक्ट्रिन के तहत भारत सिर्फ उतने ही न्यूक्लियर वेपन्स प्रोड्यूस करेगा जितने उसे अपने एडवर्सरीज को डिटर करने के लिए बनाने पड़े। इसके अलावा इंडिया आज एक न्यूक्लियर ट्रायड देश भी है, यानी कि वो न्यूक्लियर वेपन्स को लैंड, सी और एयर तीनों प्लेटफॉर्म से लॉन्च कर सकता है। दोस्तों, ये तो बात हुई इंडिया के न्यूक्लियर प्रोग्राम के ओवरव्यू की। अब हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि भारत किस प्रकार के न्यूक्लियर threats फेस करता है और वो किस हद तक इन्हें काउंटर करने में सक्षम है। India's nuclear threat and analysis of its military nuclear arsenal. दोस्तों, न्यूक्लियर वेपन से इंडिया के लिए इमर्ज होने वाले threats की जब हम बात करते हैं तो हमारे सामने सबसे पहले इंडिया के दो पड़ोसी देशों की इमेज आती है, चाइना और पाकिस्तान। रफ एस्टिमेट्स की बात करें तो आज दुनिया में लगभग 13,500 न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं, लेकिन इनमें से 90% वेपन्स रशिया और यूएसए को बिलोंग करते हैं। अगर कंट्री वाइज कंपैरिजन करें तो रशिया के पास सबसे ज़्यादा वॉरहेड्स हैं, लगभग 6000। इसके बाद आता है यूएसए, जिसके पास 5800 वॉरहेड्स हैं। चाइना के पास लगभग 300 और पाकिस्तान के पास लगभग 150 ऐसे वेपन्स हैं। इंडिया के पास भी लगभग 150 टू 160 वॉरहेड्स हैं। न्यूक्लियर वेपन्स के नंबर को देखकर तो यही लगता है कि इंडिया और उसके दोनों न्यूक्लियर कैपेबल पड़ोसी देश लगभग सिमिलर लेवल्स पर हैं, लेकिन नंबर से ज़्यादा इन देशों के इंटेंट को लेकर सवाल उठते हैं। चाइना और इंडिया ऑफिशियली तो no first use policy maintain करते हैं, लेकिन पाकिस्तान ने आज तक इस पर कोई पहल नहीं की जो उसके इंटेंशंस को दर्शाता है। इसके अलावा पिछले कई सालों में चाइना द्वारा न्यूक्लियर मिसाइल्स को स्टोर करने के लिए अनोनमस मिसाइल सिलोज बनाए जाने की भी खबरें आती रही हैं, जो ये दिखाता है कि वो भी अपने न्यूक्लियर वेपन्स के डेवलपमेंट में एग्रेसिव अप्रोच लेकर चल रहा है। ऐसे में इंडिया के लिए इन चैलेंजेस के हिसाब से अपनी न्यूक्लियर पॉलिसी को ट्वीक करने की आवश्यकता है। हालांकि हम आपको बता दें कि पाकिस्तान के कंपैरिजन में इंडिया एक कदम आगे है, क्योंकि इंडिया एक न्यूक्लियर ट्रायड नेशन है, लेकिन पाकिस्तान अभी तक ये अचीव नहीं कर पाया है। खैर, इन दोनों देशों के अलावा एक और बड़ा न्यूक्लियर थ्रेट इंडिया के सामने आकर खड़ा हो जाता है और ये है नॉन स्टेट टेररिस्ट ग्रुप्स का पाकिस्तान और अफगानिस्तान में डोमिनेशन और राइज। जी हाँ, एक नेशन स्टेट हमेशा एक नॉन स्टेट एक्टर से ज़्यादा ही रिस्पॉन्सिबल होता है। इंडिया के एक्सपर्ट्स को डर है कि जिस तरह से पाकिस्तान की पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सिचुएशन खराब होती जा रही है और जिस प्रकार से वहां पाकिस्तान तालिबान, आईएसआईएस और लश्कर तैयबा जैसे anti India terror groups rapidly खुद को एक्सपांड कर रहे हैं, ये सिचुएशन भारत के लिए अलार्मिंग है।
ऐसा इसलिए क्योंकि अगर ये एक्टर्स कभी भी पाकिस्तानी न्यूक्लियर वेपन फैसिलिटीज़ को अपने कब्जे में लेने में कामयाब हो जाते हैं तो उसका अंजाम काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। ऐसी सिचुएशन में कई बार इंडिया की न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन यानी नो फर्स्ट यूज पॉलिसी को रिवाइज करने की भी डिबेट्स होती रही हैं। चलिए इस डिबेट को भी हम समझते हैं। Evaluation of no first use policy. दोस्तों, सबसे पहले हम एनएफयू के एडवांटेजेस देखते हैं और समझते हैं कि हमें इस पॉलिसी को क्यों फॉलो करते रहना चाहिए। सबसे पहला बेनिफिट तो ये है कि ये पॉलिसी हमें रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर पावर की तरह दुनिया के सामने प्रेजेंट करती है, जिसके चलते ही हमारे साथ कई एनपीटी देशों ने सिविल न्यूक्लियर एग्रीमेंट्स किए हैं, जबकि हम एक नॉन एनपीटी देश हैं। इसके अलावा कुछ स्कॉलर्स दावा करते हैं कि इंडिया अगर एनएफयू को लेकर स्ट्रिक्ट रहेगा तो एनर्जी जैसे ग्रुप्स की मेंबरशिप और यूएनएससी में परमानेंट सीट्स के हमारे दावे और भी मजबूत हो जाएंगे। इसके अलावा एनएफयू पॉलिसी आर्म रेस पर भी चेक रखती है और एक पॉसिबल न्यूक्लियर वॉरफेयर को रोकती है। अब देखते हैं कि नो फर्स्ट यूज पॉलिसी के नुकसान क्या हैं। सबसे पहला इशू तो ये है कि कई न्यूक्लियर स्टेट्स इंक्लूडिंग पाकिस्तान और यूएसए एनएफयू को फॉलो नहीं करते हैं, तो फिर इंडिया को इस डॉक्ट्रिन को फॉलो करने की क्या ज़रूरत है। इसके अलावा एनएफयू का एग्जिस्टेंस हमें एक एग्रेसिव देश के सामने कमज़ोर बना देता है, क्योंकि हम न्यूक्लियर वेपन को एक एंटीडोट या डिटरेंस की तरह नहीं यूज़ करते। पाकिस्तान और चाइना के कॉन्टेक्स्ट में ये पॉलिसी इंडिया की पोजीशन को वीक बना सकती है। पाकिस्तान सालों से इंडिया के खिलाफ एक प्रॉक्सी वॉर चला रहा है और ये सब वो अपने न्यूक्लियर वेपन के दम पर करने की कोशिश करता है। ऊपर से जब इंडिया एनएफयू को फॉलो करता है तो पाकिस्तान जानता है कि इंडिया न्यूक्लियर वेपन्स पहले यूज नहीं करेगा और वो अपने प्रॉक्सी वॉर को बिना किसी बड़े चैलेंज के जारी रख पाता है। अगर इंडिया एनएफयू को गिव अप कर दे तो स्कॉलर्स का मानना है कि पाकिस्तान के प्रॉक्सी वॉर्स में कमी आ सकती है। इन दोनों पक्षों को समझने के बाद हम ये कह सकते हैं कि इस इशू के ऊपर कोई भी डिसीजन एक comprehensive analysis of cost and effect के बाद ही हो सकता है। इसके अलावा हमें चाइना फैक्टर को भी कंसिडर करना पड़ेगा जो खुद एनएफयू पॉलिसी फॉलो करता है। इंडिया का एनएफयू को गिव अप करना चाइना को प्रवोक कर सकता है और शायद वो खुद भी अपनी एनएफयू पॉलिसी को गिव अप करके एग्रेसिवली अपने न्यूक्लियर वेपन्स को इंक्रीज करने लगे, जो पूरे साउथ एशिया के रीजनल पीस के लिए बड़ा खतरा बन सकता है।
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।